इनर इंजिनियरिंग दो अथरों का एक बदनाम सब्द एक दिन एक आदमी संक्रन पिल्लै की दावा की दुकान की तरफ जा रहा था कि उसे दुकान के बाहर लेंप पोस्ट से लिप्टा एक आदमी नजर आया उसे देखकर वो हैरान रह गया जब वो दुकान के अंदर गया तो उसने संक्रन पिल्लै से पूछा वो आदमी कौन है क्या हुआ है उसको संक्रन पिल्लै ने तुएन जवाब दिया अरे वो मेरा ही गराहक है लेकिन उसको हुआ क्या है वो खासी के कोई दवा मांग रहा था मने दवा दे दी आपने उसको क्या दवा दी? मैंने एक डिबबा जुलाब पेट साफ करने की दवा होती है दे दिया और उससे यही खा लेने के लिए कहा सिर्फ खासी के लिए जुलाब आपने उसे जुलाब क्यूं दिया? अब जारा उसे देखो, वो खासने की हिम्मत भी नहीं कर सकता अपने खुशाली की तलास करने वारे लोगों को भी आज दुनिया में इसी तरह का जुलाब पिलाया जा रहा है जिसकी वज़ा से गुरु आज महें दो अच्छों का एक शब्द बनकर रह गया है दुर्भागय से हम इस शब्द का सही अर्थ भुल गए है गुरु शब्द का अर्थ है अंधेरे को दूर करने वाला आम धरना ये है कि गुरु का काम ज्यान वो उपदेश देना या धन परिवर्तन कराना होता है पर ऐसा नहीं है बिलकुल नहीं है गुरु का काम आपके लिए इन आयामों को उजागर करना है जो अभी आपके अनुभव में नहीं है जो आपकी ग्यानेंद्रों के बोद तर्थ आपके मुनवेगानिक नाटक से परे होते है मुख्य रूप से गुरु इसलिए होता है ताकि वो आपके अस्तितु की प्राकृति से आपका परिच्चे करा सके आजकल बहुती गलत धंकी भैकाने वाले सिच्चाएं दी जा रही है इन्ही में इस एक है इस पल में रहना ऐसी सिच्चा देने के लिए पीछे धारना ये है कि अगर आप चाहे हो तो आप कहीं और भी रह सकते है भाला ये कैसे संभव है वर्तमान ही एक ऐसी जगह है जहां आप रह सकते है अगर आप जेवित है तो इसी पल में जेवित है अगर आप मरते है तो इसी पल में मरते है ये पल नित्ते है शास्वत है अगर आप चाहे भी तो इससे कैसे भाग सकते है अभी आपकी समरन ये है कि आप उन चीजों को लेकर परिशान रहते हैं तो दस साल पहले आपके साथ घटिर हुई थी इस बात को सोच सोच कर परिशान रहते हैं कि कल कुछ होने वाला है एक इन दोनों ही जिवन वास्ति विक्ता नहीं है ये सब सिमिरिटी और कल्पना के खेल है तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि आपको शानती पाने के लिए अपने दिमाग को मार देना चाहिए बिल्कुल नहीं इसका बस इतना ही मतलब है कि आपको अपने दिमाग की दोर ठामने की ज़रूरत है आपके दिमाग में बहुत अधिक यादी होती है तथा कल्पना की बहुत अधिक संभावनाएं भी होती है जो लाखों साल की विकास पर किरिया का नतीजा है जब अप्चा है इसका इस्तमाल करे और जब ज़रुरत नहों तो इसको एक तरफ रख दे तो इसे में दिमाग बहुत अच्छा उपकरन हो सकता है अतीज से बचकर निकलना और भविश्य की उपकरना झाला झाल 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 त्वर्ग को एक्सपोर्ट करने का कराबोर काफी समय से चल आ रहा है और यह दावा दिया जा रहा है कि संसार का मूल प्रेम प्रेम मानुविय संभावना है अगर आप इस बारे में कोई कोर्ष करना चाहते है तो आप अपने कुट्टे से सिख सकते यहां कुट्टा वो प्रेम से भरा होता है प्रेम को जानने के लिए आपको किशी और गरह पर नहीं जाना है यह सभी बचकाने सिधान इस धरना से आते है कि यह सारा अस्तित्व मानों केंद्रित है इस एक विचार ने हमसे हमारी समझ छिनकर इतिहास में हमसे कुछ जगने अमानुवी अपरात कराये है और यह सब आज भी हो रहा है एक गुरू के रूप में मेरे पास देने के लिए कोई सिप्छा नहीं है समझाने के लिए कोई फिलोसोफी नहीं है परचार करने के लिए कोई मत या सिधान नहीं है और ऐसा इसलिए है क्योंकि मानुवाता कि समझ बीमारियों का एक मात्र हल है खुद का रुपांतरन आत्म रुपांतरन खुद को धीरे-धीरे बेतर बनाना नहीं है आत्म रुपांतरन नेक्तिक्ता वो विचार सहीता से या विवहार में बदलाव लाने से नहीं होता बलकि अपनी अस्यमीत प्रकृति को अनुभाव करने से होता है आत्म रुपांतर्ण का मतलब है कि पुराना कुछ भी नहीं रहा यह जीवन को जानने और अनुभाव करने के पूरे आयाम को ही बदल देता है इसको जानना ही योग है जो व्यक्ति अपने जीवन में इसे सकार कर लेता है वो योगी है जो इस दिशा में आपका माग दर्शन करता है वो गुरु है इस पुस्तक के माध्यम से मेरा उदेश से यह है कि आनन आपका हमेशा का संगी साथी बन जाए इसे एक वास्तवित्ता बनाने के लिए यह पुस्तक आपको कोई उदेश नहीं बल्कि एक विज्ञान भेट करती है कोई सिक्षा नहीं बल्कि एक तकनिक भेट करती है कोई नियम नहीं बल्कि एक मार्ग भेट करती है उस विज्ञान की खोज करने का उस तकनिक के उपर काम करने का उस रास्ते पर चलने का अब समय आ गया है गुरू इस यत्रा की मंजिल नहीं है बलकि वो रोड मेफ है आंत्रिक आयाम एक अंजाना इलाका है अगर आप ऐसे राष्टे पर चलते हैं जो आपके लिए अंजान है तो क्या ये अच्छा नहीं होगा कि आपके पास रोड मेफ हो एक तरह से गुरू का मतलब होता है जीता जागता रोड मेफ जी पी यस यानि गुरू पार्ट फाइंडिंग सिस्टम जी पी यस मिन्स गुरू पार्ट फाइंडिंग सिस्टम और इसलिए है दो अच्छों का यह बदनाम सब्द और इसलिए है दो अच्छों का यह बदनाम सब्द आपका काम दुगोना असान बनाने के लिए मैंने सोचा इसे चार अच्छों का नाम बना दूँ नमस्कारम इनर इंजिनियरिंग आनंग में जीवन के सुत्र सद्गुरू दुनिया भर में चोदर से ज्यादा भसाओने प्रकाशित दुनिया भर में चोदर से ज्यादा भसाओने प्रकाशित इनर इंजिनियरिंग झाल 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 इनर इंजिनियरिंग दो अथरों का एक बदनाम सब्द एक दिन एक आदमी संकरन पिल्लई की दावा की दुकान की तरफ जा रहा था कि उसे दुकान के बाहर लेंप पोस्ट से लिप्टा एक आदमी नजर आया उसे देखकर वो हैरान रह गया जब वो दुकान के अंदर गया तो उसने संकर पिल्लई से पूछा वो आदमी कौन है क्या हुआ है उसको संकर पिले ने तुन जवाब दिया अरे वो मेरा ही गराहक है लेकिन उसको हुआ क्या है वो खासी के कोई दवा मांग रहा था मैंने दवा दे दी आपने उसको क्या दवा दी मैंने एक दिब्बा जुलाब पेट साफ करने की दवा होती है दे दिया और उससे यही खा लेने के लिए कहा सिर्फ खासी के लिए जुलाब आपने उसे जुलाब क्यू दिया अब जारा उसे देखो वो खासने की हिम्मत भी नहीं कर सकता अपने खुशाली की तलास करने वारे लोगों को भी आज दुनिया में इसी तरह का जुलाब पिलाया जा रहा है जिसकी वज़ा से गुरू आज महद दो अच्छों का एक शब्द बनकर रह गया है दुर्भागे से हम इस शब्द का सही अर्थ भुल गये है गुरू शब्द का अर्थ है अंधेरे को दूर करने वाला आम धर्णा ये है कि गुरू का काम ग्यान वो उपदेश देना या धन परिवर्तन कराना होता है पर ऐसा नहीं है बिलकुल नहीं है गुरू का काम आपके लिए इन आयामों को उजागर करना है जो अभी आपके अनुभव में नहीं है जो आपकी ग्यानेंदिरों के बोद तर्था आपके मुनवेगानिक नाटक से परे होते है मुख्य रूप से गुरू इसलिए होता है ताकि वो आपके अस्तितु की प्राकृति से आपका परिच्चय करा सके आजकल बहुत ही गलत धंकी भैकाने वाले सिच्चाएं दी जा रही है इनिमेश एक है इस पल में रहना एशी शिछा देने के लिए पीछय धारना ये है कि अगर आप चाहेऊ तो आप कहीं और भी रह सकते है भाला ये कैसे संभव है वर्तमान ही एक ऐसी जगह है जहां आप रह सकते है अगर आप जेवित है तो इसी पल में जेवित है अगर आप मरते है तो इसी पल में मरते है या पल नित्ते है शास्वत है अगर आप चाहे भी तो इससे कैसे भाग सकते है अभी आपकी समरन ये है कि आप उन चीजों के लेकर प्रेशान रहते हैं जो दस साल पहले आपके साथ घटित हुई थी इस बात को सोच सोच कर प्रेशान रहते हैं कि कल कुछ होने वाला है एक इन दोनों ही जीवन वास्तिविक्ता नहीं है ये सब सिमरिती और कल्पना के खेल है तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि आपको स्षानती पाने के लिए अपने दिमाग को मार देना चाहिए बिल्कुल नहीं इसका बस इतना ही मतलब है कि आपको अपने दिमाग की दोड थामने की जरूरत है आपके दिमाग में बहुत अधिक यादी होती है तथा कल्पना की बहुत अधिक संभावनाएं भी होती है जो लाखों साल की विकास पर किरिया कर नतीजा है जब अपच्चा है इसका इस्तमाल करे और जब ज़रुरत नहों तो इसको एक तरफ रख दे तो इसे में दिमाग बहुत अच्छा उपकरन हो सकता है अतीत से बचकर निकलना और भविश्य की उपेक्षा करना इस शांदार छंता कम होत्तो हीन बना देती है इसलिए इस पल में रहना एक तरह से हमारे लिए मोनोवेगानिक रुकावत बन सकता है जो हमारे अस्तित ट्वगत सत्य को नकारता है आजकल एक और शिक्षा दिजा रही है एक समय में एक काम करे यह एक लुक्पिरे स्लोगन बन गया है जब दिवाग जेसी बहु आयामी मशिन हमारे पास है जब बहुत सी गतिविदữa को एक साथ संभाल सकता है तो एक समय में एक ही काम क्यों करें बजाए इसके किसको उपियो करना सिखा जाए और दिमाग को साधना सिखा जाए आप इसको मरना क्यों चाहते हैं जब आप जानते हैं कि मानसिंग काम करने की खुशी कैसी होती है और फिर दिमाग को संकूचित क्यों किया जाए उससे जान बुझ कर जड़ क्यों बनाया जाए एक और मुहावरा है जो बहुत अधिक फैशन में हैं जिसका बीना सोचे समझे पर्योग किया जाता है वो है सकरातमक सोच क्या सकरातमक सोच जब आप इसका उप्योग एक ऐसे मंत्र के रूप में करते है जिससे सब कुछ जल्दी से ठीक हो जाया तब यह मंत्र नहीं बलकि सचाई पर परदा डालने का काम करता है जब आप अपने दिमागी ड्रामा को परकावू नहीं कर पाते तब सकरातमक सोच का इस्तिमाल करते है शुरू में हो सकता है यह आपके जीवन को नए आत्म विश्वास और उम्मीद से भर दे लेकिन वास्तों में यह बहुत सिमित है अगर लंबे समय तक आप वास्तिवि हुआ इंसान की खुशहाली को स्वर्ग को एक्सपोर्ट करने का करबोर काफी समय से चला आ रहा है और यह दावा दिया जा रहा है कि संसार का मूल प्रेम है प्रेम मानुविय संभावना है अगर आप इस बारे में कोई कोर्स करना चाहते है तो आप अपने कुते से सिख सक यहां कुत्ता वो प्रेम से भरा होता है प्रेम को जानने के लिए आपको किसी और गरह पर नहीं जाना है यह सभी बचकाने सिधान इस धरना से आते हैं कि यह सारा अस्तित्व मानों केंद्रित है इस एक विचार ने हमसे हमारी समझ छिनकर इतिहास में हमसे कुछ जगने अ मानुवी अपरात कराये है और यह सब आज भी हो रहा है एक गुरू के रूप में मेरे पास देने के लिए कोई सिप्छा नहीं है समझाने के लिए कोई फिलोसोफी नहीं है प्रचार करने के लिए कोई मत या सिधान नहीं है और ऐसा इसलिए है क्योंकि मानुआता कि समझ बीमारियों का एक मातर हल है खुद का रूपांतरन आत्मरूपांतरन खुद को धीरे धीरे बेतर बनाना नहीं है आत्मरूपांतरन नेक्तिक्ता वो विचार सहिता से या वेहार Striрач में बदलाव लाने से नहीं होता बलकि अपने अस्यमियत प्रेक्रिक के अनुभाव करने जनने और अनुभाव करने के पूरे आयाम को ही बदल देता है। इसको जानना ही योग है। जो व्यक्ति अपने जीवन में इससे सकार कर लेता है वो योगी है। जो इस दिशा में आपका माग दर्शन करता है वो गुरु है। इस पुस्तक के माधम से मेरा उदेश्य यह है कि आनन आपका हमेशा का संगी साथी बन जाए। इसे एक वास्तविता बनाने के लिए यह पुस्तक आपको कोई उदेश नहीं बलकि एक विज्ञान भेट करती है। कोई सिक्षा नहीं बलकि एक तकनिक भेट करती है। कोई नि करने का उस रास्ते पर चलने का अब समय आ गया है गुरु इस यत्रा की मंजिल नहीं है बल्कि वो रोड मेफ है अंत्रिक आयाम एक अंजाना इलाका है अगर आप ऐसे रास्ते पर चलते है जो आपके लिए अंजान है तो क्या ये अच्छा नहीं होगा कि आपके पास रोड म जी पी यस यानि गुरु पार्ट फाइंडिंग सिस्टम जी पी यस मिन्स गुरु पार्ट फाइंडिंग सिस्टम और इसलिए है दो अच्छों का यह बदनाम सब्द और इसलिए है दो अच्छों का यह बदनाम सब्द आपका काम दुगूना असान बनाने के लिए मैंने स इसे चार अच्छों का नाम बना दो। पाठकों के लिए संदेश इस तरह की पुस्तव को पढ़ने के कई नजगी हो सकते हैं। पहला यह कि आप सीधे अभियासों को करना शुरू कर दें। खुद से इनको आजमाने में लग जाए। मगर यह किताब सेल्फ हैल्ट पुस्तिका होने का दावा नहीं करती। इसमें एक जबरदस्त वयवहारेक रुजहान तो है पर इसके अलावा भी बहुत कुछ है। दुसरा यह कि इससे आप सेधानतिक रूप चले। मगर यह विद्वत्ता हासिल करने के लिए भी नहीं है। मैंने कभी भी योग का कोई गरंट पूरी तरह नहीं पड़ा। मुझे कभी पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़े। मैंने आंतिक अनुभव को अधार बनाया। अपने जीवन में काफी बाद में जाके मैंने पतंजली के कुछ योग सुत्योग को सरसरी निगास पड़ा। जो कि योग का एक महत्तोपून गरंट है। तैम मैंने महसुस किया कि उनके मर्म तक मेरी ये खास पहुच है। इसका कारण ये है कि मैंने उन्हें सिध्धान्तिक रूप से पढ़ने के बजाए और नुभव के स्तर पर देखा। योग जैसा एक गुड विज्ञान्त को सिर्फ एक सिध्धान्त में सिमित कर देना उतना ही दुख़द है जितना एक उसका इसका इस्तेमाल बिमार्यों को दूर करने वाली कसरतों करूप में करना है। और इसलिए इस किताब को अंततर दो खंडों में बाटा गया है। बलकि यहां कुछ मौलिक द्रिष्टी भेट करने की कोशिस की गई है। जो सिर्फ आपको ही करनी है किसी और को नहीं। यह ऐसे मुल्क द्रिष्टी कौन है जो मेरी उस चरम जागुकता से जन्मे है। जो 33 साल पहले एक रूपांतर कारी अनभौ के बाद मुझे मिली। यह खंड अत्म कथात्मक चर्चा के साथ शुरू होता है। ताकि आप उस लेखा के बारे में कुछ जान सके जिसके सास्त आप समय बिताने वाले है। अगर आपने बागी पुष्टक परदने का फैसला किया। इसके बाद यह खंड कुछ बुनियादी विचारों की जाज़ प्रख करता है। जिसमें कुछ आंत्वर पर उप्योग और दुरुप्योग होने वाले शब्दों जैसे नियती, जिम्मेदारी, खुशहाली और उससे भी महत्वपुन शब्द योग का अन्वेशन करता है। इस खंड के अध्याई के एक साधना के साथ समाप्त होते है। संस्कीत में साधना सबका अर्थ है। उपकरन या साधन। खोज के ये उपकरन आपको एक पार्थक के रूप में उन पन्नों में बताय ये विचार को पर योग मेलाने का मौका देते है। और आप यभी देख सकते हैं कि ये दिश्टी आपके लिए करगार हो रही है या नहीं। खंड दो में और अधिक साधनाय देखने को मिलेगी। मुझे अक्सर बताया जाता है कि मैं एक मोडर्ण गुरू हूँ। उस टिपनी पर मेरा जवाब ये है कि मैं ना तो मडर्ण हूँ। न प्राचिन न नय यूग का न पुरान यूग का। मैं यूग का हूँ। और हर गुरू ऐसा ही रहा है। सिर्फ विद्वान पंदीत और धर्म शास्त्री प्राचिन या आधुनिक हो सकते हैं। सिध्धान त्या विश्वास पुराना या नया हो सकत lij और गुरू हमेसा सम्कालिन होते है। जो चा कि मैंने पहले का। गुरू वह है जो अंधिकार को दुर करता है, जो आपके लिए दर्वाजा खुलता है। अगर कल मैंने किसी के और द्रवाजा खोला था। या मैं आपके लिए कल दर्वाजा खुलने का वादा करू तो उसका कोई महतु नहीं है। इसका मुल्य तब है जब मैं आपके लिए आज दर्वाजा खुलता हूं। तो 37 समय से परहे मगर तकनीक और भासा हमेशा समकालिन होती है। अगर ऐसा नहीं है तो उन्हें त्याग देना चाहिए। कोई प्रमपरा अपने समय में चाहिए कितनी भी प्रतिस्थित क्यों न रही हो। अगर वो अपनी प्राशंगिता खो चुकी है तो उससे बस म्यूजयों में ही रखा जा सकता है। हलाकि मैं इस किताब में एक प्राचिन तकनीक का अन्वेशन करूंगा। पर यह एक ऐसी तकनीक है जो आज पूरी तरह से करगाज साबित होती है। विक्ति गत रूप से मेरी दिलचस्पी कुछ नया सिखाने में नहीं है। मेरी दिलचस्पी सिर्फ चत्ते में है। मगर मैं आसा करता हूँ कि अगले खंड में आपको कुछ ऐसे भी पल मिलेंगे जहां यह दोनों एक दुस्या से मिलते हुए परतीत होंगे। कि जब सही स्थित्या होती है, जब कोई द्रिष्टी आंतरिक अस्पस्तता से पैदा होती है और वो ग्रहन शलता के सही पल में पाठकों के भेट की जाती है। तो एक पुरातन सत्य जबदस तरीकों से वो पा कि हास में पहली बार बोला और सूना गया हो। जब मैंने अपनी सूद भूत खो दी। तब मैं एक इंसान था। मैं एक पहारी पर चाढ़ा क्योंकि मेरे पास गवाने के लिए समय था। पर मैंने सब गवार दिया और सब जो मैं और मेरा था। मेरा और मेरे के जाने से मेरा सारा संकल्प और कौशल जाता रहा। अब मैं हूँ एक खाली घरे समान अधीन हूँ इस्वरिये इच्छा और अनन कौशल के। मैं सूध शहर में एक चलन है अगर आपके पास करने के लिए कुछ है तो चामूर्डी पहार पर जाईए। और अगर करने के लिए कुछ नहीं है तो अभी चामूंदी पहार पर जाएए अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो चामूंदी पहार पर जाएए और अगर प्यार में आपका दिल तूट गया है फिर तो चामूंदी पहार पर जाना ही है एक दो पहार मेरे पास करने को कुछ पहारी पर चला गया एक अस्थान पर मैंने अपनी मोटर साइकल खरी कि अकरीब दो तीहाए पहारी चढने के बार एक चतान पर बैठी गया वही मेरी द्यान सिला थी वह वहाँ काफी समय से थी उस चटान पर बैगनी बेर और बर्गत के नाटे पेर ने अपनी मजबूते जरे जमाई थी वहाँ से शेहर का मनोलम रिष्टे दिखाए देता था उस चंद तक मेरा जो अनभाव था उसके अनुसाय मेरा सरीर और मन दोनों मैं थे और सेस विष्व बाहरी लेकिन अचानक मुझे भाव नहीं रहा था कि मैं क्या था और क्या नहीं मेरी आँखी अभी भी खुली थी लेकि मैं जिस हवा में सांस ले रहा था जिस पत्थर पर में बैठा था सब मैं बन गया था वहां जो कुछ था सब मैं था मैं सचे तो होता हुए भी चेते नहीं था चीजों में फड़ कर पाने की इंद्रियों की प्रकृर्टी खो चुकी थी इस बार में जितना ज्यादा कहूंगा उतना ही ज्यादा पागलपन लगेगा चुकी जो हो रहा था वो अवर नियत था मेरा मैं हर जगा व्याब था हर चीज अपनी ते सिमाओं से परेविष्टार कर रही थी हर चीज विष्टरीत होकर दुसरी हर चीज में समार ही थी यह संपुर्णता की आयाम रहित एकता थी बस वही पल अब मेरा जीवन है जो बहुत सुन्दर्टा से बरकरार है जब मुझे होश आया तो ऐसा लगा की में हैं दस मियत बुज़रे है लेकि मेरे घरी की सुज़ा बता रही थी की शाम के साधे साथ बच चुके थे यानि साधे चार घंटे बिच चुके थे फोर एन हाफ हावर से मेरी आखे खुली थी सूरज धल चुका था और अंधेरा हो गया था मैं पुरी तरह से स्तर्क था लेकिन उस पल प्लग जिसे मैं मेरा मैं मानता था मैं रोनने धोने वाले में से नहीं हूँ मगर फिर भी चामुंटी पहारी के उस चटाइं पर पचीस साल की उम्र में मैं इतना उन्मत था कि मेरे आंशू बह रहते और मेरी कमीज गीली हो चुकी थी शान तर खुस रहना में लिए कोई मसला नहीं रहा है जैसा चाहा वो इसी जिन्दगी बिताई मैं साथ के दसक में बढ़ा हुआ वो बिटल्स और बुलू जीन्स का दौर था मैंने उरोपिय दर्शन और सहितों में दोस्तों यवस्की कामू, काफका और उन जैसे अन्य लिखों को पढ़ रखा था लेकिन यहां अपने अस्तित्व के एक बिल्कुल अलग आयाम से मेरा इस फोठक धंग से सामना हुआ जिसकी मुझे तकनीक भी जन्यकारी नहीं थी मैं उलास और आनंद की एक बिल्कुल नई अनिभूती से भीग चुका था जिसका नौत में कभी अनुभू किया था नहीं उसकी संभावना की कलपना ही की थी इस बारे में जब मैंने अपने संशई दिमाग पर जोड डाला तो मुझे इतना ही समझ आया कि मैं शायद मैं अपना मांसिक संतुलंग खो बैठा फिर भी ये सब इतना खुपसरूत था कि मैं इससे गवाना नहीं चाहता था अलबता उस दो पहड को क्या हुआ था उससे बताने में मैं कभी पुरी तरह समर्थ नहीं हो पाया सायद उससे बयां करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि मैं उपर गया और फिर नीचे आया में फिर कभी नीचे आया ही नहीं मेरा जन मैसूर में हुआ अपने मेहलों और बाग बगुच्चों के लिए मशूर दच्छिन भारत के सुन्दर और शाही नगदी मैसूर एक दोर में राजधानी हुआ करती थी मिरे पिता जी डॉक्टर और मा घरेलू महला थी मैं चार भाय बहनों में सबसे चोटा था स्कूल में मैं उप जाता था और तोर में लिए एक अक्षा में बैठना थी जा संभव था क्योंकि मैं देख सकते था कि अधियापक जो सिखाते थे उसका उनकी अपनी जिंदगी में ही कोई मतलब नहीं था जब मैं चार साल का था तब घर की आया मुझे स्कूल छोड़ने जाती थी मैंने उसे कह रखाता कि वो मुझे स्कूल के गेट पर ही छोड़ अंदर नहीं आये जुहीं यह मुझे छोड़कर जाती मैं पास की घाति की तरफ भाग निकलता यहां जीवन अंगीनत अनूथे रूपों में फल फूल रहा था मैं पिता जी की दवाईयों की अलमारी से मिली खाली बत्रों में तरह तरह के कीरे मुकोडे मेढ़क और साप इकठा करने लगा कुछ महीने बाद जब माता पिता को पता चला कि मैं स्कूल से गायब रहता हूँ तो इस बारे में जानकर वे बहुत नराज हुए घाती के मेरे इस जीव शाष्ट के अभियान को बसाती नाले में वक्त बरवाद करना कहकर खारिश कर दिया गे बरो की सुष्ट वो निरस दुनिया ने मेरे इस अभियान को नकाम कर दिया जैसा कि मेरे साथ अक्सर होता थ तब मैंने अपना ध्यान कहीं और लगा दिया और करने के लिए कुछ और ढून लिए बात के वर्सों में में जंगल में इधर उतर घूमने साप वो मचलिया पकरने और पहाड़ों पर या पेरों पर चरने में अपना वक्त बिताना ज़्यादा पसंद करने लगा लेंच बॉक्स वो पानी की बोतल के साथ अक्सर में पेर की सबसे उची डाल पर चढ़ जाता था सखाओ के हिलना डूलना मुझे समाधित जैसे हावास्था की ओर ले जाता जहां मैं निंद में भी होता और पुरी तरह सतर की भी पेर पर समय के बिलकुल बोध नहीं रहता था सुबह नौ बरिश लेकर साम साथे चार बज़े स्कुल की छुटी की घंटी बजने तक वहीं बैठा रहता बहुत बाद में चलकर मुझे एसास हुआ कि जीवन के उस दोड़ में ही अनजाने में मैं ध्यान करने लगा था meditation होता था यकिनन तब ध्यान सब से मेला पाला भी नहीं पड़ा था मुझे तो बस पेर का उस तरह हिलना पसंद था जो मुझे नींद और जागरन से परे की अवस्था में ले जाता था कच्छा में बैठने के अलावा हर चीज में मेरा मन लगता था यह दुनिया जिस तरह से बनी है धर्टी के अलग अलग इलाकों के भुगोर और लोगों के रहन सेहन के बारे में जानना तो में दूर देहात की धूल भरी सड़कों पग दंडियों पर अपनी साइकी लेकर न करता है घर पहुचते पहुचते में धूल और किचर से ब्रीत रश्चन जाता था मैं जहां जहां से गुजरता उन इलागों को नक्षा अपने दिवा में खिचना मुझे अच्छा लगता था मैं जब भी अकेला होता अपनी आखें बंद करके मैं मन में उन सभी अस्थानों को नक्षा खिचता हर एक चटान का सभी तीलों का और एक एक पहार का जो ताइक के बाद अलग दिखती जमीन खेतों में उकती फसलिया और अलग अलग मौसम यह सब मुझे लभाते थे इसी वज़र से मैं थोमस हार्डी के लेखन की तरफ अकर्शित हुआ इंगलेंड के भूख भाग के उनके वर्णन कभी पन्नों में फैले रहते है आसपस के दुनिया के मैं उसी तरह अपने जेहन में सहेज रहा था आज भी वह से मेरे दिमाग में एक जल्चित्र की तरह क जाहूं तो बहत असपस्तिता और बारेकी से वो सब दोहरा सकता हूं जो मैंने उन सालों में देखा था मैं घोर शंका सिल था अगर मेरे परिवार वाले मंदिर जाते तो पांच साल के उर में भी मेरे पास उनके लिए धेर साले सवाल होते थे इस वर कौन है वह कहां रहता है वहां उपर वहां कहां होता है कुछ साल बाद करी और सवाल मुझे मतने लगएrum इस्कूल में बताया घया कि धर्टी गोल है लेकि अगर हमारे धर्टी गोल है तो किस कईसे मालन की उपर किस तरफ है इन सवालों के जवाब कभी कोई नहीं नहीं ड़ा है इसलिए में मन् जोर से बार बार अपनी तरफ खिचते हुए पक्रे रखता वो जानता था कि अगर उसने मुझे छोड़ा तो मैं उसकी नजर हट तेशी भाग जाऊंगा बात के सालों में मुझे यह साथ दिखता था कि रेश्टरा से एक निकलते हुए लोगों के चेहरे मंदी से बाहर आने वाई लोगों के मुकाबले जादा प्रेशन रहते थे यह बात मुझे हैरान कर देती थी हलाकि मैं संका सिल था लेकिन इसको मैंने अपनी पहचान नहीं बनाया हर चीज को लेके मेरे पास धेरो सवाल होते थे लेकिन कभी किसी निने पर पहुशने की जरूरत महसूस नहीं हुई दरसल मुझे काफी जल्दी यह एहसास हो गया था कि मैं किसी भी चीज के वारे में कुछ नहीं जानता इसका नतीज़ा यह हुआ था कि मैं आसपास की हर चीज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने लगा अगर कोई मुझे एक गिलास पानी देता तो मैं गिलास को लगतार घूरता रहता अगर मैं एक पत्ती उठाता तो उसको भी लगतार देखता पूरी रात में अंधेरों को घूरता रहता था अगर मैं किसी कंकर को देखता तो उसकी छवी मेरे दिमार में निरंतर घूमती रहती जिससे मैं उसके हर कन उसके हर कौन को जान जाता था मैंने यभी देखा कि भासा इंसान की रची एक साजिश से अधिक कुछ नहीं है अगर कोई बोलता है तो मुझे लगता कि वह सिर्फ आवाजे निकाल रहा है और मैं उनके अर्थ निकाल रहा हूँ तो मैंने अर्थ निकालना बंद कर दिया और फिर आवाजे मेले बड़ी हास्या सपद बन गई मैं देख सकता था कि उनके मुह बनी बनाई धवनिया उगल रहे हैं अगर मैं एक तक देखता रहता तो इंसान भी विघर्टित होकर ओज्जा के एक धुनते गुले में तबदिल हो जाता तक सिफ आकृतिया ही बच जाती अशीम अज्ञानता के इस थिती में किसी भी दॉक्टर होने के नाते प्रिता जी सोस्तेत की मेरे मनवे ग्यानी प्रिश्चन की जवरत है वे कहते यह लड़का हर वक्त किसने किसी चीज को बीना पलग जबकाय घुर्टा रहता है लगता है पागल हो गया है मुझे यह हमेशा अजीव लगता है कि दुन्या इस बात को नहीं समझती कि मैं कुछ नहीं जानता कि अवस्था कितनी गहन होती है जो लोग विश्वास और मानियताओ से इस अवस्था को नश्ट कर देते हैं वे एक बड़ी संभावना जाने की संभावना से पुई तरह से चुक जाते हैं वे इस बात को भूल जाते हैं कि मैं कुछ नहीं जानता, एक द्वार है, जानने और धुनने का एक मत, द्वार, मा मुझसे कहती थी कि अपने अध्यापको पर ध्यान दिया करो, मैंने वही किया, जिस तरह का ध्यान मैंने उनकी बातों पर दिया, वैसा कभी भी कहीं और किसी ने नहीं दिया होगा, मुझे नहीं मालूम की वे क्या कर रहे होते थे पर जब में करक्षा में होता था तो बेगर पलक जपकाय उन्हें एक तक घुड़ता रहता था किसी कारण से उन्हें ये हरकत कुछ खास पसंद नहीं आई एक सिक्षक ने मुझे से जवाब सुनने की हर संभव कोशिस की लेकिन जब मैं चूप रहा तो उन्होंने मुझे कंदों से पक्रा और बुरी तरह से जग जोड़ दिया उन्होंने कहा तुम तो या तो देवता हो या सैतान फिर उन्होंने आगे का और मुझे लगता है कि तुम सैतान हो मैं एक खास अफमानित मेसूस नहीं किया इससे पहले तक मैं अपने आसपास की हर चीज को अच्रेज की दिश्टी से देखता था रेत के एक कन से लेकर बर्मान तक को लेकिन सवालों के जतिल जंजाल में हमेशा एक निश्चिता थी और हो थी मैं को लेकर लेकिन मेरे सिक्षक की एक रोजपुन कथर ने मेरे लिक कर योज सवाल खरे कर दिये मैं कौन था? इंसान? देवता? सैतान? क्या था? जवाब के लिए मैंने खुद को घुनने की कोशिज की लेकिन जवाब नहीं मिला तो मैं अपनी आखे बंद करके इसका जवाब घुनने की कोशिज करने लगा मिनट से घंटे हो जाते और मैं अपनी आखे बंद किये बैठा रहा था जब मेरी आखे खुली होती तब हर चीज मुझे हैरान करती थी चीटी, पत्ती, बादल, फोल, अंधकार, हर चीज लेकि मेरे लिए हैरेत की बात यह थी कि जब मैं अपनी आखे बंद करता तब कुछ चीजे मेरे ध्यान पहले से जारा खेची थी जैसे किस तरह शरीर धरकता है किस तरह अलग-अलग अंग काम करते है आंतरिक उजा कीन रास्तों से गुजरती है शरीरिक संद्रचना किस तरह ले में रहती है और यह तथे की हज सिर्फ बाहरी दुनिया तक सिमित है इस चिंतन ने मेरे सामने मानव तंद्र की पूरी प्रकिरिया खोल कर रख दी मैं यह या वह हूँ जैसे असान जवाब तक भुचने के बजाए इस चिंतन ने यह एसास करया कि अगर मैं चाहूँ तो मैं सब कुछ हो सकता हूँ हलाकि यह किसी नतीजे पर पहुचना भी नहीं था मैं को लेकर मेरे निश्चित्तता भी तब जाकर खत्म हुई जब इनसान होना क्या होता है कि गहन समझ पैदा हुई स्वेम को एक सोतंत्र इकायक रूप में जानने के मेरी समझ को इसने पिखला दिया मैं एक असपस्ट प्रानी बन गया अजीब अजीब तरह कि अपने सभी तरीकों के बावजूद एक चीज जो मैं अनुशाची धंग से करता रहा वो था मेरा योगा भ्यास 12 साल की उम्र में 12 साल की उम्र में 12 यर्स वोल गर्मी की छुटी में मेरा योगा भ्यास की शुरुआत हुई हर साल डादा जी के पुष्टेनी घर पर हम सभी चचेरे भाई भान इकठे होते थे मेकान के पीछे के हिस्से में 150 फूट गहरा एक पुराना कुवा था जब बेहने लुका छुपी खिलती थी तब हम लग कि आम तरपर कुवे में कुद्निय और उससे बाहर आने का खेल खिलते थे कुवे में कुद्ना और ऊपर चटकर बाहर निकलना दोनों ही चिनोती भरे होते थे अगर इससे सही तरीके से नहीं किया जाए तो सीध दिवार से टकरा कर चकना चूर हो सकता था यहीं नहीं चटिते समें सिधिया नहीं होती थी चत्तान की खुरदरी सत्व पर हाथ और पाव जमा जमा कर चटना पड़ता था कई बार तो अधिक दबाव के चलते ना खुन लहु लुहान हो जाते थे बस कुछी लड़के यह कर्टब दिखा पाते थे मैं उनमें से एक था और उसमें मैं माहिर था एक दिन सत्तर साल के एक बुजूर्ग वहाँ पर आये उन्होंने कुछ देड़ तक हमां यह कर्टब करते धुए देखा फिर बगर कुछ कहे कुए में कुद पल हमें लगा कि वे दुब गए होंगे लेकिन वे मेरे मुकाबले अधित तेजी से चटकर बाहर आगे मैंने अपने अहम को किनारे रख कर उनसे सिर्फ एक सवाल पूछा आपने यह कैसे किया? मुने का चलो योग सिखो मैं एक पिले की तरह उनका अनुसरन किया और इस तरह मैं मला डिहल्ली स्वामी वे बुजुर्ग इसी नाम से जाने जाते थे मला दिहली स्वामी का शिस्य परना और योग सिखने लगा पहले हर सुबर मुझे जगाना पूरे घर के लिए एक मुश्किल काम होता था परिवाई के लोग मुझे बिस्तर पर बैठाने की कोशिश करता और मैं फिर सल्लू ढखकर सो जाता मेरी मा दाट साफ करने के लिए मेरे हाथ में बरस थमाती तो मैं उसे मूं में रखकर सो जाता था वे निराश होकर मुझे गुसल खाने में धकलती और वहाँ भी सो जाता लेकिन योग शुरू करने के तीन महिने बाद से मेरा शरीर हर सुबर सारे तीन बज़ी अपने आप जागने लगा वो भी बिना किसी बाहरी कोशिस के आज भी यही होता है जागने के बाद मैं तुरंत योगा भ्यास में लग जाता हूँ मैं किस जगव और किस हालात में हूँ इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता उसमें एक दिन भी नागा नहीं हुआ यह आसान सा योग अंग मर्दन था यह शरीरीक योग की एक परनाली है जो मांस्पेश्यों और हाथ पेरों को मजबूत बनाती है यह शरीरीक और मांस्पेश्यों तोर पर मुझे बाकियों लोगों से अलग करता था बस इतना ही या मैं ऐसा मानता था समय के साथ अफचारिक सिच्चा में से मेरा भ्रोसा उठ गया हलाकि इसका मतलब यह नहीं था कि मैं उसमें दोस मढ़ रहा था मुझे इतना उत्सा और इतने जिवन तता थी कि मैं हर चीज में खुद को सामिल करना चाता था लेकिन असफ़स्ता उस उम्र में भी मेरी सबसे बरी विशेस्ता थी जो मुझे पढ़ाया जा रहा था उसमें असंगतिया या खामिया में जाएं बुच कर नहीं ढून रहा था बल्कि वे अपनी आप दिख जाती थी मैंने अपने जीवन में कभी कोई चीज खुदने या पाने की कोशिस नहीं किये मैं बस देखता हूँ और यही चीज अब मैं लोगों को सिखाने की कोशिस कर रहा हूँ अगर आप वागी अध्यात्म को जानना चाहते हैं तो किसी चीज को पाने की कोशिस मत किजिए लोगों को लगता है कि अधियात्म इश्वर या सत्य या परम्तत्र को खुदना या पाना है समस्य यह है कि आपने खुद ही यह यह सरी कर लिया है कि आप क्या खुदना चाहते हैं आप जिस चीज को ढूंड रहे हैं वो महत्तो पुर्ण नहीं है बलकि देखने की छमता महत्तो पुर्ण है दुनिया में आज बगेर किसे उदस्य के देखने की छमता खो गई है हर कोई मनवे गानिक प्रानी बन गया है वो हर चीज का मतलब निकालना चाहता है खोजना किसी चीज की तलास नहीं है यह आपके बहुत आपके देखने की छमता को बढ़ाना है हाई स्कुल के बाद मैसूर विश्व विद्याले के पुष्तकाले में मैंने अपनी पढ़ाय खुद करने का बीरा उठाय है नहीं होहां सबसे पहले सुबर नौ बज़े पहुँ जाता था और रात सारे आठ बज़े सबसे आखी में बहार निकाला जाता है सुबर के नास्ती और रात को खाने के बिस किताबे ही मेरा सहारा होती थी हलाकि मैं हमेशा से भुखर था लिए पूरे एक सामने दिन के भोजे नहीं की मैंने काफी किताबे पढ़े होमस लेके पपलो मेकन निक्स तक काफकास लेकर कालीदास तक दाथे से लेकर दैनिस देमनेस तक सबको पढ़ा उस एक सामने मैंने काफी जनकाई हासिये की लेकि अब सवाल पहले से और ज्यादा हो गए थी मेरी मा के आशों ने मुझे मजबूर कर जया कि मैं मैंसूर विज्डाले में चीज चाहिदते पड़ू। मैंने अपने साथ हर वक्त अनन्त सवाल धोना जारी रखा। उस्तिकाले और मेरे अधियापक। दोनों के पास इनके जवाब नहीं थे। एक बार भी ज्यादा तर समय कक्षा से बाहर बितने लगा। मैंने देखा कि कक्षा में सिफ नोट्स लि कि लिखने की समस्या और क्रक्षा में हाजी रहने की मेरी मजबूरी खत्म हो जाएगी। अंदर तो सभी सिक्षकों के साथ मैंने एक समझवता कर लिया। एक अच्छा मेरे हादिरी से ज़्यादा खुशते। वे हर रोज मेरी हादिरी लगाने लगे। मेहने की आखरी ता कि द्याले परिस्तर के मैदान में बर्गट के विस्ताल पेर के नीचे जमा होने लगा। किसी ने इसका नाम बैनेंट्री कलब रखा और नाम हमारे पहचान बन गया। कलब का अधर्स वाक्या था हम बस मज़े के लिए यह करते हैं। हम उस पेर के नीचे अपनी अपनी मो जगह कैसे बनाए तक हां हम अपनी मोटर साइकल से कभी नहीं उतरते थे। ऐसा करना तो उसका अनादर था। विस्त विद्याले की पधाय पूरी होने तक में सारा देश घूम चुका था। सुरू में मैंने अपनी मोटर साइकल से द्लक्षिन भारत की यात्रा की। बाद में मैं अपनी मोटर साइकल से पूरा देश घूमा। इसके बाद देश की सीमाओं से बाहर का रूख करना स्वभावी की था। लेकिन भारत नेपाल सीमाओं पहुचा तो मुझे बतरा गया कि मोटर साइकल का रेजिस्टेशन और ड्राविंग लाइसेंस इसके लिए काफ हुआ को कि अपनी मोटर सारकर पर दुप्स धूया के सायर कर पाऊं। यह सिर्फ घुमने की लालसा नहीं थी। स्ट तो यह है कि मैं बेचाहिंड था। मैं कुछ जानना चाहता था। मुझे नहीं माम था कि मुझे क्या जानना है। मुझे यह भी नहीं माम था कि इसके ल किसी ने मुझसे एक बार कहा था कि तुम्हारी रक्षा करने वाले देवदुत जरूर बहुत किरिपालू होंगी और उन्हें जरूरत से ज़्यादा काम करना पड़ता होगा अपनी हदों को आकने सीमाओं को पार करने की हसरत हमेशा से मेरे अंदर थी क्या और क्यूं मेरे लिए कभी सवाल नहीं रहे सिर्फ कैसे ही एक सवाल होता था अब मैं पीछे मुर्ग कर देखता हूँ तो एसास होता है कि जिन्दगी में मैंने कभी कुछ बनने के बारे में नहीं सोचा मैं सिर्फ यह सोचता था कि जीवन को कैसे जीना है और मैं जानता था कि कैसे सिर्फ मैं ही तै कर सकता हूँ और यह मेरे अंदर से होगा उन दिनों मुर्गी पालन की जबरदस्त मांग थी मैं कुछ कमाना चाहता था ताकि अपनी बेलगाम और निर्दश्य गुमने की इच्छा पूरी कर सकू तो मैं इस धन्दे में घुसा मेरे पिता जी ने कहा मैं लोगों को क्या कहूंगा यही कि मेरा बेटा मुर्गी पालता है लेकि मैंने अकेले अपने दम पर अपना मुर्गी पालन फर्म शुरू किया धन्दा चल निकला मुनाफ़ा बढ़ने लगा मैं हर सुबह इस काम को चार घंटे देता था बाकी समय पढ़ने, कविता लिखने, कूय में तैने, ध्यान लगाने और बर्गत के विशाल पेर पर बैठकर दिवा स्वपन देखने में गुजारता था सफलता न मुझे जोखियू लेने के लिए उगसाया मेरे पिता जी हमेशा अफसोस करते थी कि उनके बेटे के अलावा हर कोई जिन्यर या उधोपती बन गया है पर सासनिक सेवा में भरती हो गया है या फिर अमेरिका चला गया है हर जगा जिस किसी से में मिलता मेरे दोस्त रिष्टेदार मेरे स्कूल और कोलेज के पुराने सिख्षक वे कहते ओ हमें लगता था कि तुम अपने जिन्दगी में कुछ बनोगे पर तुम तो इसे बरबाद कर रहे हो ने ने इसे सुनोती को सिरकार कर लिया एक सिविल इंजेनियर दोस्त के साथ सासेदारी से मैंने भवन निमान का वेवसाई शुरू किये पात साल में हम एक बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी बन गए और हमारे गिंती में सूर के अगरनी ठेकेदारों में होने लगी मेरे पिता जी को यकिन नहीं होता था लेकिन वे खुश थे मैं जोश्य भरपूर और अपने इरादों का पक्ता था मुझ में उत्साथ था और मैं नई उचनोत्य के लिए तयार रहता था जब आपको हर काम में सफलता मीनले लगती है तो लगता है कि सभी घर आपके चकर क जाने का फैस्ता किया तर मैं इसी तरह का नौजवान था तर मुझे अंदाजा नहीं था कि मेरे जिन्द की पहले की तरह नहीं रह जाईगी बाद में जब मैंने अपने दोस्तों से इस बारे में बाचित करने की कोशिस की कि उस दिन पहारी पर मेरे साथ क्या हुआ था मुझे क्या हुआ था तो वे मुझसे बस इतना ही कह सके क्या तुमने पी रखी थी? क्या तुमने कोई नशा किया था? वे इस नए आयाम के बारे में मुझसे ज्यादा बेखवर थे जो अचानक मेरी जिन्दगी में विश्फोट की तरह आया था इससे पहले कि मैं इसका मतलब निकालना शुरू करता मुझे फिर वही अनुभा हुआ एक हफ्ते बाद की घटना है परिवार वालों के साथ मैं खाने की मेज पर बैठा था मुझे लगा कि वो बस दो मिनाद तक चल लेकिन साथ घंटे बिच चुके थे साथ घंटे, सेवेन आवर्स मैं पूरे होशु हवास में वही बैठा हुआ था लेकिन जिस मैं को मैं जानता था वो मैं अब वहाँ नहीं बचा था बाकी सब कुछ वहाँ मुझुद था और वक्त गुजर गया मुझे याद है कि परिवार के कई लोगों ने मेरे कंधे पर ठपकी दी थी मुझसे पूछा कि क्या हुआ मुझसे खाना खाने को कहा मैंने बस अपना हाथ उठा कर उन्हें जाने के लिए कहा तब तक वे मेरी अजीवा गरीब हरकतों के आदी हो चुके थे इसलिए उन्होंने मुझे अकेला छोड़ दिया जब मैं समाने स्थिती में लोड़ता तो सुबर के सवाचार बज़ रहे थे ऐसे अनुभाव बार बार होने लगे जब ही ऐसा होता था तो लगतार कई घंटों तक मैं न तो कुछ खाता और न सोता बस एक जगह बैठा रहता एक बार तो यह अनुभाव तेरे दिनों तक चला जब यह शुरू हुआ था मैं गाह में था यह आवस्था अभिभूत करन नहीं लगे ओह यह जरूर समाधी में होंगे समाधी शरीर से पड़े अनन्द की एक अवस्था है जिसके बारे में भरती अध्यात्मिक परंपराओं में कापे कुछ लिखा गया है भारत उस तरह का देश है जिसमें लोगों में अध्यात्मिक्ता की परंप्रिक समझ है पर मुझे उसका जरा भी अंदाजा नहीं था मैं उत बुलूर डेनिम जीन्स पहनने वाला इंसान था जब मैं उस अवस्था से बाहर आया तो कोई मुझे फूलों की मला पहनाना चाता था तो कोई मेरे पैर चुना चाता था यह सब मुझे पागलपन लगा मुझे यकीन नही उस पल मैं इंसानी पाचन की चमतकारी प्रकिरिया को नभव कर पा रहा था एक ऐसी प्रकिरिया जिसके एक बाहरी चीज धर्ती का एक तुक्रे मेरा हिस्सा बन रहा था बौधिक अस्तर पर हम सब यह जानते हैं कि धर्ती का एक हिस्सा भोजन हमारा पोशन करता है और फिर एक दिन हमारा शरीर उसी धर्ती का पोशन करने के लिए उसी मिटी में मिल जाता है जिसने कभी हमें जीवन दिया था लेकिन जब यह बोध अनुभाव के अस्तर पर प्रकट हुआ तो इसने मैं कौन हूँ के मेरे मुलभूत द्रिश्टी कौन को ही बदल दिया धर्ती समयत अपने आसपास की हर चीज के साथ मेरे संबंधों में जबदस्त बदलाव आ गया हमें से हर एक में मौजुद उस असाधारन बुद्धिमता के प्रती में जाग्रू को होता चला गया जो रोटी के एक टुक्रे या एक सेव को एक ही दोपहण में इंसानी शरीव में रुपांतरित कर सकता है यह कोई छोटी बात नहीं है जब मैंने अपनी पूरी चतना उस बुद्धिमता को जो सिष्टी का स्रोत है असपर्ष करना शुरू किया तो मेरे आसपास अकथनिये लगने वाली चीज़े घर्टित होने लगी मैंने जिन चीजों को असपर्ष किया वे किसी ने किसी तरीके से रुपांतरित हो गई से मुक्ती मिल गई मैंने खुद को भी कुछी घंटों में इसी बीमारियों से स्वस्थ होता पाया हूँ जिन से ठीक होने में मुझे असमाने चिकित्सिये देखवाल के माध्यम से महीने लगए होते हलाकि इन सब बातों को मैंने कोई महतूर नहीं दिया बेहराल बाहरी और अंदुरूनी हकीकत को रुपांतरित करने की मेरी यह चमता मेरे भीतर और मेरे आस पास आज भी काफिर नटकी यह धंग से जारी है ऐसा नहीं था कि मैंने इस से हासी करने के लिए अपनी तरब से कोई कोशिस की थी बात बस इतनी है कि एक बात जब कोई बुधिमता के इस गहन आयाम के संपर्क में आ जाता है जो यहाँ पर हमारे अस्तित्व का अधार है तो जीवन स्वभाविक रूप से चमतकारी बन जाती है लगभक छे से आठ हप्तों में यह अविश्वसनी अनुभाव एक जीती जाकती हकीकत बन गया थी इस दोरान मेरे बारे में हर चीज नाठकियर धंग से बदल गी मेरी शरीरिक बनावत, मेरी आँखों का अकार, मेरी चाल धार, मेरी आवाज और कद काठी सब इतनी तेजी से बदलने लगी कि मेरे आज़ पास के लोगों ने भी इस पर गौड किया मेरे अंदर जो कुछ हो रहा था वो और भी अद्भुत था छा हप्तों के अंदर पुरानी यादों की सचमुच बाद सी आगे कोई जन्मों की या दास्ट लोट आई । जब अब मैं अपनी अंदर एक ही पल मैं घटिट हो रही लाखों अलग अलग चीजों के बारे में जागरूक हो गया था यह यह कलार्डोसकॉप की तरह था मेरा तार्किक दिमाग कह रहा था कि इसमें से कुछ भी सही नहीं हो सकता लेकिन जो मैं अपने अंदर देख रहा था वो दिन की रोशनी से अधिक साफ था लेकिन मैं मन ही मन यह उमीद कर रहा था कि यह गलत हो मैंने खुद को हमेशा एक चत्तूर वीवर यूवक की तरह जाना था अचानक में सोयम को एक नासमज और बेकुफ नाव जवान जैसा महसूस करने लगा था और इस हैरानी से में समझहोता नहीं कर पा रहा था लेकिन यह जानकर मुझे और खीज हुई कि मेरी यादास्त जो बता रही थी वो सच था देट वाज तुरूथ उस समय तर कोई वी चीज जो बुद्धी और तरक धाचे में फिट नहीं होती थी उसे स्विकार करने से में पुरी तरह से इंकार कर देता था लेकिन धीरे धीरे मुझे यह एसास होने लगा कि यह जीवन ही है जो चरम बुद्धिमता है इंसानी बुद्धी तो सिर्फ चत्राई है जो जिन्दगी चलाने के लिए उपयोगी है लेकिन असली बुद्धिमता जीवन और सिर्फ जीवन और जीवन का श्रोत है इसके अल गोर करते हैं तो आपको एफसास होता है कि इश्वर या जो भी स्रिष्टी का स्रोत है वो स्रवच बुद्धीमता है जिसकी आप कल्पना कर सकते हैं हमें से हर किसी में मौझूद उस सर्वशक्ति साली बुद्धीमता का लाब उठाने की कोशिस करने की बजाए हम अपनी ता लाकिक बुद्धी कुछ खास प्रस्थीतियों में उप्योगी है लेकिन यह काफी समीत हैं दूसरों की भावनाओं के प्रति में खुद को अत्यतिक सन्वेदन सिल्भी मैसूस कहने लगा सरग पर किसी अंजान व्यक्तिक को तकलीफ में देखकर मैं रोने लगता था मैं य यह एहसास होने में थोड़ा समय लगा कि मेरे साथ जो हो रहा है वो अध्यात्मिक है that is spiritual मैं यह समझने लगा कि पवित प्रंपराव और धर्म गरंतों में जिसे चरम अनुभूति कहा गया है वही मेरे साथ घटित हो रही है जो मैं अनुभाव कर रहा था वो दरसल सबसे स अंदर चीज है जो किसी इंसान के साथ हो सकती है पल पर मेरे शरीर की हर कोशिका पर्मानंद से वीभूर हो रही थी लोग बच्पन की बराई इसलिए करते हैं ताकि क्योंकि एक बच्चा बेवर्जय हसकता है और खुश रह सकता है लेकि मैंने देखा कि व्यस्क जीवन मे भी किसी के लिए पर्मानंद में रहना संभव है यह हर इंसान के लिए है क्योंकि हम जो कुछ भी अनुभाव करते है वो हमारे अंदर से ही घटित होता है मुझे एहसास होने लगा कि मेरे शरीर में बदलाव असल में मेरी पूरी आंतरिक संदर्टना का पुर्ण गठन था मैं बारह साल की उम्र से हर्थ योग का व्यास करता आ रहा था तेरे साल तक किया गया वह योग इस समय भली भली भुत हुआ योग दरसल शरीर के पूर्ण निर्मान का तरीका है ताकि वह ज्यादा बड़े मकसद की पूर्टी कर सके मान और शरी हार मान से एक टुक्र की त यह बेकार विवस्था भर नहीं है बलकि असल में यह बर्मान की धूरी है यह बस इस पर निभाय करता आ कि आप अपनी सरीरिक संद्चना को कैसे पुर्ण गतित करते हैं आपने मामले में मैंने शरीरिक तिरोता के स्थिति से आगे बढ़ कर अपने सरी को इस तरह से रखन पहले वो सारी तिरूता मेरे शरीर में थी लोग यह मैसूस कर सकते थे कि अगर मैं किसी कमड़े में घुशता तो इसका मतलब होता था कि कुछ करना है निकि अब मैंने अपने शरीर को अलग तरीके से रखना सिख लिया था और तब मुझे एसास हुआ कि यह अनुभाव जो मुझी हुआ है यही असल में योग है अस्तित और संपुन जीवन के साथ यक्षिय और स्रीमता का अनुभाव ही योग था मैं हर रोज जो सरे लोग योगासन किया करता था वे सरीरिक चुष्टी के लिए थे या मैं ऐसा सोसा था लेकिन चामुंडी पहाडी के उस अनुभाव के बाद मुझे एसास हुआ कि जो मैं कर रहा था वह वास्तों में एक ऐसी प्रेकरिया थी जो मुझे एक ऐसे आया में पहुचा सकती थी जो भौतिक आयाम से बहुत परे था इसलिए मैं लोगों से कहता हूँ चाहे आप गलत कानुनों से भी योग करे यह तब भी असर करता है हर इंसान के भीतर कुछ ऐसा है जो सिमाव को ना पसंद करता है अस्मित हो जाने के ललसा रखता है इंसान के प्रकृति ऐसी है कि हम जो अभी है हम ऐसा उससे कुछ ज्यादा होने की इच्छा रखते है इससे फर्क नहीं पड़ता कि हमने कितना हासिल किया है हम थोड़ा और ज्यादा होना चाहते है अगर हम इससे बारेकी से देखे तो हमें एहसास होगा कि यह लालसा और ज्यादा पाने की नहीं बलकि सब कुछ इवरिटी पाल लेने की है हम सब असीम हो जाने की चाहत रखते है समस्षा सिर्फ यह है कि हम इससे किस्तों में पाने की कोशिस कर रहे है कलपना किजिए कलपना किजिए कि आप पास फूर्ट गुन्ना पास फूर्ट के किसी कमरे में बंद है वह अच्छा है कितना भी आराम देख क्यों नहों आप इससे अजाद होने की इच्छा रखेंगे अगले दिन अगर आपको उससे बड़े दस फूर्ट गुन्ना दस फूर्ट तेन बाइ टेन के कमरे में रख दिया जाए तो आप थोई देव तो काफी अच्छा महसूस करेंगे लेकिन इससे अजाद होने की इच्छा जल्द ही लोट आएगी साफ है इससे फर्क नहीं पड़ता है कि हम कितनी बड़ी सिमा तर करते हैं जिस पलाको सिमा का बोध होता है उससे तोड़ने की इच्छा सहज ही उठ खड़ी होती है पुर्व के देशों में इस लालसा को सांस्कृतिक द्रिष्टिकोन से इंसानी गत्विध्य और परियास का सर्योच्छे लच्छे माना गया है अजजादी या मुक्ती या मुक्ष को हर इंसान की एक सोभाविक लालसा और चरम लच्छे के तोड़ पर देखा जाता है मगर इससे बेखवर होने के कारण हम इससे किस्तों में पाने की कोशिश करते हैं भले ही वो सत्ता, धरन, संपती, प्रेम या ग्यान या संचे करने के जड़िये ही क्यों नहों या आजकल वक्त काटने के सब से पसंदीदा तरीके खरेदारी के जड़िये जिस पर मुझे या एसास हुआ कि इंसानी इच्छा किसी खास चीज के लिए नहीं बल्कि असीम रिष्टार के लिए होती है मेरे अंदर एक तरह की स्पस्टता आ गई किसी भी तरह से इस अनुभाव को दूसरे लोगों तो पहुचाओं ताकि वह यह समझ से कि आनंद आजादी या असिमता के अवस्था से उन्हें वन्चित नहीं रखा जा सकता जबतक कि वे स्वयम जीवन के सहज उल्लास में रुकावट न बने चामुटी पहारी पर उस दोपहर के बाद से पर्मानन की मेरी जो यह आवस्था है या नो तो कोई दूर की संभावना है और नहीं कोरी कल्पना या उन लोगों के लिए भी एक जीता जागता सच है जो इच्छुक है या हर इंसान का जन्मसिद अधिकार है हर मुश्किल का हल आपके अंदर ही है आपने अब तक अपने जिन्दगी में जो कुछ भी किया है उन सब का बस एक ही मकसद रहा है चाहे अपने करियर बनाना चाहा कोई कारबवार शुरू किया पैसे कमाए या फिर परिवार का भरन पोसन किया या सब आपने इस ले किया क्यूंकि आप बस एक सधारन सी चीज चाहते थे खुशी जी हाँ और वह चीज है खुशी एपी लेकिन इस दोरान कहीं ने कहीं आपका जीवन भी जटील हो गया अगर आप इस धर्ती पर किसी दुसरे जीव के रूप में पैदा हुए होते तो सब कुछ बहुत समान हुआ होता आपकी जरूरते सिर्फ शरीरिक होती जीस दिन पेट भर खाना मिल जाता वो दिन शांदार हो जाता अपने कुट्टे या बिल्ली पर गौर कीजिये जैसे ही उनका पेट भर जाता है वे शांत हो जाते है लेकिन जब आप एक इंसान के रूप में इस दुनिया में आते है तो इस्थीतिया बदल जाती है खाली पेट की सिर्फ एक समस्या है भूख लेकिन जब पेट भड़ा हो तो सेक्रो समस्या है जब उतर जीवता यानि स्वाईवल का सवाल आता है तो यह हमारे जीवन का सबसे बड़ा मुद्दा बन जाता है लेकिन जैसे ही इसका मसला हल हो जाता है तब इसका कोई भी मतलब नहीं रह जाता, एक इंसान का जीवन गुजर बसर पर ही खत्म नहीं होता, बलकि उत्तर जीवता के साथ उसकी जिन्दगी शुरू होती है, आज की पीधी के लिए उत्तर जीवता की प्रकिरिया पिछले किसी भी समय से अधिक वे वस्थित है, आप एक सुपर मार्केट में जाकर साल के लिए अपनी जरूरत की सारी चीजे खरीज सकते हैं, आप घर से निकले बेगेर भी यह काम कर सकते हैं, मानो इतिहास में ऐसा इससे पहले कभी संभव नहीं था, सौ साल पहले जो चीजे राजा महराजाओ को भी मैसर नहीं था, आज हम आम आदमी की पहुच में हैं, हम इस धर्टी पर रहने वाले अपतर की सबसे सुविधा प्राप्त पिधी है, मगर दुख की बात यह है कि हम निश्चित रूप से सबसे अधिक आननदित या सबसे ज साहर के वातावरन को व्यवस्तित करने की पुरी कोशिस की है, अगर हम इसे और ज्यादा व्यवस्तित करते हैं, तो धर्टी ही नहीं बचेगी, फिर भी आज हम इतने खुश नहीं है, जितने हजार साल पहले हमारे पुरिवस्त है, अगर यह तरीका कारगार नहीं हुआ, तो क्या यह देखने को यह सही समय नहीं है कि क्या चीज गलत है, हम किसी ऐसी चीज को जारी कैसे करक सकते हैं, जो हजार साल तक कारगार नहीं हुई है, हम और कितने समय तक उसी योजना पर काम करते रहेंगे, जो साफ तोर पर असरदार साबित नहीं हुई है, नजरिये मे बदलाव का यही सही समय है आईए इस शवाल से शुरुआत करते हैं हम किस आवस्था को खुशहाली की आवस्था मानते हैं साधारन सी बात है खुशहाली अपने भीतर सुखी होने की गहरी भावना है अगर आपका शरीर सुखी मेसूस करता है तो हम इससे स्वास्थे कहते है अगर यह बहुत सुखी हो जाता है तो हम इसे हर्स कहते है अगर आपका मन सुखी हो जाता है तो हम इसे शांती कहते है पीस अगर यह बहुत सुखी हो जाता है तो हम इसे परसन्नता कहते हैं अगर आपकी भावनाये सुखद हो जाती है तो हम इसे प्रेम कहते हैं अगर भावनाये बहुत सुखद हो जाती है तो हम इसे करूना कहते हैं अगर आपकी जीवन उरजाय सुखद हो जाती है तो हम इसे आनन्द कहते हैं अगर यह बहुत सुखद हो जाती है तो हम इसे परमानन्द कहते हैं आप बस यही खोज रहे हैं अपने अंदर और बाहर सुखी होना जब सुख की आवस्था भीतर होती है तो इसे सांती, आनन्द और खुशी कहते है जब आपकी आसपास का माहौल सुखद हो जाता है तो इसे सफलता का नाम दिया जाता है अगर इनमें से किसी में भी आपकी रूची नहीं है तो आपका बस स्वर्ग जाना चाहते है तो आप किस चीज के तलास में हैं किवर दूसरे लोग की सफलता इसलिए इंसान के समस्त और नभाव सिर्फ सुखद और अप्री अवस्थाओं के अलग अलग रूप है लेकिन आपने जीवन में कितनी बार एक पुरा दिन अनन्द पुर्वग बुजारा है चिंता, नराजगी, चीड या तनाव के एक भी पल के बिना कितनी बार आप पुरे 24 घंटे पुरी तरह से परसंद रहे है 24 आवर्स आपके साथ ऐसा आखरे बार कब हुआ था कितनी आश्चरिय की बात है कि इस धर्ती पर ज्यादातर लोगों का एक दिन भी बिलकुल वैसा नहीं बिता जैसा वे चाहते है हाँ, ऐसा कोई नहीं है जिसने खुशी, सांती या अनन्द का अनुभव न किया हूँ लेकिन यह हमेशा चनिक रहा है वे इसे बड़करार नहीं रख पाते वे इसे पातों लेते हैं मगर इसका अच्छा होता रहता है और ऐसा होने के लिए किसी बड़ी उथल पुथल की जरूरत नहीं पड़ती दरसल बेहर सधारेंसी चीजों से ही लोग अपना संतुलन खो बैठते है यह कुछ इस तरह से है आप आज घर से बाहर निकले और किसी ने आप से कह दिया कि आप दुनिया में सबसे खुपसूरत व्यक्ती है और आप सातवी असमान पर उड़ने लगते है लेकिन फिर आप घर आते है तो वहाँ आपके अपने आपको बताते है कि आप वास्तों में क्या है सब कुछ तूटकर बिखर जाता है है न यह कुछ जाना पहचाना से लगता है आपको अपने भीतर से प्रसन रहने की जरूरत क्यों है जवाब बिलकुल साफ है जब आप अंदर से खुश होते हैं तो आप सोभाविक रूप से अपने आसपास के हर व्यक्ती हर चीज के लिए सुखद हो जाते हैं आप दूसरे के प्रती अच्छी भावना रखे यह बताने के लिए कि आपको किसी धर्मगरंत या सिधान्त के जरूरत नहीं है जब आप अपने अंदर अच्छा मैसूस करते हैं तो यह उसका कुदरती परिनाम होता है सांति पुर्ण समाज और आनन्द में संसार बनाने के लिए आंतरिक परसन्यता का होना एक अचुक नुस्खा है इसके अलावा दुनिया में आपकी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि आप कितने बहतर धंग से अपने शरीर और दिमाग की छमताव का उप्योग करते हैं सफलता पाने के लिए आपके अंदर परसन्यता एक मौलिक गुन की तरह मौजूद होना चाहिए सबसे बढ़कर आज इस बात को प्रयाप चिकिचिये और विज्ञानिक सबूत है कि आपका शरीर और दिमाग तभी बहतरी धंग से काम करते हैं जब आप परसन्य रहते हैं वेन यू आर हैपी कहा जाता है कि अगर आप 24 घंटे तक आनायंत के स्थिति में रह सके तो आपकी बुद्धिक छामता लभक दो गुर्णी हो सकती है दबल बस आंत्रिक अवस्था को सांध करकी और असपस्तता को दिशा देकर इसे हासिल किया जा सकता है आप जिससे अब जिससे आप मैं कहते है वही जीवन उर्जा कभी बहुत खुश रहती है कभी दुख कभी शांध तो कभी उथल पुथल की अवस्था में एक ही जीवन उर्जा इन सारी स्थितियों को पैदा कर सकती है इसलिए अगर आपको यह विकर्द दिया गया होता कि आपकी जीवन उर्जा किस तरह से अभी व्यक्त हो तो आप किसे चुनेंगे अनन्द या क्लेश प्रसन्नता या अप्रसन्नता जवाब साफ है बस इसके तरीके हर व्यक्ति के लिए अलग अलग हो सकते है चाहे आप पैसा कमाने की कोशिस कर रहे है या शराब पी रहे है या स्वर्ग जाने की कोशिस में है आपका एकमात लक्ष खुशी पाना है अगर आप कहते हैं कि आपके दिल चस्प इस दुनिया में नहीं है और आपके जीवन का मकसद सिर्फ स्वर्ग जाना है तभी आप खृशिक ही तलास रहे हैं अगर बच्पनस आपको बताया गया होता है कि स्वर्ग में लाता है लेकिन स्वर्ग एक भयानक जगह है तो क्या आप वहाँ जाना पसंद करते निश्चित तोर पर नहीं दरसाल आनंद का स्वर्वत अस्टर स्वर्ग है और दुख का स्वर्वत अस्टर नरक है इसलिए कुछ लोग सोचते हैं कि आनंद वाइन में है आनंद शराब में है तो दरसल यह खूशी ही है जिसकी सभी तलाश कर रहे हैं। आपकी और आपकी खुशाली के बीच एक ही रुकावट है। वो यह है कि आपने अपने विचार और भावनाओं का भीतर से निर्देश देने के बजाए बाहर से निर्देश लेने दिया है। एक दिन एक महला सोई हुई थी निर्द में उसे एक सपना आया। उसने देखा कि हट्टा कटा आदम उसे घुर रहा है। फिर यह उसके करीब आने लगा। करीब और करीब और करीब। वो इतना करीब आ गया कि उसकी सांसों को महसूस कर पा रहा था। वो सिहर उठी लेकि डर से नहीं उसने पूछा तु मेरे साथ क्या करोगे। उस आदम ने कहो देवी जी यह आपका सपना है। इस इस यूर ड्रीम। आपके दिबांग में जो चल रहा होता है वो आपका सपना होता है। कम से कम आपका सपना तो वैसा होना चाहिए जैसा आप सोचते हैं। जै आपके दिमाग में जो चल रहा होता है वो आपका सपना होता है। कम से कम आपका सपना तो वैसा होना चाहिए जैसा आप चाहते हैं। क्या ऐसा नहीं होना चाहिए आप जैसा चाहते हैं। अगर दुनिया वैसे न भी चले तो कम से कम आपके विचारों और भावनाओं को तो आपकी मर्जी के इसाब से चलना चाहिए अभी इस वक्त ये आपसे निर्देश नहीं ले रहे हैं क्योंकि आप पूरे मानोतंत को सन्योग से संभाल रहे हैं मानोतंत इस धर्टी पर सबसे परिस्कृत भौतिक रूप है आप तक्नीक की सबसे संदार रचना है लेकिन समस्या यह है कि आप नहीं जानते कि इसका कीवोड कहां है यह कुछ ऐसा है कि आप एक सूपर कंप्यूटर को कुदाल और पेचकर से चला रहे हो नतीजतन एक असान सी जीवन प्रिक्रिया भी मन वत्ता के लिए भारी पर रही है बस रोजी रोटी कमाना बच्चे पैदा करना परिवार को बरा करना और एक दिन मर जाना कितनी बड़ी चुनोती है है रेट की बात है कि इंसान बस यह करने के लिए किस कदर संगस करता है जबकि कीरे मोकोरे पुशू पक्षी यह काम बड़ी सहजता से कर लेता है सरल सब्दों में कहें तो हमारा आंतरिक वातावरम बेतर रतीब है हम सुचते हैं कि बाहरी हाला दुरुस्त करने से भीतर की हर चीज ठीक हो जाएगी लेकिन बीते 150 साल इस बात के सबूत है कि टिकनोलोजी हमारे लिए सबसे अराम और सुधायल आई है न कि खुश हाली हमें यह समझना होगा कि जब तक हम सही चीजे नहीं करते तब तक हमारे साथ सही चीजे नहीं होगी यह न सिर्फ बाहरी दुनिया के लिए सच है बलकि अंदर के लिए भी एक दिन एक बैल और तीतर खेट में घुम रहे थे बैल जो है वो घास चर रहा था और तीतर बैल के सरीर पर चिपके कीटों को खा रहा था एक बढ़िया साथेधारी और गूड पार्टनर्शिप खेट के किनारे एक बड़ा सा पेर देखकर तीतर देख कहा आह एक समय था जब मैं उड़कर उस पेर की सबसे उची डाल पर बैठ जाता था लेकिन अब अब मेरे परो में एतनी ताकत भी नहीं रहे कि मैं पहली डाल तक भी पहुच पाऊँ बैल ने उड़ा सिन्टा से कहा बस हर दिन थोड़ा थोड़ा करके मेरा गौबर खाओ और फिर देखो क्या होता है दो हपते का अंदर तुम सबसे उची डाल तक पहुच जाओगे तीतर बोला अरे हटो भी सब बकवास है कैसी फिजुल की बात कर रहे हो बैल ने कहा करके तो देखो सारी मानवाता इसी चलती है बहुत हिचक के साथ तीतर ने गोबर चुगना शुरुखिया और पहले ही दिन वो पेर की एक उची डाली तक जा पहुचा पंदरह दिन में वह सबसे उची डाली तक पहुच गया वह वहां बैठ गया और नजारों को अनंद लेने लगा एक बूढ़ा किसान अपनी अराम कुर्ची पर जुल रहा था उसने देखा कि बूढ़ा मोता तीतर पेर की सबसे उची डाल पर बैठा है उसनी अपने बंदूप निकाली और तीतर को माड़ी रहा है कहानी का सबक यह है भले ही गौबर आपको शिखर पर पहुचा दे लेकिन वह आपको वहां टिकान नहीं पाएगा कहने का मतलब यह है कि आप खुद को तमाम तरगी भावनात्मक बकवास से भर सकते हैं आप खुद के लिए किसी तरग कुछ खुशहाली भी दुटा सकते हैं लेकिन समस्या यह है कि वह अस्थाई नहीं हो सकती उसे मौसर मिटा सकता है सेर बजार उसे नीचे गिरा सकता है अगर वो धेर नहीं भी हो तब ही ऐसा हो जाने के डर में जीना ही काफी बुरा है यह आशंक्या की एक दिन सब बिखर जाएगा एक यातना है अक्सर यह असली तरास्ती से ज़्यादा बुरी होती है तो जब तक आपका आंतरिक जीवन बाहरी हालात का गुलाम रहता है और ऐसे संकत्पूर्ण स्थिती बननी रहेगी यह आवश्यम भावी है फिर इससे बाहर निकलने का तरीका क्या है बाहर निकलने का तरीका बस अपनी दिशा में एक बहुत असान सा परिवर्तन करना है आपको बस यह एसास करने की जरूरत है कि आपकी अनुभाव का शुरोत और अधार दोने ही आपके अंदर है मानुवीय अन्भव बाहरी प्रस्थित्यों से उक्साय या प्रिरित किये जा सकते लेकिन इसका सुरोत अंदर होता है पीरा या सुख, कलेश या आनन, संताप या पर्मानन सब सिर्फ आपके अंदर घटित होते हैं इन्सान की नदानी यह है कि लोग हमेशा खुशी को बाहर से हासिल करने की कोशिस करते हैं आप बाहरी चीज को प्रेरक या उतेज़क के तौर पर इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन असली चीज हमेशा अंदर से ही आती है इस समय आपके हाथ में एक किताब है आप किताब को कहां देखते हैं उस सोड़ी सारा कीजिए कि आप इसे कहां देखते हैं कि आपको लगता है कि इसकी चवी आपके बाहर है फिर से सोचिए आपको ग्यात है कि चवी का निर्मान किस प्रकार होता है दरसा रोसनिक किताब पर गृती है फिर परावर्तित होकर आपकी आँखों की फुतली तक पहुचती है आपको रेटीना पर उल्टा प्रेटी भीम बनाती है आप यह पुरी कहानी जानते हो तो असल में आप किताब को अपने अंदर ही देख रहे होते हैं आप सारी दुनिया को कहाँ देखते हैं पुन अपने भीतर ही आपके साथ कभी जो कुछ भी घटा आपने उससे अपने अंदर ही अनुभव किया है उजाला और अंधेरा पीरा और सुख संताप और पर्मानन सब कुछ आपके अंदर ही हुआ है अगर अभी कोई आपका हाथ छूता है तो आपको लग सकता है कि आप उसके हाथ को अंदर समाया हुआ है सारे मानवीय अनभावसत परतिसत खुद के पैदा किये हुए होते है अगर आपके विचार और आपकी भावनाएं आपकी अपनी बनाएं हुई है तो इनको आप जिस तरह से चाहे ढाल सकते है आज इस बात का वेग्यानिक सबुत मवजूद है कि शराव का एक घुप भी पिये बिना या अन्य कोई नाशा किये बिना है आप खुद से पूरी तरह नाशा की हालात में आ सकते है इसराव के एक कार्बनिक रसायें सास्त्री राफेल में कुलम और उनके सोथ डलना एक परियोजना की शुरुआत की जिससे वे मनुश्य के भीतर अनन्द अनू बिलिस मुलेक्यूल को अलग करने में सफल हुए सरल सब्दों में कहें तो उन्हें यह पता लगाया कि मानव मस्तिस में मालक दरव को ग्रहन करने के कुद्रतिक केंद्र है ऐसा क्यूं है उन्होंने पाया कि ऐसा इसलिए है कि शरीर खुद आपका नसीला परदार्ष्थ पैदा करने में सक्षम है बिना किसी भाहरे उद्धिपन के यह अपने लिए आनंद का निर्मान कर सकता है और वो भी बिना किसी हैंग ओवर के कुछ खास रसायनिक पदा जैसे अलकोहल और मादक दरश इसलिए खतनाक है क्यूंकि वे आपकी चतना कम कर सकते हैं आपकी सेहत खराब कर सकते हैं लट पैदा कर सकते हैं और आपको बरबाद कर सकते हैं लेकिन दूसरी तरफ आपके शरीर में ही आनंद पैदा करने वाला नसीला पदार्थ है जो आपकी अपने ही सिस्टम में बनता और इस्तेमाल होता है और जिसका स्वास्थ और खुशहा असर होता है, तो इसका मतलब है कि मानव तंद्र संदार तरीके से आत्म निर्भर है, ऐसे दूसरे रसायन हॉल में भी खोजे गए है, लेकिन इस विश्यस रसायन का नाम आनन्द माइंड रखा रह गया है, जो संस्क्रीट सब्द आनन्द पर अधारित है, हम इससे अन्मान लगा सकते हैं कि खुशी बस एक खास तरह की केमिस्ट्री है, शांती एक दूसरी तरह की केमिस्ट्री है, वास्तों में हमारे द्वारा अन्भाव की जानने वाली हर तरह की सुखत अवस्था, चाहे वो शांती हो या आनन्द हो या पर्मानन एक तरह की केमिस्ट्री है, य आंत्रिक खुशाली के लिए एक आनन में अस्तितु का रसाइनिक आधार पैदा करने के लिए एक टक्निक मौजूद है। मैं जिससे आत्म ज्ञान कहता हूं वह उसका एक आयाम है। अगर आप जागरुक है तो आप अपनी परनाली को इस तरह सक्रिय कर सकते हैं कि बस सांस लेना ही सुखद एहसास बन जाए। इसके लिए बस आंत्रिक प्रक्रिया पर थोड़ा ध्यान देने के इक्षा होनी चाहिए। इसके लिए समर्ज में एक बुनियादी बदलाव लाने की जरूरत है। कलेश मिटाने का रास्ता बाहर मत खोजिए। पीरा समुक्ती का रास अत्मिक जीवन के मकसद है। यह एक भरम है। शांती और आनन्द एक खुशहाल जीवन की मूलभूत जरूरते है। अगर आप आज रात भोजन का आनन्द लेना चाहते हैं तो आपको शांत और प्रसन रहना होगा। अगर आप अपने परिवार का, अपने काम काज का और जिस दुनिया में आप रहते हैं उस दुनिया का आनन्द लेना चाहते हैं तो आपको शांत और खुश रहना होगा। शांती और खुशी ऐसी चीजे नहीं हैं जो आप जीवन के अंत में हासिल करते हैं। वे आपके जीवन का अधार है। अगर आप शांतिक के अंतिम लक् मानते है तो आप शिर्फ कब्र में सांती से अराम कर पाएंगे इस धर्टी पर अध्यात्मिता सबसे ज्यादा भरस सब दों में से एक है शांती पाने के लिए अध्यात्मिक मार्ग पर मत चलिए बात यह है कि ज्यादा तर Long लोग शान्ती से इतने वंचित है कि वे इसे ही चरम आकांचा मानते है। जब कुछ साल पहले मैं तेल अवीम में था, तो मुझे बताया गया कि शालोम अभिवादन करने का सुरुवत तरीका है। मैंने कारण पुछा, मुझे बताया गया कि क्यूंकि इसका मतलब शान्ती है। मैंने कहा जब तक कि आप मध्य पुर्व के किसी देश में न हो, तब तक शान्ती सबसे बरी अकांचा क्यूं होगी। अगर आप दस दिनों से बीना कुछ खाए एक विरान टापू पर हो और अचानक इश्वर आपके सामने आ जाए, तो आपको उनको तिवर प्रकास के रूप में देखना चाहेंगे या फिर रोटी के रूप में। मैं फिर से दोराना चाहता हूँ, अगर आप दस दिनों से बीना कुछ खाए एक विरान टापू पर हो और अचानक इश्वर आपके सामने आ जाए, भगवान आपके सामने आ जाए, तो आप उनको तिवर प्रकास के रूप में देखना चाहेंगे या फिर रोटी के रूप में, भोजन की रूप में, भायत में कुच समोदाय भोजन को इश्वर की तरफ पूझते हैं, क्यूंकि वे लंबे समय तक भोजन से वenचित रहे हैं, केलिफरनिया में प्रेम ही इश्वर है, अब जिस भी चीद से वenचित होते हैं, वही सरवच अकांचा की तरफ दिख कि है और किवर यही चीज आपको सांध कर सकती है अध्यात्मिक अकांच्छा ऐसा विकल्प नहीं है जिससे विक्षित किया जाए यह पिरेरित खोज भी नहीं है बलकि यह एक कुद्रती चाहत है लेकिन जब तक आप इसको सचेतन होकर नहीं सम्हालते इससे लाव नहीं होग कि तब आप स्वभाविक रूप से खोजने लगते हैं तब आप जीवन की प्रकृति को जानना चाहते हैं इस धरती पर हस्यवाद या अध्यात्मिकता सिर्फ उन्हीं जगों पर विक्षित हुई जहां लोगन अपनी ही प्रकृति से परमानंद में होने की तक्निक सिख ल को सचमच इचुक होंगे वरना आप हिमत नहीं करेंगे क्यूंकि क्यूंकि अगर खूश रहना ही आपके लिए बड़ी सुनोती है तो आप दूसरी सुनोतियों का सामना नहीं कर सकते एक बार की बात है पचासी साल के बुढ़ा आदमी लुस्याना में मचली पकरने गया ज जब वो उसे कीचर में छो रहा था तब मेठक ने कहा मुझे प्यास चुमल और मैं एक खुबसूरत युवती बन जाओंगा बुजूर्ग इंसान काफी देर तक मेठक को देखता रहा चुम्बन की आशा में मेठक ने अपने होठ आगे कर दिया तब उस बुद्धे आदम ने मेठो को अपनी मचलियों के जोले में रख लिया मेठक चिलाया क्या तुमने मेरी बात नहीं सुनी सिर्फ एक चुम्बन और मैं वा कई एक खुबसूरत विवती बन जाओंगा बुद्धे आदमी ने कहा इस उम्र में एक खुबसूरत विवती के साथ में ज्यादा कुछ नहीं कर सकता हाँ अगर तुमको चुमने से में एक साजीला युवा राजकुमार बन जाता तो बात अलग होती लेकिन अभी तो तुम बात करने वाले में ढखो यकिन कर मुझे इसमें कमाय देख रही है अपनी नकाबिलियत के कारण विकल्ब चुनना जीवन वे समधान नहीं ला सकता अपनी प्रकृति से खुश रहने में नाकाबिल होने से जीवन के सबसे असान मुद्दे भी काफी जटील समस्या जैसे लग सकते है शांती में और अनन्द में रहन इंसानों के लिए अभी सबसे बड़ी समस्या बन गई है मानुवियर सुख की तलास में हम इस धर्टी को तहस नहस किये दे रहे हैं सधारन चीज़े जैसे शांती पुर्ण प्रसन और प्रिम्मे होना चरम अकांचा इसलिए बन गई है क्यूंकि लोग जीवन पर किरिया पर ध्यान दियर भी नहीं जी रहे है ज्यादा तो लोगों का जीवन से मतलब होता है जीवन से जूरी सहायक चीज़े जैसे उनका काम उनका परिवार उनके रिष्टे वो घर जिसमें वे रहते है वो कार जिसे वे चलाते है वे कपरे जिने वे पहनते है वो भगवान जिसकी वे पूजा करते है एक चीज़े जिसे वे चुक जाते है वो है जीवन यानि जीवन प्रकिरिया वो मुलबुत बन जाता है जिस पर आप किसी ऐसी चीज को जो आप नहीं है अपने पहचान बनाने की बुनियादी गल्ती करते हैं शांती वो अनन्द की बुनियाद जिन्दगी की बाहरी सच्चायों पध्यान देने पर नहीं बलकि अपनी आंतरिक प्रकेर्टी तक बनानी और उसे ब्यवस्थित करने पर निर्भर करती हैं जो चीज आपकी सनवेदना की सिमाओं में है आप सिर्फ उसे ही अनभाव करने में समर्थ है लेकिन अगर आप अपनी सनवेदना की सिमा विश्ट्रीत कर देते हैं तो आप यहां बैठ कर हर किसी को खुद करूप में अनभाव कर सकते हैं अगर आप इससे और विश्टार करके पुरे ब्रह्मांद का अनुभाव उसी तरह कर सकते हैं जैसे आप अपने शरीर को महसूस करते हैं जब मेरे अंदर समावेश की यह भावना आई तो मुझे समझ में आया कि प्रेमे और करूप में होना कोई विचार नहीं है सनवेदना या सहानी भूती के साथ जीना कोई गुद सिधान्त नहीं है इंसान इसी तरीके से बना है अपने समय के साथ जो कुछ संचित किया है जिसमें आपका शरीर और दिमाग भी शामिल है अगर आप उससे अपनी पैसान नहीं बनाते हैं तो आप उससे और नुभाव कर पाएंगे आत्म ग्यान न तो कोई सिध्धी है और नहीं उपलब दी यह घर वापसी है आपकी इंद्रिया आपको ऐसा महसूस कराती है कि आप बाहरी दुनिया को अनुभाव कर रहे हैं लेकिन आपने कभी बाहरी चीजों का अनुभाव नहीं किये जब आपको यह एहसास होता है कि आपके सारे अनुभाव भीतर से आते है तो इसी पुर्ण घर वापसी को आत्म ग्यान कहते है मेरा जीवन बस ऐसे तरीके विक्सित करने के लिए समर्पीत है जिनसे लोग इस समावेशन का अनुभाव कर सके अगर हमें वाकई ऐसे सामधान निकालने हैं जो हर किसी के लिए करगार हो तो मानवता को इस समावेशन के चरम रूप का अनभाव करना होगा और यह संभव है हर किसी के सोभाविक रूप से आत्म ज्यानी न होने की वज़ा बस इतनी है कि लोगों ने दुनिया को अच्छे और बुर्व, भवान और सैतान, बरे और छोटे, पवित्र और अपवित्र, सुध और सुध, सुध, स्वर्ग और नरक में बाट रखा है यह समानांता रिखाय है जो कभी नहीं मिलेगी अगर आपने इस अस्तित को अपने भितर विभाजित कर दिया तो खुशहाली और आजादी की अस्थाई आवस्था तक पहुशने का कोई तरीका नहीं बचता आपको बताया गया है कि अपने दुश्मन से प्रेम करो अगर आप पहले किसी पर दुश्मन का थप्पा लगा देते हैं और तब उससे प्रेम करने की कोशिस करते हैं तो यह बहुत यतना पुर्ण होगा एक बार जब आप स्ष्थिक को इस तरह विभाजित कर देते हैं तो पुर्ण सामावेशन की स्थिति तक पहुशने का कोई तरीका नहीं रह जाता समस्या यह है कि इंसान एक बुन्यादी अंतर भुल चुका है आंतरिक और बाहरी का अंतर अपने होने और बाहरी दुन्या से अदान प्रदान करने के तरीके में वे अंतर नहीं कर पाते हलात या रिष्टे की प्रक्रिती के मुताबिक लेन देन अलग-अलग होते है लेकिन बेन कितने भी दूर के या कितने भी अतरंग हो हमेशा नियमों या मान दंदों से संचालित होते है लेकिन जब बात हमारी आंत्रिक प्रकृति की आती है तो सिर्फ एक सिधान द्लागों होता है असिमीत एकात्म हमारी भौतिक और समाजिक दुनिया सिमाओं से संचालित होती है लेकिन हमारी भीतर दुनिया को किसी सिमाओं की जरुरत नहीं है इस असिमित एकांद के परमानन को पाने के लिए जो हमारी स्वभावी का वस्था है आपको बस इतना ही करने की जरूरत है कि इस माग दरशन के साथ जीवन को जीए कि सभी मानुविया अनुभाव भीतर से पैदा होता है या तो बाहरी उक्सावे से या उसके बीना बस इतनी ही बात है अगर आप इसे अपने भीतर पुर्णत्या स्थापित कर लेते हैं तो आपके आदान प्रदान के नतीजे तकलिफ दे नहीं रह जाएंगे इससे आपका क्या मतलब है लोग अक्सर मुझसे पुछते हैं हो सकता है बतोर योगी आपके लिए यह संभव हो लेकिन हम लोग जो असली दुनिया में रहते हैं अपने लेंदें को टकराव से कैसी मुक्त करें मैं उन्हें याद दिलाता हूं कि मैं किसी गुफा में नहीं रहता मैं भी लोगों का नेत्रितु करता हूं कि मैं 30 लाग से ज़्यादा स्वयम सेवियों के साथ दुनिया भर में काम कर रहा हूं 30 लाइक्स स्वयम सेविय का मतल है कि वे जो काम कर रहे हैं उसके लिए आमतोर परपर सिख्षित नहीं होते और आप उन्हें निकाल भी नहीं सकते क्या आप जानते हैं कि ऐसे हालात संभालना कितना मुश्किल होता है इस माइने में मेरा जीवन तो सबसे ज्यादा मुश्किल होना चाहिए लेकिन आप मुझे कभी परिशान नहीं दिखेंगे क्योंकि मेरा अस्तित किसी भी तरह से बाहरी चीजों का गुलाम नहीं है यह कोई अलोकिक या दिव्य उपलब्धी नहीं है हर किसी के लिए इस तरह से रहना संभव है अगर आपको अभी विश्वास है कि वहां उपर कोई बैठा है जो आपको बचा लेगा और आपकी सारी समस्याओं को हल कर देगा तो बस यह याद रखे कि आप एक गोल धर्टी पर रह रहे हैं और वह घुम रही है इसलिए जब भी आप उपर देखते हैं जाहिर है कि आप गलत दिश्रा में देख रहे होते है इस लगतार फिलने वाले विश्राब बर्मानद में उपर क्या है और नीचे क्या इसका मतलब आपको जड़ा बिया अंदाजा नहीं है इस बर्मानद में कहीं भी यह चिनित नहीं है कि इस तरफ उपर है अब ही आप सिर्फ इतना अंता जानते कि अंदर क्या है और बाहर क्या है हलांकि योगी के लिए या भेड़ भी मिच चुका है हजारों साल पहले एक योगी हिमाले कुपरी अलाके में परकट हुआ वे यादी योगी यानि पहले योगी के तोर पर जाने गया उन्होंने ही योगी विज्यान को अपने साथ सिशों को दिया जिन्होंने बाद में उसे दुनिया भर में पैलाया उन्होंने इन सिशों को आत्मखोज और रूपान्तरन की और कल्पनीय गुढ परिनालि परदान की यह इस करांतिक काई सिधान पर अधारित है कि इंसान के लिए सच्चेतन रूप से विकास करना संभव है यह जविक विकास की तरह नहीं है जो हमाई सच्चेतन भागदारी के बीना होता है अधियात्मिक विकास सच्चेतन तरीके से ही हो सकता है आदी योगी न हमें बताया कि इसके लिए बस इच्छुक होने की जरूरत है अगर हमें कुछ सब्दों में उनके ज्ञान का सार पाना हो तो वो इस परकार है उपर और नीचे अच्छा और बुरा पवित्र और अपवित्र सभी कालपनिक चीजे है लेकिन भीत्र और बाहर एक ऐसी चीज है जिसके बारे में हम पक्य तोर पर जानते है इस चीज के साथ हम काम कर सकते है मानो जाती के लिए आदी योगी का सबसे महत्वपून योगदान है बाहर निकलने का एक मात्र रास्ता अपने भीतर है बाहर निकलने का एक मात्र रस्ता अपने भीतर है और यह योगदान गेहन और चीर अस्थाई है एक बार की बात है दचिन भारत में एक आदमी इसा योगा केंद धुन्डटी हुई आया वो पास के गाह में पहुचा और वहाँ एक अस्थानिय लड़के से पूचा इसा योग केंद कितनी दूर है दड़के ने अपना सिर्क हुजाते हुए का 24,996 मिल 24,996 मिल वो आदमी चोग गया क्या इतनी दूर लड़के ने का हाँ आप जीस तरफ जा रहे हैं उधर से इतनी ही दूर है लेकिन अगर आप यहाँ से पलट जाते हैं तो बस चार मिल दूर है अगर आप बाहर एक तरफ जाते हैं तो यह एक अंतहीन यात्रा है लेकिन अगर आप भीतर की तरफ मुर जाते हैं तो सिर्फ एक पल की दूरी है अगर उस एक पल में सब कुस बदल जाता है उस एक पल में आप खुशी के खोजी नहीं रह जाते बलकि आपका जीवन आपके आनन्द की अभिव्यक्ति बन जाती है खुद बनाए अपना भाग्य एक बार मैं धर्ती पर गरीबी कैसे दूर की जाए विशय पर आवरोजित एक अंतराश्त्रिय सम्मेलन में भाग लेने गया वहाँ जिम्मेदारी के पदों पर काम करने वाले कई परतिष्थित परतिभागी मौजूद थे और साथ ही नोबल पुरस्कार पाने वाली कई हस्तिया भी सब मेलन के दोरान एक मौके पर एक परतिभागी ने कहा हम इन समस्याओ को सुझाने की कोशिस क्यों कर रहे है क्या यह सब इश्वर की इच्छा नहीं है मैंने जवाब दिया हाँ अगर कोई और मर रहा है कोई और भूखा है तो यह ज़रूर इश्वर की इच्छा ही होगी लेकिन अगर आपका पेट खाली है अगर आपका बच्चा भुख से मर रहा है तो इससे जुझने के लिए आपके पास अपनी योजना होगी होगी या नहीं जब भी बात अपनी जिन्दगी की आई तब हमने फैसले अपने हाथों में ले लिए लेकिन जहां दूसरे लोगों के दुर भागय की बात आती है तो हम उसे भागय कहकर अपना ग्यान घारने लगते है और वाकी या कितना सुविधा जनक शब्द है भागय हमारा एक पिरिये बहाना बन गया है और सफलता से निपटने का एक तरीका और हर तरह की और सहज स्थितियों में खुद को समझाने का एक फरेव लेकिन भीतर की और रुख करना निस्क्रियता से कार्य शिलता की और जाने भागी का सिकार होने के बजाए अपने भागी के स्वामी बनने के दिशा में पहला कदम है सौ साल पहले तक जिन विभिन परकार के बिमादियों को लोग भगवान की मर्जी समस्कर हाथ खड़े कर देते थे वो आज हमारे काबु में हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि हमने कुछ खास इस्थितियों पर नियंतरन पाल लिया है पोलियों इसका एक उदारन है कुछ समय पहले तक पोलियों सबसे ही लोग अतंकित हो जाते थे जब मैं बरा हो रहा था उस समय मैंने स्कूल और आस परोस में अपनी उम्र के कई बचों को पोलियों से प्रित देखा था वे अपना जीवन पहिये वाली कूर्सी के सहारे चलाने के लिए अभी शब्द थे यही एक आम बात थी और सभी जानते थे कि वे कभी अपने पेरों पर नहीं चल पाएंगे उनकी तकलीफ को आम तरपर भगवान की मरजी या भाग्य मान लिया जाता था बिसवी सदी की शुरुवात में और धोगिक देशों में पोलियों का खोफ सबसे अधिक था क्यूंकि उसनी हजारों बच्चों को अस्थाई रूप से अपंग बना दिया था वर्स 1950 से 60 के दसकों में असरदार ठीके विक्षित हुए जिनोंने इस बिमारी को मिटाने में मदद की जब विकास सेल देशों में इससे एक बड़ी समस्याक रूप में पहचाना गया तो रोग प्रतिर अच्छा इम्यूनाइजेशन के कार्य करम शुरू किये 1988 में एक साल का अंदर दुनिया भण में 3,50,000 3,50,000 पोलियों के सिकार बच्चे पाए गये थे जबकि साल 2013 में यह आकरा घटका 416 पर आगये Only 416 साल 2012 तक भारत पोलियों गरस्त देशों के सुची से बाहर निकल आया था सरकारी समर्थन, सर्वजिक, निजी भागिदारी, सस्ति और कारगार टिके समुदाइक भागिदारी और वैस्विक स्वास्थिक कार्या करताओं के मिले जुले परियासों ने यह साबित कर दिया कि तमाम बधाओं के बावजूद भारत जैसे विशाल वो चुनोती पुन देश में भी पोलियों उन्मुलन संभव है मनुष्य होने का मतलब है कि आप जीन परिस्थितियों में भी जी रहे है उन्हें जैसा चाहे ढाल सकते हैं लेकिन आज दुनिया में ज्यादा तो लोग अपनी परिस्थितियों में धल जाते हैं अईसा सिर्फ इसलिए है क्योंकि उनके सामें जो हालात आते हैं वे उनकी प्रतिक्रिया में जीवन बिता देते हैं अब एक लाजमी सवाल उठता है मैं ऐसे हालात में क्यूं हूँ क्या यह मेरा भाग्य नहीं है हम जिस चीज की जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते जिसका तार्किक रूप से मतलब नहीं निकाल सकते उस पर भाग्य का ठपा लगा देते हैं यह शब्ट तसली तो देता है लेकि हमें आशक्त बना देता है प्रस्थिति को अपने मन मताबिक धानने के ज़Е सबसे पहले आपको यह जानना होता है कि आप कौण है असल बात यह है कि आप अभी तक नहीं जानते कि आप कौण है आपने जो चीजे इकठी की है उनका कुल योग आप नहीं है फिलहाल हर चीज जिससे आप मैं समझते है वो बस एक इकठा किया हुआ धेर है आपका शरीर भोजन का एक धेर मातर है अपनी पाचों इंद्रियों से जो परभाव इकठे किया है आपका मन सिर्फ उसका एक धेर है आपने जो इकठा किया है वो आपका हो सकता है लेकिन वो कभी आप नहीं हो सकते फिर आप कौन है यह चीज आपके अनभाव में आना भी बाकी है वो अब तक अचेतन अवस्था में हैं आपने जो कुछ संचित किया है उसके जरिये आप अपना जीवन चलाने की कोशिस कर रहे हैं न कि उसके जरिये जो आप है और तो और आपने जो इकठा किया है उसके बारे में आप सत्परतीशत सचेतन भी नहीं है दरसल समय के साथ आपने जो परभाव जमा किये है उनके अधाय पर आपने कुछ परविरितिया हासिल कर ली है इन्हें पूरी तरह रुपांतरित किया जा सकता है अगर आप अपने अंतरमन पर थोड़ी मेहनत करते है अगर आप कुछ खास आंतरिक तकनीकी अपनाते है तो आप थोड़े समय में ही खुद को पुरी तरह से नया रूप दे सकते है इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी मौजूदा परविरितिया क्या है जीवन में आपके पिछले अनुभाव कैसे है आपकी आनुवन सीकी क्या है और आपका परिवेश कैसा है इन अस्तित्व में सबकुछ एक खास मौलिक नियम के अनुसार स्वभाविक रूप से हो रहा है अगर आप अपने जीवन की अंदुरूनी प्रकृति को जानते है यह जानते है कि वो कैसे काम करता है तो आप उसका पूरा नियंचरन अपने हाथ में ले सकते है लेकिन ऐसा आप प्रकृति के नियमों दोरा तैमान दंदों के अंदर ही कर सकते है इसका क्या मतलब है? चलिए एक ठोस उदाहरन से इसको समझते है हलाकि हम पंख हीन परानी है फिर भी हम पिछले सौ साल के दोरान उन्हें में सफल हो गए कैसे? प्रकृति के नियमों को तोरकर नहीं बलकि प्रकृति के नियमों की गहरी समझ के जरिये ही हम ऐसा कर पाए इसलिए इसकता में हम जिस तकनीक पर चर्चा करने जा रहे है वह बहुत गहरे विग्यान का एक छोटा सा हिस्सा है जिसके जरिये एक कुशल इंसान, जीवन और मृत्तु की प्रकृति को भी अपने हाथों में ले सकता है आपका भागे अंजाने में आप खुद लिखते है अगर आपको अपने भावतिक शरीप पर अधिकार हासिल है तो आप 15-20 फिसदी जीवन और भागे खुद आपके हाथों में होगा अगर आपका अपने मन पर अधिकार है तो आपके जीवन और भागे का 50-60 फिसदी आपके हाथों में होगा अगर अपनी जीवन उर जाओ पर आपका अधिकार है तो आपका जीवन और भागे पुरी तरह आपके हाथों में होगा अभी भी आप अपने जिवन का चुनाव स्विम कर रहे है लेकिन यह चुनाव आप पुरी तरह अंजाने में कर रहे है लेकिन जो कुछ भी आप अंजाने में करते है उसी आप जागरुक अवस्था में भी कर सकते है यह जमीन आसमान का फर्क पैदा करता है अग्यानता और आत्मे ग्यान के बीच यही फर्क है आपके भीतर गुसा, डर, चिंता और तनाव के रुप में अप्रियते इसलिए घटिट हो रही है क्योंकि आपकी बुनियारी छमताए आपका शरीर, दिमाग और जीवन उर जाये अपने ही तरीके से काम कर रहे है जब शरीर और दिमाग को आपके भीतर मवजूद जीवन के रुप साथ चलना चाहिए तो अभी आपका जीवन शरीर और दिमाग का गुलाम क्यों है जीवन को जिस तरह चलना चाहिए क्या है यह उसका पुर्ण विक्रित रूप नहीं है भागियों को अपनी हाथ में लेने का मतलब यह नहीं है कि सब कुछ आपके अनुसार होगा बाहर की दुनिया कवी सौफिस्दी आपके मताबिक नहीं चलेगी क्योंकि इसमें तमाम तरह की चीज़े शामिल है बाहर की दुनिया को भी अपनी मर्जी से चलाने के इच्छा रखना फत्र निरंग कुष्टा और तनाशाही का मार्ग है एक बार की बात है शंकरन पिल्ले एक दच्छिन भारतिय सज्जन जिनसे आप इस किताब की भूंका में मिले थे और आगे कई बार मिलेंगे अपने दोस्तों के साथ शराब पिने गए उन्होंने सोचा कि विए फटा फट शराब पिकर रात आथ बजे तक घर लोट जाएंगे और उन्होंने ऐसा ही किया उन्होंने फटा फट एक पैग लिया फिर दूसरा पैग फिर एक और पैग और फिर फटा फट एक और पैग उन्होंने घरी पर नज़र डाली रात के धाई बच चुके थी सराब लोगों को योगी बना देता है वे समय से परे हो जाते हैं, वे बार के स्टूल से उत्रे, यह दुनिया बड़ी जालिम है, यहां आदमी से उमीद की जाती है कि वह लगातार घुम रही गोल धर्टी पर चले, बड़ी फूर्टी और कुसलता सुन्होंने खुद क्यों संतुलित किया और घर की तरफ चलने ल रास्ता लिया, लेकिन गुलाब की जारियों में उन्दे मुह गिर पड़े, उनका चेहरा बिगद गया, उन्होंने किसी तरफ खुद को खारा किया और अपने रास्ते पर आगे बढ़े, उसी हालत में वे घर पहुचे, और वहां चावी डालने का छेट धुन्दने की कोटे बनते है, इसमें 20 मिनत और लग गये, आखी कार वे घर के अंदर घुसी और लड़ खराते हुए बेडरूम में पहुचे, सो भागे से पतनी गहरी निंद में थी, वे बातरूम में गये और आइने में खुद को देखा, उनका चेहरा ख्रोचों से भरा हुआ था, उन की मरहम पटी की, फिर वे चुपके से जाकर बिस्तर पर सो गये, अगली सुबह उनकी पतनी ने उनके चेहरे पर एक बाल्टी ठंधा पानी फेक दिया, वे चोक कर जागे और खुद को तरबतर पाकर कहा, क्यूं, क्यूं, आज तो रविवार है, पतनी ने कहा, अरे बेवकोफ, तुम फिर से पीने लगे, नहीं पिरिय, मैं तुम से छे मेहने पहले वादा किया था, तब से एक बुंद तक नहीं छुई है, उसने उन्हें कमीज से पकरा, घर सीटते हुए बाथरूम में ले गई, और सामने शीशा दिखाया, सारी बैंड, एड, शीशो पर चिपकी हुई थी, जब आप पीडा, कलेश, या गुस्टे में होते हैं, तो वो समय अपने भीतर जाकने का होता है, न कि अपने आसपास देखने का, कुछ हाली पाने के लिए, जिसको ठीक करने की जरूरत है, वो सिर्फ आप है, आप यह भूल जाते हैं, कि जब आप बिमार होते हैं, तब आपको ही दवायों की जरूरत होती है, जब आप भूखे होते हैं, तो आपको ही भोजन की जरूरत होती है, तो यह सिर्फ आप ही है, जिसे ठीक करने की जरूरत है, लेकिन इस सधारन सी बात को समझने में लोग कई जीवन लगा देते हैं, अपना भागय खुद लिखने का यह मतलब नहीं कि आपको दुनिया में हर स्थिती पर काबू पाना होगा, अपना भागय खुद रचने का मतलब है कि आप अपनी खुशहाली और अपनी चरम पर किर्टी की ओलगा तार बढ़ रहे हैं, और इससे कोई फर्क नहीं पड़त कि आपके इर्द, गीर्द, जीवन की स्थितिया कैसी है, इसका सिधा मतलब यह है, खुद को इस तरह बनाना कि आपके इर्द, गीर्द चाहिए जो भी घटनाये या प्रस्थितिया हो, आपको उनके नीचे डब नहीं जाना बल्कि उनपर सवार होना है अध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब अस्तित्यु पर अपनी धर्णा थोपना नहीं है बल्कि खुद को इस तरह बनाना है कि स्रिष्टी और स्रिष्टी करता कर इस अस्तित्यु का हर परमानू आपके सामने जुकने से खुद को न रोक सके जब आप अपनी पसंद और नापसंद के पीछे भागते हैं तो आप इस विशाल अस्तित्व में अकेला मेसूस करते हैं खुद को लगतार और सुरचित अस्तिय और मौनोवेगानिक रूप से चुनौती भरा पाते हैं लेकिन एक बाद जब अस्तित्व आपके सामने जुक जाता है तो यह आपको किरिपा की अलग जगह पर पहुचा देता है जहां हर कंकर, हर चट्टान, हर पेड, हर परमानू आपसे ऐसी भासा में बात करता है जो आप समझते हैं हर पल आपके आसपस लाखों चमतकार होते हैं, फूल का खिलना, चिरियों का चहचहाना, बहुड़े का गुंजन करना, बारिश की बुंदे का गिरना और शाम की ताजी हवा के साथ हीम करनों का उरना हर जगह चमतकार होता है, अगर आप इससे जीना सिख जाते हैं, तो जीवन हर रोज चमतकार से कुछ कम नहीं है इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं, आपकी जिंदगी तब तक सही नहीं हो सकती जब तक कि आप सही काम नहीं करेंगे हो सकता है कि आप खुद को अच्छा इंसान मानते हो, लेकिन अगर आप अपने बगीचों में पानी नहीं देते, तो फूल कैसे आएंगे अगर आप नतीजे चाहते हैं, तो आपको सही काम करने होंगे डरसल अच्छे बुरे के फैसले मानविये और समाजिक स्थित्यों से तई होते हैं समाजिक मानडंड के रूप में ये ठीक है, लेकिन अस्थित्व इन निसकर्षों की परवाह नहीं करता अस्तित्व राय नहीं बनाता, यह हम सब के साथ एक ही तरह का बरताव करता है जारे की एक सुबह, मिशी गर में एक बुजूर्ग आदमी बर फीली जिल में मचली पकरने निकला सुबह के दस बज़े थे, उसने बर्फ में एक छोटा छित की और बगर में बीर की तोक्री लेकर बैठ गया मचली पकरना असान खेल नहीं है या बहुत धरिये का नाम है, वो इस बात को जानता था वो कर्टा डालकर इंतिजार करने लगा, तोक्री से एक एक करके बीर की बुतले खाली होने लगी उद्र मचली रखने की तोक्री भी खाली ही रही दीन चर्टा गया, दो पहर बात चार बज़े लेकिन उसकी तोक्री अब भी खाली थी इधे बीयर की टोकरी भी खाली हो गई तब ही वहाँ एक नौजवान आया वो अपने साथ एक बड़ा स्टोडियों लेकर आया था जिसमें खुब तेज आवाज में गाना बज रहा था उसने पास में बर्फ में एक छेद बनाया और वही मचली पकर ने बैठ गया उसका कानफारू गाना बजता रहा बहुत ही तेज आवाज में लेकिन उस बजूग ने नौजवान की उप एच्छा भई नजो से देखा और बुदबुदाया यहां मैं सुब़ से चुपचा बैठा हूँ और अब तक एक भी मचली नहीं आई और यह मुर्ख सोचता है कि दो पहर चार बजे आकर तेज संगीत के शोर में मचली पकर लेगा यह नौजवान मुर्ख जैसा कोई मुर्ख नहीं होता लेकिन उससे आश्यरी हुआ बुजुर्ग ने इससे सन्योग मानकर नजर अंदाज कर दिया लेकिन दस मिनट बाद लड़के ने एक और बड़ी मचली पकर ली अब वह बिजुर्ग उस लड़कों को और अंदेखा नहीं कर सका वह उस लड़कों को आश्यरीय से देखने लगा और जब नौजवान ने एक और बड़ी मचली पकर ली तो उसे बिलकुल विश्वास नहीं हुआ अब बुजुर्ग अपने स्वावीमान को ताक पर रखकर धीरे धीरे चलकर उस नौजवान के पास पहुचा उसने पूछा इसका राज क्या है मैं यहाँ सुबर से बैठा हूँ और मेरी टोकरी अब तक खाली है जबकि तुमने आते ही तीन बड़ी मचलिया पकर ली यह क्या हो रहा है लड़का बुदबुदाया बुधे आदमी ने कान पर हाथ लगा कर सुनने की कोशिश की और पुछा क्या लड़के ने श्टिरिये के वाज धीमी करके कहा बुधा आदमी हैरान हो गया उसने कहा जो तुम कह रहे हो मैं एक शब्द भी नहीं समझ पा रहा हूँ नौजवान ने उनके हाथ में कोई गोली सी चीज ठुकर कहा आपको मचली पकरने वाले चारे को गर्म रखना होता है जब तक आप सही चीज़े नहीं करते है तब तक आपके लिए सही चीज़े नहीं होंगी सिद्धान्त और दर्शन का सिर्फ समाजिक महत्व है यही समय है अपने आपको एक जागरत जिवन्त इंसान के रूप में जगाने का न कि अपने आपको एक मनोवे ज्यानिक पहली बनाने का तभी आपका भागय आपका अपना होगा सौ फिश्दी आपका अपना यह महजवादा नहीं बलकि गारंटी है नमस्कारम ना कोई सीमा ना कोई बोज एक बार की बात है एक शाम एक पती पतनी के बिच बहस छिर गई बहस का मुद्दा था कि आज सामने का दरवाजा कौन बंद करेगा यह कोई असान सवाल नहीं है और नहीं हसने की बात है घर परिवार में ऐसी बाते बहस गंभीर होती है कौन आज दरवाजा बंद करेगा कौन साम को बगीचे की बत्या बुझाएगा कौन कुते को घुमाने ले जाएगा इन बातों पर दम पत्यों में तलाग तक हो जाते है बहराल बहस और बढ़ गई और गर्मा गर्मी की दौंबत आ गई पतनी ने फैसला किया हर रोज आखिर में मुझे ही हार माननी पड़ती है पर आज मैं नहीं जुकूंगा उधर पतनी ने भी ठान लिया यह हर वक्त धोंस जवाती रहती है पर आज मैं इस औरत की एक नहीं चलने दूँगा चाहे जो हो जाए यह उन्हीं भयानक जगरों में से एक था हर घर में ऐसे जगरे सुलजाने की अपने तरीके होते है इस परिवार में ऐसी मुश्खिल स्थीती आने पर पतनी पती चुप होकर बैठ जाते जो पहले मुझ खोलता उसे ही उठकर दरवाजा बंद करना होता दोनों पत्थर की तरह खामोश बैठ गये मीनट घंटो में बदल गये खाना मेज पर रखा रहा अगर पती कहता कि वो खाना चाहता है तो उसे दरवाजा बंद करना पड़ता अगर पतनी खाने के लिए कहती तो उसे दरवाजा बंद करना पड़ता आधी रात हो गई कभी वे खामोश बैठे रहे यह उस समय गली से कुछ बदमास गुजड रहे थे उन्होंने देखा कि घर का दर्वाजा खुला है बत्या जल रही है कोई दावत भी नहीं चल रही कुछ भी नहीं हो रहा माहोल में पुरी तरह से खामोशी है वो देखना चाहते थे कि आखीर हो क्या रहा है तो उन्होंने बैठक खाने में जहाका उन्होंने देखा कि वहां दो लोग बैठे है बिलकुल खामोश बदमाशो ने मौन बैठे दमपत्यों को ध्यान से देखा उन्हें थोरी हैरानी भी हुई फिर होने सोचा की थोरा जोखिम उठा कर देखा जाए उन्होंने बैठा खाने में रखी कुछ किम्ती चीजे उठा ली दोनों ने कुछ नहीं कहा बदमाशों का मज़ा आने लगा उनका दुश्चाहस बढ़ा और वे खाने की मेज पर बैठ गए और खाना परोसकर खाने लगे दमपती तब भी बहुदरी दिखाते हुए चुप चाप बैठे रहे अब बदमाशों की उच्चुकता और बढ़ गई आखिर यहां हो क्या रहा है वे और ज्यादा दूस साहसी हो गए उनमें से एक ने पत्नी को चुम लिया तब भी दमपती ने जुबान नहीं खोली क्योंकि जो बोलता उसे दर्वाजा बंद करना पड़ता दाव बहुत बड़ा था दोनों में से कोई हार नहीं मानना चाहता था अब बदमाश थोड़ा डर गए उन्होंने इस अजीब घर से उसी वक्त निकल जाने का फैसला किया लेकिन जाने से पहले वे अपनी कोई निशानी छोड़ कर जाना चाहते थे उन्होंने ये फैसला किया कि पत्ती के मूच्छे मुर दी जाए उनमें इस एक आदमी हाथ में उस तरह लेकर पती की तरह बढ़ा आखी काई पती ने चुपी तो लिए उसने का चलो जाने दो मैं ही दर्वाजा बंद कर दूँगा हो सकता है कि हालात अलग हो लेकिन क्या आपकी जिन्दगी में ऐसी इस्थितिया नहीं आती जो इसी तरह के सवालों पर ठीकी होती है जिम्मेदार कौन है कौन है जिम्मेदार यह एक बड़ा सवाल है आए इस सवाल को ज़्यादा सटिक तरीके से रखते है आप अभी जैसे है उसके लिए कौन जिम्मेदार है आपके जिन्स, आपके पिता, आपकी माता, आपकी पतनी, आपके पती, आपके शिक्छक, आपका बॉस, आपकी सास, इश्वर, सरकार या ये सभी हर जगा यही अस्थिती है, किसी से पुछिए आप ऐसी स्थिती में क्यूं है, तुरन जवाब मिलता है, आपको पता है, जवाब में थोड़े भूत, फिर बदल के सास्थ वही पुरानी कहानी होती है कलेश पैदा करने का एक प्राचिन विज्ञान है, और इसके लिए इंसानों को किसी पुरूर्ट साहन की ज़रूरत नहीं होती, कोई ऐसा नहीं है, जो इसमें माहिर नहों हरो सेकरो अलग अलग तरीके से आप दूसरों पर दोस मढ़ते हैं, आप सबने मिलकर दोसा रोपन के पुराने खेल को परिस्कृत करके एक ललीत कथा, एक ललीत कला में बदल दिया है हमारे जीवन में जो विभीन जटिल प्रस्थितिया आती है, उनका सामना करने की हमारी छमता सही हमारी जीवन की गुनवता तय होती है बुद्धिमानी कबिलियत और सन्वेदन शिल्ता से जवाब देने की छमता पर अगर बाधिकारी या प्रति किरिया वादी दिष्टिकृन हावी हो जाता है, तो हम हलात के गुलाम बन जाते है इसका मतलब है कि अपने जीवन के अनुभव खुद तय करने की बजाई हमने उन्हें हलात के हवाले कर दिया है पुरी तरह जिम्मेदार होने का मतलब है पुरी तरह से जागरुक होना जिससे आप अपना शरीर मानते है, वो अपने भोजन से इकठा किया है जिससे आप अपना मन या दिमाग कहते है, वो अपने अपनी पाच इंडिरियों से इकठा किया है इससे परे जो है, जिससे अपने इकठा नहीं किया, वो ही आप है That is you जागरुक होना ही जिन्दा होना है, होड कोई कुछ हद तक जागरुक है लेकिन जब आप शरीर और मन से परे के आयाम को असपर्ष करते है तब आप चेतना के मुल्स रोत को छूते है तब आपको एसास होता है कि पुरा बर्मान से चेतन है आप एक जिविन बर्मान में रहते है शरीरिक और मोनोवेग्यानिक आयाम प्रस्पर विरोधी विरित्यों से संबंध रखते है जैसे सुक दुख, प्रेम घ्रीना, नर, मादा, वगेरह वगेरह अगर आपके अंदर एक है तो दुसरा भी पीछे पीछे आएगा लेकिन आप जो है जब इसके बुनियादे पहलू में चले जाते है तब आप सभी विरोधी विरित्यों से परे हो जाते है अब आप अपनी प्रकृती से ही आनन्द में होते है आप अपने भागे के खुद मालिक होते है अब वक्त आ गया है कि हम इस अनूठे शब्द जिम्मेदारी की आसाधारन और उपांतरन कारी शक्ति को फिर से हासिल करें आप इसे अपने जीवन में लागो किजिए और चमतकार देखिए आईए पहले हम यह समझते हैं कि उत्तरदायूत या जिम्मेदारी शब्द से हमारा क्या मतलब है अंग्रेजी में इसे responsibility कहते है responsibility यानि कि response करने की ability हिंदी में कहेंगे उत्तर देने की छमता यानि उत्तरदायूत का मतलब है उत्तर देने की छमता अब सवाल है कि response करने या उत्तर देने का मतलब क्या है इस ब्रहमांड की हर चीज के साथ चाहे वो सजीव हो या निर्जीव शरीर, मन, भावना और उर्जा के अस्तर पर आप जो भी आदान प्रदान करते है जिम्मेदारी, जिम्मेदारी शब्द को लेकर काफी गलत फेहमिया है इससे इतना ज्यादा और अंधा धुंद तरीके से इस्तेमाल किया गया है कि यह अपना अधिकांस आंतरिक असर खो चुका है जिम्मेदारी का मतलब दुनिया का बोज सर पर लेना नहीं है इसका मतलब उन चीजों का दोस अपने उपर लेना नहीं है जो आपने की है या नहीं की है इसका मतलब निरंतर अपराथ बोज में जीना भी नहीं है जिम्मेदारी का मतलब बस आपकी रिस्पॉंड करने की छमता से है अगर आप तै करते हैं कि मैं जिम्मेदार हूँ, तो आपके पास रिस्पॉंड करने की काबिलियत होगी अगर और अगर आप तै कर लेते हैं कि मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, तो आप में रिस्पॉंड करने की काबिलियत नहीं होगी यह इतनी ही सीधी बात है इसके लिए आपका बस इतना एहसास करना है कि आप जो कुछ है और जो नहीं है जो कुछ आपके साथ हो सकता है और जो नहीं हो सकता उसके लिए जिम्मेदार आप ही है यह कोई दिमागी खेल नहीं है यह आसान जिन्दगी के लिए खुद की मदद करने की रन नीती है यह कोई दारशनिक सिधान्त नहीं है यह एक हकीकत है आपका भौतिक अस्तित्व सिर्फ इसलिए संभव है तो आप एक पल के लिए भी जिवित नहीं रह सकते क्या यह बात आपने कभी महसूस की है आपके आस पास पेर पौड़े जो छोड़ रहे है उससे ही आप सांस में अपने अंदर ले रहे है आप जो सांस छोड़ रहे है वही हावा इस पल पेर पौड़े अपने अंदर ले रहे है यह लेन देन चलता रहता है भले ही आप इसके प्रति जागरुक हो या ना हो लेकिन आपका आधा श्वसन तंत्र अभी वहाँ पेर पलड़का हुआ है आपने एक दूसरे पर इस निव भरता को कभी अनुभव नहीं किया है आपने अधिक से अधिक शायद इसके बारे में बौधिक अस्तर पर सोचा होगा लेकिन अगर आपने इस रिष्टे को महसूस किया होता तो क्या किसी को आप से कहने की जरूरत परती की पौधे लगाओ जंगल की रक्षा करो, दुनिया को बचाओ क्या वाकी इसकी जरूरत होती है? क्या वाकी इसकी जरूरत होती? कुश्चन मर्ग जिम्मेदारी लेना कोई सुविधा जनक सिधान्त नहीं है चीजों को वैसे ही सिवकार करने के लिए जैसे वे है यह बस सचाय को जानना है दरसल पूरी सिष्टी के प्रति प्रति किरिया करने की छमता पहले ही एक भौतिक वास्त विक्ता है सिर्फ आपके विचारों और भावनाओं को इस हकीकत के प्रति जागरुक होने की जरूरत है मान लिजे कि आपके दफ्थर में कुछ गरबर हो जाती है आपको लग सकता है कि यह किसी खास सहकेर्मी की नकाबलियत की वज़ा से है आप उसकी खिचाई करते है आप उसकी खिचाई कर सकते है अपना आपा खो सकते है उसे नौकरी से निकाल सकते है आपका बलड प्रेसर बढ़ सकता है दफ्तर का महौल बिगर जाएगा, आपके गुस्य का असर इस घटना के बाद करी दिनों और हफ्तों तक आपके सहक्यर्मियों और आपको महसूस होगा, शांती और आपसी भरोसे के स्थिती फिर से बहाल करने के लिए आपको शायद खासी मेहनज करनी परे, एक और विकल्प भी है, आप स्थिती को बस उसी रूप में देखे, जैसी वो है, और इसके लिए जिम्मेदारी ले ले, जिम्मेदारी लेना दोसा रोपन के बजाए आरोब सिवकार करना नहीं है, इसका सीधा मतलब है, सचेतन होकर हालात के प्रती रेस्पोंड करना, एक बार जब आप जिम्मेदारी लेते हैं, तो आपको हमेशा स्थिती से निपतने के तरीके और धुंड़ने शुरू कर देंगे, आप समधान खोजेंगे, अगर आप यह तरीका अक्सर अपनाते हैं, तो अपने जीवन के हालात ठीक करने के आपकी छम्ता अपनी आप बढ़ती जाएगी, जीवन और उसकी जटिल्टाव से निपतने की छम्ता बढ़ने के साथ आपकी संभाव नाओं और सक्तियों में इजाफा होने लगेगा, अगर आप अपने भीतर, अपने आसपास मवजूद हर चीज की पूरी जिम्मेदारी लेते हैं, तो आप घर, दफ्तर, यहां तक कि दुनिया में किसी भी प्रस्थिती में केंदर बन जाएंगे, चुकि आप इन प्रस्थितीों के लिए बेहत जिरूरी बन जाते हैं, तो आपके अंदर असुलक्षा या अपुनता की कोई भावना नहीं रह जाती, जब आपको एहसास हो जाता है कि आप जिम्मेदार है, तभी आपके पास खुद को अपने मुताबिक ढालने की अजादी होती है, न कि अपनी प्रस्थिती की प्रतिकिरिया को रूप में प्रतिकिरिया करना गुलामी है, जिम्मेदारी लेना अजादी है, जब आप खुद को वैसा बनाने में सक्षम होते हैं, जैसे आप चाहते हैं, तब ही आप अपने जीवन को भी वैसा बना सकते हैं, जैसा आप चाहते हैं, हो सकता है कि आपका बाहरी जीवन सोर फिर्जदी अपने काबू में नहों, लेकिन आपका आंतरिक जीवन हमेशा आपके काबू में होगा, दूसरी तरफ पहली प्रतिकिरिया गुस्सा आम तोर पर बेहकोफी भरे कदम उठाने को उक्साती है गुस्सा बुन्यादी तोर पर आत्म घाती होता है अगर आप अपने जिन्दगी को करीब से देखे तो आप पाएंगे कि जब आप गुस्से में होते थे तब आपने बेहद मुर्खतापून और नकरात्मत चीजे की थी सबसे बठकर आप अपने ही खिलाफ काम कर रहे थे जब आप खुद अपने खिलाफ काम करते है तो अपनी खुशहाली को श्वयम नुक्सान पहुचाते है तो जाहिर है कि आप अपने लिए नासमजी भरी जीवन शैली चुन रहे होते है मैं यहाँ कोई नेतिक तरक नहीं दे रहा हूँ मैं आपसे यह नहीं कह रहा हूँ कि आपको इसलिए आपा नहीं खोना चाहिए क्योंकि यह नेतिक रूप से गलत है अगर गुस्टा एक सुखद अनुभाव है तो खुब भरकिये क्या समस्या है मगर सच है कि यह पूरी तरह से अप्पिरिये अनुभाव है आपके लिए भी और जीन पर आप भरक रहे हैं उनके लिए भी यह अनुत पादक भी है और इसलिए बे असर है मैं यहाँ गुस्टे पर काबू करने या गुस्टे के परबंधन को पाई नहीं बता रहा हूँ जब मैं पहली बार अमेरिका गया तब मैंने हर किसी को तनाव परबंधन यानि स्ट्रेस मेनेजमेंट के बारे में बात करते सुना मुझे हैरानी हुई कोई तनाव का परबंधन क्यूं करना चाहेगा मैं हमेशा सोचता था कि हम उन चीजों का परबंधन करते है जो हमाई लिए किम्ती है जैसे धन, संपती, कारोबार, परिवार यह समझने में मुझे समय लगा कि लोगों ने यह मान लिया था कि तनाव उनकी जिन्दगी का एक अनिवारिय हिस्सा है वे यह नहीं देख पा रहे थे कि यह पुरी तरह से खुद की पैदा की हुई और अपने उपर ठोपी हुई चीज है एक बार जब अपने आंतरिक जीवन को अपने हाथ में ले लेते हैं तब तनाव जैसी कोई चीज नहीं रह जाती दरसल गुस्ये की जर आपकी यह धरना गलत है कि आप अपना आपा खोकर हालात बदल सकते हैं लेकिन आपकी जिन्दगी के अनुभाव बार बार यही बताते हैं कि इसका उल्टा सही है यानि आप अपने बुद्धिमानी और समझदारी खोकर कभी किसी प्रिस्थीति को बहतर नहीं बना सकते गुस्था होकर आप अपने हालात और बिगार लेते हैं एक बार जब आप अस्पष्ट रूप से इसे देख पाते हैं तो यह बदलाव के दिशा में पहला कदम होता है इसके अलावा या साबित करने के लिए परियाप्त मेडिकल और वेग्यानिक परमानों मवजूद है कि गुस्थे की हालात में दरसल आप अपने शरीर में जेहर भर रहे होते हैं खुन की जाच जैसी सधारन चीज तक से इससे साबित किया जा सकता है जब आप गुस्षे में होते हैं तो आपके शरी के रसाइन बदल जाते हैं और आपका पुरा शरी विशैला हो जाता है अधिक सक्रियता और निंद के दोरान यह रसाइनिक गरबरी खुद ठीक हो जाती है लेकिन अगर आप अगर गुस्षे की अवस्था में होते हैं अगर आप अक्सर गुस्षे की अवस्था में होते हैं तो आप बड़ी शरीरिक और मनवेगानिक मुसिबत में पर जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है, आम तोर पर माना जाता है कि गुस्टा करने सही परिनाम निकलता है, प्रचंद कुरोध अब बगेर दुनिया में कुछ नहीं होता, क्यूबा की करांती के सुत्रधार चे पंक्ति विख्यात है, अगर आप हर अन्याय के खिलाफ गुस्टे से काप उठते हैं, तो आप हमारे कॉमरेड है, शायद यह सही है, लेकिन गुस्टे में आप भीर का एक हिस्सा बन जाते है, जबकि गुस्टे की अनुपस्थिती में आप स्रिष्टी के साथ एक हो जाते है, एक बार की बात है, एक सर्जन ट्रेन से बिरिस्टल से लंदन जा रहे थे, उनकी गोद में एक नौजात सिशू था, एक और सर्जन उसी डिब्बे में चड़े, उन्होंने अपने दो बयर सुट के सुरखे और पहले सर्जन की बगल में बैठ गये, जैसा कि आप जानत है, अंग्रेज एक दुसरे से तुर्ण बात करना शुरू नहीं कर देते, इसलिए पहले वाले सर्जन सिश्टा चार वर्स कुछ दे चुप रहे, इसके बाद वे दुसरे सर्जन की तरफ मूरे और बोले, चूट केस को देखते हुए लगता है कि आप सेल्समेन है, मैं भी वही हूँ, दुसरे सर्जन ने कहा, हाँ मैं सेल्समेन हूँ, एक और सिश्टा भरी चुपी खा गई, चा गई, इसके बाद पहले सर्जन ने कहा, आप क्या बोलते हैं, दुसरे ने जवाब दिया, मैं पिचदार गियर बेचता हूँ, फिर एक और सालिन चुपी, तब दुसरे पहले सर्जन से पुछा, और आप क्या बेचते हैं, उसने कहा, मैं कंडोम बेचता हूँ, दुसरे सर्जन को धक्का लगा, उसने कहा, आप कंडोम बेचते हैं, और अपने बेटे को इस धंदे में सास लेकर जा रहे हैं, क्या यह ठीक है? पहले सजने का, यह मेरा बेटा नहीं है, यह बिरिस्तल से मिली एक शिकायत है, इंसान लगाता शिकायत करने की मुद्रा में रहता है, लोग अपनी शिकायतों को अपने पहचान पत्र की तरफ फिर लिये फिरते हैं, ऐसे तमाम ल कहते हैं कि जिन्दगी ने उनके साथ बहुत बुरा किया, वे अपने जीवन में होने वाले सभी भयानक चीजों का हवाला देते हैं, उन मौकों को गिनाते हैं, जो उन्हें कभी नहीं मिले, उन अन्यायों की बात करते हैं, जो उन्हें सह हो सकता है कि यह सब सच भी हो, ले सिम्रित्य निश्पक्ष नहीं होती यह अस्तित्वगत नहीं है यह पूरी तरह से मनवे ज्यानिक है अगर आप रिस्पॉन करने की अपनी छमता कायम रखते हैं तो आपकी अतीत की सिम्रित्य आपको शशक्त बनाने वाली प्रकिरिया बन जाएगी लेकिन अगर आप किरिया के प्रती प्रती किरिया करने की मजबूरी के चक्र में फसे है तो सिम्रित्य वर्तमान के बारे में आपकी समझ विक्रित कर देती है इससे आपके विचार, भावनाएं और कार्य प्रस्थिति के अनरूप नहीं रह जाते आपके सामने हमेशा यह विकल्प रहता है वर्तमान का सामना सचेटन रूप से करना या इस पर विवस्ता पुर्ण प्रती किरिया व्यक्ट करना इन दोने में बहुत फर्क है और यह जमीन अस्मान का फर्क पैदा कर सकता है अगर आपके साथ बहुत बुरी चीजे हुई है तो आपकी समस्दारी बढ़नी चाहिए अगर आपके साथ बहुत बुरा घटिट हुआ है तो आपको सबसे बुद्धिमान होना चाहिए लेकिन और अधिक समाज़िदार होने की बजाए ज्यादातर लोग आहत हो जाते हैं त्यत्म प्रतिकिर्या की स्थिती में जीवन की हर प्रतिती को वह चाहे कितना भी भड़ी क्यूं नहां विकास के एक अउसर में बदला जा सकता है लेकिन अगर आप इस तरह से सोचने के आदी है मेरी यह स्थिती किसी और के कारण हुई तो आप जीवन के प्रतितियों को बस अपने नुकसान या गतिरोत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं मैंने एक बार ऐसी महला के हिर्दर स्परशी कहानी सुनी जिसने अपने जीवन के एक भिष्ण स्थित्त का इस्तमाल खुद को एक संदार इंसान बनाने में किया दूसरे विशुईवद की सुरात में नाजी सनीकोत एक टुकडी अस्ट्रिया के एक घर में घुस गई सैनी घर के वेसको को कहीं और ले गए और उस घर के दो बच्चे 13 साल की लड़की और 8 साल का लड़का को एक डेलवे स्टेशन पर ले जाया गया जब ये दूसरे बच्चों के साथ ट्रेन के आने का इंतजार कर रहे थे लड़के न वही खुलना शुरू कर दिया आगे जो होने वाला था उससे बेख़बर बच्चे खिलने लगे जिसके वियादी थे एक माल गारी आई और सैनिक सभी बंदी बनाये गए बच्चों को उसमें चढ़ाने लगे जब सब अंदर पहुच गए तो लड़की ने गौड किया कि उसका बहाई अपना जूता इस्टेशन पर ही भूल गया था यह अश्ट्रिया की कमकापाने वाली सरदी थी बगएर जूते के वो अपने पैर गवा सकता था लड़की को गुस्सा आ गया उसने अपने छोटे भार को जग जोरा उसके कान उमेठे और कोस्ते हुए कहा अरे मुर्ख हमारे जिन्दगी में मुश्कीले कम है क्या हम नहीं जानते कि हमारे माता पीता कहां है नहीं यह जानते है कि हम जा कहां रहे है और अब तुम अपने जूते खो बैठे हो मैं तुम्हारा क्या करू अगले स्टेशन पर लर्कों और लर्कियों को अलग अलग कर दिया गया इसके बाद भाइन ने और बैहन ने एक दिस्तियों को फिर कभी नहीं देखा करीब साधे तीन साल बाद लर्की बंदी शवीर से बाहर निगली उसे पता चला कि वो अपने परिवार में अकेली बची है बाकी सत बाकी सब खत्म हो गये है यहां तक की भाई भी अब बस उसे याद रहे गए थे वो कटू शब्द जो उसने अपने भाई से आखरी बार कहे थे तब उसने एक फैसला लिया ऐसा फैसला जिसने उसकी जिन्दगी बदल कर रख दी उसने खुद से वादा किया खुद से चाहे मैं किसी से भी मिलू ऌफे इस तरह बात नहीं करूँगी जिसके मुझे बाद में पच्चतार हो कि वो सकता है कि वो हमारी आखरी मुलगात हो उसने खुच से वादा किया कि चाहे मैं किसी से भी मिलू मैं कभी उससे इस तरह बात नहीं करूंगी जिसका बाद में पच्टावा हो क्योंकि हो सकता है कि वो हमारी आखरी मुलाकात हो वो हार और पच्टाताप में भी अपना जीवन बिता सकती थी लेकिन उसने यह ने लिया जिसने उसकी जिन्दगी जबरदस तरीके से बदल दी आगे उसने एक बहतर और संतुष्ट जीवन बिताया अगर आप यह सिवकार कर ले कि मैं अभी जैसा हूँ उसके लिए मैं खुद जिमेदार हूँ तो भयानक से भयानक चीजे भी आपके जीवन को स्तिम्रीद बना सकती है बड़ी से बड़ी उपुत्ति को भी आप अपने विकास का स्वपान बना सकते हैं आप अभी जैसे है अगर उसकी सौ फिर्दी जिम्मेदारी सिवकार करते है तो बहतर कल आपके लिए एक सांभावना हो सकती है लेकिन अगर आप वर्तमान की जिम्मेदारी नहीं लेते और अपनी प्रस्थीती के लिए अपने माता पिता दोस्त पती प्रेमिका सहकर्मियों को दोसी मानते है तो आप अपना भश्य से उसकी आने से पहले ही गवाचु की होते है आप इस दुनिया में खाली हाथ आये थे और खाली हाथ ही जाएंगे जीवन की दौलत इसी में कि आप इसके अनुभावश या खुद को स्मृत कैसे बनाते है कीचर कमल की सुगंध में बदल सकता है खाद आम की मिठास मेरू पांसरी तो हो सकती है अगर आप चेतन होकर रेस्पॉंड करने के स्थिती में है तो कोई भी विप्रीत प्रस्थिती बाधा नहीं बन सकती चहाँ आप कैसी भी प्रस्थिती में हो वो आपके जीवन के अनुभाव को और सिम्रिद कर सकती है अगर आप उससे वैसा करने दे नराजगी, गुस्चा, जलन, पीड़ा, तकलीफ और आवसाद ये सब ऐसे जहर है जिनें आप खुद पीते हैं और उमीद करते हैं कि कोई और मर जाए जीवन इस तरह से नहीं चलता ज्यादा तर लोग इस आसान सच को समझने में कहीं जिन्दगिया बरबाद कर देते हैं मैं एक बार फिर से इस कतन को दोराना चाहता हूँ नराजगी, गुस्चा, जलन, पीड़ा, तकलीफ और आवसाद ये सब ऐसे जहर है जिनें आप खुद पीते हैं और उमीद करते हैं कि कोई और मर जाए जीवन इस तरह से नहीं चलता ज्यादा तर लोग इस आसान सच को समझने में कहीं जिन्दगिया बरबाद कर देते हैं अब जबकि यह असपस्ट है कि जिम्मेदारी क्या है तो इस पर भी गौर करना जरूरी है कि यह क्या नहीं है चलिए कुछ बुनियादी गलत फिहमियों दूर करना शुरू करते हैं कई लोग मानते हैं कि जिम्मेदारी लेने का मतलब अपनी अजादी से समझावता करना है तारकिक रूप से यह सही लगता है लेकिन अस्टित के अस्तर पर यह पुरी तरह से गलत है एक उदाहरन से इसे समझते हैं मान लिजिए आपका पेन मेज से गिर जाता है कि आप पेन के लिए जिम्मेदार है तो आपके सामने कई विकल्प मौझूद होते है आप जुक कर पेन उठा सकते है अगर आप यह करने में सक्षम नहीं है तो किसी और से मदद मांग सकते है या अगर आपका इरादा अभी ऐसा करने का नहीं है तो आप बाद में पेन उठा सकते है इसलिए आपके पास कई विकल्प है दूसरी तरफ अगर आप पेन की जिम्मेदारी नहीं लेते तो आप क्या कर सकते है कुछ भी नहीं तो इसमें से कौन सी चीज आजादी है विकल्पों का होना या किसी विकल्प का न होना आपका तारकिक मन आपसे कहता है सारी जिम्मेदारी छोड़ दो फिर तुम आजाद रहोगे लेकिन जीवन के आपके अनुभाव बताते हैं कि अपने आसपास की हर चीज के प्रती आप जितना ज़्यादा रिस्पॉंद कर पाते है उतने ही ज़्यादा आप आजाद होते है जीवन के तारकिक और अनुभाव जनीत आयाम एक दुसरे के बिलकुल विपित तरीके से काम करते है तरक का जब तक परियोग न किया जाए तब तक वह नहीं होता लेकिन उसका परियोग सिर्फ जीवन के भौतिक पहलूओं को संभालने में ही मदद करता है अगर आप सिर्फ तरक से अपना जीवन चलाते हैं तो आपका जीवन अस्त वेस्त हो जाएगा दूसरी बात हिया कि लोग अक्से जिम्मेदारी को परतिकिरिया करना समझ बैठते है जबकि दोनों के बीच जमीन असमान का अंतर है पहली जारुकता से पैदा होती है जबकि दूसरी बेखबरी से पहली चेतना से आती है जबकि दूसरी अन भिग्यता से जिम्मेदारी अजादी है तो प्रतिकिरिया गुलामी एक और अंतर को जाना महत तो पुर्ण है जिम्मेदारी प्रतिकिरिया नहीं है लेकिन यह एक्षन लेना भी नहीं है जिम्मेदारी और एक्षन दोनों अलग अलग चीजे है रिस्पॉंड करने की छमता आपको कुछ करने की अजादी देती है यह आपको अपने जिन्दगी अपने हिसाब से चलाने देती है आप जो काम करना चाहते है खुद उसकी प्रकृति और मातराक्ताई कर सकते है जिम्मेदारी कोई विवश होकर लिया गया एक्षन नहीं है यह आपको एक्षन का चुनाव करने का विकल्प देती है क्या आप आज दुनिया में होने वाली हरी चीज पर एक्षन ले सकते हैं? नहीं लेकिन आप आज दुनिया में होने वाली हर चीज को रेस्पॉंड कर सकते हैं एक्षन सोच समझ कर लेना होता है जो संसाधनों, छमता, काबिलियत, उल्जा, उम्र और हलात पर निर्भर करता है एक्षन लेने की आपकी छमता हमेशा सिमीत होती है लेकिन रेस्पॉंड करने की आपकी छमता की कोई सीमा नहीं है अगर आप इच्छुक है, तो किसी भी चीज के लिए रेस्पॉंड कर सकते है आप अपने बच्चों के प्रती जिम्मेदार है सिर्फ इसलिए क्या आप उनके लिए हर चीज कर सकते है अगर आपने उनके लिए हर चीज की, तो आप उनकी जिन्दगी बिगार देंगे जिम्मेदारी की भावना आप से उनके लिए कुछ खास चीजे करवाती है तो कुछ दूसरी चीजे करने से रोकती भी है तो जिम्मेदारी का मतलब बेलगाम एकसा नहीं है यह उससे काफी अलग है आप पुछ सकते हैं कि दुनिया में हो रही हिंसा और अन्याई के लिए आप कैसे जिम्मदार है दुनिया भर में हो रहे है यूद और रख्तपाथ के लिए आप कैसे जवाब दे है शोसित और कमजोर्ग वर्ग के खिलाप अत्याचार के लिए आपका इसे जिम्मधार है निश्चित रूप से आप इन में से किसी के लिए भी दोसी नहीं है लेकिन जिस पल आप किसी भी ऐसी घटना के प्रति जागरुक होते हैं तो आप रेस्पॉंड करते हैं चिन्ता से, प्रेम से, परवा से, घरीना से, कुरोध से, आकुरोश से यहां तक कि कुछ करके भी बात बस इतनी है कि अक्सर या एक अचेतन प्रतिकिरिया होती है न कि सचेतन अगर जवाब देने या रेस्पॉंड करने की चंता को आप एक स्वच्छा से होने वाली प्रेकिरिया बना लेते हैं तो वो आपके भीतर एवन जबरदस्त नई संभावना को जन्व देती है आपकी आंतरिक परतिभा निखरने लगती है तो क्या आप चांद को रेस्पॉंड कर सकते हैं हाँ आप कर सकते हैं आपका शरीर और जीवन उर्जा निश्चित रूप से रेस्पॉंड करते हैं जब चंतरमा के घटने बढ़ने के मासिक चक्र को रेस्पॉंड करने के लिए सारा समुद्र उपर उठता है तो क्या आपको लगता है कि आपके अपने शरीर में मवजूद पानी नहीं उठता होगा आप अंतरीच यातरी नहीं है हो सकता है कि आप कभी चांद पर न जाए लेकिन आप चांद के गुनों को रिस्पॉंड कर सकते है वास्तों में आप ऐसा करते रहे है बस यात्चुनाव आपका है कि आप इसे पुरे मन से और सजग भाव से करे और हम अगली गलत फेहमी पर आते है कई लोग सोचते है कि जिम्मेदारी का मतलब छम्ता है या भी गलत है जब action की बात आती है तो छपनता की बात आएगी लेकिन जब response की बात होती है तो यह बस इच्छुक होने का सवाल है अगर आप किसी को सरक पर मरता हुआ देखते है तो क्या आप जिम्मेदार है अगर आप response करने के इच्छुक है तो आप कई विकल्प धुंडेंगे अगर आप डॉक्टर नहीं है तो आप ambulance बुला सकते है या अगर कोई और यह काम कर रहा है तो कम से कम आपके दिल में उसके लिए चिंटा बनी रहेगी लेकिन अगर आप जिम्मेदारी सुविकार नहीं करते तो आप वहाँ बस एक पत्थर की तरह बैठे हुए अपनी आँखों के सामने उससे मरता हुआ देखेंगे आप जैसे है वो आपकी रेस्पॉंड करने की चमता से तय होता है सिर्फ एक्षन लेने की आपकी चमता ही बाहरी दुनिया से संबंध रखती है जिम्मेदारी का संबंध बोलने सोचने या कुछ करने से नहीं है जिम्मेदारी का संबंध आपके होने से है जिम्मेदारी का संबंध बोलने सोचने या कुछ करने से नहीं है जिम्मेदारी का संबंध आपके होने से है जीवन ऐसा ही है यह कोई सोतंत्र और प्रिथक इकाई नहीं बलकि यह बर्मांद से पल-पल होने वाला लेंदेन है इससे ऐसा बनाने के लिए आपको कोशिश नहीं करनी होती आपको इससे बस उस तरह देखना है जैसा यह है आईए अब हम जिम्मेदारी को और गहराई से देखते है अगर जिम्मेदारी रेस्पॉंड करने की छमता है तो मैं आपसे एक और सवाल पुछता हूँ आपकी रेस्पॉंड करने की छमता सिमीत है या असिमीत क्या आप एक पौधे को रेस्पॉंड करने में समर्थ है हाँ आप समर्थ सरप किसी अजनवी को आप समर्थ है चांद को आप समर्थ है सुरज को चितारों को आप समर्थ है पूरे ब्रहमान को आप समर्थ है अर्षम जैसा कि हमने देखा है आपके सरीर का हर अनु बढ़मान को जो उजा एक कायक अधुत निर्टे है अर्षमी तरीके से रिस्पॉंड कर रहा है लेकिन आप जीवन को इसकी संपूर्ण गहराई में अनुभाव नहीं कर रहे इसका एकमात्र कारण आपकी मानसिक रुकावट है आपकी मनोवेग्यानिक बनावट पत्थर की दिवार की तरह है अगर आप तयार है तो आपके जीवन का हर पल एक संदार अनुभाव हो सकता है सिर्फ सांस लेने और छोने की प्रकिरिया भी एक जबदर्स प्रेम परसंग हो सकती है लेकिन मन इसका विरोध क्यूं कर रहा है क्यूंकि वो अपने ही सिमित तरक से लचार होता है उसका तरक होता है दो लोगों की जिम्मेदारी ही मेरे लिए सरदर्द है अगर मैं पुरी दुनिया की जिम्मेदारी ले लू तो क्या होगा मैं तो बरबाद हो जाऊंगा करोरो उस सालों के विकास के जररिये प्रेकृती ने आपको कुछ खास सिमाओं में कैद कर लिया है यही इंसान की दूर दाशा है लेकिन यह कैद सिर्फ जविक या शरीरी के स्तरपर है इंसानी चेतना के स्तरपड़ा बिना दरवाजय वाले पिंजरे में बेटे पच्ची की तरह है कैसी दुखत में डंबना है यूगों से चली आ रही आदत की कारण आप आजाद होकर उड़ जाने से इंकार कर रहे है जीवन ने आपके लिए सबकुछ खुला छो रखा है अस्ति तुने किसी के लिए कुछ भी रोकर नहीं रखा अगर आप इच्छुक है तो आप पुरी स्रिष्टी तक अपनी पहुच बना सकते है किसी ने कहा है खट-खटाओ और दरवाजा खुल जाएगा आपको खट-खटाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि कोई दरवाजा है ही नहीं यह पूरा खुला है आपको बस इससे बाहर जाना है बस इतना ही करना है आपको अध्यात्मिक प्रकिरिया का एक मात्र मकसद यही है पुरे इतिहास में और सभी संस्कृतियों के हर अध्यात्मिक गुरू के जीवन का मकसद और कारिय बस यही बताना रहा है इस पिंजरे का कोई दरवाजा नहीं है आप उर जाते है या पिंजरे की सीवा में जीवन बिता देते है आप उर जाते है या पिजरे की सीमा में जीवन बिता देते है या चुनाव आपको करना है वैसे परम अजादी की संभावना कई लोगों को बहुत खतरनाक या डराने वाली लग सकती है हाँ यह खतरा है लेकिन सिर्फ आपकी सिमाओं के लिए क्या आप स्वेच्छा से कैदी का जीवन जीना चाहते है अपनी जिम्मेदारी को सिमित करना कई श्त्रों पर शरीरिक, बुद्ध, बौधिक और भावनात्मक रूप से अपना ही दम घोट देना है दुर्भागे से जीवन के इस दमन को लोगों ने बचाव और सुरक्षा समझ लिया है एक बीज की स्थिती पर गौर कीजिए अगर बीज लगतार खुद को बचाने की कोशिस करता रहा तो उससे एक नया जेवन निकलना असंभव है बीज अपनी पहचान गवा देने, अपनी सुरक्षा को अखंड तक हो देने और असुरक्षित हो जाने के जबर्दस संघर से गुजरता है ताकि वो कई टेहनियों वाले पत्तेदार और फल फूल से लदे पेर के रुप में बढ़ सके लेकिन रुपांतरित होने की तरफ के बिना जीवन अंकुरित नहीं होगा आज अकेला पन दुन्या के सबसे बड़ी समस्याव में से एक है बेशक इस पर यकिंग करना मुश्किल है लेकिन यही सच है कि धर्टी साथ अरब की अबादी से भरी परी है फिर भी लोग अकेले है अगर किसी को अकेले रहने में आनन्द आता है तो इसमें कोई समस्या नहीं है लेकिन ज़्यादा तर लोग अकेले पन से परिशान है नतीजतन वे कई गंभीर मौनवेग्यानिक समस्याव से गुजर रहे है अगर आप अकेला में सुस करते है तो इसलिए क्यूंकि आपने खुद को एक टापू बना लिया है ऐसा नहीं होना चाहिए मैं जिम्मेदार नहीं हूँ यह सोच आपको दूसरों के साथ रहने के लिए आयोग्या बना देती है इस हद तक कि आप खुद के साथ भी नहीं रह सकते यह अक्सर ऐसी एस्थिती तक पहुँच जाता है जहां आप यह मानने लगते है कि आपके भीतर जो हो रहा है उसके लिए आप जिम्मेदार नहीं है मन यह भूल जाता है कि रिस्पॉंड करने की छमता ही जीवन का अधार है अगर रिस्पॉंड करने की अपनी अस्मीत छमता को स्वेक्षा से सिवकार किया जाता है तो आप आनन्द में हो जाते है अगर यह अनिक्षा से होता है तो आप दुख में जीते है जिम्मेदारी लेना अपने जीवन का मालिक बनना है इसका मतलब कि आपने एक पुर्ण मनुस्य बनने के दिशा में पैबरा कदम उठाया है जो पुरी तरह से चेतना और मानवाता से भरपूर है जिम्मेदारी लेने से और जावरुक जीवन की और शफर करने से आप उन पुराने रिवास का अंतर कर रहे है जिन में दोस्त दूसरे के या उपर वाले के मठे मढ़ दिया जाता है अपने जीवन में जो सब्सरे रोमान्स कारी यात्रा है अपने भीतर की यात्रा उसकी सुरुआत कर दी है आपने गौर किया होगा जिम्मेदारी का यह विचार हमें बेरोक्टेक एक दूसरे सब्द की ओर ले जाता है जिसके माइने काफी हद तक इसके समान है उस सब्द को हम सब अच्छी तरह से जानते है शायद ज्यादा ही अच्छी तरह से जानते है धाई अक्छरवाला वह शब्द जिसका काफी उपयोग होता है और साथ ही सबसे ज़्यादा दुरूपयोग भी वह शब्द है प्रेम, प्यार, लव आप उपदेशों के बारे में जानते ही है दुरिनिया भर में लोगों को बताया जाता है कि प्रेम ही परमसत्य है प्रेम ही सरवच है प्रेम ही इश्वर है हमें अपने परोशियों से प्रेम करना चाहिए वगेरह वगेरह यह सब उपदेश बहुत संदार है लेकिन जब आप प्रेम मैं होने की कोशिश करते हैं तो मुश्किल होती है और यह अक्सर दिखावा बनकर रह जाता है क्या आपने इस पर गौर किया है प्रेम मैं बनने की कोशिश करने के बजाए बिल्कु भी प्यार न करना असान है लेकिन प्रेम मैं होना बस इतना है खुलकर और बेजिज़क रेस्पोन करने की एक्छा का होना अभी हो सकता है कि यह आपके जीवन में एक या दो लोगों तक ही सिमित हो लेकिन इस छमता को विस्तिरित करनते हुए प्रिदुनिया का आलिंगन संभव है क्या इसका मतलब यह है कि सरक पर निकल कर हर किसी को गले लगाया जाए नहीं यह पागलपन होगा और कहने की ज़रूरत नहीं कि गय जिम्मेदराना भी जैसे कि हमने कहा है जिम्मेदारी का मतलब कुछ करना नहीं है बलकि यह हमारे जीने का एक तरीका है रेम को यह इसी चीज नहीं है जो आप करते है यह आपकी होने की प्रकृर्टी से जुड़ा है अभी आपने अपने जीवन में सिर्फ कुछ लोगों के लिए एक खिर की खोली छोरी है आपने ऐसा इसलिए किया क्योंकि कहीं ने कहीं आप जानते हैं कि अगर आपने उसे भी बंद कर दिया तो आप पागल हो जाएंगे तब आपके पास सिर्फ पागल पन या आत्म हत्या के विकल्प बचेंगे लेकिन इसे ठी करने का दूसरा तरीका भी है क्या इसका मतलब एक और खिर की खोलना है या कि दर्वाजा खोलना इसका एक ज़्यादा असरदार विकल्प है आप दिवार ही क्यों नहीं गिरा देते प्रेम का किसी दूसरे से कोई लेना देना नहीं है इसका संबंध आप से है या होने का एक तरीका है दरसल इसका मतलब है कि आपकी भावनाओं में मिठास आ गई है अगर आपका कोई पिरिये जन दूसरे देश चला जाता है क्या तब ही आप उससे प्रेम कर पाएंगे जरूर कर पाएंगे अगर कोई पिरिये जन गुजर जाता है क्या आप तब भी उससे प्रेम कर पाएंगे जरूर कर पाएंगे चाहे कोई पिरिय जन भौतिक रूप से आपके साथ नहीं है तब भी आप उससे प्रेम कर सकते है फिर प्रेम क्या है यह आपका अपना गुण है आपके भीतर जो चीज पहले से है उसे बाहर लाने के लिए आप किसी दूसरे व्यक्ति को बस चाबी की तरह इस्तेमाल कर रहे है जब कोई ताला ही नहीं है कोई दर्वाजा नहीं है कोई दिवार नहीं है तो आप चाबीयों के साथ मगर जमारी क्यूं कर रहे है आप काल्पनिक दर्वालजे और दिवारे खड़ी कर देते हैं और फिर काल्पनिक चाविया बना लेते हैं और तब आप चावियों के साथ उलट प्लट करने लगते हैं एक बार जब आपको चाविय मिल जाती है तो आपको उसे खो जाने का डर सताता रहता है ज्यादा तो लोगों के लिए प्रेम शुरुआत में सुख होता है लेकिन कुछ समय बाद वो चिंता बन जाता है क्यों? क्योंकि इस चाबी के पैर होते है और अपनी मर्जी भी आप इसे अपनी जैब में नहीं रख सकते या गले में लटकाए नहीं रह सकते जब आप ऐसा करने की कोशिश करते हैं तो दो जिंदगियों पर खत्रा मंडराने लगता है एक बार जब आपकी खोशी धक्का लगकर शुरू होने के बजाए अपने आप शुरू होने लग जाती है तो इसका मतलब है कि आपने अपनी तकनीक बेहतर बना ली है एक बार जब आपकी खोशी धक्का लगकर शुरू होने के बजाए अपने आप शुरू होने लग जाती है तो इसका मतलब है कि आपने अपनी तकनीक को बेहतर बना ली है आप आप किसी बाहरी शुरूत के गुलाम नहीं है भले ही वो शुरूत कोई व्यक्ति हो या हलाद अब आप कुछ खास किये बीना बस यहां बैठे हुए प्रेम मैं और आनन्द मैं हो सकते है इससे कोई फर्क नहीं परेगा कि बाहरे दुनिया कैसा बर्टाव करती है एक बार जब आप इस भित्री अजादि का अनभाव कर लेते हैं तो आप जीवन में फिर कभी असलक्षा में सुस नहीं करेंगे और वैसे भी जब वाकरी आनन्द मैं इंसान होते है तब हर कोई सोभाविक रूप से आपके आसपास रहना चाहेगा आनन्द मैं होने का मतलब है कि जीवन उलास्पून तरीके से घटिट हो रहा है और जीवन बस इतना ही चाहता है अपनी भित्री टकनीक को बहतर कैसे बनाया जा सकता है आगे के अध्याव में हम विश्तार से इस पर चर्चा करेंगे लेकिन एक बुनियादी कदम होगा इस बात को पूरी इस्चर जगता से सिवकार करना की मेरी रेस्पॉंड करने की चमता असिमीत है लेकिन मेरी कुछ करने की चमता सिमीत है क्या मेरी रेस्पॉंड करने की चमता असिमीत है लेकिन मेरी कुछ करने की छमता सिमीत है जो मैं हूँ और जो मैं नहीं हूँ सब के लिए 100% मैं ही जिम्मेदार हूँ अपनी छमताओं और अपनी छमताओं के लिए अपनी खोशियों और दूखों के लिए मैं ही जिम्मेदार हूँ इस जीवन और इस जीवन के परे के अपने अनुभाव की प्रकृति को मैं ही तै करता हूँ मैं खुद अपने जीवन का निर्माता हूँ किसी भी चीज की जरूरत नहीं है ना प्रतिकिरिया की, ना कुछ करने की, और नहीं काबिल्यत की चिर्फ इस बुनियादी सच्चाय के प्रती जागरुक होना चाहिए कि आपकी जिम्यदारी असिमीत है आप एक जगा बैठकर इसके प्रती जागरुक हो सकते है आप सरक पर चलते हुए उसके प्रती जागरुक हो सकते है आप काम करते हुए, खाना बनाते हुए या बिस्तर पर लेटे हुए भी इसके प्रती जागरुक हो सकते है मैं आपसे एक और सवाल पुछता हूँ आपका धर्म या आपकी सांस्कृतिक रिष्ट भूमी चाहे जो भी हो लेकिन जब आप इस्वर सब का इस्तमाल करते है तो इससे आपका ठिटा क्या मतलब होता है उसके सोरूप, नाम और धर्णाय अलग-अलग होती है लेकिन वास्तों में जब आप इस्वर कहते हैं तो आपका मतलब उससे होता है जो इस स्रिष्टी में हर चीज के लिए जिम्मेदार है मान लिजिए कि इश्वर आकर कह दे मैं तुम्हारे लिए जिम्मेदार नहीं हूँ तो इसे निश्चित रूप से पद से हटा दिया जाएगा इश्वर शब्द का मतलब ही असिमित जिम्मेदारी है इसलिए जिम्मेदारी नागरिक सास्त्र का कोई उपदेश नहीं है यह सबसे सरल और असान तरीका है जिससे आप अपने देवतव को अभिवक्त कर सकते है अधियात्मी प्रक्रिया का सारा मकसद उन सिमाओं को तोड़ना है जिने आपने अपने लिए बना रखा है और आप जो है उसके विशालता का अनुभव करना है आपने अपनी अज्यानिता से जो सिमित पहचान बनाई है उससे खुद को अजाद करना और अतेंट आनन मैं और असिमित रूप से जिम्मेदार की भाति इस तरह जीना जैसा अस्तरष्टा ने आपको बनाया है इसका मकसद यही है यही इसका मकसद है चामुंडी पहार पर अपने अनुभव के बाद एक चीज मेरे सामने अस्पष्ट हो गई जीवन में कोई यह और वह नहीं होता बलकि सिर्फ यह और यह होता है इसका मतलब है कि हर चीज हाँ और अभी है हर चीज के लिए रास्ता यही और अभी है और यह सिर्फ इंसान की रेस्पोन करने की छमता में इंसान द्वारा देवत्तव का अनुभव करने और उससे अभिव्यक्त करने की छमता में नहीत है इस तरह कोई और हाँ और ना नहीं होता, सिर्फ हाँ और हाँ होता है यह चुनाव आपका है, आप चाहे तो हाँ और नहीं से जीवन के प्रति रिस्पॉंड कर सकते है जिसका मतलब होगा इस अस्तित्व का साश्वत विभाजन करना यही संगार्ष और दुख की पुन राविरिति के चक्रों का आधार होता है या फिर आप खुद जीवन के लिए एक बारा हाँ बन सकते है सिमित जिम्मेदारी सिमाय तरह करने का एक तरीका है आप जीन चीजों के लिए खुद को जिम्मेदार मानते हैं वे आपकी सिमा के अंदर होगी वही जीन चीजों के लिए आप खुद को जिम्मेदार नहीं मानते वे आपकी सिमा से बाहर होगी लेकिन असिमित जिम्मेदारी आपकी समझ और धार्णा के मौझूदा स्थर से कहीं आगे तक जाती है आप अभी जीवन को जितना जानते हैं जीवन उससे विशाल कहीं ज़्यादा विशाल है एक बार जब आप इस असान से बात के प्रति जगरुक हो जाते हैं कि मेरी रिस्पॉंड करने की छम्ता असिमित है तो अचानक जीवन आपके भीतर खुद को बिलकुल अलग तरह से पूर्ण गठीत कर लेता है आप अपने भीतर अधिक से अधिक आजादी में सूस करने लगते हैं जीवन अब अपनी खोच्च की संदार और आनन दायक यातरा बन जाता है बाहर की दुनिया में अपने हिस्षे की खोनी करांतिया देखी है उनमें हिंसा इसलिए थी क्यूंकि उनमें कुछ लोग बदलने के इच्छुक थे और कुछ लोग नहीं लेकिन आंतरिक जीवन में एक ही किस्म की करांति होती है और वो खामोशी से होती है यह अनिक्षा से इक्षा की और बढ़ना है अहम सवाल यह है क्या आप फुल टाइम इंसान बनना चाहते है या पार्ट टाइम इंसान अगर आप रिस्पोंड करने की अपनी छमता समीत कर लेते हैं तो आपके अनुभाव का दैरा और आयाम चक्कित करने वाले नहों कर नीरस्त मीत और संकीन होंगे लेकिन संपुन फुल टाइम इंसान होने के लिए लगतार पुरे जोश और खरगोश से रेस्पोंड करना होता है इसके लिए आपको कुछ खास करने की जरूरत नहीं है आपको बस इस संदाज जीवन बर्मान में जीवन का एक इचुक अंस बनने की जरूरत है जिम्मेदारी बोज नहीं होती सिमाए बोज होती है जिम्मेदारी बोज नहीं होती सिमाए बोज होती है अगर आप अपने लिए सिमाए बना लेते है चाहे वे विचार धरा की हो या जाती संप्रदाय नसल या धर्म की तो आप कभी उन से आगे नहीं जा सकते और बेवज़ वही अठके रहते है ये सिमाए सिर्फ डर घ्रीना और कुरोध पैदा करती है आपकी सिमा जितनी बड़ी होती है तकलिफ उतनी ही अधिक होती है लेकिन अगर आपकी जिम्मेदारी असिमीत है तो फिर सिमा कहा है कोई सिमा नहीं तो कोई बोज भी नहीं इंसान चेतना में यही बदलाव लाने की जरूरत है ऐसा नहीं कि ऐसा होने पर भर्मांड आपके मुतादिक चलने लगता है इसके बजाए आप ही भर्मांडिये बन जाते है ये परे जाना नहीं बलकि घर वापसी है साधना आप जो पढ़ रहे है या अभी आप जो सुन रहे है उस पर यूँ ही विश्वास मत कर लीजिये कोई ऐसी चीज सच है इसमें कोई चीज सच है या जूट इसका पता लगाने का एकी तरीका है उसे परियोग में लाना समझे कोई चीज सच है, या जूट इसका पता लगाने का एक ही तरीका है, उससे परियोग में लाना तो भीत्री बहस को बंद करके बस इसका परिक्षन कीजे योग का मार्ग विरासत में मीले विश्वास का मार्ग नहीं है यह परियोग करने का मार्व है, परियोग, एक्सपरिमेंट इससे शुरू करने का विवारिक तरीका यहां दिया जा रहा है जब आप अगली बार भोजन करें, किर्पया ध्यान से सुनें जब आप अगली बार भोजन करे तो पहले 15 मिनट आप किसी से बात मत किजिए यह भोजन आप खा रहे है जिस हवावें सांस ले रहे है जिस पानिय को आप पी रहे है बस उनके प्रति सक्रिय सचेता रूप से रिस्पॉन्द करने के भाव में रहिए जैसा कि मैंने पहले भी कहा आपका पूरा शरीर वैसे भी रिस्पॉन्द कर रहा है आप बस इसके प्रति जागरुक हो जाईए यह सेब यह गाजर यह रोटी का टुकरा इन्हें हलके में मत लिजिए अगर आप दो दिन तक कुछ नहीं खाते तो आप इश्वर के बारे में नहीं सोचेंगे आप सिर्फ इश्वर आप सिर्फ भोजन के बारे में सोचेंगे अगर आप दो दिन तक कुछ नहीं खाते तो आप इश्वर के बारे में नहीं सोचेंगे बलकि आप सिर्फ भोजन के बारे में सोचेंगे यह भोजन ही है जो आपको पोशन दे रहा है और अभी आपको जीवन को बना रहा है आपके शरीर का सरातव यही है तो भोजन को पुरी तरफ पुरे ध्यान से जवाब दीजिए यह फल यह अंडा यह रोटी यह सबजी यह सब अपनी आप में जीवन का एक हिस्सा है लेकि वे आपका हिस्सा बन जाने को तयार है क्या आप किसी दुसरे के लिए इसा करने के लिए तयार होंगे आप अपनी पहचान गवाने और दूसरे में समा कर एक हो जाने को तयार नहीं है यहां तक कि आप किसी दूसरे को अपनी छोटी उंगलिक तक समर्पित करने को तयार नहीं है आम तोर पर जब आपको कोई ज़रुरत होती है तो आप पल भर के लिए बस थोड़ा सा समर्पन करते हैं आपके प्रेम संबंद बड़े स्युनियोजित संपन का नतीजा है येकिन भोजन जो खुद में एक जीवन है आपका हिस्सा बनने के लिए खुद को पुरी तरह से बलिदान कर देता है बाद में इस वाक्यों को जोड़ से बोले बिना ही इस सरल विचाल को पुरे दीन अपने मन में चलाते रहे मेरी जिम्मेदारी अस्युमित है अगर मैं एक्चुक हूँ तो मैं हर चीज के लिए रेस्पोंड कर सकता हूँ इस बात के प्रती निंद आ जाने तक जागरुक रहे और आँख खुने पर पहली बात यही याद कर अगर आप अस्युमित प्रक्रिटी के बारे में अपनी जाग रुकता पूरे एक मिनट तक भी कायम रखते है तो आपका जबरदस्त रुपानतर हासित कर लेंगे एक मिनट भले सुनने में असान लगे लेकिन आप देखेंगे कि इस अवास्था तक पहुशने के लिए बहुत परियास करने की जरूरत होती है सिर्फ एक मिनट भी आपको अनुभाव और संचारलन के अलग वया आयाम तक ले जा सकता है अभी आपकी जागरुक्ता डावाडॉल होती रहती है इस पल आप जागरुक होते है और अगले ही पल नहीं होते कोई बात नहीं हर घंटे खुद को जाद दिलाईए इस जागरुक्ता के साथ परियोग कीजिए इसे गहरा होने दीजिए और फिर देखिए क्या होता है ले आता है, सचेतन रेस्पोंस आपको जीवन के साथ जुराव कि एक गेहन और अस्थाई अवस्था में ले आता है, एक विचार या भावना की तरह नहीं, बलकि वास्तविक रूप में जीवन की तरह, अपने साथ इस इच्चुक और सक्रिय भागदारी में जीवन आपको गले लगा लेता है, और यह अलिंगन आपको स्ष्थी के मुल स्रोतक ले जाता है, अस्पस्टा को अस्पर्ष करने के लिए इतना ही करना होता है, उच्चुक होना और कुछ भी नहीं, नमस्कारम, और अब योग, पतंजली का योग सुत्र, योग विज्ञाएं पस सबसे गहन गरंथों में से एक है, और उसकी शुरुवात एक विचित पंक्ती से होती है, अथ योगानूशासनम यानी, और अब योग, जीवन को लेकर लिखा गया यह महान गरंथ बस आधे वाक्य से शुरू होता है, क्यूँ, ऐसा इसलिए है, क्यूंकि आप योग तक तभी पहुँचते हैं, जब आपको एहसास हो जाता है, कि आपकी इच्छा असल में अस्मित होने के लिए है, दूसरी किसी भी चीत से आपको संतुष्टी नहीं मिल पाएगी, हर इंसान लगतार एक कमी के एहसास में जीता है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन है, या आपने क्या हासिल किया है, जो अभी आपके पास है, आप उससे कुछ अधित चाहते है, मनुस्य की कामणा ऐसी ही है, हर इंसान के अंदर असिमित विस्तार पाने की बुनियादी चाहत होती है, अधिकतर लोग अपनी लालसा की प्रकृति से अंजान होते है जब उनकी लालसा अचेतन रूप से अभिव्यक्त होती है तब हम उसे लालच, जीत या महत्व कंछा का नाम देते है जब उनकी लालसा सचेतन रूप से अभिव्यक्त होती है तो हम उसे योग कहते है एक नई गर्फ्रेंड या नया बॉइफ्रेंड मिल जाएगा या आपकी तनख्वा बढ़ जाएगी या आप नया घार या कार खरिद लेंगे या उस पर सब कुछ ठीक हो जाएगा तो इसका मतलब है कि योग का समय अभी नहीं आया एक बार जब आप उन सबको और उन से भी ज्यादा चीजों को अजमा चुके होते हैं और साफ तोर पर यह जान जाते हैं कि यह सब कभी परयाप नहीं होगी तब आप तयार होते हैं और अब योग योग वास्तों में क्या है अगर आपको अपनी आँखे बंद करके योग के बारे में कीसी तस्वीर की कल्पना करनी हो तो शायद यह एक असंभव सी मुद्रा में मूड़े हुए शरीर की होगी कई लोगों के लिए योग का मतलब है हड़ी को मुरना मान स्पेशी को गाठना और दात भिंच कर शरीर मुरूरना यह चलन आजकल कुछ हद तक बदल रहा है और कई योग स्टूडियो सांस की तकनीकी और ध्यान प्रक्रियाये सिखाते है तो कुछ लोगों के लिए योग की छवी शांती पुर्वक मुश्कुराते चेरे के साथ सहजता से पद मासन में बैठे हुए परफेक्ट शरीर की हो सकती है लेकिन लेकिन जब हम योग विज्ञान कहते है तो हमारा मतलब इन में से किसी से भी नहीं होता योग कोई अभियास या कसरत नहीं है योग कोई तकनीक भी नहीं है ज्यादा तर लोगों के दिमाग में योग की एक बदली हुई छवी है जो अब दुनिया में फैल चुकी है यह उस असाधानन रूप से महत्तो पुर्ण और गेहन विज्ञान का उपहास है जिसका जन्म भर्तिय उप महादीव में हुआ था योग विज्ञान अस्थित्व के साथ बहुत सेहज रूप से एक मैं हो पुरी तरह से तालमेल और पुर्ण समंज़से बनानी का विज्ञान है बाहरी दुनिया के तमाम उतार चढ़ाओं का असर हमेशे हर किसी पर होता है लेकिन योग अपनी भितरी स्थितियों को बिल्कुल वैसा बनाने का विज्ञान है जैसा आप उन्हें रखना चाहते है जब आप खुद को इस हद तक तालमेल में ले आते हैं जहां आपके अंदर हर चीज बड़ी खुबसूर्टी से काम करने लगती है तब आपकी सर्वस्रेष्ट छमताय स्वभाविक रुप से परकट होने लगेगी आपने इस बात पर गौर किया हुआ कि जब आप खुश होते हैं तब आप हमेशा बहतर तरीके से काम करते हैं आपको अपने अंदर अंतहीन उर्जा मैसूस होती है आप बेगर खाय या बिना सोय भी काम करते रह सकते हैं सिर्फ थोड़ी शी खुशी आपको उर्जा और चमता की समाने सिमाव से आजाद कर देती है जब आपका शरीर और मन अराम की स्थिती में होते है तब आप कई तकलिफ दे रोगों से भी मुक्त हो जाते है मान लिजिए कि आप सीर डर्द की हालात में अपने दफतर में जाकर बैठते है सीर डर्द कोई बड़ी बिमारी नहीं है लेकिन यह डर्द काम के प्रती और शायद जीवन के प्रती भी आपके उत्सा को और दफतर में आपकी छमता को काफी कम कर सकता है एक सधारन सा सिर्दर्द आपके लिए जो सबसे किमती है उसे भी खीज या कलेश के सुरोत में बदल सकता है यह उल्टा भी काम करता है जब आपके प्रिये जर्ण आपसे चिधे होते है तो वे हमेशा सिर्दर्द का बहाना करते है लेकिन योग के अभ्यास से शरीर और मन को छमता वो दचता की संभावना के उच्चतम अस्तर पर कायम रखा जा सकता है फिर भी योग सिर्फ बहतर मानसिक और शरीरिक कुशलता और सिर्दर्द से छुटकारे के लिए खुट की मदद करने का साधन भर नहीं है योग इन सब के अलावा भी बहुत कुछ है आदनिक विज्ञान हमें बताता है कि पूरा अस्तितु बस एक उर्जा है जो खुट को अलग-अलग तरीके से और अलग-अलग रूपों में अभिव्यक्ट कर रहा है इसका मतलब है कि वही उर्जा एक चक्टान की तरह रखी हो सकती है और वहां मिट्टी की तरह पढ़ी हो सकती है वह एक पेड की तरह खड़ी हो सकती है एक कुत्ते की तरह दोर सकती है या आपकी तरह यहां किताब पढ़ती हो सकती है या फिर सुनती हो सकती है तो वास्तों में आप उर्जा का एक अंश है जो बर्मांड की विशाल उर्जा परनाली का हिस्सा है यह बर्मांड बस एक विशाल रचना है आपका जीवन इससे स्वतंत्र नहीं है इस दुनिया के बीना आपका अस्तितु नहीं हो सकता क्यूंकि आप दोनों के बीच हर पल बहुत गहरा लेंदें जारी रहता है हलाकि बर्मान की हर चीज में एक ही उर्जा है लेकिन यह विविद रूपों में और छम्तावर की विभिन अस्तरों पर काम करती है एक ही उर्जा एक पौधे में गुलाब पैदा करने का काम करती है जबकि दुसरे पौधे में चमेली पैदा करती है जिस सामगरी से लोगों ने मिट्टी के बरतन बनाये थे उसी से अब हम कंप्यूटर, कार और अंतरीच यान तक बनाते हैं यह वही सामगरी है, बस हमने इसको अधिक बड़ी संभावनाओं के साथ इस्तमाल करना सुरू कर दिया है दरसल प्रक्रिटी का विकास भी ऐसे ही हुआ है इस धर्टी के उसी सामगरी से विकास की कितनी अविश्वस्निये यात्रा पुरी हुई है एक अमीबा से इनसान तक की यात्रा हमारी आंतरिक उर्जाओं के साथ भी ऐसा ही है योग इन आंतरिक उर्जाओं को उच्चतम संभावनाओं के लिए उन्नत बनाने सक्रिये करने और परस्कृत करने की तकनीक है अचानक आपकी छमताय से इस्थता क्यों उस अस्तर पर पहुच जाती है जिसके संभाव होने की आपने कभी कल्पना नहीं की थी सिमीत और सन्योग वश चलने वाला जीवन लगबत समतकारी बन जाता है लेकिन योग शरीर मन और उर्जा के अस्तरफ पर खुशहाल सुनिशित करने से भी ज्यादा गेरे अस्तर पर काम करता है योग का शाब्दिक अर्थ है मेल योग का शाब्दिक अर्थ है मेल है तो इसका मतलब है कि आपके अनुभाव में सब कुछ एक हो गया है यही इस विज्जान का सार है यह इसका गहंतम लक्ष भी है यह मेल क्या है कौन सी चीज किसके साथ मिलकर एक हो जाती है अभी आप मैं कहलाने वाले व्यक्ति और दूसरा कहलाने वाले व्यक्ति के बारे में जानते है इस मैं और दूसरे को जन समूहो, समूदायो और राष्ट्रो तक विस्तित किया जा सकता है लेकिन बुनियादी तोर पर मैं और दूसरा ही दुनिया में टकराव की जर है योग का पूरा मकसद आपको एक ऐसे अनुभाव तक पहुचाना है जहां अगर आप यहां बैठते हैं तब मैं और आप जैसी कोई चीज नहीं रह जाती सब कुछ या तो मैं होता है या सब कुछ आप हो जाता है जो प्रक्रिया आपको इस एक कट्व या मेल तक पहुचने में मदद करती है यह योग है वह योग है इस मेल को कैसे हासिल किया जा सकता है इसके कई तरीके हैं लेकिन हम आरंभ से शुरुआत करते हैं अपने इन विचारों से कि किसी व्यक्ति को बनाने वाली चीज कुन सी है अगर मुझे आपको उन चीजों का बारे में बताना हो जो आप नहीं जानते तो आपके सामने सिर्फ यही विकल्प होगा या तो आप मुझ पर विश्वास करेंगे या अविश्वास दोने ही तरीकों से आप अपनी धर्णाओत की ही प्रिष्टि करेंगे या तो सकरात्मक या फिर नकरात्मक यह आपको सिर्फ कल्पना की उरानों में ले जाएगा लेकिन योग आपको कदम दर कदम मंजिल दर मंजिल ग्याद से अग्याद तक ले जाने की पुरी प्रक्रिया है यह सौ फिस्दी अनुभव पर अधारित विज्ञान है यह आपको किसी चीज पर विश्वास करके उसे स्विकार करने को नहीं कहता यह आपको रास्ते के हर कदम को पर रखने के लिए प्रेरित करता है तो पहले इस पर गौर करते हैं कि वास्तों में आप मैं सब्द से क्या समझते है अभी आपकी समझ में यह मैं आपके शरीर आपके दिमाग इसमें आपके विचार और भावनाएं भी सामिले और आपकी उर्जाओं से बना हैं हो सकता है कि आपकी उर्जाएं अभी आपकी अनुभाव में न हो लेकिन आप उनके बारे में अनुमान लगा सकते हैं अगर आपका शरीर और दिमाग काम कर रहा है तो जरूर किसी तरह की उर्जा उनको चला रही होगी शरीर, डिमाग और उर्जा ये तीन वास्तविक ताये हैं कि इनको आप जानते हैं इनी से आप काम भी करते हैं योग विज्ञान हमें बताता है कि हम असर में पाच पर्टो या तहो या सिधे कहें तो शरीरों से बने हैं जिस तरह चिकित्सा में शरीर विज्ञान होता है वैसा ही योग में भी होता है यह हमें वास्तविक्तक के स्थुल से सुस्मत्तम अस्तोरों तक ले जाता है क्या इस पर विश्वास करना जरूरी है नहीं लेकिन यह अपनी खोज शुरू करने के लिए एक उपियोगी जगह है हलाकि आपका काम करने का बुन्यादी छित केवल वही वास्तविक्ताय है जिनके बारे में आप जागरुख है पहली परत जिसकी और योग विज्ञान हमाया ध्यान खिंचता है वह है अन्नमे कोश्ट यह भोटिक या अस्थुल शरीर है जिससे अन्शरीर कह सकते है अभी आप जिससे शरीर कहते है वह बस भोजन का जमा किया हुआ एक धेर है अपने सालों से जो भोजन से जो पोशन प्राप्त किया है यह उसी का नतीजा है इसी कारण उसका यह नाम पड़ा है दूसरी परत मोनोमे कोश्ट या मानसिक काया की है आजकल डॉक्टर मोनोडेहिक साइकोस्वेटिक रोगों के बारे में काफी बाते कर रहे है इसका मतलब है कि दिमाग में जो कुछ होता है वो शरीर में होने वाले चीजों पर असर डालता है ऐसा इसलिए है क्यूंकि जिसे आप दिमाग कहते है वो केवल मस्तिस्क नहीं है दिमाग इंसानी शरीर के किसी एक हिस्से में स्थित नहीं है इसके बजाए हर कोशिका की अपनी बुद्धीमता होती है तो ये पूरा मानसिक शरीर होता है मन की एक पूरी सन रचना होती है मानसिक काया में जो कुछ होता है वो भौति काया में भी होता है और जो भौति काया में होता है वो मानसिक काया में भी होता है मन कस्तर्प होने वाले उत्तार चधा और असानिक प्रतिकिरिया मन कस्तर्प उत्तार चधा पेड़ा करती है भोतिक काया और मानसिक काया आपके हार्डवेर और सुफ्टवेर की तरह है हार्डवेर और सुफ्टवेर तब तक कुछ नहीं कर सकते जब तक कि आप उसमें सही किस्म की उर्जा परवाहित नहीं करते तो हमारी तिसरी परत है प्रनामे कोश यानी उर्जा शरीर अगर आप अपने उर्जा शरीर को सही संतुलन में रखते हैं तो आपके भोतिक शरीर और मानसिक शरीर में कोई भीमारी नहीं होगी आज इस बात के विज्ञानिक परमान है कि अनुवंशिक सिमिति का इंसान प्रहसर और परिवर्ट नियें नहीं है DNA के बुनियादी पहलूओ का लावा हर चीज को बदला जा सकता है यहां तक कि रोगों के प्रति सन्वेदन शिल्ता की अनुवंशिक प्रविर्टी को भी संक्रामक रोग बाहरी जीववानियों के कारण होते हैं लेकिन अस्थाई रोग इंसान दोरा हर दिन पैदा किये जा रहे हैं जब आपका शरीर पूरा जीवनतता और उचित संतुलन में होता है तो शरीर में अस्थाई रोग नहीं रह सकते मैं आपको ऐसे हजारों लोगों से मिलवा सकता हूँ जो बस कुछ सधारन योग अभियास करने से अपने शरीरिक और मानसिक रोगर से छुट करा पा चुके है यह अभियास किसी खास बिमारी को ठिक करने के लिए नहीं है इनका लक्ष बस उर्जा शरीर में एक खास तालमेल और जीवनतता लाना है शरीर, मन और उर्जा बड़ी, माइंड, एंड, एनरजी यह आपके वेक तीन आयाम है जिनके बारे में आप अभी जानते है इनकी प्रकृति मूल रूप से भौतिक है मगर हर आयाम पिछले से ज्यादा सुक्ष है यह बिजली के बल्ब बिजली और प्रकाश की तरह है यह सभी भौतिक है एक को आप हाथ में पकड़ सकते है दूसरे को महसूस कर सकते है और तिसरे को अनभाव करने के लिए आख जैसे सन्वेदन शिल अंग की जरूरत होती है लेकिन यह तीनों असल में भौतिक है इसलिए आप इन्हें अपनी इंदरियों से अनभाव कर सकते है अब एक चौथी परत है जिससे विज्ञान में कोश या अकाशिय शरीर कहते है ज्ञान का मतलब है जानकारी विशेश ज्ञान का मतलब है असाधारन जानकारी जो इंदरियों की अनभूती से परे हो यह एक परिवर्तन शिल अवस्था है यह न तो भौतिक है और नहीं अभौतिक यह दोनों के बीच की करी की तरह है यह आपके अनभौ के मजूदास्तर में नहीं है क्यूंकि आपका अनभौ पास इंदरियों तक सिमित है जो अभौतिकों मेसूस नहीं कर सकती जो लोग लगभग मृत्तु के अनभौ बताते है वे सन्योग से इस अवस्था में पहुच गए होते है ऐसा अनभौ तब होता है जब किसी कारण से व्यक्ति के भौतिक मानसिक और उर्जा शरी कमजोर हो जाते है अगर आप इस आयाम तक सचेतन पहुच बनाना सिख लेते है तो बनमान डिये घटना को जानने की आपकी छमता में जबरदस्त विरीधी हो जाएगी एक पाचवी परत भी है अनन्द में कोश जो पुरी तरह से अभौतिक है इसका जीवन के भौतिक डैरों से कोई लेना देना नहीं है एक ऐसा आयाम जो भौतिक से परे हो उसका नर्तो वर्णन किया जा सकता है और नहीं उससे परिभासित किया जा सकता है अत्ह योग के अनुभाव के संदर्व में ही इसके बारे में बात करता है जब हम भौतिक से पर इस आयाम के संपर्क में होते है तब हम अनन्द में हो जाते है ऐसा नहीं है कि अनन्द का एक बुलबुला आपके शरीर में कहीं मौजूद है बात बस इतनी है कि जब आप वर्णन्द से पर इस आयाम को असपर्श करते है तब यह आनन्द का एक जबरदस्त अनुभाव पैदा करता है लेकिन आनन्द अपने आप में कोई लक्ष नहीं है जब आप अनस्तितु के इस आयाम को छू लेते है तो आनन्द में होना सुनिश्चित है इस स्थीती में आप खुद अपनी जिन्दगी के लिए समस्या नहीं रह जाते जब आप अपने आप में समस्या नहीं रह जाते तब आप नीडर होकर परे की खोज कर सकते है जब आप परिभासा से परे इस आयाम को छूते है तो समय और अस्थान का परभाव मिट जाता है इससे बहुत से योगी और द्वरा बहुत लंबे समय तक एक जगह पर स्थीर बैठे रहने की कहानिया समझ में आती है ऐसा शरीरिक सेहन शक्ती की वज़ज से संभव नहीं होता बलकि ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि इन इस्थितियों में वे समय की प्रकिरिया से पड़े होते है दरसल उन्होंने यहां और वहां अब और तब के तमाम विरोधा भासों से पड़े एक आयाम को छू लिया होता है वे शुन्यता के अस्मित सागर को स्पर्ष कर लेते हैं जहां न तो बंधन होता है और नहीं मुक्ति अस्तित्व से पर एक अस्तित्व जो कुछ आप जानते हैं योग उससे अलग कुछ करने को नहीं कहता यह बस इतना बताता है कि अगर आपका भोतिक, मानसिक और उर्जा शरीर पुरी तरह से संतुलन में हैं तो आप आनंद काया तक पहुच सकते हैं लेकिन जैसा कि हमने पहले कहा है आपका काम सिर्फ पहले तिन शरीरों के साथ होता है जब बाहरी वस्त्व ताव की बात आती है तो हर इंसान की काबलियत अलग-अलग होती है एक व्यक्ति जो काम कर सकता है हो सकता है कि दुसरा न कर सके लेकिन जब आंतरिक हकीकतों की बात आती है तो हम सब एक बराबर सक्षम है यह सुनिस्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि आप मेहज इच्छा करने से गापाएंगे नाच पाएंगे, पहाड पर चढ़ पाएंगे या पैसे कमा पाएंगे लेकिन अपने आंतरिक जीवन को आनद में बनाना ऐसी चीज है जो हर कोई कर सकता है अगर आप इच्छुक है तो आपको इससे वन्चित नहीं किया जा सकता एक बार जब आप आंतरिक खुशहाली की कुछ खास बुनियादी योग तकनीकों में महारत हासिल कर लेते है तब आपकी जीवन यात्रा पुर्ण्यता सहज हो जाती है आप बीना किसी तनाव या ठकान के अपनी पुरी छमता पर दर्शित कर पाते है आप जीवन जैसे आप जीवन से जैसे चाहे खेल सकते है लेकिन जीवन आप पर एक खरोच भी नहीं डाल सकता इसलिए खुशहाली का अनभाव करने के लिए बस शरीर, मन और उर्जा के इन तीन आयाओंओं पर एक खास महारत हासिल करने की जरूरत है दुनिया में सफल होना इन आयामों का लाब उठाने की आपकी चमता पर निर्भर करता है आपको अपने इच्छित कारिय और अपने जीवन के प्रस्थितियों के मुताविक इन आयामों का इस्तिमाल करना होगा लेकिन योग इन तीन आयामों को ताल मेल में लाने का विज्ञान भी है ताकि आप इस जीवन के साथ ही आनन्द में मेल की चरम आवस्था में पहुच जाए इस चरम मेल तक कोई कैसे पहुचता है योग हमें बताता है कि इसे कुछ मूलभूत तरीके है अगर आप इस चरम मेल तक पहुचने में अपने भौतिक शरीर का परियोग करते है तो हम इसे कर्म योग कहते है मैं एक बार फिर से दोहराना चाहता हूँ योग हमें बताता है कि इसके कुछ मूलभूत तरीके है अगर आप इस चरम मेल तक पहुँचने में अपने भौतिक शरीर का उप्योग करते है तो हम इसे कर्म योग कहते है अगर आप अपनी चरम प्रकृतिक तक पहुँचने के लिए अपनी बुद्धी का उप्योग करते है तो इसे ज्यान योग कहते है अगर आप अपनी चरव प्रेकृतिक तक पहुँचने के लिए अपनी भावना का उपयोग करते है तो हम इसे भक्ती योग कहते है और अगर इस चरव अनुभाव तक पहुँचने के लिए आप अपनी उर्जाओ का उपयोग करते है तो हम इसे किरिया योग कहते है करने का योग हर इनसान इनी चीजों का ये खास मिश्रन है अगर कोई व्यक्ति आगे बढ़ना चाहता है तो कर्म, ज्यान, भक्ति और क्रिया इन सारे पहलूओं को तालमेल में काम करना होगा अगर ये चार आयाम शरीर, मन, भावना और उर्जा एक साथ नहीं चलते तो आप अस्त वेस्त हो जाएंगे एक बार की बात है एक बार की बात है चार आदमी जंगल में जा रहे थे पहला ग्यान योगी था दुसरा भक्ति योगी तिसरा कर्म योगी और चौथा किरिया योगी आम तोर पर ये चारे कभी एक साथ नहीं हो सकते ग्यान योगी योग के हर दुसरे परकार को ही कारत की नजर से देखता है उसका योग बुद्धी का है और बुद्धी जीवी हर किसी को नीची द्रीष्टी से देखता है खास तोर पर इन भक्त किस्म के लोगों को जो हमेशा उपर देखते हुए इन श्वर का नाम जबते रहते है ये उसे मुर्ख दिखते है लेकिन भक्ती योगी सोचता है कि ज्यान, कर्म और किरिया योग ये सब समय की बरबादी है वह उन पर तरस खाता है जो ये नहीं जानते कि इश्वर का अस्तित्व है और बस इश्वर का हाथ थामकब पुरे भ्रोसे के साथ चलना चाहिए उसको दिमाग चक्रा देने वाला दर्शन और हड़ी घुमा योग बेतुके लगते है फिर कर्म योगी होता है जो कारिय करने में विश्वास रखता है उसे लगता है कि दुसरे सभी नीरे आलसी है उनके जीवन में सिर्फ भोग विलास के प्रति आ सकती है मगर क्रिया योगी सबसे अधिक एहंकारी और तिरसकारी होता है वो हर किसी पर हसता है वो सोचता है कि क्या ये सब नहीं जानते कि अस्तितु बस उर्जा है अगर आप अपनी उर्जा को रुपांतरित नहीं करते तो चाहे आप इश्वर की कामना करे या किसी और चीज की कुछ नहीं हो सकता कोई रुपांतरन नहीं हो सकता इन चार लोगों में आमतोर पर नहीं निफ्ती लेकिन सन्योग से उस दीनवे जंगल में एक साथ जा रहे थे अचानक आंधी आ गई और उसने उग्द रूप ले लिया मुशला धार बारिश होने लगी मतला बहुत ही ज्यादा बारिश होने लगी बारिश में तरबतर चारो योगी भागने लगे और बेचैन होकर सिर छिपाने की जगा खोजने लगे भक्त योगी ने कहा इस तरफ एक प्राचिन मंदीर है चलो वहाँ चलते हैं भक्त होने के कारण वो मंदियों के ठिकानों से प्रचित था वे सब उसी तरफ भागे वे एक प्राचिन मंदीर के पास पहुँचे जिसकी सभी दिवारे काफी पहले ही ढचुकी थी बस छत और चार खंबे बचे थे वे भाग कर मंदीर की अंदर गये इश्वर के प्रति किसी प्रेम की वज़ा से नहीं बस बारिश से बचेने के लिए मंदीर के बीचों बीच इश्वर की मूर्टी थी वे सब उसकी तरफ भागे बारिश हर तरफ से आने लगी जानने के लिए कोई और जगर नहीं था तो ये पास आते गए अंत में उनके पास कोई चारा नहीं बचा वे बस मूर्टी से लिपट कर बैठ गए जैसे ये चावर मूर्टी से लिपटे अचानक इश्वर परकट हुए उन सभी के दिमाग में एक ही सवाल कौन था अभी क्यूं वे हैरान थे कि हमें तमाम सुक्ष्म और गुठ दर्शन खोजे हर संभव छोटे बरे तिर्श अस्थलों पर पुजा की निस्वार्थ भाव से लगों की सेवा की शरीर को तोड़ देने वाली तपस्या की तब तो आपने कभी दर्शन नहीं दिये अब जब हम बस बारिश से बच रहे है तो आप रकट होगे क्यूं इश्वर ने कहा आखिर कार तुम चारों मुर्ख एक साथ आ गए योग बस चार मुर्खों को एक साथ लाने का विक्यान है फिलहाल ज़्यादा तर लोगों के लिए ये चार आयाम अलग-अलग दिशाओं में केंद्रित है आपका दिमाग एक तरह से सोच रहा है आपकी भावना दूसरी तरफ खिच रही है आपका भावतिक शरीर तिसरी तरफ जा रहा है तो उर्जा शरीर चोथी तरफ यह चीज आपको एक संभावित आपदा बना देती है यानी एक दुरघटना जो घटने का इंतिजार कर रही है आपको चार अलग-अलग तरीकों से खिचा जा रहा है आपको अगवा किया जा रहा है अब योग की अनुभवजन आसाधारन प्रनाली को अपना कर अपने अंदर ताल में लानिक के अभियान में कुद पढ़ने का समय है योग एक ही समय में आपको परियोग करता और परियोग विशय और वस्तु दोनों बना देता है और इस तरह इस किताब का अगला अधिया वयवहारिक बन जाता है इलाके का खाका खिचने के बाद अब हम वास्तवित यत्रा शुरू करते हैं यह आत्म खोज और आत्म अवलोकन की एक चेतन यात्रा है योग की भासा में हम पहली तीन परतों शरीर, मन इसमें विचार और भावनाई शामिल है और उर्जा की प्रकृती तथा समभावनाओं का पता लगाएंगे यह आपका उन रन नितियों से भी प्रेचित कराएगा जिससे आप इन में सहर परत्कृरू पांसरंड का साधन और जानने का यंत्र बना सकते हैं समस्या यह है कि दुनिया भर के धानमिक मुर्खों ने इनसान से जूरी हर खुपसुर्वत चीज को दूसरी दुनिया में भेज दिया है अगर आप प्रेम की बात करते हैं तो वे इश्वर प्रेम की बात करेंगे अगर आप अनन्द की बात करते हैं तो वे अलोकिक अनन्द की बात करेंगे अगर आप शांती की बात करते हैं तो ये दिव्य शांती की बात करेंगे हम यह भूल गये हैं कि ये सब मानविये गुन है इंसान, आनन्द, प्रेम और शांती प्राब्द करने में पुरी तरह सक्षम है आप इन गुनों को स्वर्ग से क्यों जोड़ना चाहते हैं इस श्वर्ग के बारे में इतनी ज्यादा बाते मुख्य रूप से इसलिए होती है क्यूंकि लोगों ने मनुष्य होने की विशालता का एसास नहीं किया है यह जाहिर है कि जीवन का मुल स्रोत ही आपके भीतर किसी रूप में संपदित हो रहा है आपके जीवन का स्रोत हर दूसरे जीवन का स्रोत भी है और पूरी स्रिष्टी का स्रोत भी इस बुधिमता या चेतना का आयाम हर किसी में मौजूद है हर इंसान के मुक्ती इस शास्वत आयाम तक पुछने में नहीं तह है अपने जीवन के हर पल में अपने भीतर अनन्द में और शांत होना और जीवन के उसकी भौतिक सिमाव से परे अनभाव कर पना ये महा मानव के गुन नहीं है ये इंसानी संभाव नाये है योग का संबंध महा मानव होने से नहीं है इसका मकसद यह एसास करना है कि मानव होना ही महान है मैं फिर से दोड़ाना चाता हूँ योग का संबंध महा मानव होने से नहीं है इसका मक्सद यह एसाज करना है कि मानव होना ही महान है यहाँ पर खंड एक की समापती होई अब हम चलेंगे खंड दो में नमस्कारम खंड दो पाठकों के लिए संदेश पुस्तक का अगला हिस्सा अधीक विशिष्ट है यह खंड आपको इनसानी पहचानों के तीन मुलकों सो अन्द मैं, मनों मैं और प्रान मैं के बारे में अंत दिरिष्टी परदान करता है यह ऐसे तीन कोस है जिनको लेकर हर इनसान जागरुक होता है इसलिए इस खंड को तीन उपखंडों में विभाजित किया गया है शरीर, मन और उर्जा प्रतियक उपखंड में यह कोशिश की गई है कि शरीरिक, मोनो, वेज्ञानिक तथा उर्जा संबंधी आपके विचारों का विस्तार किया जाए इस प्रकिरिया में आप पाएंगे कि कुछ मान्यताओं पर प्रश्न खड़े किये गए है कुछ रुधियों को टोड़ा गया है समान्य रूप से इस्तेमाल में आने वाले कुछ सब्दों को पुनह परिभासित किया गया है तथा कुछ असमान्य दिश्टी कोन का अन्वेशन किया गया है लेकिन आपको कीसी भी पहलू पर यूँ ही विश्वास कर लेने की आवश्यक्ता नहीं है जैसा कि हमने पहले ही कहा है कि योग आपसे परियोग करने के लिए कहता है और आपको इसके लिए परसाहित करता है कि आप नीडर होकर परियोग करे इसलिए यह खंड दी गई सुचना तथा बताए गए अभियासों और उनके आत्मों लोकन के बीच घुमता रहता है इसमें दिये गए विचारों को ठोस रूप देने और इन्हें अमल में लाने के सुझाव भी दिये गए है इस प्रिकरिया में आप खुद जान सकते हैं कि यह सुझाव करगार है या फिर यह मेहज विचार ही है इस खंड को पढ़ने का सबसी अच्छा तरीका क्या है इस खंड में साधना के अंतरगट जो अभियास दिये गए है हो सकता है कि आप उनको करने के इच्छुक न हो बिल्कुल ठीक है बहुत से अभियास सुझाव देने के पीछे कारण यह है कि इन में से आपको जो अच्छा लगे आप उसे कर सके जो कदम सुझाए गए है उनका उदेश्चे केवल इतना है कि आप उन्हें अपने जीवन की परियोग शाला में परक सके आप महज एक पाठक न बन रहे आराम कुरुशी में बैठा एक योगी बन कर न रह जाए बलकि जीवन में खुलकर सक्रिये रूप से भाग ले और इसे पुरी जागरुकता में जीए यही इस खंड का उदेश्य है यह समय है अपने बनी बनाई मान्यताव से बाहर निकल कर उस असाधारन जीवन की खोज करने का जो आप खुद है शरीर एक आला मशीन किसी व्यक्ति के भौतिक स्रिजन का सबसे अभीन अंग उसका अपना शरीर ही होता है उसका शरीर ही वह उपहार है जिसका एहसास उसे सबसे पहले होता है यह सबसे आला मशीन भी है इस धर्टी की सभी मशीने इसी मशीन से निकली है जैसा की पहले बताया गया है योग विज्ञान में मन या आत्मा जैसा कोई चीज नहीं होती हर चीज को बस शरीर कहा जाता है और इस थूल से सुक्षम तक उसके पाच आयाम होते है भोजन शरीर, मन शरीर, उर्जा शरीर, अकाशिय शरीर और आनंद शरीर इस सोच के पीछे गहरी समझ है यह हमें भ्रमित, मानसिक अवस्थाओं या काल्पनिक सिधान्तों की उरानों में भटक जाने से रोकता है जब हम भोतिकτα के सुक्षम तर जायरों में कदम रखते हैं और धीरे धीरे उन से परे जाते हैं तब ही यह हमें मजबूती से हकीकत से जोडे रखता है भोतिक शरीर का निर्मान इस तरह किया गया है कि यह आपके बीना अधिक भागदारी के भी काम करता रहता है आपको हृदे को धरकाना नहीं पड़ता जीगर की सारी जटिल रसानी किरियाये चलानी नहीं पड़ती सांस लेने की कोशिस भी नहीं करनी पड़ती आपके भौतिक जीवन को कायम रखने के लिए जो कुछ अवश्यक है वो सब अपने आप होता रहता है भौतिक शरीर पर एक आत्म नेभर संपूर्ण यंत्र है यदि आपको मस्वीनों से बहुत लगाव है तो आपके लिए इससे अधिक दिल्चस्प और कुछ नहीं इस धर्टी पर शरीर सबसे जटील और परिस्कृत यंत्र है या उस यांत्री का चरम अस्तर है जिसकी अपने सायद ही कभी कल्पना की होगी यह इलक्त्रोनिक का उत्तम अस्तर है जिसके बारे में आपने कभी विचार नहीं किया होगा यह विद्धूर्थ परिपत का वो सर्वस्रेष्ट अस्तर है जिसके बारे में आपने संभवतर सपने में भी नहीं सोचा होगा चलिए मान लिजिए कि आपने दो पहर में एक केला खाया शाम तक वो केला आपका रूप ले लेता है डर्वीन ने आपको बताया था कि एक बंदर को इंसान बनने में लाखों साल लगे लेकिन आप कुछ ही घंटों में एक केले या इन स्रोटी के टुक्रे को इंसान में बदलने में सक्षम है अस्पष्ट है कि सिस्टी का स्रोट खुद ही आपके भीतर कार्य कर रहा है आपके अंदर एक खास स्तर की बुधिमता काम करती है यह आपकी तर्क शक्ती से भी परे है जो किसी केले को एक ऐसी वस्तु में बदल देती है जो तकनिकी दृष्टी से उत्क्रिष्ट है अगर आप उस रुपांतर्ण को अचेतन के बजाए सचेतन रुप में प्राप्त कर लेते है यदि आप उस बुधिमता का एक छोटा सा अंश भी अपने दनिक जीवन में ले आते है तो आपका जीवन दुख दर्द भाया नहीं बलकि चमतकारी बन जाता है प्रसिद भरतिय रहस्यवादी संद बाश्वन्ना ने शरीर को चलता फिरता मंदिर इसलिए कहा क्यूंकि उन्होंने अपने भीतर स्रिष्टी के सुरोच को संपदित होते हुए अनुभाव किया था उनका यह कथन दच्छिन भारतिय के रहस्यवादी साहिते का प्रसिद कथन है मेरी तांगे अस्तंभ है शरीर मंदिर है और सीर सोने का गुंबद फिर से बोलना चाहूंगा इस कथन को मेरी तांगे अस्तंभ है शरीर मंदिर है और सीर सोने का गुंबद है कुछ ऐसा है जिसको दिवार पसंद नहीं है इस शांदार मशीन की सिमाओ का एसास करने के लिए विक्ति में एक खास अस्तर की जावरुकता की जरूरत होती है एक मशीन के तोर पर यह शरीर वास्तों में दोस्रहित है लेकिन एक ही समस्या है कि यह आपको कहीं नहीं ले जाता यह बस धर्ती से बाहर निकलता है और वापस धर्ती में समा जाता है क्या यह काफी नहीं है यदि आप शरीर के दिष्टी कौन से देखे तो यह काफी है किन्तु एक आयाम जो भौतिक से परे है वो इस शरीर में कैद है यह आयाम ही जीवन का स्रोत है यही वह आयाम है जो हमें वह रूप देता है जो हम है जीवन एक चीज है लेकिन जीवन का स्रोत दूसरी चीज हर जीव में, हर पौधे में, हर बीज में जीवन का स्रोत किरियाशिल है किन्टु एक इंसान में जीवन का या स्रोत कहीं अधिक शंडार तरीके से उजागर है इस कारण कई लोगों को इस भौतिक संसार की समस्त, समान्य या अध्वुत चीजे भी कुछ समय बाद अचानक बेकार लगने लगती है यही कारण है कि आप और हर दुसरा व्यक्ति निरंतर भौतिक और भौतिक से परे के आयाम के बीच चलने वाले संघर्ष में जीता है अधिकतर लोग उन्हें प्रस्पर विरोधी मानते हैं, उनमें से एक आत्मरच्छा की भावना है यह आपको अपने चारो और एक सुरक्षा दिवार बनाने के लिए विवश करती है जबकि दूसरी शक्ति आपको लगतार विस्तार करने सिमाओ से परे जाने के लिए प्रेरित करती है दोनों लाल साय आत्मरच्छा की और विस्तार पाने की प्रस्पर विरोधी शक्तिया नहीं है हलाकि वे ऐसी लग सकती है वे आपके जीवन के दो अलग-अलग पहलूँ से संबंध रखती है एक शक्ति आपको इस धर्ती पर जम्मे रहने में सहायता करती है जबकि दूसरी आपको परे ले जाती है आत्मरच्छा को भौतिक शरीर तक ही सिमित रखने की आवशक्ता है अगर आप में इन दोनों को अलग-अलग देखने की आवशक्त जगरुकता है तब कोई टकराव नहीं होता लेकिन अगर आप भौतिक को अपनी पहचान बना लेते है तक दोनों मौलिक शक्तिया मिल जुलकर काम करने के बज़ाए परसपर तनाव का अश्रोत बन जाती है मन वता के भौतिक बनाम अध्यात्मिक के सारे संगर्स इसी अज्यानेता से पैदा होते है जब आप अध्यात्मिकता कहते है तो इसका अर्थ है कि आप भौतिक से परेकिसी आयाम के बारे में बात कर रहे है भोतिकी सिमावों से उपर उठने की मनुस्य की इच्छा पुड़ी तरह से स्वभाविक है सिमावों पर अधारित एक विशिष्ट शरीर से स्रिष्टिक रसिम सरोत की ओर जाना यही अध्यात्मिक प्रेकिरिया का अधार है आत्म रक्षा की जो दिवार आप आज बनाते है वही कल आपके लिए आत्म बंधन के दिवार बन जाती है अपने जीवन में स्वयम की रक्षा के लिए जो सिमावें आप आज अस्थापित करते हैं वे कल परतिबन जैसे लगने लगेगी रोबर्ट फरोष्ट इन ने इन पंक्टियों में गहन सत्ते लिखा कोई ऐसी चीज है जिसे दिवार पसंद नहीं है कोई ऐसी चीज है जिसे दिवार पसंद नहीं है चुकि आपकी आत्मरक्षा की प्रविर्टी आपको बताती रहती है जब तक आप दिवार खड़ी नहीं करते आप सुलक्षित नहीं है इसलिए अंजाने में आप उन्हें बनाते जाते हैं बाद में आप उनसे संघर्ष करते हैं यह एक अंतहिंग चक्र है परन्तु स्रिष्टी आपके लिए इससे भी परेके द्वार खुलने को अनिचुक नहीं है आप स्रिष्टी की अनिच्छा के साथ संघर्ष नहीं कर रहे आप उन प्रतिरोध की दिवारों से संघर्ष कर रहे है जो आपने अपने चारों और बना रखी है यही कारण है कि योगिक प्रनाली इश्वर की बात नहीं करती यह आत्मा या स्वर्ग के बारे में बात नहीं करती ऐसी बाते निश्चित ही लोगों में मत्ती भर्म पैदा करती है योग केवल उन रुकावटों की बात करता है जो आपने अस्थापित कर रखी है क्योंकि इसी प्रतिरोष पर ध्यान देने की जरूरत है अपका ध्यान आकरसित करने की स्रिष्टी करता की कोई इच्छा नहीं है जो बेरिया आपको बांधती है जो दिवार आपको रोकती है वे सौ फिष्दी आपकी बनाई हुई होती है और यही चीजे है जिने आपको खुलने और ग्याने की जरूरत है आपको अस्थित्व के साथ कुछ नहीं करना आपको केवल खुद के दोरा रचे गे अस्थित्व के साथ काम करना है यदि मुझे किसी उपमा का प्रियो करना हो तो मैं गुरुत्वा करशन और किरिपा की तुलना करूंगा एक तरह से देखे तो गुरुत्वा करशन मनुष्य में आत्मरक्षा की मौलिक प्रविर्ती से संबंधित है अभी हम गुर्टवा करशन के कारण धर्ती से जुर्य हुए है केवल गुर्टवा करशन के कारण ही आज हमारे पास शरीर है गुर्टवा करशन आपको नीचे खिचने की कोशिश कर रहा है यदि आप अस्तित्व की भौतिक शक्तियों से मुक्त हो जाते है तो आपके जीवन में क्रिपा उमर जाती है जैसे गुर्टवा करशन सक्रिये रहता है वैसे ही क्रिपा भी लगतार सक्रिये रहती है बात बस इतनी है कि आपको स्वयम को उसकी लिए उपलब्ध करना होता है आपके पास गुर्टवा करशन का कोई विकल्प नहीं है वैसे भी आप उसके परभाव में हैं यदि आप पुरी तरह से भौतिकता से जूरे है तो आप केवल गुर्टवा करशन को ही जान पाएंगे कृपा के लिए आपको स्वयम और गरहन शिल बनाना होगा आप जिस प्रकार के भी अध्यात्मिक सदना करते हो अन्ततर आप बस स्वयम को किरिपा के लिए उपलब्द बनाने के दिशा में काम करते है जब आप पर किरिपा होती है तब अचानक आप चमतकारी धंग से काम करने लगते है मान लिजिये कि केवल आपको ही साइकल चलाना आता है तो आप हर किसी को चमतकार करते हुए लगेंगे यही किरिपा के साथ भी है मान लिजिये कि केवल आपको ही साइकल चलाना आता है तो आप हर किसी को चमतकार करते हुए लगेंगे यही किरिपा के साथ भी है दुसरे लोगों को लगया कि आप चमतकारी है किन्टु आप जानते हैं कि आप बस जीवन के एक नए आयाम के प्रतिक रहनसिल बन गए है यह संभामना सब के लिए उपलब्ध है साधना आपने अपने बारे में इस बात पर गौड किया होगा जब आप प्रसन रहते हैं तब आपकी विश्टार की इच्छा होती है जब आप डरे होते हैं तो सिमत जाना चाहते है इससे अजमा कर देखिए किसी पौधे या पेड के सामने कुछ मिनेट के लिए बैठ जाईए इससे अजमा कर देखिए किसी पौधे या पेड के सामने कुछ मिनिट के लिए बैठ जाईए स्वयम को याद दिराए कि पौधा जो सांस छोड रहा है उसे आप अपने अंदर ले रहे है आप जो सांस बाहर छोड रहे है उसे पौधा अपने अंदर ले रहा है भले ही या चीज आप ही तक आपके अनुभाव में ना हो फिर भी उस पौधे के साथ एक मौनो वेग्यानिक संबद अस्थापित कीजिए इससे दिर में पाच बार दोराईए कुछ दिनों बाद आप अपने आसपास की हर चीज से अलग तरह से दोराईए आप खुद को केवल एक पौधे तक ही सिमित नहीं रखेंगे इस सरल प्रकिरिया को अपना कर इशा योगा केंद्र में हमने डक्षिन भारत के तमिल नाडू राज्ये में परिया वरन सम्बंधी नहीं पहल की है इसके तहट वर्स 2004 से अब तक तीन करोर दस लाख पेर लगाए जाचुके है हमने लोगों के मन में वरिक्षा रोपन करने में कई वर्स लगाए जो सबसे कठोर जमीन है और उन पेरों को जमीन पर लगाना बहुत असान हो गया है अब उन पेरों को जमीन पर लगाना बहुत असान हो गया है जीवन बोध इंद्रियों से परे जीवन को जानना मनुष्य का सरी दुनिया को कैसे जान पाता है उसके लिए जानने का सुरोत क्या है इसका उत्तरस्पष्ट है अपनी पाच इंद्रियों से आप दुनिया या खुद के बारे में जो भी जानते है वो जनकारी आपने केवल पाच इंद्रियों से इकठे किये फाइव सेंस देखकर, सुनकर, सुंगकर, चककर और छूगकर यदि ये पाच इंद्रिया सो जाए तो आप न तो दुनिया को जान पाएंगे और नहीं स्वयम को हर रात को जब आप सोते है अचानक आपके आसपास को लोग गायव हो जाते है दुनिया गायव हो जाती है यहां तक कि आप भी गायव हो जाते है आप अब भी जीवित होते है आपके आसपास हर कोई जीवित होता है पर आपके अनुभाव में हर चीज चू मंतर हो जाती है क्योंकि ये पाच इंद्रिया बंध हो जाने की आवस्था में चली जाती है इंद्रिया सिमित है वे केवल उस चीज का बोध कर सकती है, जो भौतिक है यदि आपकी समझ पार्च इंद्रियों तक सिमित है, तो सभाविक रूप से आपके जीवन का दाइरा भावतिक तक ही सिमित रहेगा साथ ही इंदरियों को किसी भी चीज का बोध किसी दूसरी चीज की तुलना में ही होता है जैसे यदि मैं किसी धातु की वस्तु को छोता हूँ और वह मेली उंगलियों को ठंडी लगती है जैसे यदि मैं किसी धातु की वस्तु को छोता हूँ और वह मेरी उंगलियों को ठंडी लगती है तो ऐसा केवल इस लिए है क्योंकि मेरा शरीर उससे ज्यादा गरम है मान लिजिए कि मैं अपने शरीर का तापमान घटा लेता हूँ तो वह मुझे गरम महसूस होगी मनुस्य के लिए अपना जीवन चलाने है तू उसकी इंद्रिया बहुत शंडार है ये इंद्रिया उसके पैदा होते ही चालू हो जाती है क्योंकि बाहरी दुनिया में आपके जीवन यापन के लिए वे अत्या वश्यक होती है किन्तु यदि आप जीवन सनरक्षन से ज्यादा कुछ चाह रहे है तो यह परियाप नहीं है वी आपको वास्त विक्ता की विरिक सबी प्रस्तूत करता है क्यूंकि बोध की द्रिष्टी से वी पुरी तरह से सापेक्ष है यदि आप वास्तों में जीवन को पुरी गहराई से जाना चाहते हैं तो यह आवश्यक है कि आप भीतर की ओर देखे न की बाहर की ओर क्यूं? क्यूंकि जीवन की असली प्रकृती शरीर और मन की भौतिक या मनोवेग्यानिक अभिव्यक्ति में उपस्थित नहीं है अपीतु उनके सुरूत में है किन्तु भीतर की ओर देखना असान नहीं होता इसके लिए परियास करना पड़ता है क्यूंकि आपके पास भीतर देखने के लिए कोई वीधी नहीं होती मनुस्य की विडंबना बस यही है कि आपके अनुभाव का अधार आपके भीतर है जबकि आपका बोध पुरी तरह से बही मुड़खी होता है यही कारण है कि भीतर और बाहर के बीच का संबंध इतना तुट गया है जो बाहर है उससे आप देख सकते है किन्तु आप वह नहीं देख सकते जो आपके भीतर है यह दि कोई फुस फुसाता भी है तो आप सुन सकते है किन्तु शरीर में अंगीनत गत्तिविदिया होती रहती है जो आपकी सुनने की चमता से परे है आपके अंदर कितना सारा खुन बेह रहा है लेकिन आपको वह मेशुस नहीं होता जबकि आपकी तोचा पर एक चिंटी भी रेखती है तो आपको उसका अभास तुरंद हो जाता है आपकी इंदरिया किवर दिरिष्टी, आवाज, गंध, स्वाद और अस्पर्ष की बाहरी सनवेदनाओ को पकर सकती है किन्तु सारे अनुभाव का स्रोत आपके भीतर है हो सकता है कि कोई अनुभाव किसी बाहरी उकसावे से पैदा हो किन्तु उसका उदगम से देव भीतर होता है और कभी कभी वही अनुभाव बीना किसी बाहरी उकसावे के भी पैदा किया जा सकता है मूल रूप से योग का लक्ष आपके अनभाव का विश्थार पाच इंद्रियों से परे करना है आपकी पाच इंद्रियों से परे भी एक आयाम है आप इस आयाम को जो चाहे कह सकते है यदि अब चाहे तो उसे चेतन्य कह सकते है यदि आप चाहे तो उससे भगवान कह सकते है यदि आप चाहे तो उससे बस मैं कह सकते है सब्दा वले का चुनाब पुरी तरश से आप पर निर्भर है और यदि आप इश्वर या सौव की खोज में नहीं भी लगे है तो भी अपने बोध को बढ़ाना खुशहाली के बुनियादी अस्तर को सुनिश्चित करने में एक महतोपुर्ण भुम्या निभा सकता है अब चाहे जो भी हो डक्टर, पुलिसमेन, इंजिनियर, कलाकार, गिरिहनी या विदार्थी मुल रुप सी आपके बोध की गुनवता ही तय करती है कि आप कितने सफल और परभावी बनेंगे या परभावी होंगे और इस धर्टी पर आप कितना काम कर सकते है आपके बोध का उसकी वर्तमान सिमावस से परेविस्तार होने से अध्भुत परिनाम प्राप्त किया जा सकता है जो आपके जीवन में पुरी तरह से नाया और लभक चमतकारी आयाम ले आते है अब कुछ समानने प्रशन क्या अपने बोध के अस्तर में वरिधी बहुत कठीन है भीतर मुर्णे के लिए क्या मुझे हिमाले के गुफाव में जाना होगा इस प्रशन को मैं दोराना चाहता हूँ क्या अपने बोध के अस्तर में वरिधी बहुत कठीन है भीतर मुरने के लिए क्या मुझे हिमाले की गुफावों में जाना होगा उत्तर बिलकुल नहीं ऐसी संभावना किसी पहार की चोटी पर बैठने से पैदा नहीं होती वो आप ही के भीतर रहती है उस तक आपकी पहुचना होने का एक मात्र कारण यह है कि आप या तो वेस्ट है या जो बाहर हो रहा है उसी में तलीन है या फिर अपने दिमाग में चल रहे हैं मोनो वेग्यानिक नाटक में बहुत ज़्यादा डूबे हुए हैं लोग इस स्वध्यान नहीं देते और इस कारण जो चीज भीतर मौजूद है उससे खुज पाने की संभावना से वन्चित रह जाते हैं भीतर मौणे का विचारों, सोच, धर्नाओं या सिधांदों से कोई लेना देना नहीं है इसका आपके दिमाग की मोनो वेग्यानिक गतविदियों से भी कोई लेना देना नहीं है अपने बोध को बढ़ाने का अर्थ है, जीवन जैसा है, उसको वैसा ही ग्रेहन करने की अपनी छमता बढ़ाना यदि आप हर दिन अपने जीवन के बस कुछ मिनिट के लिए इसे समर्पित करने को तयार है तो आपको परिवर्तन दिखाए देने लगेगा अपनी आंतरिक प्रक्रिती पर थोड़ा बहुत ध्यान देने की सधारन प्रकिरिया आपके जीवन की गुनवता को असधारन तरीके सरुपांतरित कर देगी साधना सोने से तुरंत पहले आप हर उस चीज़ पर ध्यान देना शुरू करे जिससे आप अपना मानते है अपने विचार, अपनी भावनाए, अपने बाल, अपने कपरे, अपना मेकप इस बात को जान लिजे कि आप इन में से कुछ भी नहीं है अप क्या है, या सत्य क्या है, उसके बार में किसी तरह के नतीजे पर पहुचने की जहुरूरत नहीं है सत्य निशकर्स नहीं है यदि आप गलत निशकर्सों को दूर करते हैं, तो सत्य का उद्धय होगा यह आपको रात्री क्या नुभाव जैसा है सूरज कहीं चला नहीं गया है बात बस इतनी है कि धर्टी दूसरी तरफ देखने लगी है आप अपने बारे में सुचते, पढ़ते और बाते करते हैं क्यूंकि आप दूसरी तरफ देखने में बहुत वेस्त है आपने इस बात को जानने पर प्रयाप्त ध्यान नहीं दिया है कि वास्तों में आप कौन है ऐसे में निशकर्श की नहीं अपितु भीतर मुड़ कर देखने की जरूरत है यदि आप इस जागरुकता के साथ निद में परवेश कर पाते है तो यह महत्तो पुर्ण होगा चुकि निद में कोई बाहरी वयवधान नहीं होता अत्य यह यक्शक्ति साली अनुभाव के रूप में विक्सित होगा समय के साथ आप अपनी सभी प्रकार के संचोस पर एक नए आया में परवेश करेंगे जीवन को सुनना अस्थाई आनन्द और परम मेल की आवस्था पाने की कई तरीके हैं इन तरीके में विवीधता है किन्तु महत्वपुर्ण यह है कि यह सभी संतुलित और समग्र तरीके से बने है इन विवीध पद्धतियों में वास्तों में कोई विभाजन या सेश्थता का करम नहीं है योग पुरी तरह से निस्पक्ष है योग आपके व्यक्तित्व के सभी पहलियों के साथ काम करता है ताकि वो आपको आपके चरम लक्ष तक ले जाए आप अपनी समझ के अनुसार अभी जो भी है उसका बहुत बड़ा हिस्सा आपका शरीर है शरीर का उप्योग करके विकास की प्रक्रियातीज करने की विज्ञान को हट योग कहते है हाँ मतलब सुरिय का घोतक और थ चंद्रमा का हाँ सुरिय का घोतक है अर्थ चंद्रमा का मानव शरीर तंत्र में इन दो आयामों के बीच संतुलन लाने का विज्ञान हट योग है शरीर का अपना रवैया अपना प्रति रोध अपना सौभाव होता है मान लिजिए आपने तै किया कल से में सुब पाच बज़ उठकर टेहनने जाऊंगा आप अलार्म लगाते हैं अलार्म बज़ता है आप उठना चाहते है लेकिन आपका शरीर कह रहता है और कहता है बंद करो और सो जाओ ऐसा अक्सर होता है है न तो हठ योग शरीर पर काम करने का तरीका है यह आपके शरीर को अनुशासित करने का सुध करने का और उससे उर्जा के उच अस्तोरों और उच अस्तर उच्चतर असंभावनाओं के लिए तयाय करने का तरीका है हठ योग कोई वययाम नहीं है हठ योग इस नोट एक्सरसाइज इसके बजाए या शरीर की प्रकिरियाओं को समझने एक खास वातावरन बनाने और फिर शरीर की मुद्राओं की मदद से आपकी उर्जा को खास दिशाओं में मोडने से संबंध रखता है विभीन आसनों का लक्ष यही है जो मुद्रा आपको अपनी चरह प्रकिरिती तक होचिने में साहता करती है उससे योगासन कहते है यह आपकी आंतरिक जामिति को ब्रहमान दिये जामिति की सीध में लाने का विग्यान है इस बात को सरल तरीके से इस परकार समझ सकते है अगर किसी व्यक्ति को आप लंबे समय से जानते हो तो उसके बैठने के तरीके से ही आप बता सकते है कि उसके अंदर क्या चल रहा है यदि आपने स्वेम पर कभी गौर किया हो तो आपने पाया होगा कि जब आप गुस्सा होते हैं, तब आप एक तरह से बैठते हैं, यदि आप प्रसन हैं, तो आप दूसरी तरह से बैठते हैं, यदि आप हताश हैं, तब आप अलग तरह से बैठते हैं, जितना कि हर अलग अस्तर है, जितना कि हर अलग अस्तर पर या विभीन मौनोवेग्या आपका शरीर स्वभाविक रूप से एक विशेस मुद्रा बना लेता है या एक विशेस मुद्रा अपना लेता है आसनुक का विज्ञान इसी का उल्टा रूप है यदि आप सचेतन रूप से अपने शरीर को विभिन मुद्राओं में रखते है तो आप अपनी चेतना का अस् यह शरीर आपके अध्यात्मिक विकास का साधन भी बन सकता है और बाधा भी मान लिजिए आपके शरीर के किसी अंग में जैसे हाथ, पैर या पीठ में दर्द है तब दर्द तेज हो तब किसी भी उच अस्तर की चीज की आंकांचा करना कठीन होता है क्यूंकि आपके जीवन में वह दर्द सबसे बड़ी चीज बन जाता है यदि अभी आपकी पीठ में दर्द है तो आपके लिए दुनिया में सबसे बड़ा मुद्दा आपके पीठ है हो सकता है कि दूसरे लोग यह ना समझे पर आपके लिए वही समझ भरा मुद्द है अगर भगवान भी आपके सामने परकट हो जाए तो उनसे भी आप पीठ दर्द करने की प्राथना ही करेंगे आप कुछ और नहीं मागेंगे क्योंकि आप भौतिक शरीर के वस में बहुत अधिक होते है जब वो वैसा काम नहीं करता जैसे उससे करना चाहिए तो वो आपके जीवन की हर दूसरी आकांचा छिन लेता है जब शरीर पीरा में होता है तो आपकी सारी लाल साय गायब हो जाती है पीरा में होकर भी पड़े देखने के लिए अधिक दिरिधता की जरूरत होती है जो अधिकतर लोगों में नहीं होती ऐसे अंगिनत लोग हैं जिन्होंने सधारन से आशनों की सहायता से रीड से जूरी समस्चाओं से छुटकारा पा लिया है डक्टोर न उनसे कहा था कि उन्हें सरजरी कराने ही होगी प्रंतु वे सरजरी से पुरी तरह से बच निकले आपकी पीठ की स्थित्थी इतनी बहतर हो सकती है कि आपको फिर कभी किसी अस्थी विशेशक के पास जाने की जरूरत न पड़े न किवल आपके रिट्स लचिली हो जाती है बलकि आप भी लचिले हो जाते है एक बार आप लचिले हो गए तब आप सुनने को तयार हो जाते है या किसी की वर्ता सुनने के बारे में नहीं है आप जीवन को सुनने को तयार हो जाते है सुनना सिख लेना ही एक समझदार जीवन का सार है थोड़ी मत्रा में परियास करना और समय लगाना महत्तो पुर्ण हो जाता है एक पिरा डायक शरीर रुकावत बन सकता है और ऐसे ही शरीर की विवस्ताय भी बाधा बन सकती है सधारन सी विवस्ताय चाहे वह भुक हो या वासना आपको इतनी गहराई से वश्मे कर सकती है कि वे आपको भौतिक से परे देखने नहीं देगी यह भूल जाना आसान है कि भौतिक शरीर आपका बस एक हिस्सा भर है पर यह महत्यपुर्ण है कि यह पूरा का पूरा आप न बने आसन भौतिक शरीर को उसके सोभाविक अस्थान पर लाने में सहायता करते है ध्यान के गहरे आयामों में परवेश करने से आपकी उरजाय उपर की और उठेंगी और अनुभाव के ज़्यादा गहन आयाम खोलेगी इसलिए यह बहुत महत्योपुर्ण हो जाता है कि शरीर का उरजा संचार तंत्र अनुकुल हो यदि वो अवरुद है तो काम नहीं करेगा और इसलिए ध्यान की अधिक ग्यान अवस्थाव में जाने से पहले ही शरीर को उसके लिए तयार करना बहुत आवश्यक है हथ योग हथ योग यह सुनिश्चित करता है कि शरीर उरजा के उफान को बीना किसी कठनाई के सहाजता से संभाल ले अनेक लोगों के लिए अध्यात्मिक विकास बहुत कष्ट दायक बन जाता है क्यूंकि आवश्यक तयारी नहीं की गई होती दुर्भागे से अधिकतर लोग स्वयम को पुरी तरह से बाहरी प्रस्थितियों दोरा संचालित होने देते है दुनिया में यह आम बात हो गई है कि विकास के वल कष्ट दायक तरीके से होता है यह प्रसन्नता पुर्भक भी हो सकता है किन्तु उसके लिए शरीर और मन दोनों को तयार किये जाने की जरूरत होती है आसन एक मजबूत और स्थिर बुनियाद देखकर आपको विकास और उपांस्रेन के लिए तयार कर सकते है आज जिस हठ योग को लोग सिख रहे है वो पुरी गहराई और विस्तार वाले अपने प्राशिन रूप में नहीं है आज कल आप जिस स्टूडियो योग को देखते है और दुर्भागे से हठ योग का केवल शरीरिक पहलू है योग के केवल शरीरिक पहलू की शिक्षा देना वैसा ही है जैसे मृत शिशू का जन्म हुआ हो वहने केवल बेवसर होता है बलकि एक तरास्दी जैसा होता है यदि आप एक जिवन प्रक्रिया चाहते है तो उसे इस तरह से चंचरित करने की आवे सकता है जो योग के दुसरे आयाम भी सामिल करे हट योग का अर्ठ सीर के बल खरा होना या सांस रोकना नहीं है एक समय था जब मैं भी हट योग को दो दिन के कारिये करम के रूप में सिखाया करता था लोग इस कारिये करमों की तिरुता से अभिभूत हो जाते थे केवल आशनों के अभियास से ही उनके पर्मानंद के अब ऐसा अक्सक क्यों नहीं होता केवल इसलिए क्यूंकि हट योग को अब एक अंतिम अभियास के तरफ परदान किया जा रहा है नकि उच्छ संभावना की तयारी के वीधु की रूप में इसके फल्स रूप दुनिया में आज हट योग कुछी लोगो को सांति परदान करता है और दुसरे को केवल स्वास्थ लाव मिलता है बहूत से लोगों के लिए दुर्भागे से यह एक कश्ट दायक सर्कष होता है यह उनके लिए तो ठीक है यह उनके लिए तो ठीक है जो केवल सांती और स्वास्ते की अकांचा रखते हैं प्रंत्तु योग को आप स्वयम को पाच इंद्रियों से पर एक गिरेहन शिल संभावना में रुपांतरित करने के साधन के रूप में देख रहे हैं तो हट योग को इसके प्राचिन रूप में परदान करने की आवशक्ता ह अपने आसपास ध्यान देजे साधना अपने आसपास ध्यान देजे अपने परिवार में सहकर्मियों में और दोस्तों के बिज क्या आप मैसूस कर सकते हैं कि हर किश्य को बोध का स्थर अलग होता है इस पर बारेकी से गौर कीजिए यदि आप कुछ ऐसे लोगों को जानते हैं जिनके पास दुसरों से बेहतर असपास्तिता और बोध चमता है तो उनके हाव भाप ध्यान दिजे कि वे शरीर को कैसे संचालित करते हैं उनके पास बिना किसी अभ्यास के एक खास ठहराव होता है प्रन्तु बस थोड़े से अभ्यास से ही बहुत अंतर पर सकता है यदि आप दिन भारे में बस कुछ घंटु के लिए अपने रीट सीधी रख कर बैठते हैं तो आप देखेंगे कि यह आपके जिवन पर अचुक परभाव डालेगा आपको अब समझ में आने लगेगा कि आपके अस्तितु की जया मिती से क्या आश्य है आप जिस तरह से अपने शरीर को रखते है वही आपके बारे में लगबग हर चीज चाहिए करता है जीवन को सुनने का एक दूसरा तरीका यह है कि जीवन पर बावधिक या भावनातमक रूप से नहीं अनुभाव के अस्तर पर ध्यान दिया जाए अपनी किसी एक चीज को चून लीजिए अपनी सांच, हृदेगती, अपनी नब्ज, अपनी छोटी उंगली एक बार में 11 मिनत तक उस पर ध्यान दिजिए दीन में कम से कम तीन बार कीजिए, अपनी ध्यान को किसी भी सन्वेदना पर केंदित कीजिए, कि आप जो कुछ भी कर रहे है उससे करते रहिए, यदि आपका ध्यान बढ़ जाता है तो कोई बात नहीं बस अपना ध्याम फिर से उसी पर केंदित किजिए यह अभियास आपको सरतरक्रता से जागरुकता की ओर ले जाएगा आप पाएंगे कि आपके जीवन के उनभाव की गुनवता बदननी शुरू हो जाएगी बर्मान्ड को डाउनलोड करना भारत में कुछ साल पहले तक हर बार आंधी के बाद आपको छत पर जाकर अपने टीवी के एटीना को घुमाकर सही दीशा में करना पड़ता था उसकी दीशा सही होने पर ही आपके घर में सारी दुनिया के कारिये करम दिखाई पड़ते थे अन्या था जब आप अपनी पसंद का सिरियल या किर्केट मैच देख रहे होते थे तो अचानक आपकी टीवी स्क्रीम पर बर्फ का तुफान दिखने लगता था या शरीर भी उस एंटीना जैसा है अगर आप इसे सही स्थिती में रखते है तो यह अस्थित्तु में मवजूद हर चीज के लिए ग्रेहन शिल बन जाता है यदि आपने इसे किसी और तरह से रखा तो आप पाच इंद्रियों से परे हर चीज से पुरी तरह से अंजान रहेंगे यहां एक और उपमा दी जाती है आपका शरीर एक बेरो मीटर जैसा है यदि आपने इसे पधना जान लिया तो यह आपके और आपके आसपास कि दुनिया का बारे में सब कुछ आपको बता सकता है शरीर कभी धूठ नहीं बोलता तो योग में हम शरीर पर भरोसा करना सिखते है हम भौतिक शरीर को हार्मांस, खून और हार्मोंस की अनेक विवस्ताओं से एक सचेतन प्रकिरिया में रुपांतरित करते है तब यह बोध और ग्यान एक शक्ति साले यंत्र बन जाता है अगर आप शरीर को पढ़ना जानते है तो यह आपको आपकी छमताए, आपकी सिमाए, यहां तक कि आपका भूत, वर्तमान और भविश्य भी बता सकता है इसलिए बुनियादी योग की शुरुवात शरीर से होती है यह इतनी सीधी बात है, जब अपने फोन या किसी दूसरे यंत्र के बारे में जितना ज्यादा जानते हैं, आप उससे उतनी ही अच्छी तरह से इस्तिमाल कर सकते हैं कुछ साल पहले सेलफोन कंपनियों ने एक सर्वे किया था, उन्हें पता चला कि 97 फिश्दी लोग फोन की चमताओं का क्यवर 7 फिश्दी इस्तिमाल कर रहे हैं मैं स्मार्ट फोन की बात नहीं कर रहां, बलकि एकदम सधारन फोन की चमताओं का भी लोग क्यवर 7 फिश्दी इस्तिमाल करते हैं जैसे कि हमने पहले कहा, आपका यह शरीर सर्वस्रेष्ट मसीन एक परिपुर्ण अधुनिक यंत्र है आपको क्या लगता है कि आप इस यंत्र का इस्तिमाल कितने फिश्दी कर रहे हैं एक फिश्दी से भी काफी कम, इस भावतिक दुनिया में अपना जीवन चलाने के लिए स्वयम को जीवित रखने के लिए आपको इस शरीर के एक फिश्दी इस्तिमाल की भी जरूरत नहीं होती हम इससे हर तरह की मामली चीजे कर रहे हैं क्यूंकि जीवन का हमारा पूरा बोध अभी क्योल अस्तितु के भौतिक सोरूप तक ही सिमित है लेकिन आपका शरीर पूरे बर्मान को जाने की छमता रखता है अगर आप इसे सही तरीके से तयार करते हैं तो यह इस अस्तितु में हर चीज को समझ सकता है क्योंकि सिस्टी में जो कुछ होता है वो एक तरह से इस शरीर में भी हो रहा होता है पूरी भोतिक सिस्टी मूल रूप से जयामिती की एक आदर्श स्थिती है बीना जयामिती के कोई भोतिक रूप संभव नहीं है यदि हम मानव शरीर की जयामिती ठीक कर लेते हैं तो ये बर्मांड की विशाल ज्यामिती को अपने भीतर उतारने योग्य बन जाता है तब बर्मांड हमारे अनभाव के लिए उपलब्ध होता है दुसरे शब्दों में मानव शरीर संपूर बर्मांड को डाउनलोड करने में सक्छम है साधना अपनी रीट सीधी रखते हुए किसी भी आराम देह मुद्रा में बैठी जाईए यदि आवशक हो तो पीठ को सहारा दे सकते है स्थिर रहिए अपने ध्यान को भी धीरे धीरे स्थिर होने दीजिए आप गौर करेंगे कि आपके सांस धीमी हो जाएगी मनुस्य की सांस धीरे चलने का क्या महतु है क्या यब उसकोई श्वास या योग से जुरा करतब है नहीं ऐसा नहीं है एक मनुस्य एक मिनट में समानितिया बारह से पंदर बार सांस लेता है यदि आपकी सांस बारह पर स्थिर हो जाती है तो आप धर्ती के वायू मंडल की गतविधियों को जानने लगेंगे यानि आप परिया वरन के बदलाओं के प्रती सनवेदन शिल बन जाएंगे यदि यह घटकर नौज हो जाती है तो धर्ती के दुसरे प्रानी की भासा जान जाएंगे यदि यह घटकर छे हो जाती है तो आप धर्ती की भासा यानि उसकी गतविधियों को जान जाएंगे यदि यह घटकर तीन हो जाती है तो आप इस सिष्टी के श्रोत की भासा समझने लगेंगे सांस की दर कम करने का मतलब नौ तो आपकी स्वशन छमता को बढ़ाना है और नहीं इससे जबरन कम सांस लेना है हठ योग और किरिया योग हठ योग और किरिया से जो एक उन्नत योग अभ्यास है धिरे-धिरे आपके फेफरे की छमता बढ़ेगी लेकिन सबसे बढ़कर यह आपको अपनी जयामीती को सीध में लाने और एक विशेज सहजता प्राप करने में मदद करेगी इससे आपके सिस्टम एक स्थिरता आती है जहां कोई जरता नहीं होती कोई हलचल नहीं होती उससे बस हर चीज का बोध हो जाता है निस्क्रियता की तीवरता तार्थिक दिरिष्टी से एक ऐसे विक्टी को जिसने कभी किसी चीज में परियास नहीं किया निस्क्रियता में दक्ष होना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है अगर आप निस्क्रियता को जानना चाहते है तो आपको किरिया को भी जानना होगा आप जब किरिया के चरम पर पहुत जाते है तब आप निस्क किरिये हो जाते है जो व्यक्ति जानता है कि मेहनत करना क्या होता है किवल वही आराम को समझता है जो साधा आराम करते रहते है वे आराम का अर्थ नहीं जानते वे क्यवल आलस्य सुस्ती में डूबे रहते है जीवन का यही तरीका है रूसी बैले डांसर निजिस्की के लिए उसका पूरा जीवन ही नेत्र था उसके जीवन में ऐसे पल भी आते थे जब वो इतनी उचाई तक उचल जाता था जो किसी भी मनुस्य के लिए असंभव लगती थी चाहे किसी की मानस्पेश्या परदर्शन के समय चरम पढ़ी क्यों नहों फिर भी उचलने की उचाई की एक सीमा होती है लेकिन कई बार वो उस सीमा को भी पाड़ कर जाता था लोग उससे अक्षर पुछते थे आप ऐसा कैसे कर लेते है उसका जवाब होता था मैं किसी भी तरीके से ऐसा नहीं कर सकता यह तभी संभव होता है जब वहां निजिश्च की नहीं होता जब कोई व्यक्ति लगतार अपनी छमता का सौफिस्टी इस्तमाल करता जाता है तब एक समय ऐसा आता है जब वह सारी सिमाओ को पार करके संपुर्ण निश्क्रियता थक पहुच जाता है निस्क्रियता का मतलब धीले पड़े रहना नहीं है इसका मतलब है शरीरिक कारिय की आवश्यक्ता से पड़े चले जाना जब आप अपनी पुरी शक्ती लगाकर अपने चरम परियास को कायम रखते है केवल तभी आप निस्क्रियता तक पहुचते है आज कल कुछ लोग है जो घोसना करते हैं कि जैन अध्यात्मिक मार्ग चुनना पसंद करेंगा किंकि उन्हें लगता है कि उसमें कुछ नहीं करना होता वास्तों में जैन में असाधारं गत्विध्या करनी होती है किंकि वो किसी भी तरह से जियोन से अलग नहीं है उदारन के लिए एक जेन भिच्छु को जेन बगीचे में बस कंकर वेस्थित करने में ही कई सवता अलग सकते है इन गत्य वीदियो को करने के दौरान आप एक अकर्म की अवस्था में आ जाते है जहां आप करता होने के अनभाव से परे चले जाते है यही वो अवस्था है जिसमें आपको परे होने का सवाद मिलता है यदि आप तिवर गत्य वीदियो के माध्यम से ऐसी अवस्था प्राप करते है जैसे निजिस्की और कई दूसरों ने किया था तो यह पल सद्यव चमतकारी पलों की तरह याद रहेंगे पर यदि आप उस अवस्था में निश्क्रिता की तिवरता के कारण पहुचते है तब वो यह योगिक मुद्रा होती है और इस अवस्था को लंबे समय तक कायम रखा जा सकता है ध्यान का सार ही यह है कि आप स्वयम को तिवरता के चरम तक ले जाते है जहां कुछ समय बाद कोई किरिया नहीं रह जाती अब ध्यान कोई कारिय नहीं होगा बलकि उस हासिल की गई तिरुता का सोभाविक परिनाम होगा आप उस अवस्था में यूँ ही बने रह सकते है होने की इन पुर्णत विवस्था मुक्त अवस्थाव में ही किसी व्यक्ति के लिए बर्मान डिये संभावना में खिलने के लिए आवश्यक वतावरन तयार होता है एक समाज और व्यक्ति के तोर पर यदि हम इस प्रकार खिलने के वतावरन को बनाए बिना ही पर तियक पल को यूँ ही चले जाने देते है तो हम एक असाधारन संभावना को गवा देते है स्वर्ग और उसके सूखों के बारे में इतनी अधिक बचकानी बाते के वल इस ले कि जाती है क्यूंकि मनुस्य होने की विशालता की संभावना ये तलासी नहीं गई है येदि आपके मानोता उमा जाये ते दिवत्ते अनुसरन करेगा और आपकी सेवा करेगा उसके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है शरीर धर्ती का एक छोटा रूप योग के अनुसार आपके भोतिक शरीर को अन्नमे कोश यानि भोजन शरीर कहते है या बस उस पोशन का धेर है जो आप पचाते है आप जो भोजन खाते है वो बस धर्ती ही तो है आप इस धर्ती की छोटी सी लहराती फसल है जो इधर उधर गितराती घुमती है और स्वतंत इकाई होने का दवा करती है इस धर्टी पर जो भी होता है वो आपके साथ भी होता है किनी सुक्ष तरीकों से और कभी कभी और स्थुल तरीकों से भी यह धर्टी उस बड़े पिंड का हिस्सा है जिससे हम सौर मंदल कहते है सौर मंदल में जो होता है वो इस धर्टी को परभावित करता है यह सोर मंडल उस विशाल पिंड का हिस्सा है जिसे बर्मान कहते हैं हो सकता है कि यह भी यह आपके बोध में नहों हिंतु चुकि आपका भौतिक शरीर इस धर्टी का बस एक टुकर है इसलिए बर्मान के किसी भी हिसे में जो कुछ भी हो रहा है वो किसी तरीके से आपके साथ भी हो रहा है यह अविश्वस नहीं लगेगा पर यदि आप अपने शरीर को ये खास तरीके से रखे तो आप धर्टी पर और बनमांड में होने वाले बदलाव के प्रति जागरुक हो जाएंगे एक बार आप इसके प्रति सनवेदन शिल हो जाते हैं तो आपका पूरा शरीर अपने आसपास होने वाली हर चीज अनभव करने लगता है यदि आप धर्टी के तोड तरीकों पर गवर करने में परियाप समय लगाए तो यह सनवेदन शिल्टा नाटकी ये धंग से बढ़ जाएगी मैं कुछ वर्सों तक एक फर्म में रहा था वहाँ पास के गाउं में एक व्यक्ति था जो ठीक से सुन नहीं पाता था उसका नाम चिक्के गोडा था चुकि वह नक के बरावर सुन पाता था वह लोगों की बातों का जवाब नहीं दे पाता था ऐसे में गाउंवाले उससे मुर्ख समझते थे और उससे अंदेखा करते था उसका मजाक उराते थे मैंने उससी अपने फर्म में नोकरी दे दी वह एक अच्छा साथी था क्योंकि मेरी बात करने में रूची नहीं थी और वह सुन नहीं पाता था तो बात भी नहीं करता था तो कोई समस्या नहीं थी वह ट्रेक्टर के जमाने से पहले की बात थी तब बैलों से खेत जोते जाते थे एक दिन अचानक सुबह चार बजे मैंने उसे खेत जोतने की तैयारी करते देखा मैंने उससे पूछा क्या कर रहे हो उसने का स्वामी मैं जुताई के लिए तैयारी कर रहा हूँ मैंने कहा तुम जुताई किसकी करोगे बारिश तो हो नहीं रही उसने कहा आज बारिश होगी मैंने उपर की तरफ देखा असमान साफ था मैंने कहा क्या बकवाश है कहा है बारिश उसने कहा नहीं स्वामी आज बारिश होगी और उस दिन बारिश हुई फिर मैं कई रात और कई दिन तक वैठा सोचता रहा उस व्यक्ति ने जो महसुस किया वो मैं क्यूं महसुस नहीं कर सका मैं हाथ को अलग-अलग दिशा में घुमाकर नमी और तफमान का अंदाजा लेने की कोशिश करने लगा असमान को पढ़ने का परियास करने लगा मैंने मौसम संबंदी हत रह की किताबे पढ़िये लेकि मेरी समझ में कुछ भी नहीं आया और फिर अपने ही शरीप और मेरे आसपास चो कुछ था उस पर बारेकी से गौर किया फिर मुझे सबसे बुनियादी गलती समझ में आई जो हमें से अधिकतर लो करते हैं जिन तत्यों से हमारे शरी का निर्मान हुआ है जिसे धर्ती, जल, वाई और भोजन हम इन्हें जीवन की प्रकिरिया का अंभिन अंग माने के बजाए वस्तूव की रूप में देखते हैं लगवग 18 महिने के पर्यास के बाद यह बात मरी समझ में आई और अब यदि मैं कहता हूँ कि बारिश होने वाली है तो सच निकलने की संभावना 95 फिर्ष्टी होती है यह कोई जोतिस या जादू नहीं है बलकि यह अनुमान मानो पर नालिके धर्ती के, उस हावा के जिससे आप सांसों में भरते है और उस सबके जो आपके आसपास है गहराय से किये के सुक्ष्म और लोकन के अधार पर संभव होता है अगर आज बारिश होने वाली है तो आपके शरीर में जरूर कुछ बदलाव होंगे शेहरों में रहने वाले लोग अधिकतर लोग इसका अनभाव नहीं कर पाते लेकिन दुनिया में हर जगा गाह में रहने वाले कई लोग अनायाश ही इससे महसूस कर लेते है अधिकतर कीरे पच्छी और जामर इससे महसूस कर सकते है पेर पौथों को जरूर पता चल जाता है सोर मंडल की इन छोटे बदलाओं को पहचान कर प्राचिन लोगों ने उनका इस्तमाल के और अपनी खुशहाली के लिए ही नहीं किया बलकि अध्यात्मिक विकास के लिए भी किया धर्ती की चुम्ब किये भूमद्य रेखा भारत से होकर गुजरती है कुछ हजार वर्सपूर योगियों ने चुम्ब किये भूमद्य रेखा का ठिक ठाक बता लगाया और अति विशिष्ट कावनों से उच छेत्र में कई मंदिरों का निर्मान किया उनमें से सबसे प्रसित दचिन भातिये मंदी चिंद बरम में है जिससे चरम अध्यात्मिक एकत्व चाहने वाले लोगों के लिए बनाया गया था जब इसका निर्मान हुआ था तब यह चंबुकिये भूमद्य रेखा पर था जो अब थोड़ा किसक गई है जब धर्टी एक विशेश इस्थिति में आती है तब अनेक अध्यात्मिक साधक सद्यों से चिंद बरम में इकठे होते रहे हैं इस मंदिर में एक परवित अस्थल को पतंजली ने परतिश्थित किया था जिससे सुनने कहा गया इसका शाब्रिक अर्थ है खालिपन या कुछ नहीं यह केवल एक परतिक नहीं है यह अध्यात्मिक साधक के जीवन में एक विशेश संतूलन और संभाव लाने में सहायता करता है यह संभाव एक्तिक और भौतिक दुनिया की सिमाओं से मुक्त करने का सक्ति साली साधन हो सकता है इस कारण यह अच्छ साधकों के लिए एक आदर्श भोगौलिक अस्थान बन गया है ध्यान देने योग्य बात यह है कि चुम्बक्य भूमद्य रेखा भोगौलिक भूमद्य रेखा से अलग होती है चिंद बरम के बारे में एक और महत्वपुन बात यह है कि ग्यारह डिग्री अकांश पर इस्थित है इससे जब बनाया गया था तब चुम्बक्य भूमद्य रेखा इस अस्थान पर इस अच्छांश से गुजर्टी थी यह एक दुलर्व और महत्वपुन घटना थी इस अस्थान का महत्व क्या है इस अच्छांश पर धर्टी का जुकाव अब केंदरी वबल को लगबग सीधा लंबवत दिशा में ठेल देता है इस कारण से मानव शरीर में उर्जा के उपर की और उठने में सहायता मिलती है इसका मतलब है कि मनुष्य की उर्जा उपर उठने में जो की अध्यात्मिक यत्रा का लक्षे है वास्तों में प्रकृतिक सहायता कर रही है चुकि यह बात साधुकों के लिए बहुत प्रत्साहन देने वाली थी इसलिए इस पूरे छेत्र को पवित्र बनाया गया है दक्षिन भारत में इश्या योगा केंद्र का ठीक 11 दिग्री और 6 पर इस्थित होना भी कोई सन्योग नहीं है जिस प्रकार के अध्यात्मिक प्रनाली उपर बताई गई है वो मनुस्य के अध्यात्मिक प्रियासों को सहारा देने के लिए एक प्रकृतिक घटना का इस्तिमाल करती है द्यान या आंतरिक यत्रा की और परणाली है जो सृष्टी में होने वाले बदलाउ को पुरी तरह अंदेखा करते हैं और केवल अंतरिक यत्रा पर जोड़ देती है इन दो मौलिक तरीकों के साहिता साध्यात्मिक यत्रा की जा सकती है आप या तो प्रकृतिक द्वरापरदान की गई सहाईता को लेकर धीरे धीरे चरन दर चरन आगे बढ़ सकते हैं या फिर सारे चरनों को अंदेखा कर एक आंति उच्छा लगा सकते हैं पहली प्रकृतिया में स्वभागिता अनिवारे हैं जबकि दूसरी प्रकृतिया में जीवन की बाहरी थीतियों से खुद को अलग कर लेना अविश्यक है प्रतियक मनुस्य अपने स्वभाव के अनुसार मार्ग चुनने को स्वतंत्र है हम जिस यूग में जी रहे हैं उसमें दोनों के बीच संटूलन रखना उत्तम होगा के पैश चलते थे और सदेव धर्टी पर इस मुद्रा में बैठते थे जिससे धर्टी के साथ उनका सवार्धिक संपर्क कायम रहे इस प्रकार शरीर कौन भाव के स्थर पर याद दिलाया जाता है कि वह धर्टी का एक अंश है शरीर को यह कभी भूलने नहीं दिया जाता कि उसका स्रोत क्या है यदि हम उसे भूलने देते हैं तो वह अक्सर विच्चित्र मांगे करने लगता है जब उससे लगता याद दिलाया जाता है तो वह अपनी स्थिती समझ जाता है शरीर का धर्टी के साथ यह संपर्क उसके भोतिक अस्रोत के साथ एक महत्वपुन मिलन है यह शरीर के स्थिर्टा कायम करता है और मनुस्य की कया कल्प की छमता बहुत अधिक बढ़ा देता है इस बात से बहुत साए लोगों के इस तरह के दावे समझ में आते है कि केवल घर के बाहर बागबानी जैसी साधारन गत्विधियों से उनके जीवन कैसे चमतकाई धंग सरुपांत्रित होगे आज हम कई कृतिम तरीकों से स्वयम को धर्टी से दूर कर रहे हैं जैसे फूट पाठ बनाकर कई मंजिला इमारते बनाकर या उंची एरी के दूते चपल पहनकर इससे शरीर के अंग धर्टी से दूर रहते हैं और यह चीज बुनियादी जीवन पर क्रिया का दम घुटने वाली होती है धर्टी से यह दूरी मनुस्य के प्रटी रक्षा तंति से जूरी बीमारियों और दिरकालिक इलर्जिक रूप में प्रकट होती है यदि आप बार बार बीमार पढ़ते हैं तो आप बस फर्ष पर सोना शुरू कर दीजिए या इस परकार की फर्ष और सरी के जब इस कम से कम शिरीरिक दूरी हो आप एक बारा अंतर महसूस करेंगे साथ ही धर्टी के जितना करीब हो सके बैठने की कोशिश कीजिए इसके अतिरिक्त आप एक ऐसा पेर खोड़ सकते हैं जो ताजी पत्तियों या फूलों से लादा हो आप उसके आस पास थोड़ा समय बिताइए यदि हो सके तो आप अपना नाश्टा या भोजन पेर के नीचे कीजिए जब आप पेर के नीचे बैठे तो स्वयम को याद दिलाइए यह धर्टी ही मेरा शरीर है यह शरी मने धर्टी से लिया है और धर्टी को वापस कर दूँगा मैं अब सचेतन होकर धर्ट माता से कहता हूं कि मुझे कायम रखे मुझे ठामे रखे मुझे स्वस्थ रखे आप पाएंगे कि आपके शरीर की स्वस्थ होने की छामता बहुत अधिक बढ़ गई है और यदि आपने अपने सारे पेरों का फरनीचर बना डाला है तो थोड़ी ताजी मिट्टी इकठी क किजिए और अपने हाथों और पेरों को उससे ढखकर रखे इस तरह 20-30 मिनट तक किजिए इससे 20-30 मिनट तक रहिए इससी आपको सिग्रिता से स्वास्थे लाब करने में सहायता मिलेगी एक बार फिर से दोवाराना चाहता हूँ यदि आपने अपने सारे पेरों का फरनीचर बना डाला है तो थोड़ी ताजी मिट्टी इकठी किजिए और अपने हाथों और पेरों को उससे ढखकर रखे इस तरह 20-30 मिनट तक रहिए इससे आपको सिग्रिता से स्वास्थ लाब करने में सहायता मिलेगी सुरिय के साथ ताल मिल कई लोग जो योग का अभियास करते है या इसके बारे में थोड़ा जानते है उनके लिए सुरिय नमस्कार मुद्राओ का एक प्रेचित करम है लोग समाने रूप से सुरिय नमस्कार को एक वयायाम समझते है दूसरे लोगों को इससे एक तरह की सु उनों में से कुछ भी नहीं है, हाँ यह निश्य ही आपकी रीड और मांस्पेश्यों को मजबूति और उससे अधिक कुछ और भी देता है, क्युन्तु उसका उदेश्य यह नहीं है, तो फिर जिसे अक्सर सुर्य नमस्कार करने की तरह देखा जाता है, उसका महत्व क्या है? पहली बात तो यह है कि यह नमस्कार बिल्कुल भी नहीं है, इसका साब्दिक अर्थ है, अपने भीतर सुर्य की उजाओ के वेवस्थित करना, यह इस आसान तर्क प्रधारित है कि धर्टी पर सारा जीवन स्वर उर्जा द्वरा संचालित होता है, हर चीज जो आप खाते ह आप पीते हैं और सांस लेते हैं उसमें सुर्य का योगदान है, अगर आप सुर्य को अच्छी तरफ पचाना, अपने अंदर समाल लेना और अपने सरीत तंद का हिस्सा बनाना सिख लेते हैं तभी आपको इस प्रक्रिया का सच्मुच लाब मिलता है जो लोग सुर्य नमस्कार नियमित रूप से करते हैं, उनकी बैटरी अधिक लंबी चलती है और उसे रिचार्ज या पूर्ण भरन की कम आविशक्ता होती है इसकी अतरिक सुर्य नमस्कार आंत्री कूर्जाओ को दाहिने और बायें या सुर्य और चंद आयामों के संदर्भ में संतूलित और व्यवस्थित करने में सहायता करता है यह एक सहद शरीरिक और मोनोवेग्यानिक संतूलन पैदा करता है जो किसी के दैनिक जीवन में एक विशार पुंजी हो सकता है जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया था जब मैं छोटा था तो मेरी माँ को हर सुबह मुझे जबरदस्ती जगाना पड़ता था किन्तु जब मैंने योग करना शुरू किया तो मेरा सिस्टम हर सुबह एक खास समय पर सहद ही जाता था अब जीवन काफी ज़्यादा असानी और संभाव से चलना शुरू हो गया था सुर्य नमस्कार वास्तों में आपके अंदर एक आयाम बनाने के बारे में हैं जहां आपके शरीर का भौतिक चक्र सुर्य के चक्र के साथ तालमेल में आ जाता है सुर्य का चक्र लवबग सवा 12 साल का होता है सुर्य नमस्कार में 12 मुद्राव को होना कोई सन्योग नहीं है बलकि ऐसा सुर्य के चक्र के कारण किया गया है यदि आपके शरीर की प्रनाली एक निश्चित अस्तर तक जिवन्त और तयार है तो साथ ही उसमें अच्छे ग्रहन शिलता है तो आपका चक्र स्वभाविक रूब से सौर्च चक्र के साथ तालमेल बैठा लेगा महिलाओ की स्थिति अधिक अच्छी है क्यूंकि वो चंद्र चक्र के साथ भी तालमेल की अवस्था में होती है यह उनके हीत में है किन्तु उनमें से कई इस से एक समस्या मानती है यह वास्तों में एक जबरदस्ट संभावना है कि आपका शरीर सूरिय और चंद्रमा दोनों के चक्रू के साथ जुरा है प्रकृती ने महिलाओ को यह लाब इस कारण दिया है किन्कि उन पर मनुस्य जाती को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी है तो उन्हें यह अत्रिक विशेश धिकार दिया गया है जिसे दुर्भागे से समाजिक तोर पर एक नुकसान मान लिया गया है लोग उस समय पैदा होने वाले अत्रिक उर्जा को संभाला नहीं जानते और इसलिए इससे अभी शाप की तरह लेते हैं और यहां तक की पागलपन भी मानते हैं लुनर से ही लुनेटिक यानि पागल शब्द बना है उच्चतर संभावनाओं के लिए भौतिक शरीर एक संदार स्वपान है लेकिन अधिकतर लोगों के लिए यह हमार की रुकावत की तरह काम करता है शरीर की विवस्ताएं उन्हें आगे नहीं बढ़ने देती सुरिय नमसकार के अभ्यास से शरीरिक संतुलन और ग्रहन शिल्ता कायम रहती है और यह शरीर को उसकी प्रकास्ठा तक ले जाने का तरीका है ताकि वह कोई बाधा न बने 28 दिनों के मासिक चक्र जो सबसे छोटा चक्र होता है और 12 वर्ष के सोड चक्र के बिज कई दूसी तरह के चक्र भी होते है चक्र शब्द का अर्थ बार बार दोहराने से है इसका यह भी मतलब है गोल गोल घुमना और कहीं न पहुचपाना एक स्तर पर दुराने का अर्थ विवस्ता भी है विवस्ता एक ऐसी चीज है जो चेतना के लिए अनुकूल नहीं है कोई भी चीज जो भोतिक है अनुस लेके ब्रहमान तक वो चक्रिये होती है आप या तो चक्र की सवारी करते है या आप चक्र तले कुछले जाते है योग अभियास का लक्ष आपको चक्र की सवारी करने योगे बनाना होता है ताकि आपके पास चतना के लिए सही तरकी नीव हो यह याद रखा जना चाहिए कि चक्रिय गति में चीजों को दोहराने की प्रकृति को हम परंपरिक रूप से संसार कहते आये हैं यह जीवन की स्रेजन के लिए आवश्यक स्थिर्था परदान करता है यदि हर चीज आवेवस्थित होती तो जीवन का स्रेजन होना संभव नहीं था सोर मंडल के लिए और व्यक्ति के लिए भी चक्रिय प्रकृति में बंधे होने से जीवन को एक विश्यस स्थिर्था और दिर्था मिलती है भौक्तिक दुनिया की प्रकृति ही चक्रिय है किन्टु एक बार जब जीवन विकास के उस अस्तर पर पहुँच गया है जो मनुष्य ने प्राप्ट कर लिया है ते कि वर इस्थिर्था की ही नहीं बलकि सिमाओं से परे जाने की अकांच्छा होना सोभाविक है और यह व्यक्ति विशेश पर निवर है कि वो इस चक्र में फशा रहे या फिर उन चक्रों का इस्तमाल भौतिक खुशाली के लिए करे या पुरी तरह से चक्रिय प्रकृति से परे चला जाए यदि आप विवस्ताओं में फसे हुए है तो आप अनुभाव करेंगे कि आपके जीवन में हालात, अनुभाव, विचार और भावनाय चक्रों में सामने आएंगे वे हर 6 महीने या 18 महीने, 3 वर्स या 6 वर्स में बार बार आपके सामने आती रहेगे पीछे मुर कर देखने पर इसका हिसास होगा, यदि परते एक 12 वर्स में ऐसा होता है तो इसका अर्ट है कि आपका सिस्टम ग्रहन सिल्था और संतूलन की उच्छ अवस्था में है इस इस्थित्यू को प्राब्द करने के लिए सूरी एक अहम प्रकिरिया है प्राबिक अस्थर पर यह सरी के लिए एक संपुन वयायाम है एक ऐसा वयायाम जिससे बीना किसी उपकरन के किया जा सकता है किन्तु सबसे बढ़कर यह मनुस्य को अपने जीवन के विवस्ता पुर्ण चक्रों से मुक्त होने में सक्छम बनाने का एक महत्तो पुर्ण साधन है कोई व्यक्ति अपनी आकांचा के अधार पर इस अभियास के कुछ भिन रूपों को अपना सकता है जो व्यक्ति मानस्पेशों के दिरिद्धा चाहता है वो सुर्य शक्ति नाम की प्रकिरिया का अभियास कर सकता है यदि सुर्य नमस्कार के अभियास से कोई व्यक्ति एक खास अस्तर तक इस थिर्टा और अपनी परिनाली पर दस्ता प्राब्द कर लेता है तो उसे इसे भी अधिक सक्तिसाली और अध्यात्मिक रूप से महत्वपुन प्रकृया से प्रैचित करया जा सकता है जिससे सुर्य क्रिया कहते है जबकि सुर्य नमस्कार व्यक्ति के सिस्टम में सुर्य और चंद के दो आयामों प्रोरुस और स्ट्रेन को संतूलित करता है। सुड़िय किरिया उसकी आगे अध्यात्मिक विकास के लिए इन दो मौलिक आयामों को जोड़ने का काम करती है। एक विख्यात योगी। योग सिक्षक रहवेंद राव से बच्चपन में मिला था। उन्होंने ऐसा जीवन जिया जिसके समाने मान डंद से अतिमानुविये माना जाएगा। उन्हें लोग मला दी हली स्वामी कहते थे। क्योंकि विए मला दी हली गाम के निवासी थे। यह गाम भारत के दच्चिन पस्त्मी राज्य करनाटक में है। उनके बारे में कहा जाता है कि विए हर दिन एक हजार आठ बार सुर्य नमस्कार करते थे। आगे चलकर 90 वर्स की आउग के बाद उन्होंने इससे घटा कर 108 वर्स कर दिया। चामा चाहता हूँ, उन्होंने इससे घटा कर इसकी संख्या 108 कर दिया, इसका कारण नहीं कि उनमें च्छमता नहीं थी, बलकि उनके पास समय नहीं था, वही उनकी अध्यात्मिक साधना थी योग सिक्षक होने के साथ साथ वे एक संदार आविरवेदिक चिकिच्चक भी थे, वे गीने चुने नारी वेधो परामपारिक चिकिच्चक में से एक थे, जो आपकी नब्ज छुकर ही आपकी बिमारी बता देते हैं, वे नक्योल आपको यह बताते थे कि आपको आज का बि बलकि अगले 10-15 वर्षों में क्या विमारी होने की संभावना है यह भी बता देते थी और उसको निवारन के अभ्यास भी सिखा देते थे अपने आस्रम में बतोर आवेडिक चिकित्सक वे किवाल हफते में एक ही बार बैठते थे वे चाहे कहीं भी हो रवी वार के साम तक अपने आस्रम लोट आते थे ताकि सुम वार के सुबर लोगों के लिए उकलब्ध रहे इस सुबक के चार बज़े मरीजों को देखने के लिए बैठ जाते थे और साम को साथ आठ बरत तक लगतार बैठे रहते स्वेम सेवी अलग-अलग सिफ्ट में उनकी मदद के लिए आते थे किन्तु वे स्वेम पुर्य दिन लगतार बैठे रहते थे इलाज के लिए आने वाले हर व्यक्ति को वे चुटकुला सुनाया करते थे लोग ये भूल जाते थे कि वे उनके पास इलाज के लिए आये है वहां माहौल दक्टर मरीज की मलकाट वाला कम और एक उत्सव जैसा अधिक होता था यह तब की बात है जब यह 83 वर्षके थे एक बार अवी बार के दिन दे रात वे एक रेलवे स्टेशन पर थे जो उनकी आस्रम से लगभग 75 किलोमीटर दूर था उनके साथ दो साथी और भी थे उन्हें पता चला कि रेलवे की हरताल है इसका मतलब था कि कोई ट्रेन नहीं आगी और नहीं वापस जाने का दूसरा साथन था अपने काम के प्रती उनका समर्पन ऐसा था कि उन्होंने अपने दोनों साथियों का प्लेटफॉर्म पढ़ी छोड़ा और 75 किलमिटर की दूरी राट भर जेरवे ठेक पर बस दौर कर पूरी कर लिए इस सुब़ चार बज़े अपने आश्रम पहुँच गए और अपने मरीजों का ये इलाज करने के लिए त्यार थे आश्रम के लोगों को एहसास भी नहीं हुआ कि उन्होंने इतनी लंबी दुरी डौर कर तै की जब उनके दो साथी दो फ़र बार आश्रम पहुचे तब उन्होंने दूसे लोगों को बताया कि स्वामी जीने क्या किया उन्होंने इसी तरह से एक अविश्वस्निय जिवन जिया वे 106 वर्स की आयू तक जिये और उन्होंने अपने अंतिम दिनों तक योग सिखाया पाँच तत्व की शरारत जीवन बस पाँच तत्व का खेल है यहां तरकी सांबर बनाने में भी ज्यादा चीजों की जरूरत होती है किन्तु योग की अनुसार चाहे वो मानव शरीर हो या पुरा बर्मांड दोने ही पाँच तत्व धर्ती जल अगनी वाई यू और अकाश की जादुगरी पर अधारित है इतनी जटिल संरत्चन और बस पाँच तत्व कोई आशरीय नहीं कि जिन लोगों को आत्म ग्यान मिल गिया है उन्होंने अक्सर जीवन को बर्मांडिये मजा कहा है एक बार आधी रात के बाद ड्राइव करते हुए मैं एक पहार के करेब पहुचा जैसे ही मैं उसकी और बढ़ने लगा तो मैंने देखा कि लगभक आधा पहाड आग की चपेट में था लेकिन मैं खत्रे से भागने वालिय मेंसे नहीं हूँ अत्ह मैं गारी चलाते हुए आगे बढ़ता रहा किन्तु मैं सावधान था क्यूंकि मैं जानता था कि कार में बेहत जवलन शील इंधन भारा हुआ था और मेरी छोटी सी लड़की पीछे की सीट पर बैठी थी पहार पर धुंद थी और मैं जैसे जैसे आगे बढ़ता गया वैसवे से आग थोरी और दूर होती हुई लगी फिर मुझे एसास हुआ कि अधिपी नीचे से मैंने पहार की और देखा था तो मुझे सब कुछ जलता हुआ लग रहा था क्यूंतु जैसे ही मैं डराइब करता हुआ उसकी अंदर गया तो वहां कुछ भी नहीं था फिर जब मैं आग की वास्तुविक जगर पहुचा तो वहां मैंने देखा कि एक ट्रक खराब हो गया था और डराइवर और उनके दो साथियों ने थंड से बचने के लिए आग जला रखी थी धूंद चुकी ओस बनने के स्तर पर पहुच रही थी इसका कारण हवा में उसके लाको कन मुझूद थे और सब के सब प्रीजम का काम कर रहे थे इस तरह एक मामली सी आग ने एक भ्यानक आग होने का इतना जबरदस्त भरम पैदा कर दिया था नीचे से देखकर ऐसा लागा कि पूरे पहाड पर आग लगी है इस घटना ने मुझे अचमभित कर दिया शिष्टी भी बस ऐसी ही है अत्यधिक विशाल दिखने वाली जिन्होंने अपने अंदर गहराई से जाका है वे जानते है कि उन्हें उसके विशाल रूप को देखने की आवश्यक्ता नहीं है आपके अंदर होने वाली जो पाच तत्तों के खेल की छोटी सी घटना है उसी का बस एक बाढ़ा चाधा रूप ही या सारा बर्मांड है एक संपुर्ण जिवांत मनुष्य बनने के लिए बस इतनी ही आवश्यक्ता है हो सकता है कि आपकी इच्छा व्यक्तिगत हो या हो सकता है कि वो सर्व भौमिक हो किन्तु यदि आप इस मानुविये परिनाली की पुरी जहमता का नभाव करना चाहते है या आप विशाल बर्मांड ये परिनाली से एकाकर होना चाहते है तो आपको इन पास तत्वों पर कुछ हद तक दठता पानी होगी इस महारत के बीना आप न तो व्यक्ति विशेश होने का सुख जान सकेंगे और नहीं बर्मांड के साथ एकाकर होने का आनन्द आपका भौतिक शरीर आपकी खुशाली के मार्ग में एक सुपान साबित होता है या बाधा यह इस पर निर्भर करता है कि आप इन पास तत्वों को कैसे संभालते है अगर वे एक दूसरे के साथ सहयोग नहीं करते तो आपके साथ कभी कुछ महतोफुर्ण नहीं होता किन्तु उनके सहयोग से आपका जीवन अचानक सधारन से उच्चतम पहलू तक एक जबरदस्त संभावना बन जाता है एक शरीर एक दूआर की तरह है यदि आप सदेव बन दर्वाजों के सामने होते है तो आपके लिए दर्वाजे का मतलब एक रुकावट है यदि आपके लिए दर्वाजे सदेव खुल जाते है तो आपके लिए दर्वाजे का मतलब एक संभावना है लोग कहते हैं कि एक मिनट का समय कितना लंबा होता है यह इस पर निभर करता है कि आप बातरूम के दरवाजी के किस तरफ है जो अंदर होते हैं वे कहते हैं बस एक मिनट मैं अभी आया लेकिन वो ही एक मिनट उस व्यक्ति के लिए जो बाहर खारा है अनन्त काल जैसा होता है वीश्व में परतियक अध्यात्मिक अभियास किसी न किसी तरह से इन पाच तत्व को विवस्थित करने से संबंधित है योगिक परडाली में सबसे बुन्यादी अभियास को भूत शुद्धी कहते है यह शरीर के सिस्टम में तत्व को शुद्ध करना है ताकि वे ताल मेल बैठा कर कारिये करे सभी योग अभियास वास्तों में इन तत्व को शुद्ध करने की प्रकिरिया से निकाले गया है व्यक्ति के अस्तितु का आधार असल में सिम्रिती होती है जो इन पाच तत्वों में गहरी बैठी होती है मानसिक अनुवन्शिक विकास और कर्मों से जूरी सिम्रिती के कारण विवस्ता पुर्ण परवित्यों के पहलू अंदर व्यक्ति के अंदर बैठी जाते हैं मैं इसे फिर से दोराना चाहता हूँ, मानसिक, अनुवनशिक, विकास और कार्मों से जोड़ी सिम्रिती के कारण विवस्ता पुर्ण प्रविर्तियों के पहलु व्यक्ति के अंतर बैठ जाते हैं, इन पहलुओं को शुट करने से व्यक्ति और बह्मान के बिच संपुर्ण लाने में सहाइता मिलती है, हम बाद के अध्याय में सिम्रिती की भुंका पर विस्तार से गौर करेंगे, जब आप अपनी योग अभ्यास में एक खास दचता पराप्त कर लेते हैं, तो आप बुद्ध, तो आप भूत, सिद्धी यानि तत्त्व पर महारत की और पहुचते हैं, इस महारत के हासिल हो जाने पर जीवन आपके लिए अपने उपहार खोल देता है, स्वास्थ, खुशहाली, अस्पश्टटा, आत्मग्यान, इन्वे से किसी भी चीट से आपको वन्चित नहीं रखा जा सकता, तो आप जीवन को एक विशाल संभावना की तरह अनुभ से सहीव करते हैं, मुक्ति और बंधन, ये दोनों इन पाच तत्व दोराताई होते हैं, जोस्तित्व आपको हफासता है, वही आपको कायम भी रखता है, जीवन प्रकिरिया का यहे विरोध्भास, प्रेम और घ्रीना, अजादी और लगाव, जीवन और मृत्यु, ये सब एक दूसरे में उलजे हुए है, यदि वे अलग-अलग होते, तो कोई समस्या नहीं थी, आप उनसे निपट सकते थे, समस्या यह है कि वे अलग नहीं किया जा सकता, यदि आप मृत्यु को टालने का परियास करते हैं, तो आप जीवन से ही दूर हो जाते हैं, प्राचिन भ पूरा शरीर गहनों से ढखा रहता था, गहनों को उतारना संभव लगता था, यदि आपको गहने एक्या करके उतारने होते थे बहुत वक्त लगता, वासना की आग में जल रहा पुरुस उस इस्त्री को तोहन निवर्स करना चाहता था, लेकिन वो गहनों को उतार नहीं प पिला कर उकसाती जाती थी, जैसे जैसे उसकी आखों पर नाशा सवार होता था, उसका काम और भी मुश्किल हो जाता था, और आखिर में वो नर्शे में धूत गिर कर सो जाता था, और खराटे भरने लगता था, हलांकि उन गहने को बस एक पीन जोरे रखती थी, उन्हें उतारने के लिए बस उस पीन को खिचना होता था, और सारे गहने एक ही बार में नीचे गिर जाते थे, लेकिन वो तरकीव के वल उस गनी का को ही पता होती थी, जीवन कुछ ऐसा ही है, यह एक जटिल जाल है, किन्तु इसमें भी एक सधारन सी पीन है, और वो पीन आपकी प गिर जाता है, और आप अजाद हो जाते हैं, यदि आप जायते हैं कि स्वयम को कैसे बाहर निकालना है, तो जीवन के जाटिलता धेर हो जाती है, और सब कुछ ठिक हो जाता है, तब आप अचानक अस्तित्व के साथ आदरस्टालमेल की अवस्था में होते हैं, साधना, इन पात तत्वों के साथ भक्ती भाव और अंदर के साथ वैवहार करना। बस यह अजमा कर देखिए, हर बाय जब आप इन में से किसी भी तत्वों के साथ सचेतन रूप से संपर्क में हो, जो आप अपने जीवन में हर पल होते हैं, तो आप उसे अतने ही आदर से देखिए, जितना आदर आप उन्हें देते हैं, जिन्हें आप अपने जीवन में वच या महानतम मानते हैं चाहे वे शीव हो या राम, कृिस्ञ, इसा या अल्ला, यहां तक की काल, मार्खष भी, अभी एक मौनोवेज्यानिक प्राणी हैं और आपका मन बले छोटे की भावना से भरा हुआ है यह पिरकिरिया बले छोटे की भावना को सही कर देगे कुछ समय बाद वो शब्द दिमाग से हट सकता है किन्टु जैसे जैसे आपके जीवन में सचमुक के सचेतन पलों की संख्या बढ़ती है आप तुरंद बदला मेसूस करते है वो सांस जो आप लेते है वो भोजन जो आप करते है वो पानी जो आप पीते है वो धरती जिस पर आप चलते है और वो आकाश जो आपके थामे हुया है यह सब ही आपको एक इश्वरिय सांभामना परदान करते है पंच भूत मंदिर दक्षिन भारत में इन पास तत्वों के लिए पास परमुक मंदिर बनाये गये थे इस मंदिर का निमान पुजा के लिए नहीं बलकि एक विशेश परकार के अध्यात्मिक साधना के लिए किया गया था जब जल तत्वों को शुद करने के लिए आप एक विशेश मंदिर में जाएंगे और एक परकार की साधना करेंगे वायू तत्व की शुधी के लिए आप एक दुसरे मंदिर में जाएंगे इस परकार सभी पाच तत्व के लिए पाच संदार मंदिर बनाये गये है जिन में उस परकार की उर्दा अस्थापित है जो एक विश्चेश परकार की साधना के लिए सहायक है परंपरिक रूप से साधक एक मंदिर के दुसरे मंदिर में जाते थे ताकि उन्हें उस प्रकार की साधना की दिक्षा मिल सके जो उन्हें तत्वों पर महारत दिलाए जिससे उपचार खुश हाल यहां तक की मुक्ति भी प्राप्त हो इन पाच मंदिरों का निर्मान इस तरह किया गया था कि वे एक परिनालिक रूप में कारे करे यह एक अदभूत तक्निक थी जिनको उचित परकार की साधना पता थी वे इसका उपयोग कर पाते थे जिन लोग का भ्यास का ग्यान नहीं था वे बस उस सेत्म में रहने भर से लाब उठा लेते थे यह मंदिर आज भी मौजूद है जो लोग इन मंदिरों की उज़ा का महतु नहीं समझते वे वास्तविक्ता की इन अदभूत क्रित्यों पर आश्चरिय करते हैं जब शरीर ही एक मुद्दा बन जाए एक बार की बात है एक दिन बादशा अकबर ने अपने दरवार में पूछा आपको क्या लगता है किसी वेक्ति को सबसे अधिक सूख किस चीज से मिलता है दरवारी एक के करके जवाब देने लगे एक दरवारी ने कहा खोदा की खिद्मत करना सबसे बड़ा सूख है जहाँ पना बादशा के इड़ गिर्द हमेशा हर तरह के चात्तु कर होते है तो किसी दूसरे ने कहा अरे ओ मालिक, ओ मेरे मालिक मुझे सबसे अधिक सूख आपकी सेवा से मिलता है तिसरे दरवारी ने कहा बस आपका चेहरा देखते रहने से मुझे सबसे अधिक खुशी मिलती है चारों तरफ से ऐसी ही चाप लोसी भरी बाते होने लगी बिर्बल बस वहाँ चुप बैठे हुए थे और उब रहे थे अकबर ने पूछा बिर्बल तुम इतने चूप क्यूँ है वह क्या है जो तुम्हें सबसे अधिक सुख देता है बिर्बल ने कहा मल त्याग करना अब तक अकबर लोगों से अपनी तारीफे सुनकर फूले नहीं समा रहे थे अचानक ऐसी बात सुनकर विये गुस्चे से पागल हो गए उन्होंने कहा दर्बार मैं इसी अभदर बात कहने कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तुम्हें इससे थाबित करना होगा गर्द तुम इससे साबित नहीं कर पाए तो तुम्हारे जिन्दगी की खेर नहीं विरिबल ने कहा मुझे पंदरह दिन का समय दीजिए मैं आपको साबित करके दिखाऊंगा अक्बर ने कहा ठीक है अगले सब्ता के अंत में विरिबल ने अकवर के लिए जंगल में शिकार का एक कारेकरम बनाया साथ ही यह भी इंतिजाम किया कि मेहल की सारी महलाओ भी इस्तिकार के अभियान में साथ चले उन्होंने कैम को इस प्रकार से बनाया कि अकवर का टेंट एकदम बीच में हो उसके चारत तरफ परिवार और बच्चे महला के टेंट हो और उन्होंने खाना बनाने वालों को बेहतरिंग खाना त्यार करने का हुक्म दिया उन्होंने बड़ा अच्छा खाना त्यार किया अकवर न जी भरकर साथ खाया वेशे भी वेश छुट्टी मना रहे थे अगली सुबर जब अकवर की निन खुली और टेंट से बाहर आए तो देखा कि सोचाले का कोई टेंट नहीं है वे अपने टेंट में लोट गए और चिहल कदमी करने लगे लेकिन पेट में दबाव बढ़ता जा रहा था वे जंगल की ओर जाने के लिए निकले लेकिन बिरिवल ने ऐसा इंतिजाम किया था कि हर तरफ महिलाए मौजुद थी उन्हें अपने लिए कहीं कोई जगर नहीं मिली हर मिनट दबाव बढ़ता जा रहा था दो पहर के बारब बजने को आये और अकबर से अब और बरदाश्ट नहीं हो पा रहा था वे फटने ही वाले थे उधर बिरिवल जो सरा तमासा देख रहे थे वे बुद बुद आते हुए घुम रहे थे कि सोचाले का टेंट कहां लगाऊं कहां लगाऊं वे जान बुझ कर टेंट लगाने में देरी कर रहे थे मदसा अब बिलकु नहीं रुख सकते थे पर उनके प्रतिक्षा करें वीवन ने पुचा किया अब आप मेरी बात से सेहमत है अकबर ने कहां बेशक यही सबसे बारा सुख है ऐसी चीज जो आप अपनी अंदर रोकर नहीं रख सकते उससे थुटकारा ही हमेशा सबसे बारा सुख होता है है ना तो शरीर एक मुद्दा बन सकता है एक बारा मुद्दा यह आपके और आपके जीवन के आनंद के बीच एक बाधा बन सकता है एक बाधा बन जाता है यदि आप अपने शरीर को एक फास तरह से रखना चाहते हैं तो अपने शरीर की भोजन निन्द और काम से जोड़ी विभिन गत्विधियों पर ध्यान देना महत्वपुर्ण हो जाता है इनमें से प्रत्येक पर हम अगले कुछ प्रिष्थों में चर्चा करेंगे साधना यह महत्वपुर्ण है कि आप दिन बर खालते ही न रहें यदि आपकी आयूद तीस साल से कम है तो आपके दिन चर्यां में तीन भोजन सामिल करना उत्तम होगा यदि आप तीस वर्च से अधीक है तो इससे घटा कर दिन में दो बार करना अचा रहेगा हमारे शरी और दिमाग सबसे अचा तब काम करते हैं जब पेट खाली होता है तो आप इस बात के लिए प्रती सचेत रहे कि आप इस परकार भोजन करते हैं कि धाय घंटे के भीतर भोजन आपके पेट से निकल जाता है और 12 से 18 घंटे के भीतर पुरी तरह से शरीर से बाहर चला जाता है इस सधारन सी जारुकता से आप अधिक उर्जा फूर्ती और सतरकता का अनुभाव करेंगे आप अपने जीवन में चाह जोग भी करते हैं एक सफल जीवन के घटक यही है शरीर के लिए इंधन आपका शरीर बस खाने का एक धेर है योग भोजन पर इतना ध्यान इसलिए देता है क्योंकि जिस किसम का भोजन आप इस सिस्टम में डालते है उसका इस बात पर जबदस्त परभाव पड़ता है कि आपका शरीर किस तरह का होगा क्या खाना चाहिए और कब खाना चाहिए इसके पीछे एक पूरा योग विज्ञान है जिस तरह की चीजी आप अपने अंदर डालते है वही तै करता है कि आपका शरीर कितना स्वस्त और निरोग होगा रथा कितने अराम से होगा क्या आप इस शरीर को एक चीते की तरह तेज भाग पाने के लिए तयार कर रहे है या आप इस शरीर को सो क्यूल वजर उठाने के लिए तयार कर रहे है या आप इस शरीर को इसलिए तयार कर रहे है ताकि ये ध्यान की उच्छ संभावनाओ के अनुकूल बन सके अपने रुजान का नुसार और आप अपने जीवन से क्या चाहते है उसी के मुताबिक आपको सही करम का भोजन करने की आउशकता है आपके खाने के तोर तरीक्ये परने के वर आपका शरीरिक स्वास्थे बलकि आपकी सोच, आपकी भावना और जीवन का अनुभाव भी निर्भर करता है बुद्ध मानी से खाने की कोशिस का मतलब है यह समझ लेना कि यह शरीर किस तरह के इंधन के लिए बना है और उसी के अनुसार उससे वैसा इंधन देना ताकि वो सबसे अच्छी तरह कार्य करे मान लिज्जे कि आपने एक पेट्रोल से चलने वाली कार खरी दी किन्तु आपने उसमें डीजल भर दिया हो सकता है कि फिर भी वो थोरा बहुत चले लेकिन वो पूरी छमता से नहीं चलेगी और शिग्र ही बिकार भी हो जाएगी इसी प्रकार अगर हम यह नहीं समझते कि यह शरीर किस तरह के इंधन के लिए बना है और हमारी पलेट में जो भी आए उससे हम ठूशते चले जाते है तो निश्चित है कि यह अपनी पूरी छमता से काम नहीं करेगा और इसका जीवन काल गंभीर ए रूप से छोटा हो जाएगा यदि आप एक खास अस्तर की सिवा चार है है तो इंधन का मशीन के अनुसार होना बहुत महत्तो पुर्ण है मानव शरीर वास्तों में किस तरह के भोजन के लिए बना है यदि आप कुछ खास तरह का भोजन करते है तो आपका शरीर खुश रहता है यदि आप कुछ दूसरे किस्म का भोजन करते है तो शरीर सिथील और आलसी हो जाता है और आपके सोने की आउधी बढ़ जाती है यदि आप हर दिन आठ घंते सोते है और सो साल तक जिवित रहते है तो अपने अपने जीवन का तिहाई हिस्सा सोते हुए बिता दिया अन्ने 30 से 40 सिजदी समय खाने नाने धोने और अन्ने कामे में निकल गया फिर जीवन के लिए बहुत थोड़ा साही समय बचता है आप उर्जा प्राब्द करने के लिए भोजन करते हैं लेकिन अगर आप धेर सारा खाना खा ले तो आप सिथिलता अनुभाव करते हैं या उर्जावान अपने भोजन की गुनवाता का उसार आप पहले सुस्ती मेहसूस करते हैं फिर धीरे धीरे आप उर्जावान अनुभाव शुरू करते हैं आखिर ऐसा क्यूं होता है इसका एक पहलू है कि आपका शरीर पक्य हुए भोजन को या थावत नहीं पचा सकता इसके लिए उसे कुछ इंजाइम्स की जरूरत पड़ती है पाचन किरिया के लिए आवश्यक सारे इंजाइम्स शरीर में मौजूद नहीं होते आप जो खाना खाते है उसके साथ भी एंजाइम्स आते है जब आप भोजन को पकाते है तो आम तौरपर 80-90 फिजदी इंजाइम्स नस्ट हो जाते है शरीर इन इंजाइम्स को फिर से जुताने के लिए संगस करता रहता है जो इंजाइम्स भोजन बनाते समय नस्ट हो जाते है उन्हें फिर से पुरी तरह से कभी नहीं बनाया जा सकता अतह अधिकतर लोगों दोरा खाये गए भोजन का लगवा 50 फिस्दी बरबाद जाता है दुसरा पहली पाचन तंत पर पढ़ने वारे दबाव का है शरीर को अपनी देनिक गत्विधी के लिए आवश्चिक थोड़ी सी उर्जा के लिए धेर सारा खाना पचाना पड़ता है यदि हम जरूरी इंजाइम्स के साथ भोजन गरहन करते है तो पूरा यंत रतंत अलगी अस्तर की दस्ता से काम करेगा साथी भोजन के उर्जा में बदलाव लान जानने का अनुपात भी काफी बहतर होगा प्रकृतिक भोजन को उसकी अनपकी अवस्था में जब उसमें कोशिकावे जिवित रहती है खाने से शरीर में जबरदस्त, स्वास्थे और स्फूर्ती आएगी कोई भी इससे भी असानी से जाच सकता है अपने डॉक्टर, अहार विशेशक या योग शिक्षक से मत पुछिए जब बात भोजन की हो तो सबसे एहम आपका शरीर होता है आप अपने शरीर से पुछिए न कि अपनी जीब से कि उसके लिए सबसे ठीक भोजन क्या है जिस तरह के भोजन से आपका शरीर सबसे अच्छा मेसूस करे वही हमेशा सबसे ठीक भोजन होता है आपको अपने शरीर की बात सुनना सिखना चाहिए आपके अंदर जैसे जैसे शरीर को लोग जागरुकता आएगी आप समझ जाएंगे कि किसी खास किस्म का भोजन का आप पर क्या असर होगा ज़रूरी नहीं कि आप उसे खाकर ही जान पाए आप अपने अंदर इस तरह की सनवेदन शिलता विक्षित कर सकते है कि कि गोजन का आपके शरीर पर क्या परभाव परेगा यह जानने के लिए उसे देखना या छूना ही काफी है साधना, आप अजमाकर देख सकते है आप अपने लिए सबसे अच्छे भोजन का इंतिजाम करे किसी चीज पर गुस्सा हो जाए सारी दुनिया को कोशे और फिर भोजन करे अब आप देखे कि उस दिन भोजन आपके साथ कैसा विवहार करता है अगले भोजन से पहले अपने खाने की और वह इससी आदर से देखे जैसे आदर की योग्य एक जीवन परदान करने वाला पदार्थ होता है और फिर उससे खाए अब आप देखे कि आपका भोजन आपके साथ कैसा वेवार करता है बेशक अगर आप समझदार है तो पहले को छोड़ देंगी और कि वो दूसरे को ही अपनाएंगे अधिकतर लोग अपनी भोजन की मत्रा एक तिहाय तक घटा सकते है और फिर भी उनका भोजन कम नहीं होगा और वे अधिक उर्जावान बने रह सकते है बात बस इतनी है कि अपने अपने अंदर कितनी गिरहन सिलता पैदा की है उसी के अनुसार आपका शरीर गिरहन करता है यदि आप 30 परतीशत भोजन खाकर भी उतना ही काम कर सकते है और शरीर की सारी परकिर्याय कायम रखते है तो इसका मतलब है कि आप एक अधीक कारिय कुशल मसीन चला रहे है मेवो की शक्ति सभी बीजों की परान शक्ति असाधारन होती है क्योंकि वे जीवन का संक्रेदित रूप है उनकी यह विशेस्ता उनके असाधारन पोसक गुनों से बिलकुल अलग है जिन्हें आप सुखा मेवा या नट कहते है वे बस बीज ही है और बीज एक असाधारन कोहारा भरा करने में सक्षम है इस कारण किसी भी चीज को बीज के रूप में खाना मनुस्य के स्वास्थ को कई अस्तोरों पर काफी बहतर बना सकता है आप जिस मेवे को खाना चाहते है जहां तक संभव हो उसे पानी में 6-8 घंटों के लिए भीगो दीजिए खासका यदि कि वे दीजिए मेवे हो सभी वीजो में आत्मरक्चक के किलिए कुछ प्रकृतिक household होते है पांगी में बीजों से यह अनिकारक किमक्ड़ सताफ निकलotal आएंगे और मेवे का छेलका निकालकर इन्हें दूर किया जा सकता है इनके अत्रीयक्त इनमें मौझ संक्रियृइड की साधित प्रोटीन को कभी कभी हज़म करना कठिन होता है बिगोने से ऐसे प्रोटीन की माटरा कम करने में सहाइता मिलती है शकाहार और मांसाहार के समर्थकों के बीच एक बहस्त चलती रहती है मुझा से अक्सर पूछा जाता है कि बहतर क्या है शकहारी ज्यादा पवित्र होने का नाटा करते है जबकि मांसहारी अपने आपको अधिक मजबूत और दुनिया के लिए उप्यूक्त मानते है क्योंकि ये धर्ती के सारे जीवों को अपने अहार की तरह देखते है भोजन के चुनाव को लेकर बेहिसाब दलिले और सिध्धान्त परस्तूत किय जा चुके है योग की अनुसार हम जब भोजन करते है उसका धर्म, धर्शन, अध्यात्म या नेतिकता से कुछ भी लेना देना नहीं होता सवाल कवल इस बात का है कि हमारा शरीर जिस्म किस्म का है वो भोजन उसके अनुकुल है या नहीं यह अनुकुलता कई चीजों पर निर्भर करती है अगर आपकी सरवच अकांछा बहुत बलसाली होने की है तो आपको कुछ विशेश परकार के भोजन करने होंगे यदि आप चाहते हैं कि आपका शरीर ऐसा हो जिसमें एक उच अस्तर की भुद्धी हो या एक ऐसा शरीर जिसमें खास अस्तर की सतरकता, जाग और जीवन के सुखों से संतुष्ट नहीं होते बलकि आप चाहते हैं कि आपका शरीर पुरा बर्मांड अपने भीतर समाहित करने के लिए परियाप्त ग्रहनशील हो तो आपके खाने पीने का तरीका एकदम अलग होना चाहिए आपकी अकांछा के अनुसार आपको अपना भोजन तै करना होगा या अगर आपकी इच्छा में ये सभी आयाम शामिल है तो आपको एक उचित संतुलन धुंधना होगा यदि अपनी व्यक्तिगत इच्छाओं और अकांछाओं से हटकर बात करे तो यह शरीर किस परकार के इंधन के लिए बना है हम सभी को सबसे पहल देना चाहिए खाने में बदलाओ, सुधार और उससे अपनाने की बाते बाद में होनी चाहिए यदि वह केवल जीवन सनक्षन की है तो आप जो चाहे खाईए किन्तु जब जीवन सनक्षन कोई मुद्दा नहों तो आपके पास विकल्प हो तो यह अवश्यक है कि आप कर खाए आप अपनी जीव की विवस्तावप दोरा संचालित नहों बलकि अपने शरीर की बुनियादी संरचना के अधार पर भोजन चुने अगर आप पशु जगत को देखे तो आप उन्हें शकहारी और मांसाहारी वर्गों में बाट सकते है यानि जो नस्पतिया खाते ह और दूसरे जो मांस खाते है तथा दूसरे जानवरों का शिकार करते है जीव के इन दो वर्गों के बीच उनकी शरीरिक संरचना और परिनाली में मौलिक अंतर होता है चुकी हम भोजन की बात कर रहे है तो उनके पार्चन तंतर पर गौर करना उचित होगा पूरी अहार नली होट से लेकर गुद्दा दुआर तक पार्चन तंतर का हिस्सा है यदि आप इस नली के एक छोर से दूसरे छोर तक जाए तो पाएंगे कि शकहारी और मांसहारी जीवों में कुछ बड़े मौलिक अंतर होते है पहले कुछ खास भिन्नताओं पर गौर करते है यदि आ आप जानवरों के जबरों पर गौर करे तो आप देखेंगे कि मंसहारी जानवर के जबरे केवल काटने का काम कर सकते है जबकि शकहारी जानवरों के जबरे काटने का लावा पिसने का भी काम कर सकते है बेशक हम इंसानों के पास काटने और पिसने दोनों की ही छमता होती ह बनावत में इस अंतर का क्या कारण है मान लिजे कि आपने अनपका चावल लेकर उससे एक मिनट या कुछ और देड़ तक अपने मुह में रखा आपको उसके बाद सुआद मीठा लगने लगेगा मीठा लगने की वजह यह है कि आपकी लार में मौझूद टाइलीन इंजाइम कार्बो हाइडरेट को शुगर में जो पार्चिंग क्रिया का एक अनिवारे अंग है बदनने लगता है टाइलीन सभी शकहारियों की लार में होता है किन्तु मांसहारियों में नहीं इसलिए मांसहारियों को अपने भोजन को बस छोटे छोटे टुकरों में काटकर निगलना होता है जबकि शकहारियों को अपना भोजन चबाना पड़ता है चवाने के दोडान खाने को अची तरह पिसने और उसे लार के साथ मिलाने की प्रकिरिया होती है इसी कारण से जबरों की बनावत में अंतर होता है यदि चवाने की प्रकिरिया ठीक से की जाए तो पाचन प्रकिरिया का 50 फिजदी काम आवके मुह में ही पूरा हो जाएगा दूसरे शब्दों में पाचन प्रकिरिया को कुसलता से पूरा करने के लिए पेट कुछ हद तक पचाये गए भोजन की आशा करता है आजकर लोग इतने जल्दी में होता है कि चबाने की प्रकिरिया ठीक तरस पूरी हुए बिना ही भोजन को निगल जाते है या निगल लेते है तो पेट पर नकिवल बिना पचे भोजन का बलकि आंशिक रूप से नश्ट हुए भोजन का भी बोज होता है आजकल की रसोई में ऐसी अस्थान बनने लगे है जहां भोजन को बड़ी कुशलता से नश्ट किया जाता है पकाने की प्रकिरिया में पोसन आयुक और जीवन से भरपूर भोजन के गुनों को चरनबद तरीके से घटाया जाता है इसके उसके पोसक ततु कम हो जाते है और उसकी प्रान शक्ति घट जाती है यानि अध्यात्मिक दिरिष्टी से सहायक होने की छमता कम हो जाती है इसके बाद आप अगर अहार नली पर गौर करे तो सकहारियों में उसकी लंबाए उनके शरीर की तुनला में पांच से च्छा गुना बहुत अधीक होती है मांसहारियों में यह उनके शरीर के दो से तिन गुना तक लंबी होती है सीधे तोर पर कहें तो मांसहारियों की पार्चन नली सकहारियों के तुनला में काफी छोटी होती है और यह अंतरस्पष्ट रूप से संकेत देता है कि इन प्रजातियों को कैसा भोजन करना चाहिए यदि आप कच्चा मांस खाते है तो इससे आपके सिस्टम से बाहर आने में 37-72 घंटे लगते है पका हुआ मांस 50-52 घंटे पकी हुई सबजी 24-30 घंटे कच्ची सबजी 12-15 घंटे और फल 1,5-3 घंटे का समय लगेगा यदि आप कच्चे मांस को 37-70 घंटे तक बाहर रख दे तो वो सड़ जाता है मांस के एक छोटा टुक्रा भी आपके घर से बाहर भागने पर मजबूर कर सकता है गर्मियों में जब तापमान और उमस बहुत ज्यादा होती है तब सड़न और भी तेजी से होती है आपका पेट तो हमेशा ही एक उमस भरा स्थान रहता है वहाँ यदि मांस 72 घंटे तक रह जाए तो वो बहुत अधिक सर जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि बेक्टेरिया की गतिविदी बहुत बढ़ गई है और यह सुनिस्चित करने के लिए कि बेक्टेरिया कस्तर आपको बिमार करने की हद तक न ले जाए आपके शरीर को बहुत अधिक उर्जा खर्च करनी पड़ती है यदि आप किसी बिमार दोस्ट से मिलने अस्पताल जाते है तो निस्चित रूप से आप उसके लिए पिज़ा या कबाब लेकर नहीं जाएंगे संभवत आप उसके लिए फल ले जाएंगे अगर आप जंगल में रहते हैं तो आप सबसे पहले क्या खाना चाहेंगे निस्चित रूप से फल आपको याद होगा कि आदम ने भी से भी खाया था हलांकि हम जानते हैं कि उससे वह कैसी परिशानी में पढ़ गया उसके बाद कंद मूल फिर जानवर को मारेंगे पकाएंगे और फसल उगाएंगे फल सबसे असानी से पचने वाला भोजन होता है और यह सभी मनुस्य जानते है अधिकतर मां सहारी जानवर हर दिन नहीं खाते दिन में तीन बार तो बिल्कुल ही नहीं उन्हें पता है कि उन्हें जो खाया है वो बहुत धीरे धीरे उनकी अहार नली से गुजरता है। ऐसा कहा जाता है कि एक बाग छे से आठ दिन में एक बार खाता है। जब वो भूखा होता है तभी वो फूर्तिला होता है और शिकार खोजता है। वो एक बार में 25 किलो तक मांस खा जाता है और फिर आम तरपर सो जाता है या आलस में धीरे धीरे टहलता है। एक नाग एक बार में अपने वजन के 60 पर तीशत के बराब पर भोजन खा जाता है और 12 से 15 दिनों में किवल एक बार ही भोजन करता है। मध्धे अफरीका के पिगमी पहले हाथियों का शिकार करते थे और उसकी अंगो और मांस को खा जाते थे, कच्चा और ताजा खुन पीते थे, कहा जाता है कि ऐसे भोजन के बाद वे एक बायमा लगतार 40 घंटे तक सोते रहते थे, जैसे जैसे जीवन शेलिया बदली और ज्यादा शेहरी और सुस्त होती गई, असपस्त होता गया कि लोग जीने का वैसा तरीका कायम नहीं रख सकते, निश्चित ही आप वैसी जीवन शेली नहीं अपना सकते, आपको हर दिन खाना पड़ता है कि और निश्चित समय पर ही अ प्रोटीन पर बहस, आजकल प्रोटीन खाने पर बड़ा जोड दिया जाता है, यह समझ लेना जरूरी है कि हमारे शरीर का केवल तीन पर टीशेट ही प्रोटीन से बना है और अधिक प्रोटीन खाने से कैंसर हो सकता है, मांस में प्रोटीन बहुत अधिक होता है, इसलिए म मांस की थोड़ी सी मात्रा भी प्रोटीन की जरूरत पूरी कर सकती है बाकी बच्चा हिस्सा पाचन नली से बहुत धीर धीर गुजरता है जो तरह तरह की समस्याओं को जन देता है जैसे बैक्टिरिया के अत्यधीक दिविधी अधिक निंद की आवश्यक्ता शरीर में अधि कोशिकाव के बनने में कमी इन सबके करण आपके बोध में कमी आती है यही करण है कि मांस को अध्यात्मिक देश्टी से सहायक नहीं माना गया है क्यूंकि अध्यात्मिक प्रक्रिया का उदेश्ट भोतिक सिमाओं के परे आपके बोध को बधाना होता है पाचन का रहस्य प कुछ खास तरह के भोजन को पचाने के लिए हमारा शरीर जहां छार पैदा करता है वही कुछ दूसरे प्रकार का भोजन पचाने के लिए यह अमल पैदा करता है। यदि आप कई तरह का भोजन एक साथ कर लेते हैं तो आपका पेट भ्रम में पर जाता है कि छार और अम्ल दोनों पैदा कर देता है यह दोनों एक दूसरे को निस्क्रिये कर देते हैं इससे पाचन रोसों का लाव नहीं मिल पाता इस कारें भोजन पेट में अफशकता सधिक समय तक बना रहता है और कोशिकायों का क्याकल्ब करने की हमारी छमता कमजोर पर जाती है इससे उर्जा परनाली में जरता भी पैदा होती है जिससे हम तमस कहते हैं यह लंबे समय तक आपके गुनों पर असर डालती है और न किवल आप जो है बलकी आप जो हो सकते हैं उससे भी परभावित करती है प्रारंपिक रूप से दच्चिन भारत में लोग इस बाज का खास ध्यान रखते थे कि कुछ खास व्यंजनों को एक समय में एक साथ न खाया जाए किन्टु आज कल भोजन को शरीर के स्वास्थिक द्रीष्टी से नहीं देखा जाता बलकी यह एक समाजिक मामला बन गया है लोगों के लिए वफे भोज में वेंजनों की संखिया और विवीधता अधिक महत्तोपुर्ण मानी जाती है न कि शरीर का पोशन और स्वस्थ है परस्न यह नहीं है कि क्या न खाय बलकी यह है कि क्या खाय और कितनी मातरा में खाय यह नेतिकता का मुद्दा नहीं है यह जीवन की समझ का मामला है शहरी जीवन से जुधने के लिए आपको चुस्त दुरुस्त दिमा की जरूरत पड़ती है साथ ही शरीर और मन के बीच संतूलन बनाए रखना पड़ता है और आप में से कुछ की अध्यात्मिक अकानचाय भी है चाहे वे कभी कभार ही क्यों न जगती हो तो परतियक व्यक्ती को अपने भोजन में संतूलन लाना चाहिए यह किसी शपत से नहीं बलकि निरिच्छन और जागरुकता से किया जाना चाहिए यह महतपून है कि आप भोजन को लेकर जख्की न बन आपको हर वक्त भोजन को लेकर परिशान नहीं होना चाहिए इस धर्ती पर हर जीव जानता है कि उससे क्या खाना चाहिए और क्या नहीं फिर मनुस्य को क्या समस्या है उसकी समस्या यह है कि भरपूर ध्यान देने की बजाए वो बहुत अधिक जनकारी हासिल कर लेता है योग विज्ञान वास्तों में मनुस्य की आंतरिक्ता पर कारिय करता है मानव तंद्र के विज्ञान की गहन समस्य के कारण वह विज्ञान बाद में कई शकाओं में बट गया है उनमें से एक है आविर वेद पधती जिसकी लोग पिरियता अधुनिक समय में फिर से बढ़ रही है आयर शब्द का अर्थ है माफिर चाहता हूँ आयूर शब्द का अर्थ है जीवन काला और वेद का अर्थ है विज्ञान या ज्ञान तो आविर वेद जीवन काला को लंबा करने का विज्ञान है यह पधती स्वास्थ प्राब करने और मानव तंत्र की गडबरिया ठीक करने के लिए बाहरी वनस्पती, जीवन और धर्ती के तत्व का इस्तेमाल करती है इस तरह की ग्यान पर नाले का उदेश से उन लगों की सहयता करना था जो अच्छा स्वास्थ प्राप करने के लिए आवश्यक योग अभ्यास करने में असमर्थ थे साधना प्रती दिन भोजन करने से कुछ मिनट पहले एक चम्मल देशी गी खाने से आपका पाचन तंत कमाल का हो जाता है अगर आप घी को चीनी के साथ लेते हैं जैसे की मिठाय में होता है तो यह पजकर वासाक रूप ले लेता है किन्ति बिना चीनी के साथ घी का सेवन करने से यह पाचन नली को साफ चिकना और स्वस्थ रख सकता है इसके साथ ही मलाश्य की सफाई का परभाव तुरंत आपकी तोचा में एक चमक और जिवन्तता के रूप में दिखेगा जो लोग दूध के उत्पावदों का सेवन करना पसंद नहीं करते वे लोग भी इसे अजमा सकते है क्यूंकि घी आपके सिस्टन से लगभग बिना पच्चे ही बाहर निकल जाता है जीवन के विकास का कोड यदि आपको मांसहारी भोजन करना ही है तो मचली सबसी अच्छी रहेगी पहली बात यह है कि यह असानी से पच जाती है और इसमें पोशक तक भी भारी मत्रा में होते है दुसरी बात यह आपके उपर अपनी चाप सबसे कम छोड़ती है इसका मतलब क्या हुआ हम जो कुछ भी खाते है जो कुछ मलक रूप में त्यागते है और हमारा शरीर जीसे की अंत में जला या दपना दिया जाता है वो बस मिट्टी या धर्ती ही है आपके सिस्टम में मौजूद सब्ट्वेर यह ताई करता है कि यदि आप केला खाते है तो हमानव शरीन में रूपांतरित हो नए कि किसी बंदर या चुहे के शरीर में आपके सिस्टम की कुशलता ऐसी है कि वो उस दूसरे सब्ट्वेर को मिटा देती है जिसने मिट्टी को केले में रूपांतरित किया था और एक नए सोफ्ट्वेर से उस केले को मनुस्य में बदल देती है कुछ अधिक विक्सित जिवो का विशेशकर अस्तंधारी जिवो का सोफ्ट्वेर अधिक जतील और विशिष्ट होता है इस कारण सोफ्ट्वेर का कोड तोड़ने वाला जो सिस्टम आपके पास है उसके लिए उस जिव जिसे आप खाते है के सोफ्ट्वेर को मिटाना और उस पर एक नया सोफ्ट्वेर लिखना अधिक कठीन हो जाता है मचली इस धर्टी पर पहले पनपने वाले जीवन के रूपो में से एक है उसके सोफ्ट्वेर कोड को तोड़ना और अपने साथ जो लेना हमाय सिस्टम के लिए सबसे असान होता है ऐसे जानवर जिन में अधिक बुद्धी होती है और जिन में विभीन परकाल की भावनाय होती है जैसे गाय या कुट्टा उनके अपने समरन तंत्र कायम रहेंगे दूसरे शब्दों में हमारे अंदर अधिक विक्सित बुद्धिमान और भावनात्मक रूप से मौझूद जिवों को अपने सिस्टम के सार्थ जोर पाने की छमता नहीं है पहले जमाने में जो समुदाय धर्ती के साथ अधिक तालमिल बना कर रखते थे उनमें लोग शिकार करके जानवरों को खाते थे और अधिक परिश्टम करके उसके परिनामों को बेवसर कर पाते थे किन्तु आजकर जैसे निस्केरिय जीवन लोग जी रहे हैं उसमें इस तरह के भोजन से जो ऐसी डीटी पैदा होती है वो तनाव बढ़ाने में काफी योगदान करती है तनाव के ऐसे अस्तरों का कारण एक रहस्य बना हुआ है इसकी अतिरिक्ट बड़े पशु विशेशकर गाय अपने वध से काफी पहले ही उसके बारे में जागरुक हो जाते है इस कारण ये पशु बहुत अधिक तनाव और नभाव करते है जो उनके सिस्टम में अतिधिक अमल की मतरा पैदा कर देता है परिनाम सोरूप बाद में जो लोग उस मांस को खाते है उन पर इस अमल का अपना दूस परभाव होता है उपवास का महत्व यदि आप शरीर के सोभाविक चक्र पर गौर करते है तो आप पायेंगे कि मनुस्य का शरीर तंतर 40-48 दिनों के एक चक्र से गुजरता है इस चक्र को मंडल कहते है पर तेक चक्र में तीन दीन इसे होते है जब आपके शरीर को भोजन की आवश्यक्ता नहीं होती यदि आप अपने शरीर को काम करने के तरीके के बारे में सचेचन है तो आप इस बात के प्रति जागरुक हो जाएंगे कि किस खास दिन आपके शरीर को भोजन नहीं चाहिए वह दिना बिना किसी पर्यास के भोजन के बिना गुजार सकते है यहां तक कि कुट्टों और बिल्यों को भी यह ज्यान होता है किसी खास दिन वे भी भोजन नहीं करते जिस दिन शरीर कहता है कि आज भोजन नहीं चाहिए वह दिन सफाई का दिन होता है चुकि अधिकतर लोगों को यह ग्यान नहीं होता कि किस दिन उन्हें बिना भोजन के रहना है अथ भरतिये कलेंडर के अनुसार 11 का दिन तै किया गया था चंद्र मास के ग्यारवे दिन को एकादसी कहते है और हर 14 दिनों में एक बार आता है परंपरिक तोर पर इस दिन को उपवास का दिन माना गया है ऐसे लोग जो मेहनत का काम करते है और भोजन के बिना नहीं रह सकते या वे लोग जिनके पास इसे सहाया देने के लिए उपयुक्त अध्यात्मिक अभ्यास नहीं है वे फलाहार कर सकते है यदि आप अपने शरीर और मन को परियाप्त तैयार कीने बिना जब दस्ति उपवास करते है तो आप अपने स्वास्त को किवल हानी ही पहुचाएंगे किन्तु यदि आवश्यक अभ्यास से आपका शरीर, मन और उर्जा ठीक से तैयार है तो उपवास करना आपके लिए काफी लाफदायक हो सकता है ऐसे लोग जो अक्सर चाय कोफी पीने के आदि होते हैं उनके लिए उपवास बहुत कठीन हो सकता है इसलिए उपवास से पहले अपने शरीर को सही परकार का भोजन देकर तयार करना आवश्यक है विशेसकर अधिक पानी धारंग करने वालक खात परदार्थ जैसे फल और सबजीय हो सकता है कि हर किसी के लिए उपवास करना अच्छी नहों क्युन्तु यदि इससे सही समझ के साथ किया जाता है तो इसकी कई लाभ है योग का पूरा उदेश्यक और परियास भावतिक शरीर के सुलक्षा कवज को एक विशाल सन्वेदी शरीर के लिए खोलना है उपवास के पीछे यह तरक दिया जाता है यह बीना कुछ खाय स्वयम को पोसित करने का एक तरीका है आजकल इसे विश्मुक्त करने की प्रकेडिया की तरह लिया जा सकता है किन्तु आंतरिक मूल कारण वही है इसी कारण इस दुनिया में प्रतेक अध्यात्मिक प्रमपरा ने अपने अनुयायोग के लिए उपवास के कुछ दिन निर्धारित किये है योग की प्रमपरा में उपवास का दिन चंद्रमा के चक्र पर निर्धारित किया गया है ऐसा इसलिए है क्योंकि पानी हावा और सुर्य की रोशनी से उर्जा को आत्मसाथ करने की आपकी छमता चंदर चक्र के कुछ खास दिनों में अधिक होती है कुछ धन्मों में उपवास के दिन घोर ग्रिस्म रितू में निर्धारित किये गए थे जब मनुस्य दौरापानी की खपत और सुर्य की तेजी स्वभाविक रूप से अधिक होती है मेरी परदादी को जो एक संदार वरीध महिला थी जो लोग अच्छे से नहीं जानते थे उन्हें संकी समझते थे पर दादी अक्सर अपना खाना चिट्टियों और गोरियों को खिला देती थी ऐसा करते वक्त उनकी आँखों से अनन्द की आँशु चेहरे पर बहते रहते थे उनकी आसपास के लोग उनसे कहते दादी अब खुद क्यों नहीं खाती उनका उतर होता था मेरा पेट भड़ गया किन्तु उनको सलाह देने वाले वे सब लग उनके उनसे काफी पहले ही गुजर गये उन्होंने 113 वर्ष की अविश्वस निये आयू तक जिवित रहकर शरीर त्यागा मेरी मा भी ऐसा किया करती थी हर दी नस्टा करने से पहले वे एक मूठी नस्टा लेकर चित्यों को खिलाने के लिए उन्हें खोजती थी उसके बाद ही वे नस्टा करती थी कई परिवारों की महलाओ के बीच ऐसी प्रमपरा कायम है चीती आपके आसपास की सबसे छोटी जीव है अक्सर लोग उसे नगने समझते है तो इसी कारण से आप चीती को पहले खिलाते है आप किनी देवतार या दिव्य लोग के दुसरे परानियों को अरपर नहीं कलते बलकि चिटियों को करते है या धर्टी उनकी भी उतनी ही है जितनी आपकी है आप यह समझते हैं कि इस धर्टी पर हर प्रानी को जीने का उतना ही अधिकार है जितना आपका है यह जावरुकता चितना के विकास के लिए एक अनुकूल वाता वरन बनाने में मानसिक और भौतिक रूप से सहायता कर सकती है इस तरह का बस एक छोटा सा कारी आपको आपके शरीर की पहचान से थोड़ा अलग करता है जैसे जैसे आपकी शरीर से पहचान धिली होती है आपके अस्तित्व के दूसरी आयामों के बारे में आपकी जावरुकता सोभाविक रूप से बढ़ जाती है आप जो बहुत भुखी होते है तब आपके शरीर को बस भोजन ही सुझता है उस समय केवल दो मिनट तक रुकिए आपको समझ में आएगा कि इससे एक बहुत बारा अंतर होता है इससे एक बहुत बारा अंतर पढ़ता है आपको जो बहुत भुख लगी होती है तब आप बस एक शरीर होते है उससे थोड़ा अंतराल देजिए और आप अचानक महसूस करेंगे कि आप बस एक शरीर नहीं है गौतम बुठ ने तो इस हद तक कह दिया था आपको जब भोजन की सबसे अधिक जरूरत हो तब आप अपना भोजन किसी दूसरे को दे दीजिए आप और मदबूत हो जाएंगे मैं आपके लिए उतना आगे नहीं जा रहा हूँ मैं केवल इतना कह रहा हूँ कि बस कुछ मिनट रूकी है यह निश्चित ही आपको सक्टी साली बना देगा अगर भोजन आपकी बहुत बड़ी विवस्ता है तो अच्छा होगा कि आप चितना पुर्बक एक समय का भोजन छोड़ दे ऐसा करके देखिए जिस दिन आप बहुत भुकी हो और आपकी पसंद के वेंजन बन रहे हो तो उस समय का भोजन छोड़ने की कोशिश किजिए वो खुद को यतना देने के लिए नहीं है बलकि यह बस उस यतना गरीज से मुक्त होने के लिए है जो आपका शरी बड़ी असानी से बन सकता है आप कैसा भोजन करते हैं? कितना भोजन करते हैं? और कैसे भोजन करते हैं? इसे एक विवस्ता पुन वैवाय से एक चतना पुन परकिरिया में बदलना यही इपुवास का सार है बस इसे अजमा कर देखिए आज से 25 परतीशत प्रकिर्टिक अनपका या सवजीव भोजन फल और सब्जी लेना शुरू कर दिजिए और धिये धिये करिब 4 से 5 दिन में उसे 100 फिजदी तक ले जाएं? उस पर एक दो दिन तक कायम रहें? और फिर धिये धिये 10 फिजदी की द से कम करते जाएं? अगले 5 दिन में आप 50% प्रकिर्टिक भोजन और 50% प्रकिर्टिक भोजन पर पहुच जाएंगे यह उन लोगों के लिए अदर्स भोजन है जो हर दिन 16-18 घंते तक सक करिए रहना चाहते हैं याद रखिए यदि आप पका भोजन करते हैं तो आप एक सम हमें लगेगा कि आपको उससे अधिक देर तक चबाना होगा लेकिन शरी की प्रकिर्टि ऐसी है कि वो 15 मिनट बाद आपसे कह देगी कि बस हो गया इसलिए लोग कम खाने लगते हैं वोजन कम होता है और तब उन्हें लगता है कि कच्चा भोजन उनके लिए अच्छा नही हैं आपको बस यह ज्यान होना चाहिए कि आप कितना खा रहे हैं बेचैनी से चैन तक आप रात में सोते हैं इस कारण आपकी सुबह और शाम के बिच कुछ फर्क होता है निन से मिले अराम की मत्रा से यह अंतर पर रहा है यदि आप दिन भर सारे काम करते हुए भी अराम की स्थिती में बने रह सके तो आप उर्जा और उत्साव के द्रिश्टी से शाम को भी लगबग वैसा ही रहेंगे जैसे कि आप सुबह थे अगर आप तारो ताजा उठते है तो वह दिन की अच्छी सुरुवात है लेकिन दिन चटने के साथ आपके अराम की मत्रा कम होती जाती है आप धीरे धीरे तनाव मैसूस करने लगते है यह याद रखना महत्तपून है कि यह तनाव काम करने की वज़ा से नहीं है हर किसी को लगता है कि उसका काम तनाव पूर्ण है कोई भी काम तनाव पूर्ण नहीं होता तमाम काम ऐसे होते हैं जिन में चुनोती पूर्ण इस्थितिया आ सकती है हो सकता है कि बौश दुष्ट हो, सह कर्मी और सुरच्छित मेसूस करते हो अकासमी काम आ जाए, असंभव सी अंतिम तीथी हो या हो सकता है कि आप खुद को यूद छेतर के बीच पाए किन्तु ये अपने आप में तनाव पूर्ण नहीं है जिस पृस्थिति में हम हैं, उसके लिए हमारी विवस्ता पूर्ण प्रतिकिरिया ही तनाव पैदा करती है तनाव आंतरिक घोसना का एक विश्यस अस्तर है कोई भी थोरी मत्रा में आंतरिक कारिय करके आंतरिक प्रकिरिया को चिकना बना सकता है और घोसन काम कर सकता है तो ये अपने खुद के सिस्टम को संभाल पाने के लिए आपकी अस्समर्थता है जो आपको तनाव पूर्ण बना रही है किसी अस्तर पर आप नहीं जानते की अपने शरीर मन और भवनाओं को कैसे संभाले यही समस्या है तब आप अपने शरीर को तनाव से मुक्त कैसे रखे ताकि सुबह हो या शाम आप उत्साह, अराम और परसन्नता के उसी अस्तर पर बनने रहे एक उसत व्यक्ति का पेट खाली होने पर हिदे गती लभग सतर से असी के बीच होती है सही परकार के ध्यान का भ्यास करने वाले व्यक्ति के लिए या तीस से चालिस तक होती है भर पेट खाने के बाद भी उसके लिए यह पचास के आसपास रहेगी यह बस एक लक्षन ही आपके शरीर की पल पर बदलती अराम के स्थिती के स्थर को बताता है अराम के स्थिती वास्तों में शरीर के पुर्ण निर्मान और कयाकल्ब करने की चमता तैकर्टी है अपने काम की किमत पर आप अपने सिस्टम को धीमा नहीं कर सकते जरूरी यह है कि आप अपना सिस्टम ऐसा रखे कि गतवीधिया उससे परभावित में कर सके हो सकता है कि आप शरीरिक रूप से ठक जाए किन्तु किसी भी हालत में इस से आप में तनाव पैदा नहीं होना चाहिए अगर आप पुरी तरह से सक्रिय रहने के साथ साथ खुच को तनाव मुक्त रख पाते हैं तो यह वाकई लाफदायक है अगर आप योग यो कुछ सरल अभियाश शुरू करते हैं तो तीन से चार महिने में आपकी नब्ज की रफटार बड़ी असानी से कम से कम आठ से बिस तक कम हो जाएगे इसका मतलब है कि शरीर काफी अधिक कुसलता से कारिय कर रहा है और आराम की स्थिती बनी हुई है शरीर को निंद की नहीं आराम की जरूरत पड़ती है शरीर को निंद की नहीं बलकि अराम की जरूरत होती है यदि आप दिन भर शरीर को अराम की स्थिती में रखते है तो आपकी निंद की अवधी सौभाविक रूप से कम हो जाएगे यदि आपका काम आपका टहलना या वयाम करना भी आपके लिए अराम की तरह है तो आपके सोने की अवधी और कम हो जाएगे आज को लोग हर चीज को बड़ी मेहनत से करना चाहते है मैं देखता हूं कि लोग पार्क में टहलते समय भी तानाव में रहते है आप चाहे टहले या दोरे आप इससे असानी से और प्रसनता के साथ क्यों नहीं कर सकते अगर आप इससे भी ऐसा करते है जैसा यूध लड़ रहे हो तो फिर वयवयाम से लाव के बजाए नुकसान हो जाएगा जीवन से यूध मत किजिए आप जीवन के दुश्मन नहीं है बलकि आप सोय में ही जीवन है बस इसके साथ तालमेल में आ जाईए और आप देखेंगे कि आप इससे कितनी असानी से गुजरते है अपनी आपको फीट और स्वस्थ रखना कोई लराई नहीं है कुछ ऐसी गत्विदिया कीजिए जिनमें आपको आनन्द आता है कोई खेल खेलिए तेराकी कीजिए तेहलिए या दोडिए लेकिन अगर आप आलू के चिप्स खाने के बजाए और कुछ भी करना पसंद नहीं करते तब आप मुश्किल में है अन्यथा गत्विदियो के साथ साथ सहज और आराम की स्थिती में बने रहना बिलकुल मुश्किल नहीं है आपके श्टरीर को कितनी निन्द चाहिए यह आपके द्वरा की ये गेश्टरीरिक श्रम के स्थर पर निर्भर करता है भोजन या निन्द की मतरा तई कर देने की जरूरत नहीं है यह तई कर लेना कि इतनी कैलोरी तो मुझे जरूर लेनी चाहिए इतने घंटे तो मुझे सोना ही चाहिए यह जीवन जीने का बेकूफी भारा तरीका है खुट के बजाए आप शरीर को तई करने देजिए कि उससे आज कितना भोजन चाहिए आज आपने कम मेहनत की है तो आप कम खाईए कल आप बहुत सारा काम करेंगे तो आप ज्यादा खाईए यही निन्द के साथ भी है जब आपको परियापत आराम मेहसूस हो तब आप जग जाईए जिस पल शरीर को पूरा आराम मिल जाता है वह जाग जाएगा चाहे वो सुबर के तीन बजे हो या चार या आठ बजे हो जब बात भोजन और निन्द के आती है तो आपका शरीर सबसे अच्छा निन्ने देता है यदि शरीर में एक खास अस्तर की सतरकता और जाग रुकता है तो आप देखेंगे कि पूरा आराम मिलते ही वह जाग जाएगा मतलब यह हुआ कि वह जीवन होने को उत्सुक है यदि वह किसी तरह से बिष्टर को कब्र की तरह इस्तमाल करने की कोशिश कर रहा है तब यह एक समस्या है शरीर को इस परकार रखिये कि इसमें जीवन से बचने या भागने की चाहत नहो इसे इस तरह से रखिए कि इसमें जाग जाने की चाहत हो यदि आप बिना तक्ये कि या बहुत पतला तक्या लगा कर सोते हैं जो रीट को दबनी नहीं देता तब मस्तिक में नियूरोन का और अस्तरायू तंत में कोशिकाओ का पूर्ण निर्मान काफी अच्छा होगा यदि आप बिना तक्ये कि या बहुत पतला तक्या लगा कर सोते हैं जो रीट को दबनी नहीं देता तब मस्तिस्क में निवरोन का और असनायू तंत्र में कोशिकाओ का पूर्ण निर्मान काफी अच्छा होगा यदि आब इना तक्ये के सोते हैं तो करवत में लेटने की बजाए पीठ के बलचित होकर लेटना सबसे अच्छा रहता है योग में इस इस्थिती में लेटने को स्वासन कहते हैं या शरीर के सुधी करण और पुर्ण निर्मान को बढ़ाता है उर्जा तंत्र में परवाह के गतिरोत को समाब करता है इससे अराम और जिवनत्ता आती है किन्तु इस बारे में कट्य होने की कोई आवशक्ता नहीं है कम से कम अपनी निंद के बारे में कोई रुख मत अपनाई है सेक्स घटिया या पवित्र अस्तित्व वे अव्यक्त और व्यक्त के बीच एक निरित्ते है जिस पल अभिव्यक्ती मौजूद होती है देवता भी साथ ही आ जाती है परकास और अंधकार नर और मादा जीवन और मृत्तु और भी अनेक जोड़े हलाकि एक अत्तुव स्रिष्टी का मौलिक धाचा है द्वित्ता जीवन में विविधता, अकार और रंग रूप लाती है जीवन के रूप में जो विविविन अभिवक्तिया आज आप देखते हैं उनका अधाल मूल रूप से द्वित्ता में है चुकि दो है इसलिए अनेक है यदि केवल एक ही हो, तो कोई अस्तित्व ही नहीं होगा जब दो होते हैं, तब जीवन का खेल शुरू होता है एक बाद जब द्वित्त शुरू होता है, तो सेक्स भी शुरू होता है जिससे हम सेक्स करते है वो बस इसी देवता के दो हिस्स्य है जो एक होने की कोशिस कर रहे है इन देवतिताओं के मिलें की प्रकिरिया में कुछ और भी कारी है जिन प्रकिर्टी पुरा करना चाहती है जैसे प्रजनन और प्रजातियों को कायम रखना पुरी देवतिता एक तव की कोशिस कर रही है किंकि जो कभी एक था उसने स्वेम को दो की तरह अभिवक्त हिया है अब वहाँ फिर एक हो जाने की अनवरत लालसा बनी रहती है एक होने की हलालसा अनेक रूपों में अभिवक्त होती है आप जब जवान होते हैं और आपके बुद्धी के आपके हर्मोंस के द्वारा हरन हो जाता है तब सेक्स उसका तरीका होता है जब आप अधेर हो जाते हैं और भावनाय आपके बूती को संचालित करते हैं तब प्रेम उसका तरीका होता है जब आप व्रिध हो जाते हैं और हार्मोंस की सरारतों से मुक्त हो जाते हैं तब प्राथुना उसका तरीका होता है, किन्तु उम्र चाहे जो भी हो, जब आप इस सब से पड़े होते हैं, और जारुकता कि काफी उच अस्तर पर उसी एकत्व को चाहते हैं, तब यो उसका तरीका होता है, यदि आप शरीर के मध्यम से यह एकत्व चाहा रहे हैं, तो लोग अलग हो जाएंगे, यदि तलाक ऐसा नहीं करता, तो मिर्ट्व कर देगी, यह तो होना ही है, सेक्स जो है, वो बस दो व्युप्री चीजों को एक होने की कोशिस है, आपके व्यक्तित्व का अर्थ बस वो जूठी दिवारे हैं, जीने आपने अपने मानसिक धाचे म अपनी पसंद और नापसंद रुचियों और राय की रूप में खरा कर रखा है, इसका मतल़ यह भी है कि आप अपने भवतिक शरीर की सिमाओं के अंदर फसे हुए हैं, आप भले ही इसके बारे में जागरुक नहों, पर आपकी अंदर का जीवन इन सिमाओं को तोड़ने क ड्रक्स लेने या कोई सनक भरी चीज करने के ललसा जगे, अपनी शरीरिक सिमाओं को तोड़ने के लिए आप स्वईं को खिदवाना या टेटू बनवाना, बाल रगवाना या पुरायन तरीके से सिक्स करना चाह सकते हैं, सिक्स का इरादा है तो शंदा लेकिन तरीका नि जैसी अन्य दैरों मेग होने का परियास करते हैं, लोग हमेशा समान रूचिया खोजने की कोशिस करते हैं, हम एक जैसी आइसक्रीम पसंद करते हैं, हम दोनों वीडियो गिम खिलते हैं, हमारे राश्री चक्र एक ही है, और हम दोनों को वही टीवी शोप पसंद हैं, लेकि जब तक आप यह नहीं समझ पाते कि आप कभी एक नहीं हो सकते, तब तक आप दूसरों को आनन उठाना नहीं सिखेंगे, यह दो उड़ जाये, जिने हम मानव जाती में इस्तिरी और पुरुस कहते हैं, हमेशा एक साथ आना चाहती है, साथ ही, साथ होने की चाहत के आकरशन हमेशा होता है, कई लोग उस मौलिक शरीरिक क्रिया का सामना उसके उसी रूप में नहीं कर सकते, तो वे उसके आसपास हर तरह की सजावत के उपाय करते हैं, ताकि वो सुन्दर दिखे, आप हमेशा इस क्रिया के साथ भावना जोडते हैं, क्योंकि बीना भावना कि यह भड़ी लगेगी, एक तरह से आप वास्तविक्ता को अपनी सोच की भरपूर सजावत से धुन्दला बनाना चाहते हैं, सेक्स सोभाविक है, यह शरीर में हैं, पर कामुकता ऐसी चीज़ है, जिससे अपनी खोजा है, यह मौनोविज्ञानिक है, यह सेक्स शरीर में हैं, तो यह ठीक है, यह सुन्दर है, जिस पर यह आपके दिमाग में घुस जाता है, यह एक विकार बन जाता है, इसका आपके दिमाग के साथ कोई काम नहीं है, सेक्स आपका एक बहुत छोटा पहलू है, लेकिन आज यह बहुत विशाल हो गया है, कई लोगों के लिए ही सेक्स ही जीवन बन गया है, यदि आप आधुनिक समाज पर नज़र डाले, तो मैं तो कहूंगा कि लोगों की नबे पर टीशत उड़ जाया तो सेक्स के पीछे भागने में या उससे बचने में खर्च हो रही है, सेक्स बस कुद्रेत की एक चाल है, ताकि पर जन्न होता र धर्टी पर किसी दूसरे जीव में सेक्स को लेकर इस तरह की समस्या नहीं है, जैसी मनुस्यों में है, जानौरों में यह इच्छा उनके शरीर में कुछ खास समय पर मवजूद होती है, अन्याथा वे उससे मुक्त रहते है, मनुस्यों के साथ यह उनके दिमाग में हर समय बैठी रहती है, ऐसा होना का यह कारण यह है कि पिछले समय में कई धन्वों ने इस सधारन सी शरीरिक पर किरिया का इस हद तक निश्यत किया है, यह एक पाप बन गई, चुकि हम मनुस्यों के शरीरिक किरिया को ही सिवकार नहीं कर सके, तो इस शरीरिक पर किरिया की हमने इससे नकार्णतिय का प्रयास किया, यदि हमें शरीरिक परिक्रिया से कोई समस्या न होती, तो हम इसमें फर्क नहीं करते कि कौन इस्तरी है और कौन पुरूस, हर कोई अपनी काबिलियत से जाना जाता है, कोई पुरूस है या इस्तरी, यह हमाइने न रखता, जब आप इस्तरी और पुरूस के शरीरिक अंतर को सुविकार नहीं कर सकते, तो वहीं से इस्तरीयों का शोशन शुरू हो जाता है, अपने सेक्स को पवित्र बनाने की जरूरत नहीं है, और नहीं आपको इससे भद्दा बनाना है, यह जीवन का एक जड़िया है, इससे के कारण ही आपका स्थित्व है, इसके बीना उच्चा उठाई या बीना भद्दा बनाई या प्रहना चाहते है, तो इसकी अपनी ही सुन्दर्ता है, आप जीवन में जिस कामुक्ता का उन्भाव करते हैं, वह किसी ऐसे को अपना हिसा बनाने के लिए करासानिक निमंतर है, जो आप सन्योग या व्योग की और उक्साने का परकृति का तरीका है, यद भी कामुक्ता की परकृति उत्सम मनाने जैसी है, किन्तु या भेदभाव करने वाली भी है, जब दो लोग आवेशित होकर सन्योग करते हैं, तब आपकी दुनिया को भुला देते हैं, या वह उनके लखना है, तो आपकी कामुक्ता या आपके जुनून को सर्व समावेशि होना होगा, यदि आप एक सर्व समावेशि जुनून की अवस्था में हैं, तो हम इसे योग कहते हैं, तो नकारणा समधान नहीं है, विस्तार ही एकमात्र समधान है, और यदि अपने जीवन के हर पल में चलती रहने वाले जीवन डाईनी सांस की कामुकता को नहीं जाना है, तो आप किसी दूसरी तरह की कामुकता को कैसे कभी जान सकते हैं, सांस लेने की प्रकिरिया में प्राप्त होने वाले परमानंद को अन्भव करने को आन पान सती योग कहते हैं, यानि सांस लेने औ वाले सन्योग से है और इसलिए आन पान सत्य योग एक ऐसी प्रकिरिया है जो आपको सचेतन होकर अपनी सांस के साथ गहनता से सामिल होने में दिछ्छा देती है और यह आपको दर्शाती है कि भीतर और बाहर जाने वाले सधारन सी सांस किस तरह से एक अवर निये परमानंद का स्रोत बन सकती है साधना जीवन की उच्चतर संभावनाए मनुष्य के शरीर में ही बसती है भौतिक शरीर घटिया से लेकर पवित्र तक सारी संभावनाओं का मंच है आप खाने सोने और सेक्स जैसी सधारन कारे घटित तरह से कर सकते है या फिर इन सब पहलूओं में प कुछ मतर विचार भावना और इरादे के जरिये इस पवित्रता को पराप्त किया जा सकता है सबसे बढ़कर या याद रखिया कि किसी चीज का घटिया पंड या पवित्रता मुखतेया आपकी अनिच्छा और अच्चेतना या आपके चतना पूर और इच्चुक होने से त सरल कारिये विचार और भावना पवित्रता के दर्जा प्राप्त कर सकती है अगर उसमें शामी दुसरे पक्ष की पवित्रता को पहचान कर वो कारिये किया जाता है चाहे वो कोई व्यक्ति हो या भोजन हो या आपके इस्तमार में आने वाली कोई वस्तु हो दो मनुस्यों दोरा किये जा सकने वाले सारे परेमय कारियों में से सबसे सरल कारिये है हाथों को पकरना और अक्षर यह सबसे घनिस्ट कारिये बन सकता है ऐसा क्यूं है? मुलता हाथों और पेरों की प्रकृति ऐसी है कि शरीर के इन दो अंगों में उजा तंत एक बहुत ही अनोखे तरीके से अभिवक्त होता है शरीर के किनी भी दूसरे अंगों के बीच संपर्क किया प्रक्षा दो हथेलियों के एक साथ आने में कहीं अधिक घनिष्ठता होती है इससे आप सुइम अजमा सकते हैं आपको किसी साथी की आविशकता भी नहीं है जब आप दोनों हाथ जोड़कर रखते हैं तब आपके भीतर मवजूद दो उर्जायाम, दहिना बाया, पोरुस, स्त्रियन, सुरियर चंद्र, इन यांग आदी एक खास तरह से जोड़ते हैं और आप अपने भीतर ही एकत्व का भाव मेसूस करने लगते हैं परंपरिक भारतिये नमस्कार के पीछे यही तर्ख है यह सिस्टम को तालमेल में लाने का तरीका है इसलिए एकत्व की अवस्था का नभाव करने का सबसे सरल तरीका इस आसान नमस्कार योग को अजमाना है अपने दोनों हाथ जोड़िए और कोई भी वस्थू जो आप खाते है या जीवन के जिस भी रूप सी आपका समना होता है उस पर प्रेम पुर्बग ध्यान के दित कीजिए जब आप इस जारुकता के भाव को अपनी परतेक सरल सर्य कारिय में ले आते हैं तो आपके जीवन का अनुभाव फिर कभी वही नहीं करेगा यहीं समभावना है कि अगर आप अपने हाथ जोड़ते हैं तो आप दुनिया को एक कर सकते हैं हर्मौन का कभजा एक बाल मुझसे पुछा गया क्या यह अजीव नहीं है कि लोग किसी दूसरी सरीरिक एक्षा की अपक्षा सेक्स के परतीज ज्यादा पागल है इसमें कुछ भी अजीव नहीं है यह बस हर्मोंस दोधा आप पर कब्जा है जिसके बारे में हमने पहले चर्चा की है वह इसे भी सबसे शक्ति शाली एक्छा सेक्स नहीं बलकि भूख है अधिकतर समय सेक्स के बारे में सोचना बस एक विवस्ता पुर्ण वेवहार है जब आप एक बच्चे थे तब इससे फर्क नहीं पड़ता था कि किसी के पर जनन अंग क्या है लेकिन जैसे ही हर्मोंस आपके भीतर अपने असर दिखाने लगे आप उससे आगे कुछ नहीं सो हो जाता है तब एक बार फिर यह माइने नहीं रखेगा आप पीछे मुर कर देखेंगे और आपको यकिन नहीं होगा कि आप इसके पीछे पागल थे शरीर में कुछ भी गलत नहीं है या बस सिमीत है सिमीत होने के साथ भी कुछ गलत नहीं है अगर आप शरीर के तरीके के चलते हैं, आपको कुछ सुख मिल सकता है, सिमित होने की चाहत को ये पराध नहीं है, लेकिन आप एक अत्रिप जीवन जीएंगे, मान लिजिए, कल में आपको एक वर्दान दे देता हूं कि इस दुनिया की सारी स्त्रिया या पुरूस आपके पीछे पागल हो जाते हैं, और प्रजनन जानता है, और यह कहीं और नहीं, बस हर पर सीदे कब्र की वो जा रहा है, आपका शरीर इस धर्टी से लिया बस एक कर्ज भर है, आप जिसे मृतु कहते हैं, वो बस उस कर्ज की वापसी है, जिसे धर्टी माता ने आपको दिया था, इस धर्टी पर संपुर् बस मिटी की recycling है हो सकता है कि आप अभी सोचते हैं हो सकता है कि अभी आप सोचते हो कि आप ऑफिस घर या फुटबल मेत देखने जा रहे हैं लेकिन जहां तक आपके शरीर का सवाल है यह पल प्रति पल सिधे कब्ड की और जा रहा है हो सकता है कि आप अभी भूल गया हो लेकिन धीरे धीरे जैसे समय गुजरता है यह और अधिक असपस्ट हो जाएगा कि शरीर की प्रकृर्टी यही है यह आपने शिर्फ शरीर को जाना है यदि आपने शिर्फ शरीर को जाना है जिससे वैसे भी आपको खोना ही है तो आप चिंता और डर आपके साथ हमेशा रहेगे लोग यहां तक सोतने लगते कि डर उनके जीवन का स्वभाविक हिस्सा है नहीं चुकि आपका स्थितू और पुल्न है इसलिए प्रिनाम स्वरूप डर पैड़ा होता है यदि आपने जीवन को इसकी पुरी गहराय और सारे आयामों में नहीं खो जाए बलकि स्वयम को भौत शरीर तक सिमित रखा है तो डर उसका स्वभाविक परिनाम है कि आपने कभी जोर्ज बेश्ट के बारे में सुना है वे इंग्लेंड में अपने समय के महांटम फुट्बॉल खिलाड़ियों में से एक थे उन्होंने अपने जीवन को जी भरकर जिया मीडिया के अनुसार हर मशुर अभिनेतरी या फैर्शन मोडल कभी द कभी उनके बाहों में जरूर रही थी लेकिन 35 की उम्र पार करते करते हुए एकदम बिखरे हुए दैनिये और हतास व्यक्ति हो गये थे और उनसरत की ओहर्ण में उनकी मृत्यू हो गई मृत्यू कोई मुद्दा नहीं है लेकिन आप जिस तरह से जीते हैं वही मुद्दा है जोद बेश्ट के पास शाय सब कुछ था लेकिन होने बड़ा भयानक जीवन जीए ऐसा इसलिए है क्योंकि शरीर का तरीका सिमित होता है आपके जीवन में शरीर को क्यों इतना ही भू कर रहे है जीवन के पास आपको मोड़ने के लिए आपको तोड़ने के लिए आपको गुंधने के लिए आपको पिसने के लिए अपने ही क्रोरों तरीके है आपके हर्मोंस के साथ कुछ गलत नहीं है किन्तु जब आप एक विवस्ता पुर्ण जीवन जीते है तो आप एक जीवन जी रहे होते हैं, हो सकता है कि आपके जीवन के साथ सब कुछ ठीक चल रहा हो, आपका कारबार, परिवार, रिष्टे, लेकिन धिर्यद्य जैसे विभिन परकार की विवस्ताय हावी होती है, आप अधित अधिक देनिय हो जाते हैं, आपके भीतर कुछ ऐसा है जो होती खुशहाली की तलास उन्हें अधिक और अधिक काम करते जाने की विवस्त करती है, यदि आप सभ्यता की चमक दमक के अंदर जाकर देखें, तो आप उसमें शोशन के सबसे घ्रीनित रूप को पाएंगे, हम अपने बच्चों को भी नहीं बक्ष रहें, ये मनुस्य ह होने के सारे आयामों पर ध्यान न देने, और स्वयम को शरीर के संकिर्म दायरियों में सिमित करने के परिदाम है, आजकल शरीर को सब कुछ बना देने के परियास में लोग अवर निये कुस्त पैदा कर रहे हैं, स्वास्ते, सेवा, भीमा, कारो, आदि की देश्ती से आप इससे बहतर भौतिक सुक सिवधाओं की कल्पना नहीं कर सकते, आज आपके पास जितनी अरामदेश चीजी और सिवधाये हैं उतनी अब तक किसी पिछली पीधी के पास नहीं था, किन्टू लोग बेहिसाब कस्ट जहल रहे हैं, संपन समाज में लगवाई हर पाच्वा व खुशी की बात नहीं है, आप टूट जाने के करार पर है, क्योंकि आपने अपने जीवन के एक छोटे से पहलू को पुरा जीवन बना लिया है, अपनी नश्वर प्रकृति का बोध, जब आपको अपनी नश्वर प्रकृति का एहसास होता है, कि वहल तभी आप यह जानना चाहते हैं कि जीवन में और क्या है, इसके बाद ही अध्यात्मिक प्रकिरिया शुरू होती है, एक वार की बात है, दू आदमियों की मुलाकात हुई, दोनों की उम्र असीक साल से उपर थी, एक न दुसरे को पहचान लिया और कहा, क्या तुमने दिवत्य इस शुरूद में ह इसा लिया था, दूसरे आदमिये का, हाँ, पहले ने उससे पुच्छा कि वह कहां और किस बाटालियन में था, दूसरे आदमिये उससे बताया, पहले ने का, ओ माई गौड, तुमने मुझे पहचाना नहीं, हम गोलावारी करने वाल एक ही खाई में थे, और फिर दोनों ग वे एक, एक बुलेट की बात कर रहे थे, जो पास से गुजरी, धाएं धाएं करते हुए उनसे बस कुछी इंत दूर से निकल गई थी, उन दोने ने उन 40 मिन्टों के बारे में 4 घंडे तक बात की, जब उन 40 मिन्ट के बारे में वे हर चीज़ कह चुके, जो वे कह सकते थे तब एक नजूसे से कहा, अच्छा ये बता, यूद के बाद से तुम क्या कर रहे हूँ, अरे पिछले 60 साल से में बस एक सेल्समेन हूँ, वे 40 मिन्ट एक तरह से उनके जीवन को परिभासित कर गए, क्यूंकि उनकी नश्वरता हर पर उनके सामने जूल रही थी, यूद मे उनके बिट जो संबंध मना, उसमें गहनता थी, उसके बाद इस आदमी के जीवन के एक वाक्य में बया किया जा सका, वो बस एक सेल्समेन है, आपने अंदर एक अवर निये गहनता आता बाती है, जब आपको अपनी नश्वर प्रकृती का एसास होता है, यदि आपको अप पिनी शास्वत प्रकृती का एसास नहीं हुआ है, तो आपको कम से कम अपनी नश्वर प्रकृती का एसास अवश्य होना चाहिए, मृत्यू जीवन का अंत नहीं है, मृत्यू बस शरीर का अंत है, यदि आपने भौतिक से बहुत गहरी पहचान जोरकर जीवन जीया है, तो सामना होता है तो तभी उससे आगे जाने की ललसा वास्तविक बनती है नमस्कारम मन चमतकार या जन्जाल एक बार की बात है एक आदमी और लोकिक शक्तिया हासिल करना चाहता था उसकी वीधी जानने के लिए वो बेचैन होकर एक गुरू से दुसरे गुरू के पास भटक रहा था अन्तता उसे हिमाले के जंगलों के निर्जन इलाकों में एक आश्रम का रस्ता मिला आश्रम के गुरू ने उसकी तलाश के मकसद को तालिया और उससे समझाया कि वह ऐसा न करे तुम इन शक्तियों का क्या करोगे अगर तुम पानी पर चलना सिख भी लेते हो तो उससे क्या तीन दिन बाद एक नाव बहतर होगी ऐसी वेष्ट की तलाश में अपना जीवन नस्ट मत करो इसके अस्थान पर मैं तुम्हें ध्यान करना सिखा सकता हूँ गुरू ने उस रोकने के कई परियास किये लेकिन वो आदमी आड़ा रहा अंत में गुरू ने कहा ठीक है अगर तुम इतने ही अडीग हो तो कल सुबह चार बजे नदी में नहाकर मेरे पास आओ मैं तुम्हें अलोकिक शक्तियों के रहस्य की दिक्षा दूँग वो आदमी उत्सा से भर गया उसने सुर्योदों से पहले हिमाले की बरफिली ठंडी नदी में दुपकी लगाई जिससे उसका शरीर आधा नीला पर गया और फिर वो बड़ी उमीद के साथ आकर अपने गुरू के सामने बैठ गया गुरू ने कहा देखो यह बहुत सरल है मेरे पास एक गुप्त मंत्र है अगर तुम अगरे चालिस दिनों तक प्रती दिन तीन बार इसका जाब करो तो सारी अलोकिक शक्तिया तुम्हारी हो जाएगी फिर उन्होंने मंत्र बताया अस्तो मा सद गमिया मुझे सत्ते की ओर ले चलो गुरू ने कहा तुम्हें अगले चालिस दिनों तक यह मंत्र दिन में तीन बार दोराना होगा तुम्हें अलोकिक विद्याय आ जाएगी तेकि जम तुम्हें यह मंत्र बोलो तो बंदरों के बारे में बिलकुल मत सोचना उस आदमी कभ्यास की सरलता पर शक हुआ बस इतना ही उसने प्रसन होके पूछा क्या मैं जा सकता हूँ गुरू बोले अवस्य जाओ और चालिस दिन बाद लोटना वो आदमी प्रसन्यता पुरुबक चल दिया उसने सोचा उस मुर्ख गुरू ने अपने सारे रहसे मुझे बता दिये और कोई दक्षिना भी नहीं ली और वो मुझे से कह रहा है कि बंदरों के बारे में मत सुचना भला मैं बंदरों के बारे में क्यूँ सोचने लगा कितना हास्यपद है वो पहाय से नीच्छे आया और गंगा के किनारे पहुचा उसने पावन नदी में दुपकी लगाई और अपना अभियास परारंप करने के लिए बैठ गया लेकिन जैसे ही उसने अस्तोमा शब्द का है दिमाग में बंदर घुमने लगे हर बार जब कोई बंदर उनके मन में आता वो नदी में कोई दुपकी लगाता उसने मन्त को भीन योग मुद्राओं में बोलने का प्रित्न किया लेकिन हर बार जब वो मन्त का पहला शब्द बोलता बंदर आ जाते उसकी पूरी फोज आ जाती एक सब्ता के टिब अभियास में ही मन्त को कोई आप सकता नहीं रहेगी पूरी स्रिष्टी ही बंदरों से भर गई थी एक वानरी दू स्वपन इस अंगीनत बंदरों से घबराया हुआ वो कुछ नहीं कर पा रहा था वो गुरु के पास वापस गया और बोला मुझे अपनी कम बखत और लोकिक सक्तिया नहीं चाहिए मुझे इन बंदरों से मुक्ति चाहिए अगर आप स्रोई से कहते हैं कि आप किसी खास विचार के बार में नहीं सोचना चाहते तो वो ठिक पहली चीज होगी जो आपके दिमाग पैदा करेगा मनुस्य की मन की यही प्रकृति है पिछले कुछ समय में मस्तिस्क की गत्वीधी को समझने के लिए काफी वेगानिक सोध हुआ है अगर आप मस्तिस्क में नूरोंस के काम करने के तो तरीकों पर गौर करे तो आप आएंगे कि इनकी गत्वीधी में जबरदस्त तालमेल होता है शरीर का ठिक से काम करना इसी तालमेल का नतीज़ा है नियूरोंस की गत्विधियों में असाधारन समयोजन के कारण ही आपके शरीर में अभी करोरों चीज़े हो रही है लेकिन दूर भागे से जादा तर लोगों की अनुभों में उनका मन एक सरकस एक जनजाल बन गया है हलाकि सरकस भी असल में एक जबरदस तालमेल वाली गत्विधिये जिसे जान बुचकर बेत तर्टीब जैसे दिखाया जाता है यहां तर्की सरकस का जोकर भी एक जिमनाष्ट होता है वो विदूसक जैसा लगता है लेकिन उसमें बहुत प्रतीबा होती है और जो करता है उसमें वो निपून होता है जब बात लोगों के मन की गत्विधियो को ये आती है तो अधित्तर लोगों के अनुभाव के लिए जोकर के उपमा उचित हो गये दिमाग वो अध्भूत जिबनाष्ट एक जोकर कैसे बन गया यह जादू के सोट से इतना बड़ा जमेला कैसे बन गया यह चमतकारी यंत ऐसी कलेश पैदा करने वाले मशीन क्यूं बन गया जैसा कि पहले उलेख किया गया है हर मनुश्य वास्तों में अपने भीतर और बाहर खुशी तलास कर रहा है जब बात बाहर कि आती है तो लाखों चीज़े इस्थितिया तैकरती है और किसी का भी उन पर पूरा नियंदरन नहीं है लेकिन जब बात आंतरिक इस्थिति कि आती है तो उसमे reflex एक ही चीच सामिल है और वो है आप आप अपने आंतरिक जीवन के एक मात्र शिल्पकार और निर्माता हो सकते है लेकिन आप नहीं जानते की कैसे समस्या यही है अगर यह आपके नियंतरियन में हो तो यह पक्की बात है कि आप स्विम के लिए कलेश पैदा नहीं करेंगे आपके पास एक मौलिक सोतंतरा यह है कि आप जो चाहे सोच सकते है तो फिर क्या चीज है जो आपको सुखत विचार से रोकती है समस्या बस इतनी है सचा है यह है कि आपका मन आप से निर्देश नहीं ले रहा कल्पना कीजिए कि एक पासना यूग का गुफा मानव कम्प्यूटर के कीबोर्ट से खेल रहा है कम्प्यूटर स्क्रीम पर जो आएगा वो भद्देपन की सिंखला जैसा दिखेगा यूग पध़टी आपकी और आपके मन के बीच एक अंतर पैदा करने के तकनीक है इस शरीर और मन में इकठी की हुई चीजे है जो आपको जीवन में और उसके बाद भी बार बार आने वाले स्थित्यों का कारण बनती है अगर आप अपने और अपने शरीर के बीच में इस दूरीक के प्रती लगतार सचेत हो सके तो समझ लिजे कि आपने एक असीम संभावना का अयाम खोल लिया इस दुनिया में केवल दो तरह के कष्ट है शरीरीक और मानसिक जब यह दूरी आपके अनुभाव में हर समय मरजूद रहती है तो आपके कष्टों का अंत हो जाता है कष्ट का दूर हो जाने पर आप जीवन में पुरे जोश से आगर बढ़ सकते है तब आप यह सब खोजने से नहीं डरते जो जीवन प्रस्तूत कर सकता है इस अतियंत प्रिस्कृत सरीर और मन का इस्तमाल करने की आपकी च्छमता का अनुभाव के पुरी तरह से नए आयाम तक बढ़ाया जा सकता है क्यूंकि आप उनके दाइरे से बाहर खरे हुए होते है यह विरोधा भास लगता है लेकिन यह सकते है जैसे जैसे दूरी का अनुभाव बढ़ता है मन कोई जनजाल नहीं रह जाता यह एक महान संगीत एक जबरदस्त संभावना होता है जो आपको बड़ी उचायों तक ले जा सकता है योग एक ऐसी वास्तुएक्ता की और यात्रा है जिसमें आप अस्तित्व की परम प्रकृति को असीम एककत्व के रूप में अनुभाव करते है यह अनुभाव तबी संभाव है जब आप अपने शरीर, मन और स्वयम के बीच उस दूरी को कायम रखते है यह याद रखना महत्व पुर्ण है कि यह असीम एकत्व एक अनुभाव है न कि कोई विचार, सिधान्त या उधारना अगर आप स्रिष्टी के एकत्व की एक बौदिक सिधान्त रूप में पैरवी करते है तो हो सकता है कि वोह आपको रात्री भोज पार्टी में लोक्पिरिये बना दे या किसी समिनार में आपको सरहना दिला दे आपको नोबल पुरसकार भी मिल सकता है लेकिन इसका कोई दूस्ता उधेस्ट पुरा नहीं होता दूसरी वोई असीम एकत्व का अनुभाव आपको एक पुरी तरह से दूसरे आयाम में पहुचा सकता है प्रेम और अनन्द का आयाम दिमाग से कहीं आगे का आयाम किसी व्यक्ति के लिए हर चीज को बौधिक रूप से एक की तरह देखना वास्तों में हानिकारक हो सकता है लोग अक्सर बर्मान के साथ एक होने के बारे में दुनिया से प्रेम करने के बारे में हर किस्म के अकर्षक दार्षनिक सिधान्त पर्टिपादित करते है जब तरह कि जीवन उन्हें एक अच्छा सबक नहीं सिखा देता जब बात पैसे की आती है तब स्वयम और दुसरों के बीच सीमा रेखा भरपूर असपस्त होती है ऐसे मौक्य पर तुम और मैं के एक होने का कोई प्रशन ही नहीं होता एक बार की बात है शंकर्म पिल्लाई वेदानत की कलास में गए वेदानत भारतिय अध्यात्म विज्ञान की पधिती है जो आत्मा और परमात्मा की अध्युक्त की बात करता है अध्यात्म एक गानी दर्शनिक थे और पुरे जोस में बोले जा रहे थे आप बस यही या वही नहीं है आप हर कहीं है आपका और मेरा जैसी कोई चीजे नहीं होती हर चीज आप है हर चीज आपकी है सारिय है कि सब कुछ एक है आप जो देखते, सुनते, चकते, सुनके और छुते है वो हवास्त विक्ता नहीं है यह सब माया है सब भरम है वेदान का यह अकाट्य शब्द जाल शंकरन पिल्लाई के दिमाग में घूम रहा था वे घर गे और वेदान के बारे में सोचते सोचते सोगे सुबह उठे तो पूरी तरह जोस में थे आम तोर पर उन्हें सोचते रहना पसंद था लेकिन इस वेदान के कारण वे बिष्टर से उचल पर पहली चीज जो उनके दिमाग में आई वो है थी यहां ऐसा कुछ भी नहीं है जो मेरा नहीं है हर चीज मेरी है हर चीज मैं हूँ दुनिया में जो कुछ भी है वो मैं ही हूँ और हर चीज माया है आप भी जानते कि आपका दर्शन चाहे कुछ भी हो भुख तो आप नीमित अंतरार पर लगती ही है तो संक्रम पिलाए अपने पसंदीदा रिस्टरेंट में गए काफी सारा नश्टा आउडर किया और खुद से यह करक बड़े चाल से खाएं लगे यह भोजन में ही हूँ जो परोस रहा है वो भी मैं हूँ जो खा रहा है वो भी मैं हूँ वेदानत उन्होंने अपना नस्ता समाप्त किया जब यह वेदानत की इतनी उच्चाई अवस्था में थे तो बिल देने जैसे सधाने चीज़े उनके दिमाग में नहीं है वे उठे और बहार जाने लगे जब सब कुछ आपका है तो बिल देने का सवाल ही कहां उठता है जब यह केश काउंटर के सामने से गुजरे तो उसी वक्त रेस्टोरेंट का मालिक किसी काम से बहार चला गया संक्रेम पिले ने देखा कि दराज में धेर सारे नोट परे थे तुरंट वेदान्स ने उनको बताया सब कुछ तुम्हारा है तुम इसमी और उसमें कोई फ़र्क नहीं कर सकते चुकी उनकी जे बिलकुल खाली थी हाथ उन्हें दराज में हाथ डाला कुछ पैसे उठाकर अपनी जे में भर लिया और टहलते हुए रेस्टोरेंट से बहार चल दिया वे किसी को लूट नहीं रहे थे वे बस वेदान्त का अभयास कर रहे थे अचानक रेस्टोरेंट से कुछ लग उनके पीछे भागे और उन्हें पकर लिया शंकरन पिलई ने कहा तुम किसे पकरने की कोशिश कर रहे हो तुम पकरने वाले हो और पकर जाने वाले भी है जिसे तुम पकर रहे हो वो भी तुम हो जो पकर रहा है वो भी तुम हो जब तुम और मैं जैसी कोई चीजी नहीं तो मैं किसे पैसे दे सकता हूँ मालिक भचकर आगया उसने बस एक एक चीज सा पता थे मेरे पैसे तुम्हारे जिब में है लेकिन यहां शंक्रम पिलाई कह रहे थे जो पकरता है वो भी मैं हूँ जो जकरा गया है वो भी मैं हूँ मालिक को समझ में नहीं आ रहा था कि इस किसन के गरहा के साथ क्या किया जा तो वो संक्रम पिले को अदालत में ले गए वहां भी संक्रम पिले नपना वेदान जाही रखा जज न उन्हें अन्यक तरह से सम्झाने की कोशिश की कि उन्होंने चोड़ी किये लेकिन कोई फैदा नहीं हुआ फिर जज ने हाकर का ठीक है इसकी पीठ पर दर्स कोड़े लगाए जाए पहला कोरा संक्रम पिले की चिक निकल गई जज ने कहा चिंता मत करो यह सब वैसे भी माया है सुख और दुख जैसी कोई चीज नहीं होती हर चीज माया है दुसरा कोड़ा संक्रम पिले चिलाए बहुत हो गया जज निका जो तुम्हें माड रहा है वो भी तुम हो चर्माड खा रहा है वो भी तुम हो है तिसरा कोड़ा संक्रम पिले चिक पर दुको रुको जज बोला शुरू करने और योकनी जैसी कोई चीज नहीं होती यह सब माया है दस कोड़े परने तक इसी तरह चलता रहा लेकिन दस कोड़े पूरे होने से पहले इस शंक्रम पिलाए के अंदर से वेधान्त साफ हो ग ले जा सकती है लेकिन अगर एक कत्व अनुभाव के धरातल पर वस्तवित्ता बन जाता है तो कोई बचकानी हरकत नहीं होगी तब यह जीवन का एक ऐसा नुभाव बन जाएगा जो आपको हमेशा के लिए रुपांतरित कर देगा सार भौमिक्ता कोई सिधान्त नहीं है या अस्तित्तू का सत्ते है जबकि वेक्ति एक धारणा है योग बस्चित विरिति निरोध है इसका मतलब है अगर आपके मन की गत्विधिया रुख जाती है और आप फिर भी सजग है तब आप योग में है लेकिन आप मन की गत्वि कि आपने इस पर ध्यान दिया है आप चाहे जो भी पैडल दबाये मान शिर्फ और तेज भागता है लेकिन अगर आप इस पर ध्यान नहीं देते तो भी चाहे धीरे-धीरे कम होते जाएंगे यह आपको एक स्मृत और जीवन्त मौन में ले जाएगा साधना स्वेम को कम से कम हर घंटे में एक बार याद दिलाते रहे कि हर चीज जो आप धो रहे है जैसे आपका थैला आपका पैसा आपके रिष्टे और आपके शरीर वो दिल में भारीपन सब आपने समय के साथ इकठी की है अगर आप इस बुनियादी सच्चाई के प्रती अधीक और अधिक जावरुक बन जाते है और जैसे जैसे आपके भीतर पहचार नजोने की प्रक्रिया गहरी होती है और साथ ही अपने आसपास हर चीज के प्रती आपमें एक गहरी सब भागिता की भावना बनी रहती है तब आप मानव जीवन के कलैस और पागलपन से ध्यायन के तरफ बढ़ने लगेंगे जीवन से हटकर स्वयम के बारे में सोचना चूकि आपका अस्तितु है इसलिए आप विचार पैदा कर पाते हैं लेकिन आपकी सोचने की प्रक्रिया यतनी विवस्ता पुर्ण हो गई है कि आपका ध्यान अस्तितु से हटकर विचारों पर केंद्रित हो गया है यह इस हद तक हो गया है कि आप विश्वास करने लगे है कि आपका अस्तितु इसलिए है क्यूंकि आप सोचते है पास्चाक्ते डर्शन की निव वास्तों में सत्रहवी सदी के फ्रेंच दार्शनिक रेंडेकार के इस प्रस्चिद सिधान पाधारित हूँ उनका सिधान था मैं सोचता हूँ इसलिए मैं हूँ इस मौलिक तथि के पुर्ण कर्थन का यही समय है चुकि आप है इसलिए आप सोच सकते हैं इसका किसी दर्शन से कोई लेना देना नहीं है चाहे वो पूर्वी हो या प्रक्षमी यह एक सरर अस्तिवागत वास्तविक्ता है आप पुरी तरह से मौजूद हो सकते हैं फिर भी आप चुन सकते हैं कि आपको सोचना है या नहीं सोचना है आपके जीवन के सबसे सुन्दर पल जिन्हें आप अनन्द के पल, खुशी के पल, परमानन्द के पल या परमशांति के पल मान सकते है ऐसे पल थे जब आप किसी भी चीज के बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे थे आप बस थे आपके विचारों के बीना भी अस्तितुव है विचार वास्तों में क्या है? क्या बस या जनकारी जो आप कोई कठी हुई है और आप उसे भेट रहे है ये चीज आपके दिमाग ने जमा कर रखी है इसके अलावा क्या आप वास्तों में कोई दूस्ती चीज सोचने में सक्षम है मनुष्य का मन बस पुरानी जनकारी को फेटने के काम कर रहा है तो मैं पुछता हूँ आप जीवन जीने वाले व्यक्ति बनना चाहते है या सुचने वाले व्यक्ति अभी 90% समय आप केवल जीवन के बारे में सोचते रहते है न कि जीवन जी रहे होते है आप इस दुनिया में जीवन का अनुभाव करने आए है या इसके बारे में सोचने आए है जीवन प्रक्रिया की तुल्ला में आपकी मानसिक प्रक्रिया बहुत छोटी चीज है लेकिन अभी यह कहीं ज्यादा महत्तो पुर्ण हो गई है अब मानवता के लिए समय आ गया है कि यह जीवन प्रक्रिया को फिर से महत्तो पुर्ण बनाए यह तुरंट आओ सकता है हमारा जीवन इसी पर निर्भर है एक बार की बात है यह लगबग निश्चित रूप से जोटी कहानी है लेकिन इससे फड़क नहीं पड़ता क्योंकि इससे सच की गंध आती है प्राचिन उनान के महान बुद्धी जीवी और उस्तु को आधुनिक कर्क का जनक माना जाता है एक दिन और उस्तु समुद्र तट पर टहल रहे थे सुर्यास्त का अध्भुत द्रिश्य सामने था लेकिन उनके पास ऐसी सधारन घटनाओं के लिए समय नहीं था वे अस्तितु की किसी बड़ी समस्या पर गंभीरता से विचार कर रहे थे एक बुद्धी जीवी दिमार के लिए अस्तितु हमेशा से एक समस्या रहा है और अरस्तु उसे पहल चमा चाता हूँ और अरस्तु उसे हल करने वाले थे गंभीर विचारों में खोय हुए वे तट पर इधर से उधर टहले है थे समूद तट पर एक और आदमी भी था जो बड़ी लगन से कुछ कर रहा था वो अपने काम में इतना दूबा हुआ था कि थोई देर बाल अरुस्तु भी उससे अंदेखा नहीं कर सके जो लोग अपनी स्वयम की मन वे गानिक वस्तिविक ताव में डूबे रहते हैं वे आम तोल पर अपनी आसपास के जीवन को अंदेखा कर देते हैं उनके पास किसी फूल, सुर्यास्त, किसी बच्चे या मुश्कुराहत हुए चेहरे की तरफ देखने वाली आँख नहीं होती अगर कोई चेहरा उदास है तो उनमें उस पर मुश्कुराहत लाने में कोई रूची भी नहीं होती दुनिया में इसी छोटी मोटी परवाह करने की उनकी जरासी भी जिम्यदारी नहीं होती वे अस्तितु की पहलियों को सुल जहाने में बहुत अधिक विश्ट होते हैं लेकिन इस आदमी का जोश ऐसा था कि और रस्तु भी उससे अंदेखा नहीं कर सके बारकी से गौल करने पूर होने ध्यान दिया कि अपने मकसद में पूरी तरह से तलीन वो आदमी बार मार सब मुद्र के तरफ जाता था और फिर लोड आता था अर रस्तु ने अपने विचारों को रोका उसे पुचा तुम आखिर यह क्या कर रहे हो तुम आखिर यह कर क्या रहे हो उस आदमी ने कहा कि रुपिया मुझे तंग मत कीजिये मैं बहुत काम कर रहा हूँ और वो अपना काम उसी उत्सा के साथ करता रहा और रस्तु कुछ सक्ता अब और बढ़ गई उन्होंने फिर पूचा लेकिन तुम कर क्या रहे हो उस आदमी ने कहा मुझे तंग मत कीजिये यह बहुत जरूरी काम है और अस्तु ने कहा लेकिन यह जरूरी काम है क्या उस आदमी ने उन्हें वो छोटा सा गढ़ा दिखाया जो उसने रेत में खोदा था और बोला मैं समुंदर को इस गढ़े में खाली कर रहा हूँ उसके हाथ में एक चमर था अर अस्तु ने देखा रहा से और वैसे अरस्तु उस किस्म के आदमी थे जो जरा भी हसे बीन पुरा साल भिता सकते थे हसने के लिए दिल चाहिए बुद्धी हस नहीं सकती यह केवल चिया लगा कर काट सकती है लेकिन इस बात पर अरस्तु भी जोड़ से हस परे और उन्होंने कहा यह क्या मजाक है तुम जरूर पागल हो क्या तुम जानते नहीं कि यह समुद्र कितना विशाल है तुम कभी भी इस छोटे से गड़े में इस समुद्र को कैसे खाली कर सकते हो और वो भी एक चमच से कम से कम तुम्हारे पास एक बाल्टी होती तो इसकी कोई संभावना हो भी सकती थी किर्पया इसे छोड़ दे यह नेरा पागलपन है उस आदमी ने अरस्तु की ओर देखा चमच नीचे फेका और कहा मेरा काम तो पुरा हो गया अरस्तु ने कहा क्या मतलब समुद्र का खाली होना तो दूर वो गड़्धा भी नहीं बारा तुम्हारा काम कैसे हो गया वो आदमी खरा हुआ और बोला मैं समुद्र किस गड़्ध में एक चमच से खाली करने की कोशिस कर रहा हूं आप मुझे बता रहे हैं कि यह पागलपन है लेकिन आप खुद क्या करने की कोशिस कर रहे हैं क्या आप जानते हैं कि यह अस्तितु कितना भी साल है इसमें इसके जैसे करोरों से भी अधिक समुद्र समा सकते हैं और आप इसे अपने सीर के छोटे सगर्डे में खाली करना चाहते हैं और वो भी किस चीत से विचारों के चमत से किरपया इसे छोड़ दीजिए यह और भी बरी बेवकुफी है वह दुस्त्रा आदमी हैराकट लिष्ट था एक और उनानी दार्शनिक एक पल में उसने अरस्तु को दिखा दिया कि अपने तर्ड को जीवन के प्रतेक पहलू में लगाकर वे अपने अस्तितु को कितना पंग बना रहे थे अगर आप जीवन के अनु आपके पास चाहे आंस्तिन का दिमागी क्यों नहीं हो फिर भी आपकी विचार पर किरियत उचोगी क्योंकि विचार जीवन से बड़ा नहीं हो सकता है जो दो व्यप्रित धुरू के बिच काम करता है अगर आप जीवन को उसकी विशालता में जानना चाहते है तो आपको बुद्धी से अधिक किसी चीज की जरूरत होती है आपके पास यही बुन्यादी विकल्प है आप या तो स्रिष्टी के साथ जीना सिख ले या फिर आप अपने सिर में अपनी ही स्रिष्टी के रातना कर ले आप कौन सा विकल्प चुनना चाहते हैं यह धरती समय से घुम से चल रही है पुरा बढ़मांड भी बहुत बढ़िया काम कर रहा है लेकिन आपके दिमाग में एक छोटा सा घट्या विचार रिंग रहा है और आपका दिन खराब हो जाता है समस्या यह है कि एक मोनोवेगानिक जगह पर रह रहे है जिसका वास्तवेक्ता से कोई इस बर्मांड के विशालता और भवता में अगर आप स्वयम को सही परिछे में देखते है तो आप एक धुल के कंद से भी छोटे है लेकिन आप सोचते हैं कि आपके विचार को जो आपके भीतर एक धुल के कंद से भी छोटा है अस्तित्व की प्रकृति तैई करनी और वे एक बुध बने गौतम अकेले बुध नहीं थे जो वेक्ति बुध्धी जीवन के विवेधकारी और तार्किक आयामक के उपर उपड़ चुका है वही बुध है मनुस्ये ने दूखी हने के लाकों तरीके खोज लिया है इन सब को बनाने की मशीन बस आपके दिमाग में ही है एक बार जब आप अपने दिमाग के साथ पहचान जोड़ना बंद कर देते हैं तब आप सिमाव से परे जीवन को अनुभाव करने के लिए स्वतंत्र होते हैं बुध होने का मतलब है कि आप अपनी स्वयम की बुध्धी के तरसक बन गए है जैसा कि हमने पहले कहा है योग का सार बस यही है उस इस्थीति पर पूचन जहां आप और आपके दिमाग के बीचे एक असपस्ट दूरी होती है एक बार जब ऐसा होता है तो बढ़ी हुई असपस्टता समझ और आजादी का जीमन परारम हो जाता है यही सोतंत्रता का जन्म है तर्क की सीमा इस धर्टी पर तार्किक सोत की बिना जिंद्गी नहीं चला सकते लेकिन साथ ही बहुत ज़्यादा तार्किक होना भी आत्म हत्या जैसा होता है मान लिजिए आप कल सुबह सोकर उठे और सो फिजदी तार्किक होकर सुचने लगे आप सुरियोदे असमार में उठी चिरिया अपने बच्चे के चेहरे अपने बगीचे में खिलते फूलों के बार में मत सुचे बस तार्किक होकर सुचे अब आपको सुबह उठना है, सो चाले जाना है, बरस करना है, भोजन करना है, काम करना है, भोजन करना है, काम करना है, भोजन करना है, सो जाना है अगली सुबह आपको फिर यही सब करना है, अगले 30-40-50 सालों तो आपको यही करते रहना है तो अगर सोब फिर्दी तायकी खोको सचने लगे तो आपके जिंदा रहने की वज़े ही नहीं बज़ती एक दिन निवाग सहर में एक आदमी अपने घर लोट रहा था उच्छे ऑफिस से देर हो गई थी अचानक उसने मन में एक रोमांटिक विचार आया वो फुल बेचने वाले के पास गया लाल गुलाबों का बड़ा गुल दस्ता खरीदार घर पहुचकर दर्वाजे पर दस्तक दी उसकी पत्नी ने दर्वाजा खोला पती ने दूसरे देखा और चिप्षिन लगी आज का दिन भूत बुरा था नन लिक कर रहा है बेस्मेट में पानी भर गया है बच्छों ने खाने को लेकर जगरा किया अब मुझे पुरा घर साप करना पड़ा कुता बिमार था मेरी मा की तब्यत भी ठीक नहीं और तुमा प्यादा तर्क के पल खुटकूशी के एक पल साबित होते हैं अगर आप जानते कि आपको तर्क का इस्तेमाल करना चाहिए और कब उससे पढ़े जाने की ज़रूरत है तभी आजीवन की सुन्दर्टा को जान जाएंगे साधना आप यह असान साभ्यास अज्मा सकते हैं आपने नल को इस तरह से खोले कि हर मिनट में उससे पाच बुन्द या दस बुन्द पानी ही गिरे आप अगर आप हर बुन को बहुत ध्यान से देखते हैं यह कैसे बनती है कैसे गिरती है कैसे जमीन से टकड़ा कर विखरती है हर दिन इसे 15 से 20 मिनत तक किजिए धीरे धीरे अपने भीतर और आसपास के कई चीजों के बारे में जागरुक हो जाएंगे जिनके बारे में अभी याप बिल्कुल बेखवर है यह सरल अभियास सनवेदन शिल्टा और इस पस्टता की एसी प्रकिरिया सुरू कर सकता है जिससे आप अपनी कल्पना से भी कहीं अधीक हासिल कर सकते है इस असां प्रकिरिया में आप वास्तों में योग के अंग धागना में परवेश करते है जिसका अर्थ है वह जिसका परवाह होता है हम यह पानी की बात नहीं कर रहे है यह आपका ध्यान यानि आपकी चेतना है इसमें परियास यह है कि आपके ध्यान को पानी के साथ जोड़कर गतिशिल बनाया जाए यह निरीचिन करने का यह सराहना करने का अभ्यास नहीं है यह आपके ध्यान को जो छिटपुट और रुक रुक कर चलता है एक सत्ह परवाह में बदलने का भ्याद से एक बड़े स्टार पर आप और पानी एक ही है आपका एक अलग इकाई होना केवल आपकी धारना है पहचान की जंजीर बुद्धी पें चाकू जैसी होती है इसलिए काम वास्तुटता को काट कर देखना है जिससे आपके एक चीज और दूसरी चीज के बीच के अंतर करने की काबिलियत आती है अगर चाकूकट बिना कठनाई के चलाना है तो यह महत्वपूर्ण है कि वह जिससे काटे उससे चिपका नह रहे जाहिद है कि या चिपकने वाला चाकू अधी काम नहीं होगा मान लिजिए आप अपने के काटने के लिए चाकू का इस्तेमाल किया कल आप उसे मांस काटे हैं, परसों और फल काटे हैं, अगर इन सबी चीज़ों के कुछ अन्स चाकू से चिपके रहते हैं, तो कुछ समय बाद यह एक बेकार का अजार हो जाएगा, आपने ऐसा उन्हों बहुत शायद पहले भी किया होगा, अगर आप याज काटने के बाद आम याज सेब काटे हैं, तो सब का स्वाद प्याय जैसा लगने लगता है, यह चाकू काम के चीज़ से अधिक व्याद के चीज़ लगने लगता है, यह दूसरे सब्दों में कहा है, एक बार जब आपके बुद्धी की पहचान किसी चीज़ के सास्व जूर जाती है, तो यह उस पहचान से बंद जाती है, तब आपको दुनिया का पुरी तरह से विक्रीत अनुभाव होता है, एक बार की बात है, राजनीती कारणों से महान बादुशा अकवर को अपनी मास से अलग होना परा, तो उनके देख भाल के लिए एक औरत को रखा गया, जिसका अपना भी एक बेटा था, उस अरतन अकवर को अपना दूद पिलाया और बाद में उससे इसके लिए नाम दिया गया, उसका बेटा उम्र में अकवर से थोड़ा बारा था, तो कुछ गाम दिये गिये और एक छोटा राजा बना दिया गया, कई शालों बाद अकवर मशूर गरीब हो गया, जब वो 32 साल का हुआ, तो उसके मन में एक संदार विचार आया, उसने सोचा, चुकि बादसान और मैंने एक ही माह का दूद पिया है, तो हम दोने एक तरह से भाय भाय हुए, और चुकि मैं पहले पैदा हुआ था, तो मैं बारा भाय हूँ, आपके मन में इस विचार को अच्छे से बैठा कर वो अकबर के पास गया, और उन्हें वही कहानी सुनाई, देखो, हम दोनों भाय हैं, और मैं तुम से बरा हूँ, लेकि मेरी हालात देखो, मैं गरीब हूँ और तुम बादसाह हो, तुम मुझे इस हाल में कैठी सोड़ सकते हो, अकबर बहुत भावुक हो गए, उन्होंने उसका सौवत किया महल में रखा, और एक राजा जैसा समान दिया, लेकिन उस आदमी को महल और दरबार कर तोर तरीके मालूम नहीं थे, उसने कहीं बेकोफी भरी हरकते की, फिर भी अकबर कहते रहे, ओ मेरा बड़ा भाई है, हम दोनों उन्होंने एक ही मा का दूर पिया है, उन्होंने हर किसी से उसका अपने बड़े भाई के तरह परिचे कराये, कुछ दिनों तक यह सब चलता रहा, फिर उस आदमी को किसी काम से अपने गाउं जाने की जरूरत हुई, अकबर ने कहा, मेरे भाई जो गाउं तुमें दिये ग और तुम्हारे अपने एक छोटा राज्ये बने होगा, लेकिन उस आदमी ने कहा, अगर मैं देख रहा हूं कि तुम इतने निसफ़र इसलिए हो कि तुम्हारे आसपास तमाम वो दिमान लोग है, मेरे पास सलाह देने के लिए कोई भी नहीं है, इसलिए मैं सब कुछ खो अगर मेरे पास भी अच्छे सलाह कार और मंत्री होते, तुम्हारी तरह बरा समराज्य बना लेता, और तो और तुम्हारे पास विर्वल है, वो कितना होश्यार है, अगर मेरे पास उसके जैसा कोई होता तो मैं भी महान बादशा बन जाता, इस पर बड़े दिल वाले अक् तुम्हें मेरे बरे भाय के साथ जाना होगा, अक्बर ने बिर्बल को बुलाया और अग्या दी, तुम्हें मेरे बरे भाय के साथ जाना होगा, बिर्बर ने सोचकर कहा, जहां पना, आपके बरे भाय को मुझसे बहतर कोई मिलना चाहिए, मेरा बारा भाय क्यों नहीं, मैं अ कहां यह बड़ी अच्छी बात है उन्हें तुरंद बुलाओ अगरे दिन जब वह आदमी अपने राज्ये के लिए रवाना होने वाला था तब दर्बार में एक संदार विदाईश समारोह का आयोजन किया गया हर कोई वहां मुझूद था और इंतजाई कर रहा था कि वीबर कब अपने बड़े भाई को लेकर वहां आएंगे तब वीबर वहां अपने साथ एक बेल को लेकर पहुँच गया अकबर ने क्रोच से भरकर का क्या तुम मेरा और मेरे भाई का अफमान करने की कोशिश कर रहे हो ब्रिबर ने का नहीं जाना हपना यह मेरा बड़ा भाई है हम दोनों ने एक ही मा का दूद पिया है एक बार जब आपके बूदी किसी चीज के साथ अपनी पहँचान जोड लेती है तब आप उसी पहँचान के दैरे में काम करते है आप जिस किसी चीज के साथ पहँचाने जाते हैं आपके सारे विचार और भावनाय उसी पहँचान से प्रभावित होती है मान न लिज्ये कि अभी आप स्वयम को एक आदमी के तोर पर पहचानते है तो आपके सारे विचार और भावनाय उसी पहचान से पैदा होगी अगर आप स्वयम को अपनी राश्ट्रियता या धर्म से जो लेते हैं तो आपके विचार उन्हीं पहचानों से निकलेंगे आपके जो विचार और भावनाएं हैं ये कुछ हद तक एक पुर्वगरा को दर्शाते हैं वास्तों में आपका मन स्वेम ही एक तरह का पुर्वगरा है ऐसा क्यूं होता है? ऐसा इसलिए है क्योंकि मन सिमित जनकारी का अधार पर काम करता है और वास्तों में भेट करने वाले बुध्धी इसे संचाली करती है तो आपका मन जिसे चेतनिये तक पहुचने का स्वपान होना चाहिए था वो मामली अस्तर पर अंतेहिन ठोकरे खाता रहता है और कुछ मौके पर सीधे नरख की सीधी बन सकता है सीधे नरख की सीधी बन जाता है बुध्धी जिस पहचान के आसपास काम करती है उसे एहंकार कहते है पहले दी गई चाकू के मिसाल में वो हाथ जो चाकू चलाता है वो पहचान है और दुसरे सब्दों में यह आपकी पहचान है जो आपकी बुद्धी को चलाती है और तै करती है जब आप चाकू इस्तिमाल करते हैं तो उसका बस पहिना होना ही महतफूर नहीं है बलकि हाथ का इस्तिर होना भी जरूरी है बीना इस्तिर हाथों कि आप स्वयम को बुरी तरह से काट डालेंगे अधिक्तम मुझसे बाहरी पर इस्तित्यों के कारें पीरा और दुख से नहीं गुजरते उन पर बाहर से जो डाला जाता है वो बहुत ही कम होता है बागी सब स्वयम का पैदा किया होता है एक बाद जब आखी पहचान किसी ऐसी चीत से जूर जाती है जो आप नहीं है तो आपका मन एक्स पेस टेंड बन जाता है जिससे कोई रोक नहीं सकता अगर आपके मन को पूरा एक्सलेटर दबा के चलाया और फिर ब्रेक लगना चाहा तो यह काम नहीं करेगा लेकिन अगर आप स्वयम को हर उस चीत से अलग कर लेते हैं जो आप नहीं है जो आपके पहचान थी उसको अगर आप हटा लेते है तो आप देखिए कि दिमाग ब वह बस्त खाली रहेगा सभी मोनो वेगानिक हल चलो से मुक्त इससे ऐसे ही होना चाहिए लेकिन अब ही आप तमाम वेगान तमाम पहचानों से जूरे हुए है और साथ ही आप अपने मन को रोखना चाहते है यह बिलकुल कारगार नहीं होगा इससे फर्क नहीं पाता कि आप स्वयम को क्या समझते है जब मुर्टु आती है तो हर पहचान मीट जाती है अगर मनुस्य इससे स्वयम मीटाना सिख लेता है तो जीवन आनंद में हो जाएगा अगर मनुस्य इससे स्वयम मीटाना सिख लेता है तो जीवन आनंद में हो जाएगा अगर आप अपनी बुद्धी को किसी भी पहचान से नहीं उलजाते जैसे शरीर, लिंग, परिवार, योगिता, समाज, वंस, जाती, धर्म, समुदाय, रास्त्र, यहां तक की प्रजाती भी तो आप स्वभाविक रूप से अपनी परम प्रेकृति की तरफ अगरिसर होंगे, अगर आप ऐसा नहीं करते तो मृत्यू इससे भी इन सबको धुश्ट कर देगी, आपको इस बारे में संदेख करने की आविशकता नहीं है, अगर आप अपनी बुद्धिमता का इस्त अगर आप अपनी बुद्धिमता का इस्तिमाल करते हैं, अपनी परम प्रेकृतिक तरफ पहुचने की कोशिस करते हैं, तो उसे ज्ञान योग कहते हैं, ज्ञान योगी अपनी पहचान को किसी भी चीत से जोड़ने का खत्रा मोल नहीं ले सकती, अगर वैसा करते हैं, तो यह इस मार्ग पर उनकी यत्रा का अंत होगा, लेकिन दुर्भागेश से कम से कम भारत में ज्ञान योग के साथ कुछ ऐसा हुआ है कि इसकी प्यरवी करने वाले लोग कमाम चीजों में विश्वास करते हैं, मैं सारभोम आत्मा हूँ, मैं परम हूँ, मैं परमात्मा हूँ, वेगेरा, वे सब कुछ जानते हैं, बरमान की वेवस्था से लेकर अत्मा का आकार और लंबाय चुराय तक, उन्होंने ये सारी बाते किताबों में पढ़ी है, ये ज्ञान योग नहीं है, ये किसी चीज के बारे में आपकी जनकारी जो आपके लिए जीता जगता अनुभाव नहीं है, वो बस विशूत कच्र वो आपको सिर्फ उलजाता है, एक दिन की बात है, एक बैल मैदान में चर रहा था, चरते चरते हुआ घने जेंगर में चरा गया, कहीं हफतों तक ताजी हरी घास खाकर वो मोटा ताजा हो गया, एक दिन एक ऐसे बोठे सेर ने जो बरी मुश्किल से सिकार कर पाता था, उ उस पर कुद परा और मार कर खा गया, उसका पेट पुई तरह भर गया, प्रम्तिव्त होकर वो दहार उठा, कुछ सिकारी वहाँ पात से गुजर रहते, उन्होंने दहार सुनी, स्वर को धुन निकारा और उसे गोली मार दी, कहानी से सिक्षा, जब आप बकवास से लबालाब भरे हुए हो, आपको मुह नहीं खुलना चाहिए, चन लोगों के पास से ग्यान योग के मार को चनने के लिए ज़रूरी बुद्धी होती है, ज्यादा तर लोगों की भारी मात्रा में तयारी करने की आप सकता होती है, इसमें बहुत वक्त लगता है क्योंकि मन बरा मकार हो, वह लाकों तरह के भर्म पैदा कर सकता है, ज्यान योग को एक मात्र मार्ग के रूप में अपनी अध्यात्मिक सादना के हिस्ता बनाना एक वैवहारिक विकल्ब है, लेकिन यह किवास गिनने चुने लोगों के लिए ही है, बस एक घंटे के लिए बिलकुल अक्यले बैठिये, न पढ़िये न टिवी देखिये, न फ़न पर बात कीजिए, फिरिस किसी ज़र कोई संवाद मत कीजिए, कुछ भी मत कीजिए, बस इस बात पर गौर कीजिए, उस घंटे के दोरान आपके मन में किस तरह के विचा कीजिए के बारे में सुचते है, तो आपकी पहचान असर में आपके शरीर से है, अगर आपके विचारिस बारे में है कि आप दुनिया में क्या करना चाहेंगे, तो आपकी पहचान वास्तों में आपकी मन से है, दूसरी हर चीज इन दो पहलोयों के जटील मेरे से जुरी है यह आकलर नहीं है, यह बस इतना जाने का तरीका है कि आप जीवान के किस चरण में हैं, आप कितनी तेजी से विकास करना चाहते हैं, यह आपके चुनाओं पर निर्भर करती है बुद्धी को जागरुक बनाए, योग पद्धि के वर्गी करन के अनुसार मन को सोलोह आयामों में बाटा गया है, इन सोलोह को चार भागों में रखा गया है मन के अंतर करने वाले आयाम को बुद्धी कहते हैं, मन के संचे करने वाले आयाम यानि सिम्रिति को मानस कहते हैं, यह जनकारी इकठा करता है इसका जो तिसरा आयाम है उसे जागरुक्ता या प्रग्या या चीत कहते है यह बुद्धी और सिम्रिती से परहे है चोथे आयाम एहंकार के बारे में हम पहले बात कर चुके है इससे आपको अपने व्यक्तितु और पहचान का बोध होता है पहला आयाम बुद्धी आपके जीवन को चलाने के लिए अतियंत महत्तो फुर्न है आप एक इंसान और पेर में इसलिए शिर्फ इसलिए अंतर कर पाते हैं क्यूंकि आपकी बुद्धी काम कर रही होती है आप जानते हैं कि आपको दर्वाजे से होकर जाना है दिवार से नहीं क्यूंकि आपकी बुद्धी काम कर रही होती है भेद करने वाले इस आयाम के बीना आप इस थर्टी पर काम नहीं चला सकते अधिक जटील और प्रिस्क्रित अस्तरों पर बुद्धी ने मानो संस्क्रिती और सव्यता के विकास में असाधारन योगदान दिया है लेकिन हमाया दोर की समस्या आया है कि बुद्धी ज़रूरत से ज़्यादा महत्वपुर्ण भुमक्या निभाने लगी है अधिनिक सिक्षा ने मन के इस आयाम के पुरी तरफ से एक तरफा विकास को प्रोचसाहित किया है बुद्धी की प्रकृती हर चीज को विभाजित करने की है तो मानवाता थोक भार में विभाजित करने भेद करने और कातने की अत्रा पर चल परी है हमने हर चीज के टुक्ड़े कर डाले है, यहां तक की अदर्ष्य पर्मावनु को भी टुक्ड़े टुक्ड़े कर दिया है एक बार आपने इस बुद्धी को खुली छुट दे दी तो यह जीसे भी देखेगी उसके टुक्रे कर देगी यह आपको पुर्णतर किसी भी चीज के साथ नहीं होने देती हलाकी जिन्दगी चलाने के लिए बुद्धी एक शांदार साधन है लेकिन साथ ही यह एक घोर रुकावट भी है जो आपको जीवन के एकत्व का अनुभाव नहीं करने देती हम इस समस्या से कैसे निप्टे योग हमें इसका तरीका बताता है हमाय दोर में यह ने केवल एक करगार रन नीती है बलकि यह उस यत्रा से पलटने का हमारे लिए एक मात्र आवसर भी है जो हमें सीधे आत्म विनाश की ओर ले जाती हुई लगती है बुद्धी रुकावट इसलिए बन रही है क्योंकि आप उसे निरंतर मन के संचे करने वाले हिस्से में अपनी स्मृती में दुबवये रहते हैं आप इसे स्विम जाचिये आप पायेंगे कि हर चीज जो मन में आती है उसकी जरे उस जनकारी में होती है जो आपने अब तक की कठी की है वह जनकारी सचेतन या चेतन किसी भी रूप में कठी हुई हो सकती है किसी भी हाल में इसका बुनियादी तोर पर मतलब है कि आपकी बुद्धी निरंतर भूत काल में दूबी हुई है ऐसी आवस्था में कुछ भी नया संभव नहीं है और इसलिए बुद्धी ने अपना पैनापन खो दिया है और एक फंदा बन गई है अगर असपस तोड़ पर देखे तो दिमाग का संचय करने वाला हिस्सा बस समाज का कच्रे वाला डिब्बा है यह शिर्फ आपके द्वारा बाहर से जमा की हुई धर्नाओं का धेर है आपका जिससे भी सामना होता ह हो आपके दिमाग में कुछ नकुष ठुष देता है और आगे बढ़ जाता है अपने माता पिता अध्यापक दोस्त दुश्मन उपदेशक तिवी पर समचार पढ़ने वाला और हर कोई आपके पास कोई विकल्प नहीं होता है कि किस से गरहन करे और किस से नहीं जिस पल आ दिमाग में जैवाला आपके पास और दिमाघ में जानकार्यों की वर्शा के वाल आपके पास इंध्रियों के जरिये होती है जैसा कि हमने पहले देखा है आपकी इंद्रिया हमेशा सिर्फ तुलना द्वारा ही हर चीज को जानती बुझती है जहां भी तुलना होती है वहां हमेशा द्वेतता होती है मान लिजिए कि मुझे आपको अपना हाथ दिखाना है अगर आप मेरे हाथ को एक तरब से देखते है तो आप इसको दूसरी तरब से नहीं देख पाएंगे अगर मैं दूसरी तरब से दिखाता हूँ तो आप उपर वाला हिस्सा नहीं देख पाएंगे इसलिए इंद्रियों के जड़े इंसान की समझ हमेशा टुक्रों में बनती है यह आपको संपुर्ण का अभास दे सकती है लेकिन कभी संपुर्ण को समझ बुझ नहीं सकती जब आप अपनी बुझी को अपने मन के इस सिमित पिभाजित और संचित करने वाले आया में डुबो कर रखते है तो आपके दोरा जीवन के बारे में निकाले गए नतीजे पुरी तरह से विक्रित होते है लोग विचारों में जितना ज्यादा दूबे रहते है उतना ही आनद रहित हो जाते है यह दुर्भागय पुर्ण है मैं अस्पस्थ करना चाहता हूँ विचार अपनी आप में कोई समस्या नहीं है जिन लोग की सोच अस्पस्थ है उन्हें तो खुश रहना चाहिए दुर्भागय से कहीं लोग जितना ज्यादा सोचते है उतना ही ज्यादा हसने में असमर्थ हो जाते है समस्या केवल इतनी है कि उन्होंने अपनी भेत बुद्धी को इंद्रियों की समझ की सिमाओं का गुलाम बना दिया है लेकिन उसी बुद्धी को पहना किया जा सकता है अगर आप उसे अपने मन के एक और आयाम अपनी जागरुकता अपने चीत में दुबोकर रखते है सच्मुच भेद भाव करने वाली बनाना होगा अगर आप दिमाग की सहयता से अपनी परंप्रकृतिक तक पहुचना चाहते है तो आपको बुद्धी को सही माइने में सच्मुच भेद करने वाली बनाना होगा इसका मतलब हर चीज को अच्छे और बुरे, सही और गलत, उच और नीच, स्वर्ग और नरक, पवित्र और और पवित्र में बाटना नहीं है इसके बजाए इसका मतलब बस वास्त्वीक और काल्तनी के बिच भेद करना सिखना है तो आपके मन का भेद करने वाला आयाम मुक्ती या चमतकारी साधन बन सकता है यह चाकू की तरफ पहना हो सकता है सत्य को असत्य से काट कर अलग कर सकता है और आपको जीवन के बिलकुर अलग आयाम में पहुचा सकता है अपनी बुद्धी को समृत्ती और पहचान के जोले में रखने के बज़ाए उसी अपनी जागरूता की मयान में रखना चाहिए ऐसा करने पर यह जबर्दस्त साधन से हैजता से परम की ओर बढ़ सकता है अगर आप तनी हुई यह साधना अगर आप तनी हुई रशी पर चलते है तो आपके पास जागरूक रहने के लावा और कोई रस्ता नहीं होता अगर आपकी बुद्धी लगतार अच्छे और बुरे में से चैन कद ही है तो यह एक पुरूआ गरश्त बुद्धी बन गई है और जब यह दुनिया को अच्छे और बुरे में छाटने में व्यश्त हो तो आप सर्तिया रसी से गी जाएंगे उस रसी के साब्दिक अर्थ पर मत जाएए आप बस शरीर की हरकतों और हाव भाव में कुछ हद तक सर्तिक्ता लाने की कोशिश कर सकते हैं अगर आप हर्थ योग साधना करते हैं तो यह खुद बखुद होना चाहिए उदारें के लिए अगर आप हर्ष पर सीधी लाइन देखते हैं तो सेहज गतिक कायम रखते हुए उस लाइन के सीध में चलने की कोशिश किजिए यह खुद के प्रती सत्ताय के रहने के बारे म हैं अपने शरी के साथ ऐसा करके देखिए हर हरकत में हर भाव में सटिक्ता लाइए यह अपनी बुद्धी को जागरुकता में दुबोने का एक तरीका है जागरुकता ही जिवन्तता है वैसे जागरुकता शब्द से हमारा क्या मतलब है यह क्या दर्शाता है और इस तक हम कैसे पहुच सकते है सबसे पहले हमें यह अंतर समझना होगा जागरुकता मानसिक सतर्क्ता से नहीं है हम दिमार की सतर्क्ता कि वड़्या में खुत को काईम रखने में आपकी चमता बढ़ाती है यह सतर्क्ता उस मा вес मैंने में है जो ये कुट्टे में होती है आत्म संरक्षन के लिए उपयोगी न की आत्म विस्टार के लिए जागरुकता को यह इसी चीज नहीं है जो आप करते हैं आप यह जागरुकता है जागरुकता ही जिवन्तिता है आदुनिक समाज ने खुद को संकत में डालकर मन के जिस आयाम को पुरी तरह से अंदेखा कर दिया है वो है जागरुकता या चीत यह वह परगिया है जो सिम्रिती से पुरी तरह से बेदाग है यह मन का सबसे गहरा आयाम है और आपको सिर्ष्टी का धार से जूटता है जब आप इस आयाम के संपर्ट में होते है तब आप जावरुकता की उच अवस्था में होते है जो आपको पुरी तरह से सचेतन और साथ ही मस्त होने देता है और वो भी बीना किसी बारी उदिपन के जब आप चीट तरह पहुचना सिख लेते है तो आनन्द में होना बिलकुल सोभाविक है नींद, जागरीती और मृत्यू सभी जावरुकता की बस अलग-अलग अस्तर है मान लिज्ये कि आप उंग रहे है और किसी नाप को हिला कर जगा दिया बस एक पल में दुनिया वापस आ जाती है यह कोई छोटी बात नहीं है आपने एक पल में पूरे अस्तित्ट को फिर से रच लिया वह दुनिया जो आपके अनुभाव से गायव थी अचानक प्रकट हो जाती है साथ दिनों में नहीं बल्कि बस एक पल में आप यह कैसे जानते हैं कि दुनिया का अस्तित्ट है या नहीं शिर्फ अपने अनुभाव से उसका कोई दूसरा सबुत नहीं है तो जागरुकता वह चीज है जो इस अस्तित्ट को या तो पैदा कर सकती है या उसे मिटा सकती है यही जागरुकता का जादू है आप अपनी जागरुकता को अलग-अलग स्थरों तक ले जा सकते है जैसे जैसे आप इसे उपर और उपर उठाते हैं अस्तित्व के बिलकुल नए आयाम आपके अनुभाव में खुलते जाते हैं, ऐसी दुनिया जिनके बारे में किसी ने अपने सपने में भी नई सोचा होगा, आपके लिए एक जीती जागती वास्तिविक्ता बन जाती है, जब आप निंद में होते हैं, तब आपके लिए और मरे हुए इंसान के बीच जागरुकता का अंतर होता है, इसी तरह से जग हुए व्यक्ति और परबुद या आत्मग्यानी व्यक्ति के बीच भी एक फर्क होता है, परबुद आदमी भी सोता है, लेकिन उससे ने इतनी जागरुकता हासिकल ले होती है कि उससा कुछ हिस आईसा नहीं सोता इंद्रिया बंध हो जाती है शरी थोड़ा आराम कर रहा होता है लेकिन वाखी सब कुछ चलता रहता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जारुकता एक दुसरे अस्तर तक पहुच जाती है जारुकता सब को अपने साथ सामिल करने की प्रकिरिया है यह पूरे अस्तित्व को गले लगाने का तरीका है आप इसे कर नहीं सकते लेकिन आप सही माहल बना सकते है ताकि यह घटित हो जागरुक होने की कोशिस मत किजिए यह कारगार नहीं होगा अगर आप अपने शरीर, मन और उर्जा को सरी धंग से तालमेल में रखते हैं तो जागरुकता अपने आप खिलेगी आप जितने जिवन्त अभी है उसकी तुलना में कहीं ज्यादा जिवन्त हो जाएंगे जब आप नियंतर अपनी जादुकता के संपर्क में रहते हैं तब आपकी पहुच भौत्तिक से सुमतम आयाम आकास तक हो जाती है जैसा कि हमने पहले देखा बर्मान बस पाच तत्तो का खेल है जल, अगनी, धर्टी, वाईव और अकास स्रिष्टी बस इन पाच का खेल है हर व्यक्तिक के आज पास इन पाच वे तत्तु का थोड़ा आयाम होता है जबकि दूसरे तत्तु शरीर के अंदर होते है इस अकाशिय तत्तु का आवरन शरीर को चार और से घेरे रहता है आंतोर पर अठाय से किस इंस की दुड़ी तक चुकी अस्तत्त वी भौतिक ही है अतर इसमें भी जनकारी होती है आपके जिवन में जो भी चीज तिर्वता और गहनता के खास अस्तर पर होती है वो आपके चारो और मुझूद इस अकाशिय छेत में लिख जाती है जब आप अपनी जावरुकता का सचेतन अस्तर प्राप्त कर लेते हैं तो आपकी पहुच आपके शरीर के चारो और मुझूद अकाशिय आयाम तक और साथ ही धर्टी, सौर मंडल और पूरे बर्मांड की अकाशिय आयाम तक हो जाती है भारत और दुनिया के कुछ अन्य हिस्सों में प्राचिन लोगों ने बिना किसी आधुनिक टक्नीक के असधारन मात्रा में बर्मांड के बारे में ग्यानी कठा किया था यह सब हमारी बुधिमता के अकाशिय आयाम या चीदा काश आयाम के माध्यम से बतोरा गया था एक बार जब आप अपनी जारूता के संपर्क में होते हैं तब आपको कुछ भी हासिल करने की कोशिस नहीं करनी होती आपको कोई इच्छा करने या सपना देखने की जरूरत नहीं होती क्यूंकि आपके साथ जो सबसे अच्छी चीज हो सकती है वो स्वयम हो जाएगी योग की भासा में कहा जाता है कि जब आप इस आयाम तर पहुचना सिख लेते हैं तो समझ ये आपके चेतेने या इश्वर को दास बना लिया अब इश्वर आपके लिए कार्य करता है इसका ठिक ठिक मतलब है क्या है इसका मतलब है कि एक बार जब आप स्वयम को अपनी अनुवशिक और कार्मिक जनकारी की विवस्ता से दुर कर लेते हैं तब जीवन बोज रहित लचीला और आविश्वस्तिय रूप से सहिज हो जाता है इस आयाम यह आयाम पहचान से परे निसकर्सों से परे कर्म से परे और हर तरह के विभाजन से परे है यह अस्तित्व की ही बुधिमता है जिसमें जीवन बिलकुल सठिकता और सहजता सठिक वैशी घटित होता है जैसे इसे घटित होना चाहिए अगर आप मुलित्व के पल में जागरुक है तो आप मुरित्व के पड़े भी जागरुक रहेंगे इसका अभियास सोने के साथ किजिए निन्द कुछ हो नहीं बलकि अस्थाई मुरित्यू है हर रात को आपको एक जबरदर्स संभावना डी जाती है मुरित्यू के बाद के आयाम के बारे में जागरुक बनने के लिए आप इस परियोग को आज रात ही अजमा सकते है जब आप जागी हुई अवस्था से निन्द की और बढ़ते है उस चन जागरुक रहने की कोशिस किजिए ये अभियास बिश्टर पर लेक्टे हुए किया जा सकता है अगर आप निन्द में पहुचने से पहले जागे हुई आखरी पल में जागरुक रह सकते हैं तो निन्द का दोरान भी जागरुक रहेंगे आप देखेंगे कि ये काफी कठीन है तो ओ एक और चीज है जो आप कर सकते है अगर आप एलाम से उठने के आदि है तो ऐसा किसी धावनी के माध्यों से कीजिए कोई धून या कोई मंतुरोचार जो आपको आपकी जागरुकता की याद दिलाए आप इस समवंध को बनाने के लिए स्वयम को असानी से परिसिछित कर सकते है यह आपकी जागरुकता के लिए एलाम बन सकता है जाहिर है कि आप सो जाने के लिए एलाम को इस्तिमाल नहीं कर सकते लेकिन सच्चा यह है कि जब तक आप अपने शरी की पहचान को स्वयम से पुरी तर ऐसा लग नहीं करते जागने से सोने के और सचेतन होकर जाना सरल नहीं है जागने के वक्त के पहले पहल में यह देखिए कि क्या आप किसी चीज के प्रत्री जागरुक हो सकते है जैसे आपकी सांस या आपका शरीर यह चीज बाद में आपकी तब सहरता के रही जब आप सोने जाना चाहते है अगर आप जावरुकता के साथ जागना और जावरुकत अवस्था से सोते वक्त जावरुक रहना सिख लेते हैं तो आप मिल्ट्वी हीन हो जाते हैं इसका अर्थ है कि जब शरीत त्यागने कर समय आता है तब आप यह पूरी जावरुकता में कर सकते हैं उस पल के पास पहुचना ही आपके शरीर और मन के काम करने के तरीके को बदल देगा और आपके जीवन की गुनवता को अध्भूत थंग से परिवर्थित कर देगा विचारों से परे है प्रग्या या आपने कभी मधुमक्खी के छत्य को गोर से देखा है भले ही आपने कोई उनत इंजिनियरी कोर्स क्यों न किया हो मधुमक्खी के छत्य से फिर भी कुछ न कुछ सीखा जा सकता है या इंजिनियरी की एक शांडार मिसाल है या सत्मुच सबसी अच्छा अपार्टमेंट परीसर है जिनके बारे में आपने कभी कल्पना तक नहीं की होगी इससे बड़ी खुब्सूर्टी से बनाया गया होता है और किसी भी मौसम में आपने स्टाय थी कभी मधुमक्य के किसी छत्य को पेर से गिरते देखा होगा देखा है कभी अलांकि इसकी संदत्ना बड़ी ही अजबुत होती है लेकिन क्या मधुमक्या के दिमाग में इसकी इंजिनियरिंग की योजना होती है नहीं यह वो योजना उनके शरीद में होती है उनको बिल्कुल ठिक ठिक पता होता है कि क्या करना है क्यूंकि उनके सिस्टम में ही इसका खाका मौझूद होता है अध्यात्मी ज्यान भी हमेशा इसी तरह दिया जाता था विचारों से नहीं सब्दों से नहीं दर पीधी देती है यह एक प्रकार से प्रग्या का वैसा का वैसा संचार या डाउनलोड है एक बार जब यह डाउनलोड हो जाता है तो वह हर चीज जिसे आपको जाने की जरूरत है आपके भीतर मौजूद होती है जब आप अपने कंप्यूटर पर कोई खास संचार डाउनलोड करते है तो आपको यह नहीं समझना पड़ता कि यह कैसे काम करता है आपको संचार में लिखे हर संचार को पढ़ने की जरूरत नहीं होती आप एक बटन दबाते है और वह एक पुरा काम कर देता है दुस्ता होने लगती है मेरे अनुसार ज्ञान और प्रग्या के बीच अंतर है ज्ञान वास्तों में इक अठी की हुई जनकारी है सारी जनकारिया केवल अस्थित्व की भौतिक प्रकृति से संबंधित है जबकि प्रग्या एक जेवित बुधिमता है आप हो या ना हो या फिर भी म बीतर एक आंतरिक बुधिमता या प्रग्या है, जो रोटी की एक तुक्रे को इंसान में बदलने की छमता रखती है, इस सबसे प्रिश्तित मशीन का निर्मान, जिसमें मस्तिस्क भी शामिल है, इसे भीतरी बुधिमता से हुआ है, अभी आप बस अपने मस्तिस्क के एक तिलता और छमता वाला एक पुरा मस्तिक्स बना सकती है, वो कोई चीज एक बिल्कुल अलग तरीके से काम करती है, वो दारें के लिए मैं दिमाग से नहीं बलकि अपने सरीर की हर कोशिका से सुचता हूँ, मेरे विचार एक संगर्ठित, अतूत और एकरकृत प्रक्रिया है, इसमें काफी हद तक एक की करन है, क्यूंकि इसमें मेरा सब कुछ सामील होता है, मेरे मन में तब तक कोई विचार नहीं आते, जब तक मैं कुछ सुचना न चाहूँ, इन अस्तित्व में कभी कुछ भी अकारन नहीं हुआ, मानव समाज में ही चीजे बेवज़ा है, जीवन के इस अंस और जीवन के उस अंस के भी तुनला की जा सकती है, लेकिन उस बुद्धिमता के लिए, जो सारे जीवन को रच और चला रही है, न कोई कारन है, और नहीं कोई तुनला है, क्योंकि कुछ दूसरा है ही नहीं, आप यह नहीं कह सकते कि यह अभी ठिक जगह पर है यह हमेशा ठिक जगह पर होती है इसके लिए होने का कोई दूसरा तरीका नहीं है और योग का लक्ष बस यही है इस सीर में भरी जराश जनकारी से बर्मांड ये बुधिमता ये प्रग्या की तरफ बढ़ना लोग अक्सर बर्मांड की अनन्द प्रग्या के बजाए मानों मस इसक की समित बुधि को चुन लेने का कितना दुखत चुनाव कर डालते हैं मन से बस यह ख्यार निकालने की कोशिश किजिए कि विचार ही बुधिमता है एक परमानू से लेकर विशाल बर्मांड तक किस रिजन की संपुन प्रग्या संपुन प्रक्रिया प्रग्या की एक अभी वेक्ति है अभी आपके शरीर के अंदर एक संपुन प्रग्या की गोध में जानने के लिए पहला कदम यह पहचानना है कि जीवन का हर पहलू रेत के एक कंस लेकर पहार तक एक बुंद से सागर तक परमानू से बर्मांड तक आपकी छुद बुधि के तुलना में कहीं विशाल प्रग्या क्या भी रिखती है अगर आप यह कदम उठा लेते हैं तो जीवन आपसे बुलने लगेगा जैसा कि पहले कभी नहीं हुआ होगा एक बार की बात है एक दिन दो आईरिश आदमी लंदन के विशाले की बाहर सरकों पर काम कर रहे थे उन्होंने एक प्रोटेस्टन्ट मंत्री को उस तरफ आते देखा उसने अपना कॉलर उपर किया सिर जुकाया और चुप चाप विशाले में दाखिला हो गया उन्होंने एक दूसरे को देखा और कहा देखो एक प्रोटेस्टन्ट से और क्या उमीद की जा सकती है पेद उन्हों फिर काम में लग गया कुछ देर बाद एक यहुदी धर्म गुरू आया उसने अपनी गले में इस तरह मफल लेपे टका था कि उसका चेहरा भी साफ नहीं दिख रहा था वो भी छिपकर विशाले में घुस गया उसने इनको बहुत तकलीब हुई और उन्होंने दूखी होकर अपना सिर्ध हिलाया यह क्या हो रहा है जमाना बहुत खराब हो गया है एक धार्मिक आदमी विशाले में आखिर यह क्यूं हो रहा है कुछ दिर बाद वहां का स्थानिय भीशा पाया उसने भी इधर उधर देखा अपने चोगों को चारों लपेठा और विशाले में जागुसा अब एक ने दूसरे के तरफ मुलकर कहा वहां जरूर कोई न कोई लड़की बीमार होगी जिस पाल आपकी गहरी इस पहचान जो लेते हैं आप जीवन की समझ खो देते हैं अच्छे और बूर सही और गलत की सोच सब आपके दिमाग की उपज है उनका जीवन से कोई लेना नहीं है सौव साब पहले जो चीज नेतिक मानी जाती थी आज वह ऐसे नहीं हो गई है आप जिससे बहुत अच्छा समझते हैं आप के बच्चे उसे नफर करते हैं अच्छाई को लेकर आपकी सोच एक अस्तर पर जीवन के खिलाप एक पुरुवा गरह है जिस पल आप ने इस तरह से काम करती है कि आप कभी दुनिया को ऐसे नहीं देख पाते हैं जैसी वह है अगर आप चाहते हैं कि अधियात्मेक्ता आपके जीवन में आये तो सबसे पहली चीज जो आपको करनी होगी वह यह है कि अक्छे और बुर्य इन कठोर धनाओं को छोड़ना होगा आज दुनिया की सबसे बरी समस्या यह है कि बच्पन से ही इनसान के मन पर नितिक्ता की कठोर विवस्था ठोप दी जाती है आप जीसे भी अच्छा मानते हैं उससे सोभाविक रूप से पहचान जो लेते हैं आप जीसे बुरा मानते हैं उससे सोभाविक रूप से दूर भागते हैं एक चीज के प्रति यह अकर्शन और दुसरी के प्रति नफरत ही सभी सक्थ पहचानों का अधार है आपके मन की प्रकृति ऐसी है कि आपको जिस चीज से नफरत है वोही इस पर हावी रहती है ने तिक्ता का पाठ पधाने वालों ने पिढ़ोस से मानवता को बताया है कि बूरे विचारों से दूर रहो यह उसका विप्रित हासिर करने की अच्चुक रन्नीती है अब अगर आप खुद को इसे रोकने की कोशिश करते है तो तथा कथित बुरे कबारे में आपके मन में दिन रात विचार चलते रहते है आपके मन में और कुछ भी नहीं चलता नेतिक सेस्ठा की सोच इस दुनिया में इतने ज्यादा अमानविये कृतियों का कारण बन चुकी है जिन्हें अंदेखा नहीं किया जा सकता अधिकतर लोग जो यह मानते हैं कि वे अच्छे है उनके साथ रहना मुश्किल होता है इसके अलावा वे अपना अधिकतर जीवन उ उसके बारे में लगतार सोच रहे होते है किसी चीत से बचना उससे अजादी नहीं है ऐसी नेतिकता बहिसकार पर अधारित है जबकि दूसरी तरफ अधियात मिक्ता समावेज करने की भावना से पैदा होती है हमारी मनवाता की असली प्रकृति को इतना अधिक दबाया और विक्रित कर दिया गया है कि उसकी जगह नेतिक्ता को लाना पड़ा ताकि हमाएं जीवन में थोड़ी वेवस्था और समझदारी आ सके ऐसा इसलिए हुआ है क्यूंकि हमने अपनी मानवाता को सक्रिय रखने के लिए कुछ नहीं किया अगर आपकी मानवाता सक्रिय होती तो नेतिक्ता की बिलकुल भी जरूर्यत नहीं पड़ती नेतिक्ता एक इनसान से दुसरे इनसान तक समय, जगह, हालात और सुविधा के अनुशार हमेशा बदल जाती है लेकिन जहां कहीं भी मानवाता ने अपनी अभिव्यक्ति पाई है चाहे वो इतिहास का कोई भी काल रहा हो, कोई भी संस्क्रिती रही हो यह हमेशा से एक सी रही है और हमेशा रहेगी सतही तोर पर अपने मुल्यों, अचार, विचार और नेतिक्ता के लिहाद से हम सभी अलग-अलग हो सकते है लेकिन अगर आप किसी इनसान के भीतर गहराई में जाकर उसकी मानवाता को छूना जानते है तो पाएंगे कि हमें से हर कोई एक जैसा ही होगा नेतिक्ता थ्वपने के लिए आपको लोगों के साथ किसी तरह से सामिल होने की जरूरत नहीं है आपको बस निर्देश देने होते है अच्छे बनो, नर्मता से बोलो, अगर तुम गुसे से बोलोगे तो इसका भिष्ण परिनाम होंगे वगेरह अगर आप किसी व्यक्ति में मानुवता को जगाना चाहते हैं तो इसके लिए काफी ज़्यादा सगलंग्न होने की जरूरत होगी इसका अर्थ स्वयम को अर्पित करना होगा नेतिक्ता काम की होती है क्योंकि यह समाजीक व्यवस्था सुनिक्षित करने में सहायता करती है लेकिन यह आंतरिक विनाश ला सकती है चुकि अधिक्तर धर्मों दोरा निधारिक नेतिक्ता का कोई भी व्यक्ति पालन नहीं कर सकता अता अधिकतर मानवता निरंतर अपराद बोध शर्म और दर्ग की अवस्था में जीती है यह एक दुर्भाग्य पुन रुप से अपंग अस्तित्व होता है मानवता भी समाजिक विवस्था ला सकती है लेकिन इसके लिए किसी भी तरह के बाहरी दबाव की जरूरत नहीं होती दुनिया की परमुक धर्म जिन भातों को पाप कहते है आप उनकी एक सूची बनाई है और आप पाएंगे कि जीवित रहना भी पाप है अगर आप पैदा हो जाते हैं तो यह पाप है अगर आपको मासिक स्वान सत्राव होता है तो यह पाप है अगर आप संभोग करते हैं तो यह पाप है यह सब तो भूली जाएं अगर आप एक चोकलेट भी खाते हैं तो भी आप पाप कर सकते हैं चुकि पुरी जीवन प्रकिरिया ही पाप है अतर आप निरंतर अपराद बोध या दर की स्थिति में रहते हैं अगर लोग डर और अपराद बोध से इतने तुटे हुए नहीं होते तो दुनिया भर के मंदीरों, मस्जीदों और चर्चों में इतनी भीर नहीं होती अगर आप स्वभाविक रूप से प्रसन होते भर्द है कि आप अपने होने, अपने बैलोजी तक को लेकर श्रमिंदा है यहार जो आपको उसे धोने के लिए किसी पवित माने जाने वाले जगह पर जाना पड़ता है उलग हमेशा मुलियों, नेतिकतावों और अचाव इचार के विक्रिफ करने के तरीके धुन लेंगे लेकिन जब आप स्वभाविक रूप से प्रसन होते है तो स्वभाविक रूप से आप अपने आसपास हर किसी से अच्छा बर्ठाव करते है अधियात्मित्ता का मतलब जीवन से दूर जाना नहीं है इसका मतलब अंतरतम तक जीवन्त हो जाना है वो भी पुरी तरह से उम्र के साथ शरीरिक फूर्टी कम हो सकती है लेकिन अनन्द और जीवन्तता के अस्तर का काम होना जरूरी नहीं है अगर आपकी खुशी और जीवन्तता के अस्तर में कमी आ रही है तो आप किस्तों में खुदखुशी कर रहे है दुर भागेशे सबी तरह की विश्वास पर नालियों का अधियात्मित्ता कहा जा रहा है अधियात्मिक प्रकिरिया हमेशा से एक तलास एक खुज रही है विश्वास करने और खुजने के वीचे एक बहुत बड़ा फ़र्क है क्योंकि विश्वास करने का मतलब है कि आपने किसी ऐसी चीज़ को मान लिया है जिससे आप नहीं जानते जबकि धुन्दने का मतलब है कि आपको यह एहसास हो गया है कि आप नहीं जानते इससे बेहिसाब लचिलपन आ जाता है जिस पर आप किसी चीज़ में विश्वास कर लेते हैं आप अपनी जीवन प्रकिरिया में किसी हर्त कठोरता से ले आते हैं यह सक्ती सिर्फ सोच में ही नहीं होती यह आपके जीवन के हर पहलू में फैल जाती है और यह कठोरता ही दुनिया में असाधारन पीरा का कारण है मानों समाज हमेशा से लोगों को आंतरिक अनभाव का प्रतिभिम रहा है ऐसे इंसान त्यार रह करना जिन में अलचिलापन हो और जो अपने विश्वास और धर्नाव में अटके रहने के बजाए हर चीज को खुले दिमाग से देखने को त्यार हो निशित ही एक अलग किस्म के समाज का निर्मान करना होगा योग एक ऐसी पधिती है जो मेरे और लाखों लोग के जीवन ने बहुत शांदार तरीके से करगा रही है यह पुरी तरह से एक वेग्यानिक विधी है जिसका अधार आस्था या विश्वास में नहीं बलकि मानव शरीर तंद की गहरी समझ में नहीं थै और नहीं यह किसी आशावादिता की सरभावना से आता है इसका तर्क बिलकुल सिधा है अगर आपके पास अच्छा बीज है और आप उसके लिए अनुकुल वातावरन बनाते है तो वो है जरूर अंकुरित होगा आपको एकमात कामया करना है कि शरीर और मन के वतावरन को सही बनाना है आपको इसके अलावा कुछ और करने की जरूरत नहीं है इसमें किसी नेतिकता या गुड उपदेश किया अशकता नहीं है अगर आपकी मानवाता जा गई है तो आप एक अच्छे इंसान हो जाते है वे सभी चीजे जिन्हें दुनिया में नकरात्मक माना जाता है वास्तों में सिमाओं से पैदा होती है हम अपने उपर जो समित पहचान थोप देते है वही मैं और दूसरे में भेद अस्थापिच करती है विभारजन और अलगाव के इस डाइरे में ही सारी नकरात्मक ता और अपरात पैदा होते है इसलिए अस्थीन के लिए पर्यास करना सभी नकरात्मक प्रवितियों के विरूत एक बीमा है मानो जातिक रूप में मनवत्ता के जरूरत है जीवन को अजाद करने की न कि उसे नियंतित करने की सिमाओं से अजादी के और बढ़ना यही एक मात् मन एक कल्प व्रिच आपका मन पाच अलग अलग अस्थाओं में हो सकता है आपका मन निस्क्रिय हो सकता है इसका मतलब हुआ कि यह बिलकुल भी सक्रिय नहीं है यह शुरुवाती अवस्था में है अगर आप इसे उर्जावान बनाते है तो अब यह सक्रिय हो जाता है लेक अगर आप इसे और अधिक उर्जावान बनाते है तो यह एक लक्ष परकेंद्रित हो जाता है जब आप इसे और भी अधिक उर्जावान बनाते है तो यह सचेतन हो जाएगा और अगर आपका दिमाग सचेतन है तो यह जादू बन जाता है एक चमतकार बन जाता है तब यह प जिसके बुद्धी कुल बुला नहीं रही उससे कोई समस्या नहीं होती वो ठिक से खाता है और अच्छे से सोता है जो लोग बहुत अधिक सोते है ठिक से खा नहीं सकते और ठिक से सो नहीं सकते सरहिदेवाय लोग दुनिया के तथा कथित बुद्धी जिवियों की तुलना में अपने शरीर के सारे किरिया कलाप काफी अच्छी तरह से करते हैं उनके अंदर एक तरह की शांती होती है क्योंकि खलल और गरबड़ी पैदा करने के लिए आपको थोड़ी बुद्धिमता की जरूरत होती है एक निस्क्रिय मन मनुस्य की तुलना में जानव प्रेकिर्टी के अधिक निकत होता है जिस पहल आप थोड़ी उर्जा से भड़ते हैं मन शक्रिय हो उठता है लेकिन अक्सर या बिखरा रहता है कुछ लोग जब अधियात्मिक अभियाश की शुरुआत कर जबते हैं तो उन्हें मानसिक उतेजना के एक नए अस्तर का उनुभव हो सकता है अगर वे अनुकूला मतावरन में नहीं है तो हो सकता है कि वे उसे संभाल न पाए सिस्तम में उजएक ने स्तर से पैदा हुई मानसिक हल्चल को वे खलल समझ सकते हैं आजकर लोगों के अंदर एक मौनोविगार फैल रहा है उनमें हर नई चीत से दन्ने की प्रविर्टी होती है लेकिन वास्तों में वे बस निस्क्रियता से जिवन्तिता के बढ़े हुए अस्तर की वर जा रहे है जिन लोगों का मन बहुत बिखरा हुआ है जब वे अध्यात्मिक अभियाख शुरू करते है तो वे ऐसी एस्थिति में पहुशते है जहां मन का बिखराव कम हो जाता है लेकिन अब मन दमाडौल हो जाता है एक दिन वो इधर जाता है अगले दिन उधर जाता है हलाकि विखराव की तुलना में यह काफी बड़ा सुधार है क्यूंकि पहले मन हर पर दस जगों पर भटकता था अगर मन पहले ही दोलने वाला हो और उससे अधिक उर्जावान बनाया जाता है तो मन धिरे-धिरे केंद्रित हो जाता है इससे योग में हम एक निश्ट कहते है या पिछली अवस्था से कहीं ज्यादा अच्छा है लेकिन मन की उच्चतम अवस्था इसके सचेतन बन जाने की है यह अंतरों की दिश्टी सापका कंप्यूटर कार या अंतरित्स या नहीं बलकि मानों मन सबसे चमतकारी चीज़ है बसरते आप इसे सचे के लिए यह एक संघर्ष बन जाती है इसका कारण वास्तों में बस इतना है पहले इंसान या अपने मन को उस तरह से सोचने के लिए विवेस्थित कर लिया है जैसा वह चाहता है जबकि दूसरा अपनी ही हित के खिलाब सोचता है एक सुस्थापित और यह वस्थित मानों म मन को कल्प विक्ष करते है यानि मन चाहा वर्दान देने वाला पे इस तरह का मन होने पर आप जो भी मांगते है वह सकार हो जाता है आपको बस इतना करना है कि मन को उस हद तक विक्षित करे जहां यह एक कल्प्रिच बन जाए नरकि पागलपन का स्रोत जो मन अपनी चून संभाव से पैदा होने वाली निमपूनता है एक बार जब आपके विचार विवस्थित हो जाए तो आपकी भावनाएं भी विवस्थित हो जाएगी धीरे धीरे आपके उरजाये और शरीर भी उसी दिशा में विवस्थित हो जाते है हलाकि इन आयामों को आप जिस क्रम मे वो अलग हो सकते है आह यह इस पर निभय करता है कि आप किसके लिए तयार है आज के वस्त विक्ताओं के संदर्ध में अधिकतर लोग किसी भी तरह की विवस्था के लिए तब तक तयार नहीं होते जबते कि उन्हें इसके बारे में बौधिक अस्तर प्रेकिन न हो जाए अन करने और उससे प्रेकट करने की आपकी छमता अविश्वस्थ निये होती है आज आदनिक विज्ञान या साबित कर दिया कि संपुन अस्तित वस उर्जा का एक संपदन है एक अंतहिन कंपन विचार भी कंपन होते है अगर आप एक शक्ति साली विचार पैदा करते है और उ हमेशा खुद को सकार करेगा उससे घटिट होने के लिए यह जरूरी है कि आप नकरात्मक और आत्मगाते विचारों को सिलसिला पैदा करके अपने विचारों को अवरुध और कमजोर न बनाये आम तोर पर लोग नकरात्मक विचारों को दूर करने के लिए अस्था का सहा करा लेते हैं है एक लार जब आप एक सुचने वाला इंसान बन जाते है तब आपके मन में कही न कहीं संदेह जरूर उचते है आपका मन इस तरह का बना है कि अगर इस पलाब के सामने यहीं पर भेड़वान ही क्यों न प्रकट हो जाए आप उनّके सामने समर्पर नहीं करेंगे इसके बजाए आप इस बात का प्रिक्षन करना चाहेंगे कि वे सत्मुष भगवान है या नहीं अर्ष्था का एक विकल प्रतिबदता है आप जिसकी वाकी परवाह करते हैं उसे सकार करने के लिए अगर आप उसके प्रतिबद हो जाते हैं तो एक बार फिर आपके विचार इस तरह से विवस्तित हो जाते हैं कि कोई रुकावक नहीं रह जाती आप जिस तरह चाहते हैं उ क्या और फास्तर आपके भीतर विचार बरी अस्थानी तरह परभावित होने लगती है और एक बार जब ऐसे होता है तो आपकी इक्षा का सकाड़ होना एकस्व भाविक परिणाम होता है और जो वाकई है उसे स्रीर जित करने के लिए आपकी इच्छा पहले आपके मर में अच्छी तरह से असपस्ट होनी चाहिए क्या यह वही चीज है जो आप चाहते है इस बारे में सावधानी से विचार किजिए आपने अपने जीवन में कितनी बार सोचा मैं यही चाहता हूँ जिस बार आपने उस चीज को हासिल किया आपको लगा कि यह तो वह बिलकुल नहीं थी तो पहले इसकी खोज किजिए कि वह क्या है जो आप वाकई चाहते है एक बार जब वह असपस्ट हो जाती है और आप उससे अपनाने के लिए परतिबर्द हो जाते है तब आप उस दीशा में विचार की एक अनवरत प्रकिरिया पैदा कर देते है जब आप बीना दीशा बदले विचार के स्थिर परवाह कायम रखते है तब वह आपके जीवन में एक वास्ट विक्ता की तरह परकट हो जाएगा कुछ योगी प्रकिरिया ऐसी है जिनके दोरा आप बुधिमता के एक दूसरे आयाम को अश्पर्श कर सकते है जिसे चीत कहते है हमने पहले इसके बारे में जिक्र किया है कि यह स्मृति से दूसित नहीं है चीत की शक्ति हासिल करने को चीत शक्ति कहते है यह एक सरल और शक्तिसाली प्रकिरिया है जिसके माधियम से आप अपने भीतर स्रिष्टि के इस रोतक पहुच सकते हैं दिल और दिमाग का समी करन लोग अक्सर कहते हैं कि उनका दिमाग उन्हें एक दिशा में ले जाता है और दिल दूसरी दिशा में योग में जो बुनियादी तष्ट हम अस्थापित करते हैं वो है आप रक्ति के तोर पर एक इंसान है अकेले संपुर्ण प्रानी दिमाग और दिल अलग अलग नहीं है आप संपुर्ण एक है चलिए सबसे पहले यह समझते हैं कि किन चीजों को दिमाग और दिल कहा जा रहा है आम तोर पर आप अपने विचारों को दिमाग से जोड़ते हैं और अपनी भावनाओं को दिल से मैं चाहता हूँ कि आप इस बात पर सावधानी से और इमानदारी से गौर करें आपको एसास होगा कि आप जैसा सोचते हैं वैसाही मैसूस करते हैं लेकिन यह भी सच है कि आप जिस तरह से मैसूस करते हैं उसी तरह से सोचते हैं इसी कारण से योग में विचार और भावना को एक ही चीज के हिस्से की तरह शामिल किया जाता है इसे मौनो मै कोश या मानसिक शरीर कहते है आमतोर पर आप जिसे दिमाग कहते है वह विचार प्रकिरिया या बुद्धी है लेकिन वास्तों में मन के कई आयाम है एक तारकिक पहलू है और दूसरा गेहन भावनात्मक पहलू दिमाग के ज्यादा गेहरे आयाम को दिल कहा जाता है लेकिन योग में इस गेहन भावनात्मक दिमाग को मानस कहते है मानस सिम्रिटी का एक जटिल मेशन है जो भावनाओं को एक खास तरीके से चलाता है इसलिए जिस तरह से आप मेशुस करते है और जिस तरह से आप सुचते है दोने ही दिमार की गतिविधिया है यह बिलकुल सीधी बात है अगर मैं सोचता हूँ कि आप एक बहुत शांदार इंसान है तो आपके प्रती मेरी भावनाएं मधूर होगी अगर मैं सोचता हूँ कि आप एक बहुत घटिया इंसान है तो मेरी भावनाएं आपके प्रती बहुत बुरी होगी अगर आप किसी को अपना दोस्न बना ले तो फिर उससे प्रेम करने की कोशिस करना आपके लिए बहुत मुश्किल काम होगा हमें जीवन के आसान पहलूओं को मुश्किल बनाने की जरूरत नहीं है आप जैसा सोचते है वो ऐसा ही मेसूस करते है लेकिन आपको अपने अनभाव में विचार और भावना अलग अलग चीज़े लगती है ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है किनकी विचारों में एक तरह की अस्पस्टटा होती है और ये तुरंट पैदा होते है जबकि भावनाएं धीमी गती से बनती है आज आप सोचते है कि वो बड़ा संदाल इंसान है और आपकी भावनाएं मधूर है अचानक वो कुछ ऐसा करता है जो आपको अच्छा नहीं लगता और आप सोचते हैं कि वो बहुत घतिया इंसान है आतर विचात्वन्त आपसे कहता है कि वह बुरा है लेकिन आपकी भावना अचानक नहीं बदल सकती, वह संघर्ष करती है, अगर भावना अभी मधूर है तो अगले ही पल वह करवी नहीं हो सकती, उससे बदलने में वक्त लगता है, पलट जाने के लिए वह समय लेती है, इस समय बाद ही उनमें बदलाव आएगा, दिमाग और दिल के बीच इस टक्राव को पैदा करने का कोई लाव नहीं, भावना विचार का बस रसीला हिस्सा है, आप उसकी मधूरता का अनन्द ले सकते हैं, लेकिन यह विचार ही है, जापको हमेशा भावना को जन्म देता है, चाहे आप इसे माने या न माने, भावनाय पुरी तरह से स्थिर नहीं रहती, आपकी भावनाय भी बदलती रहती है, कभी इधर तो कभी उधर लेकि उनमें विचारों से का मुथर पृतुल होती है, चुकि उनके बदलने की गती धीमी होती है, और विचारों से कापित्ति होती है अत्र अक्सर एशा लगता है कि विचार और भावनाय अलग है लेकिन ये दोनों गंणा और गंणिक के रस्थ अधिक अलग नहीं होते हैं जारातों लोगों के अनुभर में विचार उतना तिरू नहीं होता जितनी की भावना आम तोर पर आप जितनी तिरूता से गुस्सा होते हैं उतनी तिरूता से सोचते नहीं लेकिन अगर आप एक बेहत तिरु विचार पैदा करते हैं तो वो भी आपको अभिभूत कर सकता है सिर्फ 5 से 10 फिर्दी लोग है उस किस्म का विचार पैदा कर पाते हैं जो इतना तिरुता हो की भावना की जरूरत न पड़े नबे फिर्दी लोग केवल गहरी भावना पैदा कर पाते हैं क्यूंकि उन्होंने दूसरी दिशा में जरूरी कोशिस नहीं की होती लेकिन ऐसे लोग भी है जिनके विचार बहुत गहरे होते हैं उन्हें भावनाय ज्यादा नहीं होती यह बहुत गहन चिंतन करने वाली होते हैं बहतर यही होगा कि आप अपने अंदर दो विप्रीत धूर पैदा न करें यह खंदित मान सकता और ग्रिह यूत पैदा कर सकता है विचार और भावना अलग नहीं है एक रुखा है दूसरा जसीला है दोनों का अनंद लिजिए ज्यान मार्ग बनाब भक्ति मार्ग योगिक संस्कृति में शिव शब्द के दो पहलू है एक अस्तर पर इस शब्द का मतलब है वह जो नहीं है हर चीज जो स्रिष्टि में मौजूद है वह वह जो नहीं है से आई है अगर आप आसमान की तरफ देखते है तो आप तमाम खोगोलिये पिंदो और टारो को पाएंगे लेकि उनके बावजुद वहां अथा खालिपन की मौजूदगी सबसे विशाल है अभी इसी खालिपन इसी सुन्यता की गोत में ही इस संपुन स्रिष्टि का निर्टे हो रहा है इस सुन्यता को ही जो स्रिष्टि का धार है शिव कहते है शिव कहते है योगिक संस्कृति में शिव का दुसरा पहली आदि योगी का यानि पहले योगी का है उन्हें ने ही योगी के अविश्वस्निय विज्ञान के द्वारा मानवता के लिए खोले है योगिक संस्कृति शिव के हर चीज के अधाय होने से लेकर शिव के पहले योगी होने तक अखंड तरीके से बढ़ती गई है इस तरह से शिव को मूर्थ देकर शिव बनाया दिया गया इसमें क्या इसमें कोई विरोधा भ्यास है बिल्कुल भी नहीं क्यूंकि एक बार जब योग यानी परम एकत्व हो जाता है तब परम सत्य और उसका अनुभाव करने वाले के भी कोई अंतर नहीं रह जाता इस तरक्यनुसाद योग संस्किति परम अवस्थातर पहुशने के दो तरीके परदान करती है सब कुछ बन जाना या कुछ नहीं हो जाना जनने ज्यानी यानी ज्यानी का मार्ग सब कुछ बन जाना या कुछ नहीं हो जाना जानने यानि ग्यान कमार या समर्पन यानि भक्ति कमार अगर आप सीव भौतिक से आयाम अगर आप सीव या भौतिक से पड़े के आयाम को अनभव करना चाहते है तो आप या तो उन नियमों से समझावता कर ले जो भौतिक से पड़े के दारे को संचालित करते है या आप इस आयाम में विसरजित हो जाए क्योंकि इससे भौतिक को संचालित करने वाले नीमों से अजादी मिल जाती है अगर आप उस पहार की चोटी को अनभव करना चाहते है तो आप या तो स्वयम को उस उचाई तक ले जाए या फिर बस उसके प्रति साधा से नतमस्तक हो जाए यही दो बुन्यारी तरीके है वरना कोई मिलन संभव नहीं है ग्यान के माध्यम से आप वो जो नहीं है से आमने सामने मिलने की आकांचा रखते है जबकि भक्ति के माध्यम से आप अपने सिमीत और कठोर व्यक्तितु को मिटाने का पर्यास करते है और एक अधिक लचिली अवस्था की ओर बढ़ते है जहां आप अपनी पसंद और पसंद ही आपके व्यक्ति तो क्या धार है मनुष्य की एक छाओ की अंतहिन प्रकृति जीवन की असीम प्रकृति के लिए चाहत कि अभी व्यक्ति है असीम और सुनने बस एक ही वास्थ विक्ता की सकरात्मक और नकरात्मक अभी व्यक्तिया है भक्ति का मतलब है कि अपने पसंद और नापसंद लगाव और विवरक्ति के दुख्त को खत्म कर दिया है इसका मतलब है कि आप आपके लिए ठीक है और ठीक नहीं है कि कोई वस्ति तु नहीं रहा आपके लिए हर चीज ठीक है जब यक्त भक्त कहता है इस्वर हर जगह है या हर चीज इस्वर है, तो वास्ता में वो कह रहा है, यह हर चीज ठीक है इस तरह वो सिरकार भाव की ग्यान अवस्था में पहुच जाता है, तो रुपांतरन कारी और मुक्तिदाई होती है भागती सब कुछ अपने साथ समिट लेने वाली, सब कुछ सामिल कर लेने वाली होती है यह भेयत भाव नहीं करती है, परम सत्ते की प्रकृती भी यही है पराजिन काल से ही भागती को सबसे महतो पुर्व मार्ग की तरह माना गया है क्यूंकि यह सबसे जल्दी पहुचाने वाला मार्ग है, लेकिन इसमें कई गढ़े और फंदे है ग्यान का मार्ग कठी ने, लेकिन यह खुली आँखों से चलने वाला मार्ग है जबकि भागती बन आँखों से चलने वाला मार्ग है ग्यान मार्ग पर हर कदम जो आप लेते हैं आगे या पीछे आप जानते हैं कि आप कहां जा रहे हैं भक्ती मार्ग पर आप अपने मुक्ति की वर बढ़ रहे हैं या आप गड़े में गिर गया हैं आपको कोई भनक नहीं होती आम तोर पर ज्यादा तो लोगों में भावना विचार से अधिक तिवर होती है इसी कारण से किसी दूसरे मार्ग की अपैच्छा भक्ती को अधिक गरीमा परदान की गई है लेकिन बीना सही समच और बुद्धिमानी के भक्ती मार्ग पर चनला हर तरकी भरम की ओर ले जाता है भक्ती तरक की दुएत प्रकृति से पड़े जाने का साधन है लेकिन तरक से पड़े जाने के बजाए भक्ती तरक को पुरी तरह से नकारने लग सकता है तो भक्तिक की तरल अवस्था में जाने से पहले तर्क के एक स्थिर अधार पर खरे होना महतोपूर्ण हो जाता है इसके विप्रित कई लोग मानते हैं कि तर्किक डायरों में भक्ति का कोई अस्थान नहीं है लेकिन यह सच नहीं है तर्क असल में काटने का और समझने का साधन है अगर आपका तर्क कुलहारे की तरह है तो जब आप किसी चीज पर गौल करते हैं तो वह कटकर दो तुकरे हो जाएगी लेकिन अगर आपके तर का चाकु बहुत पेनी धार का है तो आप किसी चीज को जटके से ऐसे काट सकते हैं फिर वो चीज फिर भी साबुत जैसे दिखे जब एक कोशल तलवार बाज पेर को काटने के लिए अपनी तलवार का इस्तमाल करता है तो कहा जाता है कि पेर को भी पता नहीं चलना चाहिए कटने के बाद भी उसे वैसे ही खरे यहना चाहिए अनकटे पेर की तरह अगर आपकी बुध्धी इतनी पेनी हो जाती है तो आप पाएंगे कि भक्ती आपके तड़ के साथ बिलकुर तालमिल में होती है भक्ती बहुत सुंदर, मगन करने वाली, परमानंद देने वाली हो सकती है लेकिन ग्यान की अस्पस्ता के बीना यह ठाहराव की ओर ले जा सकता है दुसरी तरफ भावनाव के बीना अध्यात्मिक अभ्यास बंजर, रूखे, बेजान बन सकते है बिन भक्ती के अस्पर्श के आपका ग्यान बाल की खाल निकलना बन जाता है जैसा कि मैंने पहले कहा है, अगर आप पहार की चोटी कौन भौ काना चाहते है तो या आप तो स्वयम को उस उचाई तक ले जाए या फिर उसके प्रती स्राधा से नत्मस्तक हो जाए भक्ती जानता है कि अगर आप उपर चद्ने में सफल होगे तो भी आपको चोटी की बगल में खारा होना होगा लेकिन अगर आप घाटी बन जाते है तो आप पूरे भर्मान को माफिश आता हूँ तो आप पूरे पहाड को अपनी गोद में ले लेते है योग का नशा ऐसा कहा जाता है कि आदू योगी शीव सुम्रस यानि चंद्रमा का नशीला रस पीते थे उन्होंने बस चंद्रमा की कीनों के साथ तत्तु को आत्मसाद कर लिया था और हमेशा उसके नशे में धूत रहते थे योगी सुक के खिलाफ नहीं है लेकिन वे छोटे मुटे सुक से संतुस्त होने को तयार नहीं बस इतनी ही बात है वे जानते हैं कि अगर आप एक गिलास शराप पीते हैं तो आपको बस थोड़ा नशा होता है लेकिन अगली सुबह आपके सीर में दर्द रहता है योगी इससे संतुस्त नहीं होते नशे का आनन उठाने के लिए आपको नशे में होते हुए भी पुरी तरह से सतर्क होना होगा मैं कभी कोई नशीला पदार्थ नहीं चुआ है लेकिन अगर आप मेरी आँखों में देखे तो पाएंगे कि मैं हमेशा मद्धोस होता हूँ योग विज्ञान आपको यह सुख परदान करता है सिर्फ नशे में होना ही अंतिम लक्ष नहीं है यह आनन में आवस्था पीरा के डर को निकाल देती है परमानन की इस और निये आवस्था में आत्मस्रक्षा की कोई चिंता नहीं होती यह व्यक्ति को इस तरह से होने और काम करने में सक्षा बनाती है जो कभी कभी दूसरे को अती मानविये लग सकता है जब आत्म स्लक्षा खो जाने के चिंता आपके मन से पुरी तरह से निकल जाए तब ही आप जीवन की खोज करने की हिमत करेंगे वरना आप उससे सिर्फ बचाना चाहेंगे एक बार जब आपके जीवन से पीरा का दूर हो जाता है तब आप किसी भी स्थिती में बेहिचक कुच सकते है अगर आपको शास्वत नरक में भी जाना परे तो आप वहाँ खुशी खुशी चले जाएंगे क्योंकि आपकी अंदर पीरा का खोड़ डर नहीं है जब हर के स्वर्ग जाने की बात कर रहा था तब गौतम बुद्ध ने कहा आप लोग कहते हैं कि स्वर्ग में सब कुछ अच्छा है तो फिर मैं वहाँ क्या करूँगा मैं नरक चला जाता हूँ और दुसरों की सहयता करने के लिए कुछ करता हूँ किनकि वैसे भी मुझे कोई पीरा नहीं हो सकती जग तक दुख तकलीफ का डर बाना रहता है आप जीवन के अर्धिक गहरे आयामों को खोजने की हिम्मत नहीं करेंगे सिर्फ इस शरीर को सुरक्षा की ज़डूरत होती है आपके बेर तक किसी और चीज को सुरक्षा नहीं चाहिए अगर आप वे ढरनाएं दर्शन और विश्वास छोड़ देने को तयार है जिन से आपको अभी लगाव है तो आप अगले ही पल अपने पुरे जीवन को फिर से रच सकते है प्रेम मंत्र प्रेम के बारे में आपका क्या कहना है क्या बीना शर्ट प्रेम जेसी कोई चीज होती है क्या यह दो इंसानों को बिच सचमुच हो सकता है ऐसे सवाल अक्सर पूछे जाते है एक दिन संकरन पिले एक पारिक में गय उन्होंने पत्थर की एक बेंच पर एक सुन्दर यूति को बैठे देखा यूई भी उससी बेंच पर बैठे गया कुछ मिनिटों के बाद वे उसके पास आ गये वो दूर्ट किसग गई नोने कुछ मिनिट इंतिजार किया और फिर उस यूति के और पास आ गयя वो फिर इस्षर दूर्ट किसग गई जब उन्होंने फिर ऐसा किया तो बेंच के बिल्कुल किनारे पर आगे ये उसको एकदम करीब आगर अपनी बाहा उसके गले में डाल दिया यूती ने उनका हाथ धकेल दिया तब एक घुटने के बल बैठ गया एक फुल तोरा और उसे यूती को देते हुए का I love you मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ जितना मैंने अपने जीवन में आज तक कभी किसी से नहीं किया सुर्यर दूब रहा था उनके हाथ में फुल था उन्होंने उससे प्रेम यसना के देश्ती से देखा सबसे बढ़कर माहौल बिल्कुल सही था वो फिढ़ल गई उसके बाद प्रकेटी ने अपना रंग दिखाया और दोनों एक दूसरे के साथ गुल मिल गए शाम रात में गहरा गई संकर पिलाए अचानक उटखरे हुए और बोले रात के आठ बजगे है मुझे जानना होगा वो बोले क्या अभी तुमने तो अभी कहा था कि तुम मुझसे इतना प्यार करते हो जितना किसी और से नहीं करते हाँ बिल्कुल है कि मेरी पंतनी इंतिजार कर रही होगी आम तोर पर हम उन दैरों में रिष्टे बनाते हैं जो हमारे लिए आराम दे और फैदे मंद होते हैं लोगों को शदीरिक मनोवेगानिक भावनातमक आर्थिक या समाजिक जरूरते पूरी करनी होती है करनी होती है इन जरूरतों को पूरा करने का सबसी अच्छा तरीक्या है लोगों से यह कहना आई लव यह तथा कथी प्रेम का एक मंत्र बन गया है खुल जा सिम सिम इससे बोलकर आप जो चाहे पास सकते हैं प्रेम एक गुन है एक यह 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 इसी चीज नहीं है जिसका किसी दूसरे के साथ कोई लेना देना है हम जो कुछ भी करते हैं वह किसने किसी रूप में कुछ जरूरते पूरी करने के लिए होता है अगर आप यह समझ आते हैं तो संबब है कि आपके अंदर प्रेम एक स्वभाविक गुन की तरह उपजे लेकिन आप खुद को यह विश्वास दिलाने का धोखा देते रह सकते हैं कि आपने जिन रिष्टों को अपनी सुविधा अराम और खुशाली के लिए बनाया है वे असल में प्रेम के रिष्टे हैं मैं यह नहीं कह रहा कि उन रिष्टों में प्रेम का उन भूर बिलकुल नहीं होता लेकिन वो कुछ हद तक ही होता है तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कितनी बार प्रेम की घुशना की गई है अगर कुछ उमीदे और जदूर्ते पूरी नहीं हुई तो तीजे बिखर जाएंगे, यह वास्तर में परस्पर लाव योजना बन गया है शर्ते पर प्रेम और प्रेम जैसी कूफ चीज नहीं होती, शर्ते होती है या प्रेम होता है आप जब प्रेम की बार करते है तो इसने बीना शर्त कहीं आना होगा बिना शर्ट का ही होना होगा जिस पल कोई शर्ट आ जाती है उसी पलियर बस लेन दिन बन जाता है हो सकता है कि यह सुविधा जनक लेन दिन हो हो सकता है कि यह एक अच्छा इंतिजाम हो लेकिन वो आपको त्रियुक्ति नहीं देगा या वो आपके एक दूसरे आयाम में नहीं ले जाएगा वो भस सुविधा के लिए होता है प्रेम का सुविधा जनक होना जरूरी नहीं है ज्यादा तर समय यह सुविधा जनक नहीं होता इसकी किमत जीवन से चुकानी पड़ती है आपको इसमें खुद को दे देना होता है अगर आपको प्रेम में होना है तो आपको होना नहीं चाहिए अंग्रेजी की कहावत falling in love बहुत सटीक है आप प्रेम में चढ़ते नहीं है आप प्रेम में खड़े नहीं होते है आप प्रेम में उड़ते नहीं है आप प्रेम में गिरते हैं आपको कुछ न कुछ गिरने चाहिए या पिघल्ट ना चाहिए ताकि दुसरे के लिये जगह बन सके लेंदेन और प्रेम संबंद में अंतर होता है जरूरी नहीं कि प्रेम संबंद किसी खास इंसान से हो आप जीवन के साथ ही शांदार प्रेम संबंद रख सकते हैं आप क्या करते हैं और क्या नहीं करते हैं यह आपके आसपस के हालात के अनुसाद होता है आप हमारे किरिया कलाब हमेशा बाहरी परस्थितियों की मान के मताबिक होते हैं लेकिन प्रेम एक आंतरिक आवस्था है, आप अपने भीतर कैसे है वो निश्य ही बिना सर्थ का हो सकता है, प्रेम के किरिया कलाब समय के साथ उबाव और तनावपुन बन सकते हैं, आपको एहसास होना चाहिए कि प्रेम कोई ऐसी चीज नहीं है, जुआप करते हैं, प्रेम आपके होने का तरीका है, साधना, प्रेम कभी दो लोग के बीच नहीं होता, यह आपके भीतर होता है, और आपकी अंतरिक्ता को किसी दूसरे व्यक्ति या चीज का गुलाम होने की जरूरत नहीं है, इस पंदर मिनट के लिए जमा कर देखिए, जाकर किसी ऐसी चीज के लगता है, या एक पथर या एक कीरा, कुछ दिनों तक इसे लगतार कीजिए, कुछ दिनों बाद आप आएंगे कि आप उससे भी उतनी प्रेम से देख सकते हैं, जितना कि अपने पत्ति या पत्नी या मा या बच्चे को देखते हैं, शायद उस कीरा को इसका पता नहीं हो पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर आप हर चीज को प्रेम से देख सकते हैं, तो आपकी अनुभव में साही दुनिया खुबसूरत हो जाती है, भक्ती एक अनूठा आयाम, अधिकतर लोग सब्धानी से जीते हैं, वे अपने प्रेम और खुशी को थोड़ी आत्रा में तौल कर बाहर लाते हैं, क्योंकि वे डर्टे हैं कि कहीं ये खत्म न हो जाए, जीवन जीने का सबसे उधार तरीका है, अपने जीवन को सारी सिमाओं से परे चरम पर जीना, ताकि वो सारी दुनिया के सामने मिशाल बन जाए, अगर आप इतने कंजूस हैं कि आ आप कंजूस नहीं हैं, आप जूस से भड़े हैं, भक्त वह व्यक्ति है जो जीवन को जितना हो सकी अधिक सधिक अंभव करना और खोजना चाहता है, भक्ति जीवन की चीरफार नहीं है, बलकि या पुर्ण रूप से समावेक्स करना है, भक्ति प्रेम संबंध नहीं है, बलकि या बावलापन है, प्रेम खुद ही दिवाना होता है, लेकिन उसमें थोरी भहुत अक्लमंदी बची रहती है, आप उससे फिर भी लोट सकते हैं, भक्ति में अक्लमंदी का लेश मात्र भी नहीं होता, उससे बाहर आने का कोई तरीका नहीं है, भक्तों के पास जीव अब आप ही तै किजिए कि मुर्ख कौन है, जब मैं कहता हूँ भक्तितों मैं साध्धा या विश्वास की बात नहीं करता, विश्वास बस नेतिकता की तरह है, जो लोग किसी चीज में विश्वास करते हैं, उन्हें अक्सा लगता है कि वे दूसरों से बहतर है, जिस पहल अब किसी चीज में विश्वास करते हैं, तो बस इतना ही होता है कि आपकी मुर्खता को आत्मिश्वास हासिल हो जाता है, आत्मिश्वास और मुर्खता के मेल बारा खतरनाक होता है, लेकिन आम तोर पर ये साथ साथ होते हैं, अगर आप अपने आसपास के दुनिया को दे का नहीं है विश्वास इस समस्चा को दूर कर देता है यह आपको जबरदस्त आत्म विश्वास दे देता है लेकिन आपकी मुर्ठता का इलाज नहीं करता भक्ति कोई क्रिया कलाप नहीं है या किसी एक या दूसरी चीज के प्रति नहीं होती भक्ति किसके प्रति है या महतो पुर्ण नहीं है बस इतना ही है कि भक्ति में आप अपने भीता सारे विरोथ विसरजित कर देते है ताकि चितन्य सांस्वा की तरह असानी से बैश सके इश्वर कोई ऐसा नहीं है जो वहां उपर बैठा हो वह आपके जीवन वे हर पल मवजूद एक जीवन शक्ती है भक्ती आपको उसके प्रती जागरुप बनाती है एक बार की बात है एक कैथलिक परिवार के घर में परिवार का मुखिया रात के खाने के वक्त टेबल पर आया खाने के तरफ देखा और हमेशा के तरफ भुन भुनाया और अपनी पत्नी और आस पास के हर चीज को कोशने लगा जब कोशना पूरा हुआ और सब अपने जगों के बैठे गए तो वो भी बैठा प्रात्ना करते हुए बोला है इस्वर आज के भोजन और टेबल पर मुझूद सारी संदार चीजों के धन्यवाद वो पांच साल की एक लड़की नर्मता से बैठी हुई थी आपने देखा हुए कि पांच साल के बच्चों के लिए हमेशा एक तकिया या कुशन खुर्सी पर राखा जाता है ताकि वे टेबल तक पहुच सके लेकिन फिर भी वे प्लेट तक वाकवी कभी नहीं पहुच सकते तो उस पांच साल की लड़की ने जिसकी गदन तक टेबल थी सिन उचा करके कहा देडी क्या इश्वर हमेशा हमारी सारी प्रत्थनाय सुनते है उसके अंदर का इसाई परंतरन जागोठार कहा हां क्यों नहीं हम जितने भी प्रत्थनाय करते है वो हमेशा उन्हें सुनता ह है तब वो लड़की कुर्सी में थोड़ा नीचे धस गई क्यूंकि वह विचारों में डूब गई थी कुछ दिर बाद उसने सिरह लाकर कहा लेकिन डेडी क्या वो दूसरी बाते भी सुनता है जो हम कहते हैं हाँ हमाई जीवन के हर पल इश्वर हर चीज को सुन और देख रहे हैं जो बाते भी सुनता है जो हम कहते हैं और करते हैं तब वो फिर थोड़ा नीचे हुई और पुछा डेडी तब यकिन बाते पर विश्वास करते हैं मुझे बताईए भवान को किस पर विश्वास करना चाहिए आपकी प्रात्ना पर या आपकी गालियों पर वो जरूर पूरी तरह से भ्रमित हो गया होगा उसने हर मान ली होगी चुकि हम जीवन के सबसे सुक्ष में पहलियों को भी वैवस्थित या संस्थागत बना देते हैं जब हम ऐसी कोई चीज कहते हैं जिसके हमारे लिए कोई माइने नहीं होते जो हमारे भीतर वाकि ये आग की तरह नहीं जलती तो एक जूट बोलने के समान है तब चुप रहना वास्तों में बहतर होगा हम हमेशा उनकी नकर करने की कोशिश कर रहे हैं जिन्हें हम अपना माग दर्शक और आदर्स मानते हैं जब किसी ने 2000 साल पहले कुछ उसी तरह की चीज करी तो वह उसके लिए करगार होई क्योंकि उसके हृदय में उसके लिए जुआला था वह उस सत्य की वज़ा से करगार होई जो उसके भितर प्रजवलित था नकी उसके बोले हुए शब्दों की वज़ा से भक्ति कोई ठंदी या उत्सा होने चीज नहीं है भक्ति कोई ठंदी या उत्सा हिन चीज नहीं है यह कैरों के लिए नहीं है यह आग है भक्ती जलाती है अक्का महादेवी करीब 900 साल पहले दची महारत में कुछ अक्का महादेवी नाम के एक महिला तपस्वीनी रहती थी अक्का शीव की भक्त थी अपने बच्पन में ही उन्होंने शीव को अपना प्रेमी अपना पत्ती मान लिया था उनकी लिए यह सिर्फ एक विश्वास नहीं था बल्कि एक जीती जागती हकीकत थी एक दिन राजा ने इस सुन्दर स्थ्री को देखा तैक कर लिया कि वो उसे पत्नी बनाएगा अक्या ने मना कर दिया लेकिन राजा अपनी जीत पर आ रहा था और उसने उनके मातापिता को धमकाया तो यह मान गई अक्या ने उससे शादी तो कर ली लेकिन राजा को कभी अपने पास फटकने नहीं दिया और उनको लभाने की कोशिस करता तो हमेशा यही कहती शीव ही मेरे पत्ती है समय बितने के साथ राजा के धहरिये जवाब देन लगा वो पागल हो उठा और एक दिन जवदस्ती पर उतार आया अक्या ने फिर इंकार कर दिया मेरे एक और पत्ती है उनका नाम शीव है वह मेरे पास आते हैं और मैं उनके साथ रहती हूँ मैं तुम्हाय साथ नहीं रह सकते विकिन होने एक और पत्ती होने का दवा किया तो उन पर मुकादमा चलाने और साजा सुनाने के दर्वार में लाया गया अक्का ने सब की मुझूदगी में का मेरे लिए रानी बनने के कोई माइने नहीं है मैं यहाँ से चली जाओंगी तब राजा ने देखा कि यह बड़ी असानी से हर चीज छोड़ कर जा रही है तो उसने अपने प्रतिस्था बचाने के लिए अंति पर्यास्म का तुम्हें जो कुछ भी पहना है यह गहने यह कपरे सब मेरे है यह सब को यहीं छोड़ दो चली जाओंग यह सुनकर भर पार मक्का ने अपने सारे गहने उतार दियो सारे कप्रे भी उतार दिया और निर्वस्थ होकर वहां से चली गए उस दिन के बाद से उन्होंने कप्रे पहने से इंकार कर दिया हलांकि कहीं लोगों ने उनके ऐसा ना करने के लिए समझाने कि बहुत कोशिश की उसमें भारत की गलियों में किसी यूति का निर्वस्ट भूमना वो भी उनके जैसी सुन्दर यूति बिल्कुल और विश्वस्ट नहीं था उन्होंने अपना जीवन एक घुमन्तु भिश्वन की तरह बिताया और उन्होंने कुछ अद्भुत कवितावों की रचना की जो आज तक याद की जाती है एक कविता में वो कहती है अंग्रेजी अनुवाद एके रामा नुजिन द्वारा लोग इस्तरी और पुरुष सरमाते हैं जब उनकी लज्जा ढखने वाला कप्रा गिर जाता है जब जीवन का स्वामी बिना चेहरे के दुबा रहता है दुनिया में तो तुम कैसे लज्जा में हो सकते हों जब साई दुनिया युश्वर की दृष्टी में हैं हर जगर दे नहीं होते जिस शक्ति और गरीमा के साथ उन्होंने अपना जीवन जिया उसने उनको हमेशा के लिए मानवाता के लिए प्रेरिना का स्रोत बना दिया अग्का अभी भरतिये समोहिक चेतना में एक जीती जागती उपस्थिती बने हुई है उनकी लेखी का विताय आज तक दक्षिम भरतिये साहिते कि सबसे मुल्यवान अतनाओं में शामिल है रहस्य को अंगेकार किजिए यह सिफ एक बचकानी वरिधी ही है जो चीजों का विसलेशन करती है और निसकर्ष पर पहुँच जाती है अगर आपके भूधी काफी विक्सित और परिपक है तो आपको एसास होता है कि आप जितना ज्यादा विसलेशन करते हैं किसी निसकर्ष से आप उतने ही ज्यादा दूर होते हैं अगर आप जीवन के किसी भी पहलों में गराई में जाते हैं तो आप किसी भी नतीज़े से दूर और दूर चले जाएंगे जीवन पहले से भी अधिक रहस् आप जीवन के जितना ज्यादा खोदते हैं आप आते हैं कि यह अंतहिन और अथा प्रकिरिया है आप उसे समझ नहीं सकते कि आप स्वयम ही जीवन है जब आपको अपने अनुभव में एसास होता है कि हर परमानू रेत का हर कंकर और सबसे छोटे सिले के सबसे बड़े तक जीवन का हर अंस अथा है तो आप स्वभाविक रूप से हर चीज की आगे परम भगती भाव से नतमस्तक हो जाएंगे किसी भी गहन विसलेशन के जरिये जीवन को समझने के बजाए अगर आप बस यूँ ही यहां बैठकर सांस लेते है तो आप जीवन को बेहतर जान जाएंगे किसी चीज की भावतिक प्रकृति से उसका सत्य खुजने की चाहत में जब हम हर चीज को चिरिते जाते है तब हम कन भावतिक के सुप्चमतम आयाम में बहुच जाते है प्रोट्रोन, निट्रोन और इलक्रोन से निट्रोन, बसोन और सुपर सिमिट्रिक रंच तक हम गहरे है और गहरे पैठ्टे हुए लगते है लेकिन यह सब फिर भी सिफ भावतिक प्रकृति के दाइरे में है हमें बताया गया है कि डार्क मेटर में पर्दास क्यूंप इच्छा बर्मान ज्यादा है और इस डार्क मेटर में पर्मानू न होकर अग्यात किस्म के कन होते है आप पानी का एक गिलास लेकर उसे देखिए क्या आप इसके बारे में वाकी जानते हैं मिसाल के लिए हाइड्रोजन और अक्सीजन मिलकर पानी क्यूं बन जाते या यह कंकर को लेजिए उसे देर तक ध्यान से देखिए इसका इस तरह का खास अकार लंबाय चोराय और सतर के ऐसी बनावत क्यूं है या आप बस खुद को ही देखिए आप ऐसे कैसे बन गए तहीं लोग जवाब देंगे ओह मिरे पीता माता और मैं हूँ लेकिन इस तरह से क्यूं होता है इस अकार इस शरीर इस व्रक्तितु का अधार क्या है भारत में परंपरा थी कि आप जिस किसी से सामना होता था आप उसके आगे से जुकाते थे इससे फर्क नहीं पादा था कि कोई पेर है या गाय है या साप है या बादा आप बस से जुकाते थे जब आप हर चीज के आगे जुकते है तो इसस लिए हो सकता है क्योंकि आप या तो मुर्क है या फिर अपने जीवन के उसकी पूरी गहनिता में जाना है गंभिरता के साथ चरम गहराई में देखा है जमीन असमान का फर्क होता है मुर्क कोई निशकर्स निकालने के काबिल नहीं होता जक्मी आत्म ग्यानी कोई निशकर्स निकालना नहीं चाहता बाकि सभी लोग अपने निशकर्सों को ग्यान की तर गरी माय बना देते है मुर्क बस जो कुछ खोरा बहुत जानता है उसका आनन्द लेता है और आत्मग्यानी जिसने जीवन को उसकी पूरी गहनता में देखा है इसका पूरी तरह से आनन्द लेता है बाकिस सब वे लोग है जो लगता संघस करते हैं और दुख जहलते हैं एक दीन एक आदमी सुबह सुबह अपने दफ्तर में पहुचा और अपने बाउस से बोला बाउस मैं आपको बता दू कि तीन कंपनिया मेरे पिछे पर यह इसलिए आप मेरा वेतन बढ़ाना ही होगा इसलिए आपको मेरा वेतन बढ़ाना ही होगा उसके बॉस ने कहा क्या कौन सी कंपनिया है और कौन तुम्हें लेने चाहता है उसने कहा बिजली सप्लाई कंपनी टेलीफन कंपनी और गेंस कंपनी तो तथा कथीर स्मार्ट लोगों के पीछे जिद्धोंने जीवन के बारे में अपने ठोस निसकर्ष निकाले हुए है अर्षा किसी चीज का पीछा करने में विश्ट रहते हैं एक मुर्ख शानती से बैठ सकता है एक आत्मग्यानी शानती से बैठ सकता है बाकि लोग नहीं बैठ सकते हैं अगर वो भुऑ बन जाते हैं तो बक बक कि छू मंतर हो जाएगी अगर आप जुकना हर चीज को खुच से उच्चा मानना सीख लेते हैं तो यह आपके आत्म सम्मान के लिए ठीक नहीं लगता लेकिन भक्त बनने का मुतलब यह नहीं है कि आपको जैसा चाहे ना चाहा जा सकता है जो जुकना जानता है वो तुटेग नहीं इसी कारण आपको हर सुबह हट योग करने की प्रेजित किया जाता है ताकि आपका शरीर तूटे नहीं आपके अंदर हर चीज के साथ ऐसा ही है दुर्भागे से इन दुनों तथा कथित अध्यात्म में गुरू भी आत्म सम्मान के बारे में बात कर रहे हैं आत्म औ अंदर सम्मान की चाह नहीं है तो बहुत अच्छा है अगर आपके पास अत्मियारी अहम नहीं है तो यह संदार बात है जब आप किसी चीज को खुद से बहुत विशाल जैसा अनुभाव करते हैं तो सुभाविक रूप से आप उसकी आगे जुख जाएंगे अगर आप भ किसी चीज के सामें जुखें जो अभी में पढ़ रहा हूं या साधना है एक बाद फिस पर पलता हूं साधना जब आप किसी चीज को खुद से बहुत विशाल जैसा अनुभाव करते हैं तो सुभाविक रूप से आप उसकी आगे जुख जाएंगे अगर आप भक्त बनना चाते हैं तो अपने जीवन में जागते हुए च्छनों के दरान हर घंटे में कम से कम एक बार आप हात जोड़े और किसी चीज के सामें जुखें इससे फर्क नहीं पड़ता कि वह कौन है और क्या है यह जरूरी है कि उसमें चुनाओ न करें आप जो कुछ भी देखें बस अपना स्रीर जुकाए चाहे वो एक पेर हो पहार हो कुटा हो बिल्य हो या कुछ भी इसमें शरीर की हरकत जोड़ी नहीं है यह एक आंतरी कारी हो सकता है बस ऐसा दिन भर किजिए हर घंटे पर कोशिस किजिए कि यह हर मिनट हो सके जब ऐसा हर मिनट पर हो तब इसके अगर आप अपना पूरा जीवन भी लगा दे तब ही आप एक पती या एक हाथी या एक चीटी या या एक परमानु को नहीं समझ पाएंगे आप डिने के एक अनु को भी समझ पाने में समर्थ है हर चीज जो आप समझ नहीं सकते वो अस्ती तर त्वगत बुधिमता है और जो उसमें विसरजित होने को तयार है जिसके प्रती उसकी भक्ती है अगर आप जीवन के भक्त है तो आप उसके साथ एक हो जाएंगे आप जीवन पे क्रिया के प्रती बाहरी व्यक्ती मत बनिये भक्त बन जाएए विसरजित हो जाएए धन्यवाद नमस्कारम, उर्जा, क्रिया योग की शरन ले अभी मनुस्य शरीर और मन के साथ तमाम तरीकों से पहचान बना लेता है लेकिन बुनियादी तोर पर आप जिसे मैं कहते हैं वह उर्जा की थोड़ी सी मात्रा है आधुनिक विज्ञान ने बीना किसी संदेह के यसिद कर दिया है कि संपून अस्तित्व एक ही उर्जा से बाना है जो क्रोरों अलग-अलग अशरीर जनक तरीकों से स्वयम को जाहिर कर रही है जब आंस्तिन ने E is equal to MC square का सुत्र दिया तो असान सब्दों में वे यह कह रहे थे कि अस्तित्व में हर चीज को एक ही उर्जा के तरह देखा जा सकता है सारे धर्म जब कहते हैं कि इश्वर हर जगह है तो वे थोड़े अलग तरीके से उसी चीज का दावा कर रहे है आधरिक विज्यान अपने निसकर्ष गनीत की गनाओं से निकाले है धर्म अपने निसकर्षों पर विश्वास से पहुचे है लेकिन योगी ऐसा व्यक्ति है जो गनाओं या विश्वास से मानने वाला नहीं है वो अपने बोध को बढ़ाकर स्वयम ही परम का अनुभाव करना चाहता है इस कारण योग परंपरा में भगवान का जिक्र नहीं किया जाता और नहीं उसे नकारा जाता है मनुस्य में विस्तार करने की लालसा वास्तों में निराकर परम बुधिमता की अभिव्यक्ति है यह बुधिमता ही हमारे अस्तितु का स्रोत है अपनी लाल्चा के शूर्थ को खुँदने की कोशिश करने की बजाए हम इसे बाहरी दुनिया में अभिव्यक्ति देने का पर्यास करते है हमारी इंद्रियों की बही मुर्खी प्रकीर्टी होने के कारण हम धोके से यह विश्वास करने लगते हैं कि बाहरी अभिवक्ति किसी तरह से तिरिप्ति देगी जब आप अभिवक्ति को कारण मानकर उसे गलत समझते हैं तब यह अजादी नहीं केवल उल्जाव ही लाता है हर व्यक्ति की जीवन उढ़ जाओ का एक मात्र लक्च अनंद को और स्पर्स करना है यही हमारे स्रीजन का मुल है वे किसी दूसरे उदेश्चे को नहीं जानते हो सकता है कि आपका मन पैसा या एक नए घर के बारे में सोच रहा हो हो सकता है कि आपके शरीर को निंद या भोजन की लालसा हो लेकिन आपकी उड़ जाए हमेशा आपकी शरीरिक और मानसिक संरतनाओ दोरा निर्धारित सिमाओ को तोड़ने की कमना कर रही होती है धीरे धीरे जिन्दगी चलाने की प्रक्रिया में तमाम लोगों ने अपना जीवन उजाओ की दीशा के साथ चलना बंद कर दिया है इसका परिनाम यह हुआ है कि वे विश्वास करने लगे है कि वे एक प्रिथक या सोतन्त इकाई है लेकिन सौतंत इकायो होना केवल एक भ्रहम है अपने भौतिक और मानसिक शरीर में मौजूद चीजों को अपने बाहर से इकठा किया है वे आपकी है लेकिन वे आप नहीं है अगर आप अपने शरीर के बताय रास्ते पर चलना चाहते है तो वो सिदे कब्र की ओर जा रहा है इसी तरह से जिसे भी आप अपने मन के रूप में जानते है वो वस उन तमाम चीजों का जटिल संग्रा है जो यह जमा करता है मन के उदेश्चे पुरी तरह से खुद कोई बनाए होते है हो सकता है कि वे अभी ठीक लगे लेकि आमतोर पर वे आपको जिवन प्रेक्रिया से पुरी तरह से दूर ले जाते है इसलिए अगर आप मन के बताय रास्ते पर चलते है तो आपको पता होना चाहिए कि आप एक वेकल्पिक मनोवेगानिक स्रिष्टिक और बढ़ रहे है हो सकता है कि यह अकर्षक हो प्रेरक हो या लंबे समय तक तसलिए देने वाला हो लेकिन इसका अस्तित त्वगत वास्तविक्ता से बिलकुल भी संबंध नहीं है संपुन योग प्रेकिरिया का लक्ष रप्ति को जीवन की विश्टार करने की सोभाविक ललसा के साथ यह प्रेकिरिया मनुस्य की इस मौलिक आवशक्ता को सचेटन अभिवर्टी देती है योग विज्ञान में विभिन अध्यात्मिक अभ्यासों का ध्ये इस ललसा के तीन अस्तोरों पर सहायता करना है भौतिक शरीर, मानसिक शरीर और मानो प्रनालिक तिसरी परत प्रानमे कोस या उर्जा शरीर योग का अर्थ शरीरिक और मानसिक प्रकिरिया का अलग-अलग अनभाव करना है स्वयम के अधार की तरह नहीं बलकि उस तरह से जो आपके द्वारा बनाया गया है जब आप इन दो उपकरनों शरीर और मन को सचेतन रूप से संभालते हैं तब जीवन का आपका उनभाव सोब परतिशत आपका अपना बनाया होता है आपको बस इतना करना है कि आपने और हर उस चीज़ के बारे में एक दूरी परिदा करनी है जो अपने बाहर से इकठा की है आपने इस जीवन में जो कुछ भी किया है वो आप जहां भी जाए आपके साथ रहता है यह आपसे बहुत गहराई से जुरा हुआ है और परिनाम सरूप एक अचेतन अस्तर पर आपका भी इससे लगाव है यह एक बोज बन जाता है क्यूंकि आप नहीं जानते कि इससे कब नीचे रख देना है और कब इससे उठा लेना है इससे एक बोड़े की तरह आप हर समय अपने कंधों पर ढोते है लेकिन इससे नीचे रखना आपके लिए संभव है यह फिर भी आपका साथी होगा लेकिन कम से कम यह उतना बोलजिल नहीं होगा जो आपने इकठा किया है उसकी और खुद के बीच कुछ दूरी बनाना निश्चे ही संभव है आप जब चाहे इसका इस्तिमाल कर सकते है लेकिन आपको इससे अपनी पहचान जोड़ना आवश्यक नहीं है अगर आप यह दूरी कायम नहीं रख सकते तो जीवन के बारे में आपके पूरी समझ असपस्ट रहेगी आपकी यह दास्ट और आपकी कल्पना जिसमें आपके सारी धरनाये विश्वास और भावनाये भी शामिल है मोनो-वेगानिक डारे से संबन्द रखती है जब मोनो-वेगानिक और अश्टी तोगत के बीच असपस्ट दूरी होती है कीवल तबी जीवन का सवाद लिया जा सकता है और उससे आगर जाया जा सकता है अध्यात्मिक प्रकिरिया कार्थ है जीवन की ओर वापस लूटना और मौनों वेज्ञानिक प्रक्रिया से पहचान हटा लेते हैं तो आप इसे अस्पष्ट रूप से देख पाएंगे जब आप सचेतन होकर अपनी जीवन उर्जावर की दिशा में जाते हैं क्यों तभी आपको संभाव और संतुलन प्राप्त होता है क्यों ऐसी स्थीर आवास्थ में ही आप उल्लास के उस्ता मस्तर को खोजने और जीवन के गहनतम रहस्वा में परवेश करने का साहस करेंगे दर्द है पर पीरा नहीं यह उन दिनों की बात है जब मैं मोटर साइकल पर डेश भर में घूमा करता था एक दिन जब मैं एक निर्जन इलाके में था एक अर्जीब दुरगटना होई और मेरी पिंडली की मांस पेशी हर्दी तक गहरी कट गई मैं एक अस्थानिय क्लिनिक में गया और डॉक्टर से इसका इलाज करने के लिए कहा डॉक्टर ने घाव को देखा और का कि उसके पास इसे ठिक करने का कोई तरीका नहीं है क्योंकि उसके पास सुन करने की सोईधा नहीं है उसने सलाह दी कि मैं जल्दी से किसी बड़े अस्पटाल जाओं और तुरन चिकित्सा सहेता प्राप्त करूँ मैंने कहा कि मेरे पास समय नहीं है मुझे अपनी यात्रा जारी रखनी है क्योंकि मेरा अपने कारेकर में पहुचना जरूरी है मैंने उसे कहा कि उससे ही टाके लगाने होंगे उसने मना कर दिया खुन बहुत बह रहा था काफी बहस के बाद वो तैयार हो गया क्योंकि जहां मैं ख़ड़ा था वहां खुन का तलाब बनता जा रहा था वो भी ना सुन किये उसने मेरी मांश पेश्यों को सीना शुरू किया जिसमें लगबक तीन अलग अलग अक्स्तोरों पर बावन टाके लगे इस पूरी प्रकिजा के दुरान में उससे बाते कर रहा था और वो पसीने पसीने हो रहा था और हाफ रहा था जब सब पूरा हो गया तो उसने मुझसे बड़े और विश्वास से पूछा कि आपकी टांग में बिलकुल भी दर्द नहीं हो रहा दर्द था भयंकर असे निये दर्द था लेकि दर्द होना एक स्वभाविक चीज है और यह अच्छा है बिना दर्द कि आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी टांग कट गई है या नहीं लेकिन पीरा एक बिलकुल अलग चीज है दर्द अपने आप में ही पर्याब तकलिफ दे है पीरा से उससे और अधिक क्यों बनाए पीरा पुरी तरह से खुद की पैदा की हुई होती है और हर इंसान के पास यह विकल्प होता है पीरा भोगे या नहीं दुसरे विकल्प के चुनने में बहुत अधिक बुधिमता की जरूरत नहीं होती कर्म का गोरक धन्धा एक बार की बात है एक दिन शंकरन पिल्ले अपने मित्रों के साथ शराब खाने में बैठे थे अचानक घरी ने आठ का घंटा बजाया शंकरन पिल्ले ने अपना गिलास रख दिया उठे और दरवाजे की तरफ जाने लगे उनके दोस्तों ने कहा अरे क्या समस्या है तुम कहां जा रहे हो अपना डिरिंक खत्म क्यूं नहीं करते लेकिन शंकरन पिल्ले बिना कुछ पोले जिन्दा लाश की तरफ दरवाजे की तरफ चलते रहे उनके दोस्त हसन लगे और बोले ठीक है अब हम समझ गए आठ बज गए है और तुम्हें घर पर होना चाहिए तुम अपनी पत्नी से डरते हो ना तुम क्या हो एक मर्द या चूहा शंकरन पिल्ले एक पल के लिए रूके पीछे गुम है और कहा मैं घर का मर्द हूँ अगर मैं चूहा होता तो मेरी बिबी मुझ से डरती वे धिये धिये चलते हुए घर पहुचे उनकी पतनी का नियम था कि उन्हें आथ बज़े तक घर पहुचना चाहिए आज मर्द चुहा बहस ने और शराब के नसे ने उनकी धीमी चाल ने देर करा दि उनकी पतनी अपने हाथ में बेलन ले घर की दोड़ी पर बैठी थी उसने उन पर आखे तरे रिकर कहा बेखुफ आज फिर तुमने शराब पी है यहाँ आओ मैं तुम्हें दिखाती हूँ शंकरन पिले एक दुबले पतले लेकिन फूर्टीले आदमी थे वे अपनी पतनी की तरफ धीरे से आगे बढ़े लेकिन फिर वे उसके उपर से छलान लगा कर घर के अंदर भाग गये वह उठी और उनके पीछे भागी उन्होंने उससे घर भर में दौर आया उन्हें यकीन था कि वह उन्हें कभी नहीं पकर पाएगे काफी भागदोर के बाद वे बेडरूम में तीर की तरह घुशे और विष्टर के नीचे छूप घुश गए वह उनके पीछे भाग कर आई वो एक मोटी और थी और विष्टर के नीचे नहीं घुश सकती थी वे वहाँ सुरक्षित लेटे हुए थे पत्नी चिलाई तुम कायर हो बिष्टर के नीचे क्या कर रहे हो बाहर निकलो तुम एक मर्द हो या चुआ संकरें पिले ने जवाब दिया मैं इस घर का मर्द हूँ मैं जहां चाहूं वहां लेटने की मुझे अजादी है यही एक मात्र जगती जहां उस पल वे छिप सकते थे लेकिन वे दयवा कर रहे थे कि यह उनकी अजादी है दुरभागे से अधिकतर लोग बस यही कर रहे है वे अपनी विवस्ताओं पर अपनी सिमाओं पर अपने चैन का लेबल लगा रहे हैं किसी प्रस्थिती में जो किया जना चाहिए यद या प्रसंता पुरबक कर सकते हैं तो इससे अजादी कहेंगे लेकिन जो आपको पसंद है स्वयम को सिर्फ वहीं तक सिमित कर देना विवस्ता पुर्ण जीने का तरीका है यह विवस्ता कर्म की एक चाल है यह प्राचिन सब दुनिया में लोग पिरिये इस्तमाल से अच्छत विच्छत हो गया है आखिर कर्म का ठिक ठाक अर्थ क्या है कर्म का ठाक अर्थ है कारिये कारिये तिन प्रकार का होता है यह शरीर से हो सकता है मन से हो सकता है यह उर्जा से हो सकता है आप अपने शरीर मन यह उर्जा से जो भी करते है वो कुछ अवशेस छोड़ता है इस अवशेस की अपनी संद्रचना या छाप बन जाती है और यह रूपी छाप आपके साथ ही रहती है जब आपके पास काफी मात्रा में छापे जम्मा हो जाती है तो धीर धीर ये स्वयम को परविर्टियों का रूप दे देती है और आप 140 खिलोने की तरह बन जाते है अपनी संद्राचाओं नाओ के गुलाम अपने भुतकाल की कट पुतली कर्म एक पुराने सोफ्ट वेर की तरह है जिसी आपने स्वयम के लिए अंजाने में लिखा है आप जिस प्रकार के कारिये करते है उसी का अनुसार आप अपना सोफ्ट वेर लिखते है एक बार जब इंकारी के अधार पर स्मृति के कुछ खास संद्रचनाय बनती है और यह खुद को दोहराती रहती है जीवन बस चक्रिय होता है यही कारण है कि आपके जीवन में कुछ पैटरन बार बार वापस आते रहते हैं कुछ भिन्नताय हो सकती है लेकिन वे वास्तों में वहीं रह और पीडियों तक स्वयम को दोहराते रहते हैं कुछ समय बाद यह पुन रावरतन घार तक हो सकता है यह बाताना महत्तोपुर्ण है कि यह पैटरन आपको भीतर से संचालित करते है या बाहर से नहीं किसी दूस्ते को आप पर बाहर से नियंतर नहीं करना होता हर समय आपक टनाश्चा आपको संचालित करता है हो सकता है कि आपको लगे कि यह एक नया दिन है पर श्थितिया दूसरी हो सकती है लेकिन अपने भीतर से आप वही चीज बार-बार अनुभव करते हैं और इसलिए चीजे जितनी बदलती है व्योशी ही बननी रहती है भोतिक रूप से नहीं, अन्भौत की अस्तर पर आप अस्चाय से कर्म की लकिर में अठके रहते हैं, हाई अजाधी अब एक खोकला शब्द हो गया है, क्यूंकि आप जैसा सोचते हैं, मैसूस करते हैं और जिवण को समझते हैं, यहां तक के जिस طरह से आप बैठते हैं, खड़े होते हैं और परिवार, आपकी सिक्षा, आपकी मित्र, आप जहां रह रहे हैं और अपने जहां की आतरा की है, इन सब चीजों ने आपकी हर चीज तै की है, कर्म जीवन के हर पहलू पर गुट रूप से छप गया है, यह आपकी मानसिक सिम्रीति, आपके शरीर की बुनियाद, आपकी रसा खोबी देते हैं, तभी आप अपने कर्मों को नहीं खोते, बैक अप सिस्टम इतना सक्षम है, जिससे आप अपना व्यक्तितु मानते हैं, विशिष्टाय और परविर्तिया जो आप है, वह उन जनकारियों के कारण है, जिनने आपने अचेतन रूप से इकठा किया है, इन कोई तरह करता है कि उसे कैसी गंध निकलेगी, आप किस तरह की गंध छोड़ते हैं, या इससे तरह होता है कि आप किस तरह की जीवाँ परस्थितियों को अपनी और आकरसित करेंगे, मान लिजे कि कुरेदान में आज एक सरी हुई मचली है, हो सकता है कि या गंध आपको दुरगंध लगे, लेकिन कई दूसरे कीरें मकोरे उसकी तरह आकरसित हो रहे होंगे, कल अगर कुरेदान में फुल परे होंगे, तो उसकी गंध अलग होगी और फिर अलग तरह के जीवन जनतु उसकी तरह खिचेंगे, लबकती साथ पहले जब मैं पहली बाग दच्चिन भारत के सहर को इंबर्टूर गया, तो एक अस्थानिय दौक्तर के घर में मेहवान बनकर रुका था, वो एक मिलना नसार आदमी थी और उन्होंने मुझे अपने परिवार में हुई ये घटना बताई, वो एक केरल के रहने वारे थी और उनकी बड़ी बेटी को मचली करती थी, दौक्तर की पतनी इससा कहा रही थी, लेकि मचली नख खाने के बावजुद, वो मचली पका दिया करती थी, अगर आप देश के उस हिस्से से है, जहां आप सुखाई गई एक खास ट्रक की छोटी मचली के बारे में जानते होंगे, सुखाई मचली, इसकी गंथ पहुत तेज होती है, अगर यह किसी ट्रक में ले जाई जा रही हो, तो आप अपनी गारी उससे दो मिल पीछे रखना चाहेंगे, या ओवर टेक करके समय सांस रोक कर रखेंगे, जब यह घर में पकाई जाती हो, तो परोश्य को उनको घर से भागने के एक अच्छी रननी समझी जाती है, इस लड़की को उस मचली का वेंजन पसंद था, तो जब उनके घर में वो सुखी मचली तली जा रही थी, तो ऐसा लग रहा था कि घर से भूतों को भगाया जा रहा है, यहां तक कि एक मुर्दा उस गंद से उठ खरा हो, उसकी मार असोई में गई, और अस परदाश्ट नहीं हो रही थी, इस दोरान वो लड़की बेडरूम में थी, और जिस पल उसे वो गंद आई, वो भाग कर किचन की तरफ गई, मा और बेटी दोनों आवास में टकरा गई, और मा की नाक तुट गई, मैं इसका जिक्र किसी इनाम या दंद की मिसाल के तोर पर किया है, जब ये आपको जीवन पर हावी रहते हैं, तो किसी किस्म की तुट फुट का होना लाजमी है, ये वासनाएं या परविर्तिया आपके द्वारा किये गए शरीरिक, मानसिक और भावनात्मक क्रिया कलापर की वज़र से जामा हुई, छापर के विशाल भंडाय से परदा होती है, आप जिसे अपना व्यक्ति तु कहते हैं, वह बस इन परविर्तियों की अभिव्यक्ति है, आज अगर आप किसी काम को ये खास तरीके से कर रहे हैं, और कोई आप से पुछता है कि आप उससे दूसरी तरह से क्यों नहीं कर सकते, तो आप अक्सर कह देते है यह मेरा सौभाव है, क्या मैं अपना मन चाहा नहीं कर सकता, यह आपका सौभाव नहीं है, आप वह नहीं कर रहे हैं, जो आप चाहते हैं, यह प्रविर्तिया विवस्ता बन गई है, यही आपका बंधन है, एक तरह का सोफ्ट्वेर जो आप खुद के लिए अंजाने में लिख लिखे जा रहे है, एक बात जब आपका सोफ्ट्वेर तरह हो जाता है, तो ऐसा लगता है कि आप अपने जीवन के आप अपने जीवन में केवल एक ही रास्ते पर जा सकते हैं, ऐसा लगता है कि आपकी नेती पुरूर निधायित है, जबकि अध्यात्मिक प्रकिरिय का मतलब है कि हमने सचेतन तोर पर अपने सोफ्ट्वेर को फिर से लिखने का मन बना लिया है, भारत में कर्म बहुत आम सब्द है, अगर लोग किसी किस्म का विवस्ता पुर्ण विवहार दिखाते हैं, तो दुसरे तुरंद कह देते हैं, ओ, यह उनके कर्म है, इसका अर् प्रत्म है कि आप उसे कर्से लेते हैं, और उसके प्रति कर्से प्रतिकरिया करते हैं, एक व्यक्ति के लिए जो एक बहुत करवा नुभाव है, वो किसी दुसरे के लिए एक वर्दान हो सकता है, एक बाद एक दुखी व्यक्ति कब्र के पत्थर के पास बैठकर जोरों से रो रहा था और अपना सीर उस पर फटक यहां था और मेरा जीवन यह कितना निरतक है अब जबकि तुम जा चुके हो मेरा शरीर लाश हो गया है कास तुम जिन्दा होते कास भागे यतना निर्दई नहीं होता अगर तुम चले नहीं गए होते तो मेरा जीवन कितना अलग होत पास में एक पादरी ने उसकी बाते सुनी और तो बोला मुझे लगता है कि इस कब्र के नीचे लेटा व्यक्ती तुम्हा लिए बहुत महतोपून था महतोपून हाँ वाकिवी वो आदमी और जोड से रोने लगा वो हमेरी पत्नी का पहला पती था तो आपके जीवन की गुनवता हमेशा इस बात से तई होती है कि आप जीवन को कैसी अनुभाव करते है न कि इस बात से कि जीवन आपके सामने क्या पेश करता है क्या याद रखना महतोपूर्ण है कि कर्म कोई नगरात्मक सब्द नहीं है कर्म आपके जीवन को स्थिर्था और स्वरूप प्रदान करता है हर पल आपकी पाच इंद्रियों के माध्यम से आपके सिस्थम में तमाम छापों की बाठ आ रही है और सब कुछ रिकॉर्ड होता जा रहा है इस जमाई हुई जनकारी के साथ कुछ भी गलत नहीं है यह आपके जिवित रहने के लिए बहुत उप्योगी है अगर आपने इन सब को मिटा दिया तो आपको जीवन के सबसे असान पहलूँ को संभलना भी नहीं आएगा अध्यात्मिक प्रक्रिया कर्म की छापों किस भंडार को धवस्त करने का प्रयास नहीं करती बलकि आपको इसके प्रति अधिक जागरुक बनने में और इससे थोड़ा दुरियास्थापित करने में सहयता करती है यह आपको इससे बाहर अलग ख़रे होने में सक्षम बनाती है तो आपका सोफ्ट वेयर अपने आप में समस्या नहीं है यह समस्या सिर्फ तभी बनता है जब यह आपके जीवन पर शासन करने वाला बन जाता है अच्छे कर्म और बुरे कर्म की बात करना अच्छे बंधन और बुरे बंधन की बात करने जैसा है ऐसी कोई चीज नहीं होती कर्म वस आपकी अपनी संरचना है यह न तो अच्छा है और नहीं बुरा, यह सोफ्ट वेर तभी तब उपयोगी हो सकता है जब आप इसे कुछ हद तक अजाद रहे, अध्यात्मिक प्रक्रिया का उदेश से बस इतना ही है, आपके उपर से कर्म की पकर धिली करना, आपके पिछले कर्मों की प्रक्रिती चाहा है, जो हो, एक व्यक्ति मिस्पल के कर्म का पुरा नियंतरन अपने हाथ में लेने के लिए परियाप्त जागरुक होती है, अगर आप किसी तरह का रूपांतरन चाहते हैं, तो अपने जीवन में किसी रूप में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो यह तभी हो सकता है, जब कि चक्रिये ढाचे को तोड़ देते हैं, कोई भी चीज जो चक्रिये है, वो लगतार चलते हुई लगती है, लेकिन वास्तव में वो कहीं नहीं जाती, अगर आप जीवन के प्रती सनवेदन सील है, तो आपको इसका एहसास जल्दी हो जाता है, अगर आप कम सनवेदन सील ह तब आपको बुढ़े होने पर इसका एहसास होता है, हर चीज आपकी एक्षानिय साल होती हुई लग सकती है, अपका पेश्वर जीवन सफलता है कि वो चाया प्राप्त कर सकता है, आपको संपती बढ़ सकती है, आपका परिवार फलफुल सकता है, लेकिन आप वास्तर में कहीं नहीं पहुच रहे होते आप जितनी सिगता से सफलता प्राब करते है आपको इसका एसास उतना ही जल्दी होता है जब आप किसी ने किसी तरह की अप्रून तक ये खास अवस्था में होते है तब आप सोचते हैं कि एक बार जब आपके सपने सकार हो जाएंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन अगर सारी चीजे जिनकी अपने सपने देखे है बहुत जल्दी सकार हो जाती है तब आपको चाने के सास होता है कि अधिपी हर चीज आपके मन मुताबिक हो रही है जीवन फिर भी अत्रिवत बना हुआ है और आपकी ललसाए कायम है जब तक आप इस चक्र को नहीं तोड़ते तब तक आपके जीवन में कोई असली विकल्प नहीं होते कभी कभी आपको लग सकता है कि आपने कुछ महत्वपून अनुभव किया है चीजे बदली हुई लग सकती है और हर चीज अगले तिन दिन तक संदार लग सकती है लेकिन चोथे दिन आप वापस उच्छी धर्दे में पहुत जाते है क्या ऐसा वाकी आपके साथ कई बार नहीं हुआ ऐसा इसलिए है क्यूंकि जब तक आप कर्मों की गिरफ्ट में है विचारों, भावनाओं, गतवीदियों की कोई अजादी नहीं होती और सबसे बढ़कर अनभाव की कोई अजादी नहीं होती साथ ही कम से बचना भी कोई समधान नहीं है हो सकता है कि बचना आपके रोजमरा के जीवन में कुछ संतूलन और स्थिर्टा दे लेकिन धीरे धीरे यह आपको जीवन और आनन से वन्चीत कर देता है या स्वय में बहुत नकरात्मक कर्म है नकरना दमन करना या जीवन से बचना अजादी की बजाए बंधन अधिक पैदा करना एक बापी से दो रहना चाहता हूँ यह बहुती महत्वपून अलोग है नकरना दमन करना या जीवन से बचना अजादी के बजाए बंधन अधिक पैदा करता है मैं कर्म नहीं चाहता मैं कर्म नहीं चाहता ऐसी इच्छा रखना ही बहुत बड़ा कर्म है जीवन जीने की प्रकिरिया ही कर्म का विसर्जन है अगर आप अपने जीवन के हर पल को भरपूर जीते है तब आप बड़ी मत्रा में कर्म को विसरजित कर देते हैं आपके जीवन में जो कुछ भी आता है जब आप उसे पुरी तरह से अनभव करते हैं जब आप विचार और भावना दोरा बीना विचलित हुए और बीना किसी मोनोवेग्यानिक नाटक के जीवन की हर सांस को पुरी तिरुता से अनभव करते हैं तब आप जीवन और मृत्यू की परिक्रिया से ही मुक्त हो जाते हैं आप ने सिर्फ अधिक जीवन होते हैं आप स्वेम जीवन होते हैं योग आपको न सिर्फ अपने कर्म से बलकि कर्म के स्रोत से भी दूरी बनाने का तरीका देता है, भेद करने वाली बुध्धी ही कर्म का स्रोत है, या हर पल आपको अपने जीवन के गुलाम होने का या एक दर्शक होने का या मालिक होने का विकल परदान करता है, कुछ खास म परियास और अभियास से हम सब अपने लिए आनन्द और खुशहाली का सोफ्ट वेर लिख सकते हैं। आपकी सारी सांशारी कुपलवदी सिर्फ उन लोग की तुनला में क्योंती है जिनके पास वे नहीं है। जब आपको एसास होता है कि यह आनन्द किसी दुसरे के वन्चित होने से पैदा होता है तो क्या आप इसे वाकी खुशी कह सकते हैं। किस तरह का होगा। अगर आप इस दुनिया में पूरी तरह से अकेले हो अगर आपको पास खुश्च से तुनला करने के लिए कोई या कुछ भी नहीं तो आप सत्मुच्छ किसकी लालसा करेंगे। अगर कोई बाहरी सराहना या अलोसना नहीं है तो आपके लिए वाकी चीज किस चीज के माइने होगे तो आपके लिए वाकी किस चीज के माइने होगे जो जीवन आप असल में है क्रिया का मार्ग बुनियादी तोर पर क्रिया का मतलब है आंतरिक कारिय आंतरिक कारिय उसे कहते है जिसमें शरीर या मन या उर्जा के भोतिक आयाम शामिल नहीं होते जैसा कि हमने पहले अस्थापित किया है शरीर और मन आपके है लेकिन फिर भी आपसे बाहर है आपने इन दोनों को बाहर से कठा किया है शरीर और मन को आपने बाहर से कठा किया है शरीर भोजन का संग्रह है और मन विचारों का संग्रह यहां तक कि आपकी उर्जा शरीर पर अंकित छाप पास इंद्रियों से प्राब जनकारी का संग्रा है जब आपमें अपनी उर्जा के अभौतिक पहलू से कारिय करने की योगिता आ जाती है तब वो कारिय किरिया कहलाता है यह सब थोड़ा गुड लग सकता है लेकिन अगर आपको किसी ऐसे व्यक्ति से दिक्षा मिली है जिसे उर्जा के छेत में दक्षता प्राब्त है तो आपके लिए किरिया का भ्यास करना संभव होगा अगर आपकी किरिया कलाब बाहरी अभिविक्ती पाते हैं जिसमें शरीर, मन और उर्जा का भोतिक आयाम सामिल हो तो वो कर्म होगा लेकिन अगर आप भितर की और मुणकर भोतिके सारे आयामों से परे कोई कारिय करते हैं तो वो किरिया होता है कर्म आपको बांधने की प्रकिरिया है, किरिया आपको मुक्त करने की प्रकिरिया है, योक का सबसे महत्वपून पहलू हमेशा उर्जा के भौतिक आयामों से परेकारिय करना होता है, भौतिक्ता के चार आयामों में से आप शरीर के किरिया कलापों के प्रती सबसे अधिक से चेतन है, मानसिक किरिया कलापों के प्रती काफी कम और उर्जा के प्रती नक के बराबर, जिस पल आप अपनी जीवन उर्जा के भौतिक पहलू से कारिय करना सीख लेते हैं, तब आप अचानक अपने भीता और बाहर अजादी के एक नए अस्तर पर पहुच जाते है आप अपनी जीवन उर्जा के भौतिक पहलू तक कैसे पहुच सकते हैं योग के सभी अभ्यास जिसमें आशन, सांस, मन या द्रिष्टी कोन और उर्जा को सक्रिय करना सामिल है वास्तों में शरी के पहले तिन पर्टों यानि भौतिक, मांसिक और उर्जा शरी को तालमेल में लाने की दिशा में काम करते हैं उसको तालमेल में लाने पर ही आप भौतिक से परे कायामों तक मौलिक जिवन उर्जा तक पहुच बना सकते हैं मैंने अन्यक लोगों को देखा है जो एक सधानसी किरिया करना शुरू करते हैं और अचानक वे इतने रसनात्मक बन जाते हैं कि वे ऐसी चीज़े हासिल करने में समर्थ हो जाते हैं जो उन्होंने अपने जिवन में संभव होने की कमी कलपना नहीं की थी ऐसा शिर्फ इस लिए है क्योंकि उन्होंने अपने कर्म की बुनियात को थोड़ा धिला बना लिया है अपने शरीर, मन और उर्जा की भोतिक प्रकिरिया में उल्जे रहने के बजाए उन्होंने अपनी उर्जाओं को बदलाव के लिए जगजोर दिया है यह ऐसी चीज है जो हर इंसान करना सिख सकता है अध्यात्मिक मार को चलने के लिए किरिया योग एक बहुत सक्ति साली तरीका है लेकिन साथ ही यह जवदस्त लगन की मांग करता है आज के आधुनिक शहरी लोगों के लिए जो अपने शरीर को पुरी छमता से इस्तमाल करने के आदी नहीं है किरिया योग दूभर और आमानवीय लग सकता है ऐसा इसलिए है क्योंकि किरिया व्यापक है और इनके लिए अत्यदिक अनुशार्शन लगन और सुधता की जरूरत होती है अधिकतर लोगों के पास योग के इस मार्ग पर चलने के लिए योग्य शरीर, सोच या भावनाव की स्थिर्टा नहीं है लोगों को अपने बच्पन से हर समय अराम से जीने की आदत पढ़ जाती है शरीरी अराम के अस्तर कादी होना समस्या नहीं है लेकिन लगतार अराम ही खोजते रहना यह सबसे बड़ी समस्या है उस तरह की सोच और भावनाए किरिया योग के मार्ग के लिए ठीक नहीं है साथ ही किरिया योग उन लोगों से नहीं कराया जा सकता जो हर वक्त अजादी की बात करते है यह उनके लिए नहीं है जो हमेशा पुछते रहते है मुझे अपनी आईस्किम खाने के अजादी क्यों नहीं है जब मेरा मान करे तब मैं क्यों सोकर नहीं उठ सकता मैं जब चाहूं जो चाहूं क्यों नहीं खा और पी सकता मैं जिसके साथ चाहूं जब चाहूं सक्स क्यूं नहीं कर सकता अगर आप किरिया का मार्ग अपनाते है तो सभी शरीरिक, मांसिक और भावनात्मक प्रेकिरियाओं में एक बुनियादी अनुशासन लाना होगा अगर आप अपनी चेतना के शेखर को छुना चाहते है तो यह अनुशासन अनिवारी है अगर आप पुरी रात तक पाटी करते रहे है और अगर शुब एवरेस्ट की चोटी की चधाय नहीं कर सकते यही तरक यहाँ पर भी लागू होता है जब आपको किरिया योग के कुछ नियम अनुशासन दिये जाते है तो आपको उनका पालंग करना होता है वो सकता है कि अनुशासन की आप सकता आप आगे चल कर समझे लेकिन इसकी पूरी व्याख्या कभी नहीं की जा सकती और अगर इसे समझाना परे तो किरिया का सार नश्ट हो जाएगा ऐसा इसलिए है क्यूंकि किरिया करतर के धाचे से परे जाने और अनुभाव करने का साधन है ताकि उन अभोतिक आयामों तक पहुचा जा सके जिने अध्यात्मिक या रहस्य से मैं माना जाता है अगर मैं बस अभियासों की तरह आपको किरियाए सिखाना चाहता तो मैं उन्हें असानी से एक किताम में लिख सकता था और आप उन्हें सिख लेते और याद कर लेते लेकिन किरिया को एक जिवन प्रकिरिया होने के लिए जो आपके सिस्टम में एक खास तरह से अंकीत हो जाए एक खास अनुसासन लगन और गहन सिर्था की जरूरत होती है जब आप बिलकुन नई इलाके में चलते है और अगर आपको राह दिखाने वारे पर भ्रोसा नहीं है तो यात्रा अन्यावश्यक रूप से लंबी और कठीन हो जाती है आमतर पर किरिया के मार्ग पर अधिकतर गुरू सिस्टम को इंतजाय कराते है परामपरिक रूप से जब एक शिस्टम किसी गुरू के पास किरिया योग सिखने जाता था तो उससे एक साल तक फर्स बु दिया की दिक्षा देने की सोचता था इसके पीछे एक कारण है एक बार जब आप किसी इंसान को एक खास तरह से सरसक्त बना देते है कि उसका सिस्टम समाने अस्तर से ज्यादा जिवन्त हो जाए और अगर उसकी सोच और भावनाय वैसी नहीं है जैसी कि होनी चाहिए तो वो खुद को ही भारी नुक्सान पहुचा सकता है हलांकि आज की दुनिया में लोग में उस किस्म का भरोसा आने के लिए उनके पास उतने समय का होना और तब इन किर्याओं को अंकित करना कठीन है यह संभव नहीं है लेकिन इसकी संभावना नहीं के बरावर है मैं अपने जिवन के 21 साल एक सक्ति शालिक किरिया संभावी महमुद्रा को रुपांतित करने में लगाये है ताकि उसे आज के दुनिया में बड़ी संख्या में लोगों को सिखाया जा सके कुछ खास पहलूओं को जिससे लोगों को स्वयम या दूसरे को हानी पहुचा सकती थी जिससे उनके आसपास के तर्थ परहावी तो हो सकते थे उनने सुरक्षी तरीके से निकाल दिया है ताकि उसके शरीरिक, मौनोवेग्यानिक और अध्यात्मिक लाभी बाकि रह जाए उन दो दौसके के दुराएं मैंने जान बुचकर हर तरह की सार्वजनिक पहुच से दूर रहा क्योंकि मेरा पुरा ध्यान मुखता इस किरिया के पूर्ण गठन पर केंदरी था ताकि या बिना किसी परतिकुल परभाव के वियापक रूप से परदान की जा सके एक संपुन मार्ग के रूप में किरिया योग सिर्फ उन लोगों के लिए महत्तपुन है जो हरस्से में आयामों को खोच करने में रूची रखते है अगर आपकी रूची सिर्फ खुशाली में है या आप बस आत्मग्यान चाहते हैं तो किरिया को एक छोटे अस्तार पर इस्तिमाल किया जा सकता है लेकिन किरिया योग को एक मात्र मार्ग की तरह फ़नाने की जरुदत नहीं है क्यूंकि इसके लिए बहुत अधिक परिश्नम की आवश्यक्ता होती है अगर आप बीना किसी मार्ग दर्शन के किरिया के मार्ग पर बहुत त्रिउता से चलते है तो भी उसका फल मिलने में कई जिवकाल लग सकते है अगर आपके लिए कोई सक्रिय रूप से इसकी प्रकिरिया का मांग दर्शन करने वाला मौजूद है तो आंत्रिक प्रकृति और रहस्य में आयाम की खोज के लिए किरिया सबसे सक्तिशाली और संदार पद्धती हो सकती है वरना किरिया एक तरह से भुमावदार रास्ता है किरिया को भी जानना चाहते है आप जीवन के यान तरीकी समझना चाहते है इसी कारण से यह काफी लंबी प्रकिरिया है। किरिया के मार्ग पर चलने वाले लोगों की मौझूदगी बिल्कुल अलग तरह की होती है क्यूंकि अपनी उर्जा पर उनकी दक्षता होती है वे जीवन को छिन भिन कर सकते हैं और फिर से इकठा करके जोड सकते है अगर आप दुसरे मार्ग पर चल रहे हैं जैसे ग्यान मार्ग तो आपकी बुद्धी के धार भूत पहनी हो सकती है लेकिन अपनी उर्जाओं के साथ आप कुछ खास नहीं कर सकते इसी तरह से अगर आप भक्ति या समर्पन के मार्ग पर है तो भी आप अपनी उर्जाओं के साथ कुछ खास नहीं कर सकते और आप इसकी परवा भी नहीं करते क्यूंकि तब आपकी भावनाओं की तिवर मधूता ही माइने रखती है अगर बस उसमें विसाजित हो जाना चारते है जिसके प्रति आपकी भक्ति है अगर आप कर्म के मार्ग पर है तो आप इस दुनिया में तमाम चीज़े कर सकते हैं लेकिन स्वयम के साथ आप कुछ भी नहीं कर सकते इसके विप्रित क्रिया योगी अपनी आंतिक दुनिया के साथ जो चाहे कर सकते है और ये बाहरी दुनिया के साथ भी काफी कुछ कर सकते है साधना असल में हर व्यक्ति में कर्मों की संद्थना एक चक्रिय तरीके से काम करती है अगर आप बारेकी से गौर करें तो पाएंगे कि दिन भर में वही चक्र बार बार हो रहे है अगर आप बहुत ध्यान देने वाले व्यक्ति है तो आप देखेंगे कि हर 40 मिनट में आप एक शरीरिक चक्रि से गुजरते है एक बार जब आपको इसका इहसास हो जाता है तब जरूरी एक आरुक्ता और जागरुक्ता के साथ आप उस चक्रिय पर सवार हो सकते है और उन चक्रिय दोरा निर्धारित सिमाओं से परे जाने की तरफ बढ़ सकते है इसलिए हर 40 मिनट पर जीवन आपको एक आवसर परदान करता है जागरुक्त बनने का आवसर हर 40 से 38 मिनट पर दाहिने और बाये नथूने से आने जाने वाई सांस की प्रवलता में भी बदलाव आता है आपकी सांस कुछ देर तक दाहिने नथूने में प्रवल रहती है और फिर बाये नथूने में आप इस बारे में जागरुक हो जाईए ताकि आप यह जान पाए कि आपके भीतर कम से कम कोई चीज लगातार बदल लही है इस जागरुकता को और अधिक बधाया जा सकता है और आप अपने शरीर पर सुरी और चन्रमा के परभाव के प्रति भी जागरुक हो सकते है अगर आप चंद और सोच चुक्रों के साथ अपने शरीर को संतूलन में ले आते हैं तो आपका सरीरिक और मनोवेग्यानिक स्वास्थे सुनिश्चित है उर्जा का भंवर जाद योग पदती हमें मनुष्य के उर्जा सरीर की संदतना का एक व्यापक और विश्टीत दिश्टी कोन परदान करती है उर्जा सिस्टम में 72,000 नारिया या चैनल होते है उर्जा या परान इन्ही नारियों से होकर परभावित होता है यह 72,000 नारिया या तिन बुनियादी नारियों से निकलती है दाःनी नारियों को पिंगला कहते है बाई नारिय को एड़ा और विज की नारियों को सुसुLL मना यह तिन नारिया उजा पनाले का अधार होती है पिंगला पुरुष प्रकृति का प्रतिक और इरा नारी प्रकृति का इहां पर पुरुष प्रकृति और नारी प्रकृति का अर्थ लिंग भेद के संदर्थ में नहीं है बलकि या सभाव के कुछ खास गुनों से जुरा है इन गुनों के प्रतिक ये दो चैनल है अगर किसी व्यक्टि की पिंगला बहुत प्रवल है तो उसमें बहीर मुर्खी और खोजी प्रविटी के गुन पर मुख होंगे अगर एरा अधिक प्रवल है तो ग्रहन सिल्था और विचाल सिल्था के गुन मुख्य होंगे कोई व्यक्टिप पुरूस है या इस्तरी उसका इन गुनों से कोई लेना दिना नहीं है आप एक पुरूस हो सकते फिर भी आप में इरा ज्यादा प्रबल हो सकती है आप एक इस्तरी हो सकती है फिर भी पिंगला प्रबल हो सकती है पिंगला और एरा को सुर्य और चंदमा की तरह भी दर्शाया जाता है सुर्य पुरुस प्रधान गुनों का और चंदमा नारी सुलफ गुनों का प्रतिक है सुर्य प्रेचंद है और अपनी किर्ण चार और बिखिरता है चंद्रमा किन्नों को गरहन करता है और परवर्टित करता है चंद्रमा के बढ़ने घटने के चक्र से अरोतों के शरी का चक्र जुरा हुआ है आपके दिमाग के स्थर पर पिंगला ताड़किक आयाम का प्रटिख है जबकि एरा सहज ग्यान आयाम का यह दोयत मनुष्य जीवन के भौतिक दाइरे का अधार है व्यक्ति तभी पूर्ण हो सकता है जब पुरुस परधान पक्ष और नारी सुलब पक्ष दोने पूरी छमता से काम करते है और उचित संतुलन में होते है सुसुमना जो किंद्रिय नारी है आपके शरीर विज्यान का सब्से महत्तोपुन पहलू है जिससे अधितर लोग आम तोर पर अंजान होते है यह दिपी सुसुमना का बहतर हजार नारीों सो कोई लेना देना नहीं है लेकिन फिर भी यह पूरे सिस्टम की धूरी का काम करती ह एक बार जब उर्जाए आपकी सुसुमना में परवेश कर जाती है तब आप में एक तरह का संतुलन बना रहता है चाहे आपके असपास कुछ भी क्यों न हो रहा हो अभी हो सकता है कि आप काफी संतुलित हो लेकिन अगर बाहरी प्रस्थित्या चनौतिपूर्ण है तो पर आप अपने भीतर कैसे है यह भारी प्रस्थित्यों पर निर्भर नहीं करता है क्योंकि सुमना भत्तर हजार नार्यों से जुड़ा नहीं है आजकल चक्रों की बहुत बाते हो रही है चक्र कार्थ है पहिया और योग पधिती में इसका बहुत महत और खास मायने है आज इसकल हील एलाइन मेंट सेंटर होते हैं जो आपको चक्रों को संतुलित करने आपके और रोधों को दूर करने और आपकी बिमारी और भूतकाल वरतमान और भविश्य का उपचार करने का दावा करते हैं इन तमाम इन दिनों तमाम लोग चक्रों पर काम कर रहे हैं यह एक बड़ी सनक बन गई है लेकिन यह खतरनाक हो सकती है इस शुक्ष्म और गुड़ विशे को सावधानी और सतर्कता से संभालने कि यही समय है नारियों का कोई प्रकट रूप नहीं होता वे दिखाई नहीं देती अगर आप शरीर को काटकर उसके अंदर खोजे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा लेकिन आप जैसे जैसे ज्यादा जागरुक होते जाते हैं आप देखेंगे कि उर्जा यूंहीं यहां वहां नहीं जा आती है जागनाईयों की तरह नाड़ियों की तरह चक्रों की प्रकृतीक शुक्ष्म होती है और उनका भी भौतिक अस्थितु नहीं होता वे अक्सर एक त्रीकोन बनाती हुए मिलते हैं व्रित की तरह नहीं जैसा कि चक्र सब्द संक्यत करता है हर मशीन के सभी घूपने या किंद्रो के नाम इसलिए रखा गया, क्योंकि चक्र या पहिया गती शिलता का एसास कराता है, शरीर में कुल एक 에게 002 चक्र है दो sujet के बाहर हैं और 112 शरीर के अंदर के इन 112 चक्रों मिनगत सै साथ मुख्यच्र चक्र हैं अधिकतर लुदुक ऐनके इन बस कुछी चक्रों की साहिता से आप एक काफी संपूर्ण जीवन जी सकते हैं अगर आपका पूरे एक और सक्रिय करने हो तो आपके शरीर का बिलकुल अभास भी नहीं रहेगा यो का उदेश से आपके उर्जा सिस्टम को इस तरह से सक्रिय करना है कि आपकी शरीरिक चत्ना लगता है निची होती रहे ताकि आप यहां बैठकर शरीर में रहें लेकिन खुच शरीर ना रहें तरचिन भारत में सदाश्री ब्रहमा हेंद्र नाम के प्रसिद्ध योगी थे वे निरकाया थे जिसका साद्रिक अर्थ शरीर विहीन योगी होता है उनको अपने शरीर के ह होने का कोई अभास नहीं रह गया था इस अवास्था में व्यक्ति के कोपड़े पहने का वे ख्याल नहीं आता वे बस नंगे ही घुमते थे इस अवास्था में घर संप्रतिय भौतिक सिमया का कोई बोध नहीं रहता एक दिन वे टेहलते हुए कामरी नदी के किनाय राजा के बगीचे में चले गए राजा वहाँ अपनी राणियों के साथ बैठा हुआ अराम कर रहा था अपनी ही नगमता से अंजान सादाश्य बर्मेंद के बगीचे में घुमते रहे राजा को बहुत गुस्सा आया यह गुमने की हिमत कर रहा है राजा ने अपने सिपाही उनके पिछे भेज दिया सिपाही सादाश्य बर्मान बर्मंद को बरहोद्र को पुकारते हुए उनके पिछे भागे उन्होंने मुलकर नहीं देखा बस वे बस तहलते रहे गुस्सम एक सिपाही ने अपना तलवार नि कर सिपाहे सत्वध रहेगी और भवित होगे उन्हें एसास हुआ कि वे कोई सधारन व्यक्ति नहीं है राजा उसके सिपाहे उनके पीछे भागया उनके बैरों में गिनकर उनसे छमा मागया और उन्हें बगीचे में वापस ले आए उस बगीचे में जीवन भर है और अरंत में अपना सरीर वहीं पत्याग दिया योग प्रंप्रा में इस तरह की अन्गीनत उदारन है जब आपके वह जाए एक उच अवस्था में होती है तो भौतिक अवस्था का बहुत इतना कम हो जाता है कि व्यक्ति के कई दिनों तक मिना किसी बाहरी फोसन के गुजार लेना भी संभव होता है मानों शरीर तंत में चक्रों की क्या भूंका है? सात मौलिक चक्र है मुला धार जो गुदा और जन्नांग के बीच इस्थीत होता है स्वाधिस्थान जो जन्नांग से ठीक उपर होता है मनी पुरक जो नाभि से तीन चोथाई इंच नीचे होता है अनाहद जो पस्लियों के मिलने की जगह के नीचे गड़े में होता है विशुद्धी जो कंठ के गड़े में होता है अग्या चक दोनों भोवे के बिच होता है और सहस्रवार चक्र जिसे बरहाम रंद भी कहते है सीर के सबसे उपरी जगह पर होता है यह नवजाद बच्चे के सीर उपर सबसे कोमल पीड़ा, सांती, खुशी और पर्मानंद आपके जीवन उजा के अफिवक्ति के अलग अलग अस्तर है अगर आपके उजा मुलाधार में प्रेबल है तो आपके जीवन में भोजन और निंद का सवचे परमुक अस्थान होगा अगर आपके उजा स्वाधिस्थान में सक्र प्रबल है तो आप एक करम शिल व्यक्ति होंगे आप दुन्या में बहुत से काम कर रहे सकते हैं अगर आपके और जाअग्या में शक्रिये है तो आप अग्या तक पहुच गए है तो इसका मतलब है कि बौधिक अस्तर पर आपने सिध्धी पाली है यह बोधिक सिध्धी आपके अंदर स्थिर्टा और सांति की अवस्था ला सकती है आपकी आस्पर चाहे कुछ भी हो रहा हो यह कैसे भी हालात हो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा यह बस तिवृता के अलग अस्तर है सुख तरासने वाले के जीवन में भोजन और नेंद के पीछे भागने वाले के तुनला मर्धिक तिवृता होती है वह व्यक्ति जो इस दुनिया में कुछ नया करना चाहता है उसकी तिवृता सुख तरासने वाले से ज्यादा होगी एक अलाकार या स्रीजनात्मक व्यक्ति क जीवन में इन तीन लोगों की तुनला में धिक तिवता होगी अगर आपने विसुद्धी को पा लिया है तियो तिवता का बिलकुल अलग आयाम हो सकता है और अग्या कास्तार उससे भी उंचा है एक बज़ा मिंसान की उज़ा सहस्तार तक पहुत जाती है तो वो पाउलों की तरफ परमानन में जुमता है और बिना किसी बाहरी उकसावर के ही आनन में जुमता है क्यूंकि आपकी उज़ाओं ने उस चरम सिखर को छू लिया है निचल रूपी चक्रों की बात करना भ्रामक हो सकता है या कुछ-कुछ एक बिल्लिंग की निव और छट की तुन्ना करने जैसा है छट बेहतर नहीं होती निव कमतर नहीं होती किसी बिल्लिंग की क्वालिटी, जीवन, काल, स्थिर्टा और सुरक्षा काफी हद तक उसकी चट की तुन्नाइम उसकी निव पर अधिक निवर करती है उदारन के लिए भवतिक शरीर में आपके उजाओं को कुछ हद तक मुलाधार में होने क्याव सकता है मुल कार्थे जड या सुरोत और अधार कार्थे निव शरीर की बनावत में यह अधार है अगर आपको विश्कास करना है तो आपको इससे उन्नत बनाना होगा साथ ही चक्रो काने के वहल आप भौतिक आयाम होता है बलकि अध्यात्मिक आयाम भी होता है अगर आप इसमें सही किस्म की जावरुपता ले आते हैं तो उसी मुलाधार को इस सिम्मात तक रुपांतित किया जा सकता है जहां आप भोजन और निन की विवस्ता पूर्ण आप शकता से पुरी तरह से मुक्त हो जाते हैं चक्त दो आयामों में से किसी एक आयाम में आते हैं मुलाधार, स्वाधिस्थान, मनिपूरक और संबंधिक चक्र, सरीक वर इस्थिर और आधार से जुरा रखने से अधिक संबंध रखते हैं ये गुन धर्टी और आत्म सुरक्षा से जुरे है जब आपकी उर्जया इन च असारिक होते हैं और आप प्रकृति की पकर्ल话 अधिक होते हैं उप्री चक्र बिसूदी अग्या्स हसरसार और संब्र फेंद्स और जो आपको धर्टी के आकार्शन से दूर कृते हैं वे अनंद की लालशात से संबंध रखते हैं वे आपको ऊस्ष्पकिक और उपी चक्रों के बीद का अस्थान के तरह है आत्मस्लक्षा की प्रविर्थी और बुक्ति की और जाने की प्रविर्थी के बीद का अस्थान इससे एक दूसरे को काटते हुए दो तिर्भुजक रूप में दर्साया जाता है एक तिर्भुजक का सीरा नीचे की और और द तरंस्कृतियों में कुछ आत्मग्यानी लोगों ने अपनी परंप्रेकृति को अनाहत के माध्यम से प्राप्त किया था और उन्होंने इस चक्र के काथते हुए तिर्भूचों को अपने भीतर देखा था विशुद्धी का साब्दिक अर्थ होता है चलनी यह चक्र आपके कंड के गड़े में स्थीत है यह आपका विशुद्धी सक्तिसालिव हो जाता है तो आपके पास अपने भीतर प्रवेश करने वाली हर चीज़ को छानने की और उसे स्विकार करने या ना करने की छामता होती है या दूसरे सब्दों में एक बार जब आपका विशुद्धी बहुत सक्रिय होता है तब आप इतने शक्तिसालिव बन जाते हैं कि बाहरी प्रकृति का आप पर कोई परभाव नहीं होता भारतिये परतिमाओं में आदियोगी को निलकंठ यानी नेले गले वाला दर्शा जाया गया है किकि वह बाहरी दुम्या के विश्द को चानने और उसे अपने गले में रोक देने में सक्छम है वे उसे अपने अंदर पर वेस्ट करने से रोख सकते हैं अगर आपकी उज्जाय अग्या चक्र में परवेस्ट कर जाते हैं जो आपकी भवेट बीच एस्थित ने देश भर में यत्रायकी और अध्यात्मिक सास्त तर्थ में अंगिनत पंदीतों को हरा दिया उनका तर्क आकत्य था क्यूंकि आग्या चक्र में कत्तु कानुभा व्यक्ति को बौधिक अंद्रिश्टी और बोध का असाधारन अस्तर प्रदान कर देता है सात्वा चक्र सहस्त्रवार वास्तों में आपके शरीर के ठीक बाहर इस्थित होता है अधिक्तर लोगों के लिए यह निश्किरिये रहता है यह धुपी अध्यात्मिक अभियास से या तो बहुत तिव तरीके से जीवन जीने से आप इसे सक्रिये कर सकते हैं अगर आप अपन यह पर्मानंद में गोते लगाते हैं और गहनत्म रहस्त्य में छेत्र आपके लिए खुलने लगते हैं अगर आवस्चक शरीरिक और मोनोवेग्यानिक संतूलन पैदा करने के लिए पर्याप्त अध्यात्मिक साधना नहीं की गई हो तो कभी कभी आप पर्मानंद की ऐसी अवास्था में पहुच जाते हैं जो आपके नियंत्रन से बाहर होती है भारतिय परंप्रय में इन पर्मानंद में रूबे रहस्ते दर्शियों को अवधूत कहा जाता था वे चेतना की इतनी बजली हुई आवस्था में होते थे कि अकसर उनकी आसपास रहनें वाले लोग मौलिक रूप से किसी भी अध्यात्मिक मार्ग को मुलाधार से सहस्तिसार की यत्ता की तरह या एक आयाम से दुसरे आयाम में विकास करने की रूप में देखा जा सकता है योग पधिती में कई परकार की अध्यात्मिक अभ्यास है जो व्यक्ति को अपनी उजाओ को एक चक से दूसरे चक्र में ले जाने में साहईता करते हैं। लेकिन अग्या से सहस्थ साहर में जाने का कोई माग नहीं है। आपके उसमें या तो च्हलंग लगानी होती है या उसमें घृनना होता है। भरती या ध्यात्मिक प्रांपना में गुरू की जबदस्त महत्ता के पीछे यह यह कारण है अग्या से सरसार में छलंग लगाने के लिए अतिधिक भरोसे की आप सकता होती है मान लिजे कि आपके सामने अतल कुंड है और कोई आपको उसमें खुद जाने को कहता है ऐसा कर सक लिए आप यह तो पूरी तरह से पागल हो जाएंगे यह आप में ऐसा धारन सहास होगा यह आपको उस व्यक्ति और अटुट विश्वास होगा बहुत कम लोग इतने पागल होते हैं कि वे अपना जीवन पूरी बेफिकरी में जी सके अधिकतर लोग सवधानी से अपनी सि लांग नहीं लगाएंगे हालाकि इस अगाद कुंड को ड्रावनी खाय की काली छवी की रूप में देखने की जरूरत नहीं है इसके बदले यह एक ऐसी अस्थान को दर्शाता है जो चोट खाने और पीरा के सभी संभावनावों से मुक्त है यह एक बिलकुल नया आयाम है जो दोस्त ही तरीके से न दोहराने वाला है यह आयाम तुलना से परे है यह आपको एक अलग इकाय के बजाए सर्व समावेशी अनन्द प्रकृति में अनन्द से परे की निश्चलता में पहुचाता है और इसलिए छलांग लगाना फायदेमंद है छलांग ही सब कुछ है इस छलांग से तली रहित अगाध कुंड सीमा रहित अजादी बन जाता है खुली आँखों से अपनी भौहे के बिज कर स्थान से च्छ से नौ इंच के दुदी पर बारे से अटालिस मिनट तक अपना ध्यान केंदित करने से आपको अपने अलग अलग चक्रों की प्रकृत प्रकृति और संरचना का एसास हो सकता है यह आपके ध्यान के अस्तर और उसकी अवधी पर निर्भर करेगा इसका बोध तनावपुन बारी प्रस्थितियों की कारण होने वाले चक्रों की निया नीमित हल्चल को इस्थित करने में सहायता कर सकता है क्रिया योग के एक बह बस एक पहलू है जो आपको अपनी आंतरिक आकाशी आयाम तक पहुच परदान करता है अंजानी रह योग के छठे अंग को ध्यान कहा जाता है यह वास्तों में अपनी शरीरिक और मानसिक संरचनाओं की सिमाओं से पड़े उठने के बारे में है ध्यान बोध के साथ भारत से चिन तक गया जहां इसे चांद कहा जाने लगा जब योग दच्छिन पुर्वी एशिया के देशों से होते हुए जपान पहुचा और जेन बन गया और बीना किसी सिधान पर जोर दिये यह सीधे अंट दिश्ती पाने की पुरी परधती के रूप में केरंथ किताबे नियमा वाली या पुर्ण निधारित अभ्यास नहीं है यह एक अपरिचित मार्ग है उस परधती के इस्तमाल का जिससे हम अब जेन कहते है पहला लेखित जिक्र लगभग आठ हजार साल पहले मिलता है जो गौतम बुद्ध से भूत पहले का काल था राजा जनक बहुत तेजस्वी व्यक्ति और परचंद साथक थे उनके अंदर जानने की आग निरंतर जलती रहती थी उन्होंने अपने राज्ये के सभी अध्यात्मी गुरों से सलाह ले थी कोई भी उनकी सहायता नहीं कर सका क्यूंकि उन समने पुष्ट तके पढ़ कर गिरान पराप्त किया था उन्हें अब तक कोई ऐसा नहीं मिला था जिसको आंत्रिक अनुभव पराप्त हुआ हो एक दिन राजा शिकार करने के लिए गए जंगल में बहुत अंदर तक घुर स्वारी करने के बाद उन्हें एक योगी दीखे वे रुक गए एक छोटी कुटिया के सामने अस्ता वक्र बैठी हुए थे वे तब के स्वार्धिक सिध योगी और आध्यात्मी गुरुव में इस एक थे जनक उनका अभिबादन करने के लिए घुरे स उतरने को त्यार हुए उन्होंने उतरने के लिए काठी पर से अपना पैर घुमाया ही था कि अस्ता वक्र ने कहा रुको जनक वहीं रुक गए उनके एक पैर रकाब में था और दूसरा बीच हवा में वह एक कष्ट देर स्थिती थी लेकिन जनक उसी स्थिती में अस्ता वक्र को देखते हुए बिना हिले लटके रहे हम नहीं जानते कि गुरू ने उन्हें कितनी देर तक उस तरह से रखा लेकिन उस कष्ट देर स्थिती में अचानक जनों को पुरी तरह से घ्यान प्राप्त हो गया अस्ता वक्र ने जो तरीका अपनाया वो इस तरह का था जिससे आजकल दुनिया में आहाम तोर पर जेन के नाम से जानते है एक बार की बात है एक जेन गुरू थे जिनका हर कोई आदर करता था लेकिन वे किसी तरह की सिक्षा नहीं देते थे वे अपने कंधों पर हमेशा एक बोरी लेकर चलते थे जिसमें बहुत सी चीजे होती थी और उन चीजों में कुछ मिठाईया भी होती थी वो जिस गाउं वो जिस पी गाउं या कस्पे में जाते थे बच्चे उनके चारों और इकठे हो जाते थे और वे उनमें मिठाई बाट कर चल देते थे लोग उनसे सिक्षा देने को कहते थे लेकिन वे हस देते और अपने रास्ते चल जाते एक दिन एक आदमी जो खुद एक प्रसिद जेन गुरु था उनसे मिलनी आया वो सुनस्चित करना चारता था कि क्या यह बोरी वाला आदमी वास्तों में एक जेन है या नहीं तो उसने उनसे पूछा जेन क्या है तुरंत उस आदमी ने बोरी नीचे गिरा दिया और सिधा ख़रा हो गया तब उसने पूछा जेन का उदेश्य क्या है इस पर आदमी ने बोरी उठाकर अपने कंधों पर डाल ली और चल दिया योग भी ऐसा ही है सारे अध्यात्मिक अभियास तो ऐसे ही है जब आप योग या जेन की अवस्था प्राप्त करना चाहते है तो आपको अपना बोज गिरा देना होता है रास्ते में हर चीज को छोड़ देना होता है सबसे अजाद रहना होता है और सिधे ख़रे होना होता है और योग का उदेश्य क्या है? सचेतन होकर पूरे बोज को एक बार फिर से उठा लेना और अब यह बोज जैसा नहीं लगता प्रतिस्था विज्ञान किसी अस्थान को पवित्र बनाने या उसकी प्रतिस्था करने का क्या अर्थ है? प्रतिस्था शब्द अक्सर थोड़ी लापरवाय से इस्तेमाल होता है अधिकांश लोगों के लिए इसका मतला विस्तीत रिती रस्मक को संपर्ण करना है जो हमारे जीवन को बहुत सुन्दर्ता और कलात्मक्ता परदान करती है लेकिन इसकी कोई असली उप्योगिता नहीं है अधिकतर लोग मानते हैं कि यह बस बक्वास है जिसका मकसद अधियात्मिक प्रक्रिया को उल्जाना और अधिकांश भोले भाले दर्पोक लोगों का शोसन करना यही समय है कि हम इस सतही समझ को छोड़े और गहराई में देखे अगर आप मिट्टी को भोजय में रुप पांतीत करते हैं तो हम उसे क्रीशी कहते हैं अगर आप भोजन को मांस और हड़ी में बदलते हैं तो हम उसे पाचन कहते हैं अगर आप मांस को फिर से मिट्टी बना देते हैं तो हम उसे दास संसकार कहते हैं अगर आप इस मांस या किसी पत्थर या फिर किसी खाले अस्थ कि रिया है यह एक संस्क्रीत शब्द है जैसा कि हमने पहले चर्चा की है आदुनी की विज्ञान हमें बताता है कि हर चीज बस एक ही उर्जा है जो खुद को क्रोरों अलग-अलग तरीकों से अभिव्यक्ट कर रही है अगर ऐसा है तो जिससे आप इश्वर कहते है जिससे आप पत्थर कहते है जिससे आप आदमी या राक्षस कहते है या राक्षस कहते है विजसे अलग-अलग तरीकों से काम करती हुई एक ही उर्जा है अगर आपके पास ज़रूरी तकनीक है तो आप अपने आसपास के सधारन से अस्थान को एक इश्वरिय उर्जा से सारोबार कर सकते है आप बस एक चत्तान के टुक्रे को लेकर उसे देवी या देवता बना सकते है इस प्रकिरिया को प्रतिष्था कहते है खास कर भारत में, प्राचिन समय की प्रतिष्था प्रकिरिया के बारे में ज्यान के एक विशाल भनदार को पीधी दरपीधी कायम रखा गया है ऐसा इसलिए है क्योंकि आपका जीवन चाहे जितना अच्छा क्यों नहों या आप चाहे जितने समय तक क्यों नजिए जीवन के एक मोर पर आपमें स्रिष्टि के स्रोत के संपर्क में आने की मौलिक ललसा अवश्य उठेगी अगर इन गहरे आयामों तक पहुचने की संभावना पैदा नहीं कि जाती और खुजने वाले व्यक्ति को उपलब्द नहीं कराई जाती तो समाज को अपने नागरीकों के लिए असली खुशहाली प्रदान करने में असफल माना जाएगा इस जागरुकता की वज़ा से ही भारतिय संस्कृति में लोगों ने हर गली में मंदिर बनाए इसके पीछे वी चार मंदिरों के पीछे होर पैदा करना नहीं था सोच बस इतनी थी कि कोई भी ऐसे अस्थान में नर है जो प्रतिस्था नहीं है कीशी व्यक्ति के लिए प्रतिस्थित अस्थान में रहना एक बड़े स्वभागे की बात होती है जब आप ऐसा करते है तब आपके जीने का तरीका बिलकुल अलग हो जाता है आप पुछते हैं क्या मैं इसके बीना नहीं रह सकता आप रह सकते हैं अगर आप जानते हैं कि आप अपने खुद के शरीर को मंदिर कैसे बनाए तो मंदिर जाना उतना महत्तो पुर्ण नहीं है हाँ आप अपने शरीर के भी पर तिस्था कर सकते हैं लेकिन सवाल ये है कि किया आप उसे वैसा कायम रख पाते हैं सारी अध्यात्मिक दिक्षा के शरीर को मंदिर की तरह पर तीश्चित करने की उदेश्चे से होती है उसके बाद सिर्फ उसे कायम रखने की जरूरत होती है दिक्षा के बाद हर दिन अध्यात्मिक अभ्यास करना अपने सिस्टम को जीवनत्ता की उच अवस्था में कायम रखने का एक तरीका है कभी अपचारिक तौर पर जो तो कभी अनपचारिक तौर पर मैंने समय समय पर लोगों को सक्तिसाली रूप से प्रतिस्थित किया है एक निर्जी वस्थू जैसे कि एक पत्थर के प्रतिस्थित करने में भारी मत्रा में जीवन की किमत देनी होती है इंसानों को जिवन्द बनाना काफी कर्म खर्चिला है और यह परियावरेंग के लिए अनुकुल है और साथ ही वे कहीं भी जा सकते है अलाकि फायदे कहीं है लेकिन समस्या यह है कि व्यक्टि को इस कायम रखने के लिए कुछ खास मात्रा में समय लगन और उर्जा लगानी पड़ती है वरना यह काम नहीं करेगा जब दुनिया में लोग बहुत भटके हुए हो और खुद को एक जिवन्द मंदिर बनाने को निच्छी को तब पत्थर के मंदिर बनाना अवश्यक हो जाता है मंदिर बनाने का बुन्यादी उदेश से उन अधिकांश लोगों को फा जातना कर सकता है तो यह दोगूना फायदेमंद हो जाता है खासकर उद्न के लिए बाहरी मंदिर अनमोल होता है जो अपने शरीर को मंदिर बनाना नहीं जानते प्रिश्टा अन्यक तरीकों से की जाती है लेकिन आम तोर पर इसके लिए वीधी विधान मंत्र धोनियों रूपों और दूसरी कई चीजों का इस्तेमाल होता है इसे लगतार देख रह की जरूरत होती है मंदी में रित्ती रस्म आपके लिए नहीं किये जाते वे वहाँ पर स्थापित देवता या उर्जा रूपों जिवन रखने के लिए होते है यह देवता क्या है यह एक खास उदेश्य के लिए जीवन के विभिन पहलियों में त्रिप्ति प्राप करने का साधन होता है वास्तों में देवता के लिए परांपरिक सब्द यंत्र है जिसका सब्दिक अर्थ मशीन या एक कारिय शिल उर्जा रूप होता है प्रातिन कारिसे लोगों से हमेशा कहा गया है कि घर में पत्थर के मूर्टी मत रखो अगर आप उन्हें रखते हैं तो हर दिन आपको सही तरीके की वीदी वीधाम पर क्रिया दोरा उनकी देखरेक करनी चाहिए अगर किसी मूर्टी के परतिस्ता मंत्र सकी गई है और अगर हर दिन ज़रूरी देखरेक नहीं की जाती तो मूर्टी की उर्जा घटने लगती है इसके आसपर रहने वाले लोगों को भारी नुक्सान पहुच सकता है दुर्भागे से बहुत से मंदिदों की दर्शा इसी ही हो गई है क्यूंकि लोगों ने मूर्टी की देखरेक सही तरीके नहीं की क्योंकि यह मूर्टी को जीवन रखना नहीं जानते थे प्रायम प्रतिष्था इस माइने में अलग प्रक्रिया है क्योंकि इसमें किसी चीज की प्रतिष्था के लिए आपकी अपनी जीवन उर्जा इस्तेमाल कर होती है जब आप इस विधी से किसी रूप को प्रतिष्थित करते हैं तब उसे किसी तरह के रख रखाव या देख भाल की जरूरत नहीं होती यह शास्वत होता है जब मैंने ध्यानलिंग की प्रतिष्था करने का अपने जीवन का लक्ष पुरा किया तब यह प्रतिष्था के जरिये किया था दक्षिन भारत में कोईंबत्तूर के इश्या योग केंद्र में उन्हें सो नियानमे में अस्थापित ध्यानलिंग एक सुच्छम उर्जा रूप है जिसमें सारे चक्र अपनी तिवर तम छमता पर काम कर रहे है इसी कारण से वहाँ पर किसी तरह का अनुस्थान या पूजा नहीं कि जाती इसकी जरूरत नहीं है दियान लिंग को किसी रख रखाओ की जरूरत नहीं है क्यूंकि उसकी उर्जा कभी घटेगी बढ़ेगी नहीं अगर आप लिंग के पत्थर को भी हटावी दे तो भी वह ऐसा ही रहेगा समय के साथ धर्टी पहोने वाले भोतिक या भोगोलिक परिवर्टनों के बावजूद लिंग का उज्जा सुरूप गायब नहीं होता एसा इसले क्योंकि असली लिंग अभोतिक आयाम से बना है वह नश्ट नहीं किया जा सकता भारत के मंदिर कभी प्रात्मा की जगर नहीं थी प्रंपरा यह थी कि सुबह उठते ही आप सबसे पहले नहाते थे और सीधे मंदिर जाते थे वहां कुछ देर बैठते थे और उसके बाद ही अपना दिन शुरू करते थे मंदिर बैठती चार्ज करने के सरवजनिंग अस्थल जैसा होता था आजकर अधिकतर लोग यह भूल चुके हैं पर बस मंदिर जाते हैं कुछ मांगते हैं फर्स पर एक सेकेंद को बैठते हैं बाहर आ जाते हैं इसका कोई टुक नहीं है वहां जाने का मतलब है वहां के और जाओ को अपने अंदर आत्मसात करना कोईंबर्टूर के ध्यालिंग मंदिर में इसका लाब उठाने के लिए आपको किसी चेज में विश्वास करने की ज़रुरत नहीं है वहां कोई प्राठ भवा चढ़ाने या रस्म निभाने की आउशक्ता नहीं है आपको बस अपनी आख बंद करके कुछ दिर बैठने के लिए कहा जाता है अगर आप स्वयम अजमाते हैं तो आप आएंगे कि यह एक जबरदस्त अनुभव होता है ध्यान लिंग तिरुता का वो उस्तम अस्तर है जिसे कोई रूप या आकर्ति प्राप्त कर सकती है यहां तक कि अगर व्यक्ति जिसे ध्यान के बारे में कुछ भी मालूम नहीं वहां आकर बैठता है तो वो अपने आप ध्यान के आवस्ता में चला जाएगा या इस तरह का अ सद्भूत साधन है अगर मुझे आवस्यक समर्थ और मौक्य मिले तो मैं पूरी धर्ती को ही प्रतिस्थित करना चाहूंगा मैं इसी चीज में निपून हूँ तरल हवा को एक बहुत सक्तिसाली जिवन्त अस्थान में बदलने में धातु या परदार्त के टुक्रे को इश घर को प्रतिस्थित होना चाहिए आपकी सरग को प्रतिस्थित होना चाहिए आपके ओफिस को प्रतिस्थित होना चाहिए वे सारे अस्थान प्रतिस्थित होनी चाहिए जहां आप अपना समय बिताते हैं जब आप ऐसा अस्थान में रहते हैं तब आपके विकास को माने के अनुसार की होने की जरूरत नहीं है आप सीधे ही परम खुशहाली और अजादी की आवास्ता की और लंबिंग छलांग लगा सकते हैं भारत में अधिक्ता प्राचिन मंदी शिव के लिए बनाये गए थे शिव यानि वह जो नहीं है देश में हजारों सीव मंदी है उनमें सेधिक्तर में कोई मूर्टी नहीं है उनमें परतिक के तोर पर एक लिंग मौजूद है लिंग सब्त का मतलब है अकार या रूप जब स्रिष्टी की शुरुआत हुई या जब निरंकार ने अगार लेना शुरू किया तब इसका सबसे पहला अकार एक दिरिख विरताब लिप साइड यानि तीन आयामें दिरिख विरत का था जिससे हम लिंग कहते है दिरिख विरताब के रूप में शुरू हुआ और फिर इसमें कहीं दुस्दे अकार और रूप ले लिए अगर आप गहन ध्यान के वस्ता में चले जाते है तो आप आएंगे कि पुर्ण विसर्जन से ठीक पहले और जा एक बार फिर लिंग का रूप ले लेती है अधनिक बर्मान विग्यानियों ने यह पता लगया है कि हर अकाश गंगा का केंद्र हमेशा एक दिर्ग विरताब होता है तो आमतोर परियोग में लिंग को एक परिपूर्ण यानी अस्तित्यु का बुनियादी रूप मना जाता है पहला और आखरी रूप लिंग ही होता है इन दोनों के बित में सिष्टी बनती है उससे परेज जो है वह जो नहीं है वही शीव है तो लिंग का रूप सिष्टी की सनरसना में एक छेद या द्वार है भोतिक सिष्टी के लिए पीछे का द्वार लिंग होता है और सामने का द्वार भी लिंग होता है यही चीज मंदिर की भौतिक सन्यादनाचना का द्वार बना देती है आप इसमें विशरजित हो सकते है और पार जा सकते है यही बात इसे यतनी जबदस्त संभावना बनाती है एक रोचक बात यह है कि लिंग दुनिया में बहुत जगों पर मिलते है आप फिरिका में मिट्टी के लिए जो अधिकतर ग्रीः विद्या के लिए इस्तिमाल होते है डेलफी में जमीन के नीचे एक लिंग है जिसे धर्ती की ना भी कहते है यह विशुद रूप से मनी पूरक लिंग है सिम्रिधी और भौती खुशाली के लिए जब किसी ने मुझे इसकी तस्वीर खिचा दिखाई तो मैं तुर्ण जान गया कि किस तरह के लोगों ने इसे प्रस्तिश्चिस्ट किया होगा यह वस्य ही भारतिय योगियों 12,000 साल पहले किया गया था इसमें कोई संदेह नहीं है जब मैंने टेनेसी में 25 में योग के परिवर्तक आदियोगी को प्रतिश्टिट किया था तो उसे प्रस्चिमी दुनिया में परांपरी की योग के लिए इतिहासी घटना और अध्यात्मिक दिश्टी से महत्वपुर्ण माना गया दिल्चस्पी के तमाम परातिन अस्थान को देखने के बाद मुझे पक्ता यकीन है कि उर्जा के दिश्टी से महत्वपुर्ण इस किस्म की कोई घटना उत्री अमेरिका या वास्तों में प्रस्चिमी गुलार्ड में पिछले 3000 सालों में नहीं हुई प्रान प्रतिष्था प्रकिरिया के जर्य प्रतिष्थित या स्थान सबसे पहले योगी आदी योगी के लिए सरधांजली है पुरी तरह से योग सदना और अभ्यास के लिए समर्पित या स्थान उच्टम अस्तर के उज्जावान कंपन और प्रचुरता का जिवन्त है यह पश्चिम के सादकों के लिए अनोखी अध्यात्मिक संभावना प्रस्तुत करता है अभी भारत में अधिक्तर लिंग में एक या ज्यादा से ज्यादा दो चक्र सक्रिये होते है वे हमेशा भौत की खुसहाली के लिए प्रतिष्थित किये गये थे शांती और आनन ब साथ चक्रों के लिए साथ अलग अलग लिंग बनाना काफी आसान होती है लेकि उनका असर इतना नहीं होता तो ध्यान लिंग सर्वच विक्सित प्रानी के उज्जा सरी की तरह है पारंप्रिक तोर पर उन्हें शीव कहते है जो अनन काल तक सभी के लिए उपलब्द यह सर्वच अभिव्यक्ति है जो संभव हो सकती है अगर आप उर्जा को त्रिवता के सर्वच अस्तर तक ले जाते है तो वह एक खास सिमा तक ही रूप बनाए रह सकती है इसके बाद वह निराकर हो जाती है और धिक्तर लोग इससे अनुभाव करने में अर्समर्थ होते ह है ध्यानलिंग की प्रतिष्टा इस तरह से की गई है कि इसमें उर्जा को उस सर्वच सिखर तक घनी भुट किया गया है जिसके बाद कोई अकार नहीं बचेगा इसका निर्मान इसलिए किया गया था ताकि हर उस साधक को जो एक जीवन गुरु के सानीध्य में बैठने का मौका उपलब्ध हो जिसमें इसकी लालसा हो सबसे बढ़कर जो बाद ध्यान लिंग को एक अभुत्पुर्फ अध्यात्मिक संभावना बनाती है वह यह है कि यह जीवन को उसकी पूरी ग्यानता और पूर्णता में नभाव करने का आउसर देता है जो व्यक्ति इसकी कुझा शरी के माध्यम से कुछ रूपांसरन लाते है तो वह जीवन के दोर में खत्म हो सकता है लेकिन एक बार जब आपको आकाशिये शरीर के अस्तर पर छुआ जाता है तो यह हमेशा के लिए होता है अगर आप कई जीवन कालों से होकर भी गुजरते हैं फिर भी मुक्त मैंने ध्यान लिंग को पूरा किया कई योगिया और सिट परूसों ने इस तरह के लिंग का स्रीजन करने की कोशिश की थी लेकिन विभिन कार्णों से सारे ज़रूरी ततो एक साथ नहीं जुटाए जा सके यह मेरी इच्छा नहीं थी यह मेरे गुरू की इक्छा थी हलाकि मेरा गुरू के साथ मेरा संपत छनभर को ही था फिर भी यह हर रूप में परवासाली था इसने मेरे जीवन का हर कदम निधारित किया है यहां तकी मेरा जंग भी मेरे गुरू की क्रिपा से और तमाम ऐसे लोगों के प्रेम, सहयोग और समझ से जिन्होंने जाने में या अंजाने में इच्छा से या निच्छा से सचेतन रूप से अचेतन रूप से खुद को इसके लिए अपिट कर दिया ध्यानलिंग अंततव पूरा हो चुका है मैं उन सब लोगों का भारी हूँ अगर आप पास तत्व को एक खास सरल सनतना में इस्तमाल करना सिख लेते हैं तो आप अपने लिए एक बहुत लफदायत उर्जा छेतर बना सकते हैं यहाँ पर एक असान वेधी दी गई है जिसे आप अजमा सकते हैं नीचे दी गई आकरिती को चावल एक किसी दूसरे अंड के आटे से बनाई हैं इसके केंदर में पानी से भरी थेली में एक घी कर दिया रखिये पानी में एक फुल रखिये अपने पानी और अगनी और वावी से एक जिया मीतिय अकरिती बना ली है पानी में रखा फुल धर्टी को दर्शाता है अकाश या इस्वर नीसंदे हमेशा उकस्तित रहता है इस असान परिक्रिया को हर शाम को कीजिए आप पाएंगे कि आपके कमरे की उर्जा एक सुप में किन्तु सक्ति सारी तरीके से वदल गई है इस तरीके से आप अपने घर या ओफिस को हर दिन और नोखे तरीके से सरसक्त कर सकते है दिवे उर्जा से सारा बोर पहाड अधिक्तर योगियो और दिवे दर्शियों के लिए समस्या यह रही है कि वे अपने बोध काफाल अपने आसपास के लोगों के सास कभी बाट नहीं सके ऐसे व्यप्ति को खोजना असान नहीं है जो उसे ग्रहन करने की योगियो जो चीज आप जानते है अगर आपको एक भी व्यक्ति मिल जाता है तो आप भागेशाली है तो अधिकतर अध्यात्मी गुरियों ने अपने ज्यान को कुछ खास जगों पर ही जमा किया है ये नेजन अस्थान थे लेकिन पुरी तरह से दुर्गम नहीं थे उन्होंने अक्सर पहाड की चोटिया चुनी कि ऐसी जगों पर लोगों का आना जाना और वेवधान कम होता है भारत में इस तरह के कई शांदार अस्थान है कैलाश परवत पस्चिमी तिबबत में एक परवट की चोटी जिसे अथा सक्ति साली और प्राचिन्टम परवित अस्थल माना जाता है एक ऐस्था स्थान है जहां भूत लंबे समय से ज्ञान का स्वारधित भंडार उर्जाक रूप में संचित है कैलाश इस धर्ती पर रहस्य में ज्ञान का महांतम पुस्तकाले है पुर्व के लवख सभी धर्म उसे बहुत पवित्र मानते है हिंदूव में परांपरिक तोर पर माना जाता है कि यह परमेश्वर शीव और उनकी पतनी पारवती का निवास है बहुत लोग उससे इसलिए पवित्र मानते है क्यूंकि माना जाता है कि उनके तीन महान बुद्ध वहां रहते है जैने निनियों का मानना है कि उनके पहले गुरू या तिर्थकर ने वहीं पर मुक्ति प्राव की थी तिबद का मूल धन बौन भी उससे बहुत पवित्र अस्थान मानता है पिछले ग्यारथ सालों से मैं तिर्थ यात्यों को अपने साथ लेकर केलास जाता रहा हूँ जब मैं 2007 में वहां गया था तर मेरा स्वास्थ खास तोर पर खराब था मैं कई हफ्थों से बिना रूके यात्रा कर रहा था जिसके दोरान दुनिया के अलग-अलग हिस्से में चक्राय हुए डॉक्तोर ने मुझे कई तरह की बिमारियों से ग्रस्प बताया जिसमें मेलेरिया, डेंगू, टाइफार्ड और केंसर सक सामिल था हरान डॉक्तोर ने मेरे खुन के रिपोर्ट को रहस्से में करा दे दिया था अंत में मैंने अपने अंदर जाकने और खुद को उपर काम करने का निश्चे किया कुछ दिनों बाद मैं कलास गया इस वक्त मैं थोरा ठिक हो गया था लेकिन फिर भी बहुत कम जोड था जब मैंने कलास परवत को देखा तो पया कि वहाँ बहुत अधिक दिव्य या रहस्स में ग्यान पाया जाने की परतिक्षा कर रहा है तो मैंने कलास से उर्जा केक लड़ी ली और उससे अपने उर्जा तंत से एक खास तोर से जोड लिया जैसे ही मैंने वह किया मेरे अंदर जिवनतिता का चानक उफान आ गया और मेरा जरजर उर्जा सरीर जो आठ हपतों के बुखार से लगबग नस्थ हो गया था पुनह समानने हो गया मैं जवान दिखने लगा जवान मैसूस करने लगा यहां तक कि मेरी आवाज भी बदल गई वो भी बस लगबग एक ही घंटे में बदलाव साफ दिख रहे थे वहां आसपास लगबग 200 लोग मर्जूद थे जिन्होंने यह होते हुए देखा हिमाले में ऐसे अंगीनत अस्थान है अनेक तरह के दिवे दर्शियों और योगियों ने इन परवत्तों को अपने आवास तुना था वे जब वहां रहे तो उन्होंने स्वभाविक रूप से उर्जा का एक खास आयाम पीछे छोड़ दिया और उसके फल स्वरुप हिमाले में एक खास तरह का अभा मंदल इकठा हो गया मिसाल के लिए कि दारनाथ हिमाले पर बासा एक छोटा सा मंदिर है वो कोई देवी दर्वता की मूटी नहीं है यह बस एक उबड़ी हुई चट्टान जैसा है लेकिन यह दुनिया के सबसे सक्टिशाली अस्थानों में से एक है अगर आप अपनी गरहन शिल्टा बढ़ाने का प्रयास करते है और फिर उस तरह की जगह पर जाते है तो वो हो जो आपको बस जग जोड़ देगी पुर्व में ऐसे कई अस्थान है लेकिन हिमाली ने सबसे ज़्यादा लोगों को अकरसित किया है भारत के दक्षिनी राज्य करनाटक में कुमार परवत भी ऐसा ही अस्थान है परवत का मतलब है पहार और कुमार शिव के पुत्र करतिके का नाम है उन्होंने दुनिया का रूप पांतरें करने की कोशिश में कहीं लड़ाया लड़ी लेकिन जब उन्हें इसके निरखता का एहसास हुआ तो वे इस इलाके में आये यहीं पर उन्होंने अपनी तलवार पलग खुन को आखरी बार धोया था उन्होंने तरिक किया कि अगर वे एक हजार साल तक भी लगते रहे तो अभी वे इस दुनिया को नहीं बदल पाएंगे हिंसा से एक हल निकालने में दस नहीं समझ्चाय पैदा हो जाएंगी तो वे पहार को उपर जाके उसकी चोटी पर खरे होगे आमतोर पर जब कोई योगी अपने शरीर को त्यागना चाहता है तो या तो बैठ जाएगा या लेट जाएगा लेकिन चुकी कालती के एक महान योधा थे तो वे खरे रहे और खरे खरे ही अपना शरीर त्याग दिया अगर कोई अपने शरीर को बीना कोई नुक्सान पहुचाया उसे त्यार सकता है तो यह इस वात का संकेत है कि जीवन परिक्रिया पर उसे पुर्ण सिद्धी प्राप्त है भरत्य प्रंप्रा में इसे आम तोर पर महासमाधी कहते है कई साल पहले जब मैं कुमार परवत पर गया था तब वहां मेरे लिए एक छोटा सा तंबू लगाया गया मैं उसमें सोना चाहता था लेकिन जब मैं उसके अंदर गया और लेटने की कोशिश की तब अनायास ही मेरा शरीर खड़ी हुई स्थिती में आ गया और तंबू गिरिया मैं पूरी रात बैठ नहीं पाया मैं शरीर केवल खड़ी स्थिती में रह पा रहा था तब मुझे असास होने लगा तब मुझे यह अभास होने लगा कि कार्थी के जीवन का क्या मक्सद था हलाकि वे हजारों साल पहले इस धर्टी पर रह रहे थे लेकिन होने जो कुछ पीछे छोड़ा उसका संपर्दन अभी उतना ही जीवन्त है इस तरह के कार्यों को कभी मेटाया नहीं जा सकता जहां पर भी कोई व्यक्ति अपने जीवन उर्जाओं से कुछ करता है तो वह एक खास संभावना पैदा करता है जिसे किसी घर्टना दोरा नहीं मीटाया जा सकता जिस व्यक्ति ने अपने आंत्रिक आयान से थोरे बहुत भी परियोग किये है उसके काम और मौझूदगी को कभी नस्द नहीं किया जा सकता उदारें के लिए माना जाता है कि गौतम बूद पतीस सो साल पहले हुए थे और इसा मसी दोस हजार साल पहले हुए थे लेकिन जहां तक मेरा सवाल है मेरे लिए वे अभी भी जिवन वास्त विक्ता है एक बार जब आपनी जीवन उर्जा के साथ एक खास मात्रा में अस्थाई होता है और समय भी उसे नष्ट नहीं कर सकता है अगर आप अपने हार मांस के शरीर से काम करते है तो उसका जीवन काल समीत होता है अगर आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करके दुनिया में कुछ करते है तो उसका जीवन काल काफी लंबा होता है लेकिन अगर आ आप अपनी मौलिक जीवान उर्जा से कारिय करते हैं तो वो शास्वत होता है पुरुपहली परवत चोटिया मेरे सेश्योकाल से ही मेरी आँखों में हमेशा पहार बसे थे जब मैं लगबक 16 साल का हुआ तब मैंने अपने दोस्तों से पहली बार इसका जिक्र किया तुम पा तो मैंने सोचा कि ये पता लगाओं कि वे कहा है लेकिन फिर मैंने वह विचार छोड़ दिया मान लिजए कि आपके चसमे पर एक दाग है कुछ दिर बाद आपको उसकी आरत पढ़ जाती है मेरी पहार की चोटियों के साथ कुछ ऐसा ही था बहुत बाद में जाकर जब मेर मैं ध्यान लिंग की अस्थापना के लिए एक उचित जगर तलास कर रहा था तम मैंने आखों में बसी उस खास तोटिय को खुजना शुरू किया उसे खुजते हुए मैं हर तरफ गया मैं लबग 11 बार अपनी मोटर साइकल से गोवा से कन्या कुमायूत की 760 मिल की अस्था थी हर कचिपा की सब पर मैं लबग हजालो किलोमीटर की अस्था कर चुगा था फिर कई साल बाद बस सन्योक से एक दिमे कोईम बितूर के बाहर एक गाह में पहुचा मैं जब एक मोर पर गारी चला रहा था तब मुझे वेलंगरी पहारों के साथ भी पहारी देखी वो पहारी ठिक मेरे सामने वही पर थी जिसको मैं बच्पन से अपनी आखों में देखता आया था जिस पल मैंने उस चोटी पर अपनी दिष्टी जमाई जो मेरे भीतव पर कारी के लिए सबसे और नुकुल अस्थान होगा अगर आप मुझे से पूछे इस धर्टी पर सबसे महान परवत कौन सा है तो मैं हमेरे सा यही जवाब दूँगा वेलेंगीरी मैं अपनी आखों में इस परवत एक छवी के लिए पैदा हुआ था और उसने मुझे तभी से पैसान का रखा था वह मेरे अंदर रहा रहा था और मेरे खुद के निविगेशन सिस्टम मेरे आंतिक रडार का काम कर रहा था मेल यह परवत के वल एक भोगोलिक वस्तु नहीं है वह उस संपूर्ण यान का भंडार है जिसकी जरूरत मुझे ध्यान लिंग बनानी के विलेंगिरी शब्द का अर्थ है रुपहाला चांदी का पहार और इस परवत सिंख्रा का यह नाम इसले पारा क्यूंकि यह पहार पूरे साल अधिक्तर समय बादलों से धके रहते हैं विलेंगिरी के पहारों को दक्षिन का कैलाश भी कहा जाता है क्यूंकि खुद आदी योगी श्रीव ने तीन महिने से भी अधिक लंबा समय उस पहार की चोटियों पर बिताया था वे जब यहां आये थे तब अपनी समाने परमाने नंद के आवस्था में नहीं थे क्वंदेटियों के अनुसार वे स्वयम से नाराज थे किनकि वे अपनी सब्चे अधिक समर् इस्त्री भक्तों में से एक को दिया हुआ वचम पुरा नहीं कर सकते वे प्रचंद और उदास थे और वह वज्या आज भी मसूस की जा सकती है यहां से इस प्रम्प्रा ने कई योगी यह दिये जो क्रोधी प्रकृति के हुए उन्होंने यहां अध्यात्मिक साथना की और वो गुन उन में भी आ गया वे किसी खास बात के लिए क्रोध में नहीं थे वे बस दिवुता की एक खास आवस्था में थे सबसे बढ़कर यह पहार मेरे लिए बहुत महत्रपून इसलिए है क्योंकि यही पर मेरे गुरु ने शरीर छोड़ा था इस योग प्रामपुरा में यह पहार हमाई लिए एक मंदिर एक जिवन पवित्र अस्थल की तरह है दिवुता के परवा और क्रीपा के जहने की तरह समाधी और आत्म ज्यान कुछ लोगे में रहस्य में अनभावों के लेकर बहुत जिग्यासा होती है कहीं लोग अस्थमानी अनभाव प्राप्त होने का दावा करते है जिससे वे अपने अध्यात्मिक विकास के परमान को रूप में बताते है इन दिनों लोगों के अध्यात्मिक शब्द कोश में समाधी एक आम शब्द है जिससे रहस्य में उपलब्धित के पर्मान पत्र की तरह देखा जाता है समाधी को यह समाधी वास्तों में है क्या? समाधी संभावना की एक खास अवस्था है जिसमें बुद्धी अंतर करने की अपने एक समाने तरीके से परेट चली जाती है इसके फल सोरुप समाधी भौतिक शरीर पर किसी इंसान की पकड़ को इस तरह धिला करती है कि आपकी और आपके शरीर के बीच एक दूरी बन जाती है समाधिया कई तरह की होती है समझले के लिए उन्हें आठ किस्मों में बाटा गया है यह आठ परकार वास्तों में दो मोटे वर्ड़ों में आते है शरीकल्ब समाधिया ऐसी समाधिया जो बहुत सुखद, आनन्द में और परमानन जैसे लक्षन या गुन वाली हो और निर्वीकल्ब समाधिया ऐसी समाधिया जो सुखद और दुखद से परे किसी लक्षन या गुन से रही थो निर्विकल्ब समादी में शरीर से सिर्फ एक बिंदू पर संपक रहता है बाकी की उज़ा ढिली और भौतिक शरीर के साथ सामिल नहीं रहती ऐसी अवस्थाओं को कुछ समय के लिए बना कर रखा जाता है जिससे आपके और आपके शरीर के बीच अंतरा स्थापित होने में सहायता मिले किसी के अभी अध्यात्मिक विकास के मार्ग पर समादी एक महुत्वपुन कदम है लेकिन फिर भी यह अज्टिम लक्षे नहीं होती किसी खास तरह की समादी का अभाव कर लेना का मतलब यह नहीं कि आप अस्तितु के चक्नी से मुक्त होगे यह बस अनुभाव के एक नया अस्तर होता है यह कुछ ऐसा है कि जब आप बच्चे थे तब आपने जीवन के ऐक खास तरह से अनुभाव किया था जब आप वेस्क हो जाते है तो आपके अनुभाव का अस्तर अलग हो जाता है आप अपने जिवन में अलग अलग मुकाम पर उनी चीजों के बिलकुल अलग तरीके से अनुभाव करते है समाधिया बस उसी तरह होती है कुछ लोग समाधी के किसी खास अस्तर में जा सकते हैं और कई सारों तक उसी अवस्था में बढ़ने रह सकते हैं क्योंकि यह सुखद होती है इस अवस्था में तो कोई अस्थान और नहीं कोई समय रह जाता है और नहीं कोई शरीरिक समस्या क्योंकि कुछ हद तक सरीरिक और मनोवेगानिक बढ़ाये तुट जाती है लेकिन यह सिर्फ अस्थाई होता है जैसे ही वे इस अवस्था से बाहर आते सारी सरीरिक अवस्थाई और मानसिक आदते फिर से लौट आती है आम तोर पर पूरे होशो हवास वाले की तुलना में हलका नस्था किये इंसान के उलास और अनभाव का स्थर अलग होता है लेकिन उसे किसी ना किसी वक्त नीचे उताना होगा सारी समाधिया बिना किसी बाहरी रसाईन के नस्यक आवस्थाई में जाने का तरीका है अगर आप इन अवस्थाओं में जाते हैं तो आपके लेक नए आयाम खुल जाता है लेकिन महत्वपुन बात यह है कि यह आपकी अस्थाई रुप से रुपांसित नहीं करता जब आप किसी दूसरी वास्थाई में नहीं पहुचिये हैं आपके अनुभाव का स्थर और यहरा हो गया है लेकिन सही अर्थ में आप मुक्त नहीं हुए है ज्यादा तर आत्म ज्यानी लोग कभी समादी के वस्थाई में नहीं बने रहें गौतम बुद्ध ने अपने आत्म ज्यान के बाद सालों तक कभी बैठ कर ध्यान नहीं किया उनके कई सिष्टिय बरसों तक लंबे ध्यान में रहें लेकिन गौतम बुद्ध ने खुद कभी ऐसा नहीं किया कि उन्हें यह एहसास हो गया हुआ कि यह उनके लिए जिरूरी नहीं है आत्मग्यान प्राप्त करने से पहले उन्होंने सभी आठ तरह की समाधियों का व्यास और अनुभव किया था और फिर उन्हें छोड़ भी दिया उन्हें क्या यह हुआ नहीं है जो मैं चाहता हूँ पिर जानते थे कि इन से उन्हें आत्मग्यान नहीं मिलेगा समाधियों अनुभव का का सिर्फ एक उच्चा स्तर है एक तरह की आंतरिक एलियस दी बिना किसी बाहरी पदार्ट के लेकिन जैसा कि हम जानते है सबसे सुन्धर अनुभव भी समय के साथ उबाव बन सकता है अगर अपनी अपने जीवन में आत्मग्यान को सरवच प्राथमिक्ता बना लिया है तो हर वह चीज बेकार है जो आपके एक और कदम अपनी चरम अजादी के पास नहीं ले जाती मान लिजिए आप एवरेस की चोटी पर चढ़ाई कर रहे है तो आप एक भी कदम इधर उधर नहीं ले जाएंगे क्योंकि चोटी तक पहुचने के लिए उड़ा की हर बुन की जरूरत होती है अब अगर आपको अपनी चेतना के शेखर पर पहुचना है तो आपको उड़ा के हर कत्रे की जरूरत पड़ेगी जो आप जुता सकते है फिर भी वह काफी नहीं है अब आप ऐसा कोई काम नहीं करना चाहेंगे जो आपको मुख्य लक्षित से भटका दे आप पुछ सकते हैं कि यह आत्मग्यान क्या है आखिकार ज्यादा तर लोग जो चाहर है है वो बस अच्छी सेहत खुशाले पैसा प्रेम और सफलता है यह आपको वाक्यी आत्मग्यान की जरूरत है आए इस पर सबसे असान तरीके से गौर करते हैं क्या यह सच नहीं कि आप अपने कंप्यूटर के बार में जितना ज्यादा जानते हैं आप उसे उतनी ही अच्छी तरह से इस्तिमाल कर सकते हैं कि यहाँ यह सच नहीं कि आपके द्वारा इस्तिमाल की जाने वाले हर चीज या यंत्र को उसकी पूरी छमता से इस्तिमाल कर पाना उसके बारे में आपकी जनकारी पर निर्भर करता है। यहाँ यह सच नहीं कि उच अस्तर की बुधिमता और निपुनता वाला व्यक्ति एक सधारन से या यंत्र को भी जादुई तरीके से इस्तिमाल कर सकता है। कि आपने कुछ लोगों के एक पलास्टिक के टुक्रे पर सवार होकर सिर्जी से सर्फ बोर्ड कहते हैं आप शरीय जनक चीजे करते देखा है। वो बस एक पलास्टिक का टुक्रा है और वे उससे कैसे कैसे फूर्टिले और सुन्दर कर्टब दिखाते हैं। इसी तरह से मनुष्य के शरीर तंत्र के कार्य करने के तरीके को आप जितनी गहराय से समझेंगे आप जीवन उतना ही जादुई होगा। हर संस्कृति में कुछ लोग ऐसे हुए है जिसकी वज़र से दूसरे लोग चमतकार में विश्वास करने लगे। ये सारे कारिये जिनें चमतकार माना जाता है बस उन लोगों की जीवन तक अधिक गहरी पहुच होने का नतीज़ा है। जैसा कि मैंने बार बार कहा है वो पहुच हर किसी को फुलब्द है जो गयराय में देखने और खोज करने को तयार है। तंत रुपांतरन की तक्नीक आजकल गुहा विज्ञान ओक्रेट्स साइंसेड से जूरी कई प्रेटी किरियाओं पर अध्यात्मिक प्रेकिरिया का मुखाउटा लगा दिया जाता है। मान लिए मैं भारत में हूँ और आप अमेरिका में हैं। मैं आपके पास फुल भेरना चाहता हूँ लेकि मैं कॉलम्बस की यत्रा नहीं करना चाहता हूँ। अगर मैं उस फुल को चानक आपके गुद में पहुचा देता हूँ तो गुहा विद्या होगी। इसमें कुछ भी अध्यात्मिक नहीं है या बस जीवन के भौतिक अयाम को संभालने का एक और तरीका है। भारत में हमारे पास कहीं जग्तिल और प्रिस्कृत ग्रिवा विग्यारिय है। ग्रिवा प्रकिरियाय है। ऐसे कहीं लोग है जो बस एक फोटो देखकर उस व्यक्तिक के जीवन को बना या बिगार सकते हैं। वे यह भी सुनिचित कर सकते हैं कि उस व्यक्तिक को कोई ऐसे भीमारी पकर ले जो आम तो पर इतने कम समय में शरी में नहीं हो सकती। यह गुहा विद्या का भ्यास करने वाले सिहत को सुधार भी सकते हैं। लेकिन दुर्भाग्य से उन में से ज़्यदा तर लोग अपनी छमता का इस्तमाल बुरा काम करने के लिए ही करते हैं। क्यूंकि इन नगरात्मक छमताओं की बजार में अधिक मांग है। बहरहाल चाहे इसे सिहत बिगाने के लिए इस्तमाल किया जाए या सिहत सुधाने के लिए। गुद्ध विद्यान का गिधा विद्या का इस्तमाल निजी लक्षतंपति के लिए अनूछित है। योगी प्रम्परा प्रसिद योगी गुरकनात के किस्टे से भड़ी परी है लोग कहते हैं कि वे जारी सतावदी में हुए थे लेकिन कई ऐसे गरान थे जो उन्हें काफी पहले का बताते है वे एक महान योगी मत्सेंद्रिनात के शिष्टे थे मत्सें द्रिनाथ की उपलब्धिया इतने उचे अस्तर की थी कि उनको अक्सर शिव या आधी योगी के उताय की रूप में पूजा जाता था कथाय बताती है कि मत्सें द्रिनाथ वागबाग शे सो साल तक जिवित रहे इसे नुट अच्रस लेने की जरूवत थे और नहीं आती शक्ती मान कर नकाने की यह बस इतना बताता है कि जीवन काल और सधानर रूप से लंबा था और उन्हें कितने अधीक आधरिक के सास्थ देखा जाता था गोरक नाथ उनके सिष्टे बन गए यह अपने गुरू पर बहुत साधा रखते थे और उन्हें पूझते थे गोरक नाथ आग की तरह पर चंड थे मर्चेंद नाथ जानते थे गोरक नाथ में आग ज़्यादा और नियंतर्म कम है आग कई चीजों को जला देती है गोरक नाथ आग इन्ता के दैरे में जनने लगे और अचारा कि उन्हें बहुत ज़्यादा सक्तिया फराप्त हो गई मचसेंद नात ने देखा कि गुरक नात अपनी चमता से ज़्यादा आगे निकलने लगे है तुन्हों ने उनसे कहा 14 साल के लिए कहीं चले जाओ मेरे पास मत रहो तुम मुझे से कुछ ज़्यादा ही गरहन करने लगे हो गुरक नात के लिए एक सा करना सबसे कठीन चीज़ थी मचसेंद नात ने कहा होता अपना प्राण दे दे तो वो एक पल में प्राण त्याग दे लेकिन चले जाओ एक ऐसी चीज़ थी जो वे सहन नहीं कर चीज़े लेकिन चुके उन्हें यही अदेश मिला था तो वे चले गए वे चौदो साल तक एक एक करके दिन करते हुए वापस लोटने के दिन के इंचिजार करते रहे जैसे ही वो अवधिक खत्म हुई पर तुएंट वापस लोटे जब वे आये तो उन्होंने पया कि मतसेंद नाह जिस गुफां बढ़ेते थे उसकी रखवाली एक सिस्चे योगी कर रहा था गुरोकनाथ ने का मैं अपने गुरू से मिलना चाहता हूँ गुफां की रखवाली करने वाल योगी ने कहा मुझे इसी कोई निदेश नहीं मिला है इससे बेटर हुआ कि आप दिक्षा करे गुरोकनाथ भरग्ये उन्होंने कहा आरे मुर्ख मैं 14 साल इंतिजार किया है मै मैं नहीं जानता कि तुम यहां कब आये हो सकता तुम परस्तो ही आये हो तुमने मुझे दोखने की हिमत कैसी थी उन्होंने योगी को धक्का देखके किनारे के और गुफा में चलेगे अच्छे नहीं थी वह लोटकर आये और सिस्टर को जबढ़कर कहा कहा है मुझे अपन अपने अपना अपना आपा खोबेट उन्हों अपने अपने गुद्धा शक्ति का इस्तमाल किया और शिष्यक दिमाग में जहांकर पत लगाया लिया कि मत्चेंद्र नात कहां है वे वह दिस्टा में चल प्रियादे रास्ते में उनके गुरु के अंधिजार करे थी या इसने तुमिद्धी थी उसका अनन्द लेना शूर करने लगे थी जब तुम वापस लवटे तो सबसे पहले कुमें गुरुड विद्ध्या का इस्तमाल मेरे शिष्यों के दिमाग को पढ़ने में किया फिर में 14 साथ के लिए चल जा और इस तरह उन्होंने गुरुक न कि इस वर्जी डायरे में दखल देने की कई कहानिया हैं और मत्सेन नात हर बाउने दंद देते थे अत्ता गुरुक नास अप मत्सेन नात के सबसे महान सिष्य थे योग संस्कृति में गुड्धा विद्या का साथ हमेशा इसी तरह से पेस्ट आया गया है इससे कभी सम्मा के साथ नहीं देखा गया इस हमेशा जीवन का दुरुप्यों करने वाले चीज माना गया जो उन डायरों में दखल देती है जहां आपको नहीं जाना चाहिए सिर्फ कुछी किस्व के लोग गुर्ध विद्या का भ्यास करते थे जो ताकत या पेसे के पीछे भागते थे साथ ही गृध विद्या हमेशा बुड़ी चीज नहीं होती लेकिन इसके दुरुप्यों के कारण इसकी ऐसी च्छवी बन गई है गुर्ध विद्या असल में टक्नीक या टेकनोलोजी है कोई भी विज्यान या टेकनोलोजी अपने आप में नकरात्मक नहीं होती अगर कु या अतना देने के लिए करने लगता है तो कुछ समय बाद हम लगता है बस बहुत होगी टेकनोलोजी गृध विद्या के साथ भी यही हुआ है महुत ज्यादा लोगों ने नीजी लाब के लिए इसका दुरुप्यों किया है अता आम तोर पर अध्यात्मिक मान पर गृव बिद्या से दूर रहा जाता है जिन्यकसर गृद्धा बिद्या कहते हैं वह उसे मोटे dan above लूप में जानते हैं समाज नात करत तंप कर बहुन अफ्राम्प्रगत या समाजिक तोर पर अमाने पजति समझा जाता है लेकिन अपने प्राचित मैन इसका स्वच्छन का मुक्ता से कोई लेना देना नहीं है, गुद्धा विध्या किस्म के तंथ और अध्यात्मिक तंथ के बीच की अंतर को असपस्ट करना जिरूरी है, इन्हें वा मर्गी तंथ और दर्चिन मर्गी तंथ की तरह बाटा गया है, और यह दोने बिल्कुल अल विच्चित्र लग सकते हैं, वा मर्गी तंथ में काफी बाहरी चीजे साइमिल होती है, जो इसे संपन्थ करने के लिए पुछ चीजे की जड़ूरत होती है, और विच्चित निजाम करने होते हैं, गुद्ध्या विध्या की इस्तमाल की आम तोड़ पर वा मर्गी तंथ क इस्तमाल करने की सकती दी है, जबकि दक्षी मर्गी तंत्र कहीं ज़्यादा आंत्रिक है, यह आपको अपने उजा के इस्तमाल करके चीजे को घटित करने में सक्षम बनाने से संबंद रखता है, आप जीवन के सभी साधान पहलों का इस्तमाल अंदर के तरफ मूरने और ख वहां मर्गी तक्नीक एक अलप विश्चित नर्मस्तरी तक्नीक है और उन लोग को अपलब्द है, जिनके दिक्षा नहीं हुई है, जबकि दक्षी मर्गी तक्नीक बहुत प्रिश्पीत है, और सक्तिसाली दिक्षाओं के जड़ियों अपलब्द होती है, यंत्र एक तरह क नहीं है तो आपके पास लोग का रुपांसरन करने के लिए कोई तक्निक नहीं है अगर आपके पास इप सब्ध है सब्ध प्रेविना देने वाले और दिशा दिखाने वाले हो सकते हैं लेकिन रुपांसरन लाने वाले नहीं एक विद्रायम को गुरू नहीं कहा जा सकता तो पांतरें के लिए टेक्नोलोजी के बीना कोई गुरू नहीं होता तो तंद्र के बीना कोई गुरू नहीं होता आजकर बहुत साइव लोग गुरू होने का दवा करते लेकिन विकवर गरंथों के ज्ञान को अपनी तरीके से भेट कर रहे है एक असली गुरू का काम पूरे माना सिटम के कर्म की चक्रिय संदसना हासिल करने से रोक कर उससे उसकी तर्म संभावना के लिए साफ करना होता है यह मैं क्यानिक के काम की तरह है जिसमें कर्म की गाठ निकाले जाती है अगर किसी व्यक्ति में तर्म यार्ट टेकनलोजी नहीं है तो आप उसे गुरू नहीं कह सकते कुंड लीनी की शक्ति कुंड लीनी का साब्दिक अर्थ होता है उर्जा हर व्यक्टि में कुंडली नी एक तरह की उर्जा होती है जो अधिक्तर सुई हुई और निश्किरिये रहती है योग प्रम्प्रा में इसे हमेशा एक कुंडली लगाय साप की तरह दरशाया जाता है एक कुंडली लगाया साप उच अस्तर की निश्चलता को जानता है साप जब गतिहिन होता है तो यह इतने ज्यादा निश्चल होता है कि अगर यह आपके रास्ते में पारा हो तो भी आप इसे देखा कर देंगे यह जब हरकत करता है तभी आप उसे देख पाते है लेकिन इन कुंडलीयों में बहुत फूर्टिली गतिशिलता छिपी होती है तो कुंडलीनी की तुलना साप से इसलिए की जाती है क्यूंकि यह जबरदस्ट उर्जा हर व्यक्ति के अंदर मौझूद है लेकिन जब तक वह गतिशिल नहीं होती आपको इसके होने का कभी एसास नहीं होता एक भरपूल संसारिक जीवन जीने के लिए इस भवतिक उर्जा की एक बुन्द ही प्रयापत है जब भवतिकता से परे जाने की बात आती है सिर्फ तभी आपको उर्जा के उफान की जरुरत होती है जो आपको इस वास्तवित्ता से परे पहुचा देगी यह कुछ हवा यात्रा के लिए आविश्यक उर्जा और रोकर छोड़ने के लिए आविश्यक उर्जा में अंतर की तरह है धर्ती के वातावर्यन में उर्णा और अंतरीच यात्रा के लिए वातावर्यन की अवरोध को तोड़ना बिलकुल अलग चीज़े है इसी तरह से भोतिकता से परे जाने के लिए उर्जा का एक अलग आयाम की जरूरत होती है भारत में सायद ही ऐसा कोई मंदीर हो जहां साप की कोई न कोई आक्रिती न बनी हो ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि इस संस्क्रिती में साप की पूझा होती है यह दर्शाती है कि एक पवित अस्थान में आपकी अंदर सोई हुई उजाओ को जगाने की संभावना मौझूद है साप बोध की या सधारन छमता के लिए जाने जाते है इसका एक कारण यह है कि वे बहरे होते है और कि वे संपद्नों से अनुभाव करते है साप खासकर उस व्यक्ति को और अकरसित होता है जो ध्यान की अवस्था में होता है इस प्रंपरा में हमेशा से कहा गया है कि अगर को योगी किसी जगवप ध्यान में है तो कहीं न कहीं उसके आस्पास साप भी होगा अगर आपकी उर्जा निश्चल हो जाती है तो साप सहज ही आपकी तरह आकरशित होता है हलाकि शरीरिक तंद्र की देश्टी से साप और इंसान के बिच बिल्कुल समानता नहीं होती लेकिन उर्जा तंद्र के लिए हाद से ये काफी नजदीक है अगर आप जंगल में किसी नाग को देख ले तो हो सकता है कि वह बीना किसी विरोध की आपके हाथों में आ जाए किनकि उसकी और आपकी ओज्जा एक दूसरे के बहुत करीब होती है जबते कि आपके आमन में भर नहों जिससे वो खत्रेक रूप में लेता है साप का कातने के कोई रादा नहीं होता साप अपने जहर को क्यम्ती समझता है और उसे यूँ ही बरबाद नहीं करता साप के जहर में उस धीय गुन होते है जिने आज दूनिया में रगातार पहचाना जा रहा है हलाकि साप को बाइबिल की आदम और हावा की कहाने के वज़ा से प्राचिंकार से अच्छे दिश्टी से नहीं देखा गया है लेकिन अगर आप उस कहानी को बारेकी से देखे तो साप नहीं धरती पर जीवन लाने में महत्वपुन भूमी का निभाई थी वरना बस एक मुर्ख जोरा ऐसे ही भटक रहा था जिसे यह नहीं पाता था कि आपस में क्या किया जाए उस सांदार साप के बीन आप और मैं यहां इस धरती पर नहीं होते अंतत्व कुंदलीनी उर्जा का उपर उठना ही जीवन के विस्त्रीत बोध का अधार है अधियोगी यह शिव की परंपरिक मुर्तिया उनके साथ एक साप को दर्शाती है जो यह संकेत देता है कि उनका बोध अपने शिखर पर है अगर उर्जा एक खास मात्रा और तिरुता के अस्तर तक उठती है सिर्फ तभी वास्तविक्ता का बोध उसकी तरम सुधता में किया जा सकता है वरना हमारे पास मुझूद हर दुसरे कर्म की छाप जो करोरों अर्बों साथ पहले से जमा हो रही है जब हम क्यावल एक कोशिका वाले जीवते वास्तविक्ता को देखने के हमारे तरीके के दूसित कर देगी नमस्कारम आनन्द एक शुरुआत अधिक्तर लोगों के जीवन में आनन्द कभी का भार आने वाले मेहमान की तरह होता है इस किताब का मकसद जीवन भर के लिए उसी आपका साथी बना देना है आनन्द को यईसा अध्यात्मिक लक्ष नहीं है जो पहुच से बाहर हो आपके जीवन का कोई भी पहलू जादवी और संदार तरीके से अभिवक्त हो इसके लिए आनन्द का वतावरण होना बहुत जरूरी है अगर आनन्द आपके जीवन में नहीं है तो जीवन की सबसे सुखदाई गतिविधिया भी बोजिल बन जाती है आप अपने इर्द गिर्द जीवन की समस्चा को अपनी काबिलियत से संभाल सकते है लेकिन एक बार जब आनन्द आपका स्थाई साथी बन जाता है तो आप खुद अपने जीवन में एक समस्चा नहीं रह जाते इसके बार जीवन लगतार जाहिर होते जस्न और खोद की एक यात्रा बन जाता है मन वता के इतिहास में पहली बार हमारे पास इस धर्टी की हर समस्चा जैसे पोशन, स्वास्थ, सिच्छा और ऐसी ही दूसरी समस्चाव को संभालने के लिए जरूरी साधन काबिलियत और तक्नीके है हमारे पास विज्ञान और तक्नीक के जबरदस्त साधन मौजूद है जो इतने सक्तिसाली है कि हम दुनिया को कई बार बना या मिटा सकते है लेकिन अगर ऐसे सक्तिसाली साधनों के इस्तमाल में करूना, सामावेश्ट, संतूलन और समजदारी की गहन भावना सामिल नहों तो हमें एक वैस्तवित रास्दी के कगार पर खड़े हो सकते है बारे खुशाली की हमारी अंधा धुंद, कोशीशो ने इस धर्टी को पहले ही विनास के कगार पर पहुचा दिया है हमारे पास आज जो सहूलियते और सुक सुधाये हैं वे किसी भी पिठली पीधी से बहुत अधिक है फिर भी हम मानवता के इतिहास में सबसे आनद में या प्रेम में पीधी होने का दवा नहीं कर सकते लोगों की एक बहुत बड़ी तदाद लगता, चिंटा और आवसाद के वास्ता में रहती है कुछ अपनी और सफलता के पीरा जहल रहे है लेकिन वी डंबणा या है कि कई लोगों की दुख का काड़र उनकी सफलता है कुछ अपनी सिमाव के वज़र से पीरा सहर है, लेकिन कई अपनी आजादी से प्रीत है जिस चीज की कमी है, वो है मानव चतना बाकि सब कुछ अपनी जगह पर है लेकिन इंसान अपनी जगह पर नहीं है अगर इंसान अपनी खुश्री के रास्ते में खुद रुकावर बनना बन कर दे तो हर दुस्ता समधान मौझूद है मनुस्य कुरुपांतित किये भी न आप दुन्या कुरुपांतित नहीं कर सकते जिस चीज की कमी है वो है आप दुन्या कुरुपांतित नहीं कर सकते मेरा पूरा जीवन इंसान को सरसक्त बनाने के लिए समर्पित रहा है ताकि वे खुद अपने भागय के स्वामी बन सके मैं उन्हें आनंद में समावेश की अवस्था में लाना चाहता हूँ ताकि एक पीधी के तोड़ पर हमें जो संभावना है वो हमसे कहीं कत्राकर न चली जाए आपकी खुशी, आपका कलेश, आपका प्रेम, आपकी यंतरना, आपका अनंद सब आपके ही हाथों में है बाहर निकलने का एक रास्ता है और बाहर निकलने का रास्ता अपने अंदर है सिर्फ अंदर की और मूरने परी हम वास्तों में प्रेम, परकाश और हंसी खुशी की दुनिया बना सकते है यह किताब उस दुनिया के एक परवियस द्वार हो सकती है आईए इसे कर दिखाए नमस्कारम इनल इंजिनियरिंग इनल इंजिनियरिंग प्रोग्राम अपने बोध को गहरा बनाने का और भित्री रूपांसरन का एक अनूठा आउसर है इससे अपने जीवन, कारिया और दुनिया को देखने के आपके तरीके में आमूल परिवर्टन आता है इससे व्यक्तिगत विकास के लिए एक गहन कारियकरम के रूप में भेट किया जाता है यह सहत वह सफलता के साथ-साथ जीवन के उच आयामों की खोज करने की संभावना भी प्रदान करता है इनने इंजिनियरिंग ऐसे साधन और समाधान भेट करता है जिससे आप अपने जीवन को वैसा बनाने के काबिल हो जाते है जैसा आप चाहते है यह योग विज्ञान की प्राचिन वुद्यों का उप्योग करके जीवन को गहराय में तलाशने का एक द्वार है यह प्रग्राम आपको शरीर, मन, भावनाओं और जीवन उर्जा को बेहतर धंग से समभालने के वहारिक तरीके प्रदान करता है इनने इंजिनियरिंग में एक जबदस उपांतरन लाने वाली योग किरिया संभावी महामुद्रा सिखाई जाती है संभावी महामुद्रा 21 मिनट की एक उर्जा प्रकिरिया है यह एक बहुती सक्ति साली और सुधी कारक प्रकिरिया है जो आपके अंदर आनंद का रासायन पैदा करती है यह आपके पूरे सिख्टम को संतुलित करने की एक वीधी है इशा फाउंडेशन उन्हें इस तो बिरानमे में सद्गुरु द्वरा अस्थापित इशा फाउंडेशन मानुविये संभावनाओं और चमता के विकास के लिए एक अंतराश्टी यह लाफ रहित संस्था है आंतरिक रूप आंतराश्टन लाने वाले इसके ससक्त योग कार्येकरम से लेकर इसकी प्रेरेना परदान करने वाली समाजी तथा परिया वरन संबंदी उजनाएं इसा की सभी गत्य विदियो विश्वुसांती और विकास के लिए एक संभी संस्क्रिती पैदा करने के उदेश्य से रची गई है इसा फाउंदेशन दुनिया भर में फेले तीन तो से भी अधिक ग्यारी केंद्रों से कार्ये करता है और यह तीस लाग से भी अधिक स्वेम सेवों को के योगदान दोरा चलाया जाता है फाउंदेशन का मुख्याले इसा योगा केंद्र में है जो दच्छिन भायत में वेलेंगिरी परवर्थ की तहलीटी में स्थीत है समुदायों का पुना अस्थापित करने और परियावर्ण सुधार के लिए इस्था फाउंडेशन बड़े पैमाने की मान उससे भी योजनावों पर भी अमल करता है इसमें शामिल है गरामिन कया कल्प कारिय करम यह गरामिन पुन रुथान कारिय करम है जो निश्वल्क तिकित्सा के साथ साथ समुदायों का पुना अस्थापित कर रहा है इससे दच्छिन भायत के गरामिन इलाके में 4600 से अधिक असहाय गाहों में मान रुथान का कारिय हो रहा है प्रोजेक्ट ग्रीन हेंडs पर्या वरंग चरन को रोकने तरथा पर्या वरंग श्वक्ष बनाने के दिशा में काड्य करता है इस प्रोजेक्ट का उदेशने टर्मिनाल दू राज्यय में 11 कोर्ल 40 लाट पेर लगाना है साटा जिससके राजेक Io he प्रोजेक्ट ग्रीन हैंट्स ने सिर्फ तिन दिनों में दो लाग शपन हजार दोस्तों नवासी लोगों द्वारा आठ लाग बावन हजार पांसों सतासी पौधि लगा कर गनीज बुक और वोल लिगोर्ट बनाया इस्सा फाउंडेशन को दोजार आठ में इंद्रा गांधी परियावरें प्रोषकाय से समानित किया गया इस्सा विर्द्या इस्सा विर्द्या अंग्रेजी माद्यम वो कंप्यूटर अधारी तिछा के छेत में एक विशेश पहल है अभी पुर्य तमिलाडू में आठ स्कूल और आंध परडेश में एक स्कूल है जो करीब बावन सो बच्चों का भविस्ते उज्वल बना रहे हैं इन में से कई बच्चे स्कूल जाने वाली पहली पीड़ी की है और लगवग चालेश फिर्दी विदार्चों को पूर्ण चातवित्ती दी जाती है इस्सा विद्या फिलहार राज्य सरकार के 522 स्कूलों और 89,000 चातों के साथ मिलकर काम कर रही है इस्सा कई राज्य सरकारों के साथ सर्षदारी करके पूरे भारत के 35,000 स्कूलों के 3 कुरों बच्चों की सरयोग अभ्यास भी सिखा रही है नमस्कारम झाल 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 झाल